हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू टीचिंग कीशन यूटूब चेनल, फोस्ट अफल सुरी टू अल ओफ यू, घणा बजा टाइम थी लेक्चर आवया नथी मने खबर छे, पण एना पाशन पण कई कारण हतू, के में तमारा माटे बे सरस्मजानी बूप बनावी शे जे करी रहे हो तो इटला माटे अपनgga ही लेक्चर आवया नथी, पॉण आपने जे चैनल अपडू प्रोवाइड करे छे, जे फ्री एद्जुकेशन प्रोवाइड करे छे आक्ष्या को कोर्स प्रोवाइड करे छे। यह आवे कंट्यूनिज रह से, आपणा लेक्चर कंट्यूनिज आवसे, बिजी बस्तु कही है छे के आज थी आपणे CRPC स्टार्ट करें छे, घणा बजा लोकों एम के छेक साइब CRPC ना अर्धा लेक्चर तो थाई गया छे, त्या थी कंट्यूनिज करो, ना, हवे CRPC आपण कुप कंट्यूनिज कराए देश, और यह रितना IPC नो सोड कल लागनो वीडियो मुख्यों छे, यह रितना CRPC नो पड़ एक लेक्चर मुख्य देश, आटलो मोटो, जे तमने एक्जाम मां मददरूप थाए, फरितिक होच्छू, स्वारी, अतिया शुदी लेक्चर नता आवतायना पाछान नो कारण जिये हातू के मैं IPC नी और CRPC नी तमारा माटे एक भूख बनावी छे, जे तमें आठलू वांचो तो तमारी PSI याने कॉंश्टेबल ने एक्जाम माटे इनव छे, ओके, चलो, तो सौथी पेला आपने CRPC आज थी स्टार्ट करिये छे, आज continuous आपणा लेक्चर आवसे, और CRPC आ मंथ ना end सुधी माँ पुरू करी देश, और next मंथी आपणे evidence एक टूपर जता रहे शो, तो CRPC आज ना लेक्चे नी अंदर introduction जोई शो, सौथी पेला CRPC नो मतलब शो थाए, तो CRPC नो मतलब थासे Criminal Procedure Code 1973, अवे CRPC एकले सू छे अनी अ तमने सजा मड़े एक, पड़े एक बेनी वच्चे घणी बदी प्रोसेस थाई छे, नियाईक प्रोसेस थाई छे, पोलीस प्रोसेस थाई छे, ए बद्दी प्रोसेस आपड़े CRPC नी अंदर बणवाने छे, गुजराती मां कही है तो एनने Criminal Procedure Code 1973 के एवाम आवे छे, अने एननु बिजू पण एक नाम छे, फोसदारी कारियरीती अधिनियम, तो CRPC ना तमने त्रोण मतलब तमने खबर होगा जो एक Criminal Procedure Code एननु फुल फॉर्म छे, एनने प्रोनाउंस करोओ तो Criminal Procedure Code थाई छे, अने एनने गुजराती मां फोसदारी कारियरीती अधिनियम पण क CRPC न पन बुक बनावी दिदी छे, हुँ एकलो आ चैनल उपर काम करो छो मारी कोई टीम न थी, एतला माटे में e-book बार पाड़ी छे, जे ना थी, तमने जेओ पेमेंट करो एले एवीज, e-book छे तमने मेल द्वारा प्रोवाइड थे जा, तमने पेमेंट करो त्यार्थी आ बुक ने बांचवानों शरू करी दो, आ बुक नी प्राइज बहु नॉर्मल राखी छे, IPC नी जे बुक छे, ए 320 पेज नी छे, जेनी किमत में 65 रुपया राखे ली छे, अने जे CRPC नी बुक छे, एनी 39 रुपया राखे ली छे, आ बन्ने नी लिंक तमने दी खे, एक हाली थोड़ी मारा महिनत नी राखे ले छे, अया जे में कार्टून बना वे ला छे, समझावा माटे IPC कि जे जितली पर कलम हो छे, जे कार्टून बना वे ला महतवनी कलम हो औने वधू महतवनी कलम हो हवे ओव्यसली आपने IPC बढ़ो, CRPC बढ़ो के Evidence Act बढ़ो तो यहमा घणीबदी कलम हो है तो आपने वकिल नतिग बनवानू आपने PSI के कॉंच्टेबल बनवानू छे तो जे महत्वनी कलम हो छे जे एक्जाम ने अंदर पुछा एवी कलम हो छे एज आपने तैयार करीशो तो आनी अंदर पण महत्वनी कलम हो ज इंक्लूड करीश पण वधू महत्वनी कलम जे एक्जाम पोईट ओफ इती गणिया तो बहुँ महत्वनी छे a2 ने अंदर में आर इतना केवाय नेके गुलाभी रंधी में यहने बनाविली अशे आजना आपणे लेक्षे नी अंदर जेटला पने लेक्षे जोई स्यूं यहनी अंदर पन जोई लिए, CRPC अने IPC के evidence एक्ट वाए, आ कोष्टक माथी लईने एकाध्यमाक ना question पुछाय चे पुछाय चे ने पुछाय चे, तो यह जे में कोष्टक आपे लूँचे त्रणे त्रणनों comparison नों एक खास करीने तमारे करी लेवानुचे, जेनी अंदर पसार वर्ष, अमल वर्ष, प्रणेता कोण चे, भाग केटला चे, अने अनी अंदर कलम हो केटली छे, तो IPC तो आपने आख्या को बणी गया, सोड कल लागनों में लेक्चर पन मुखेलो चे, एक खास करीने जोही लेजो, हवे आपने CRPC नी बात करिया है, तो CRPC कया वर्षे पसार करबा मा आवियतू, 25 एक 1974 नी अंदर पसार करबा मा आवियतू, पन अमल केर्थी थयू आखा भारत नी अंदर तो 149 ने चुम्मो तेनी अंदर थी थयू छे, प्रणेता कोण चे, बारतिय संसद, एने केम प्रणेता केवा मा आवे चे, हमड़ा हू तोड़े थोड़ी वार मा त एज कलम मों आपने बढ़े शो, ओके, हवे आतो तमने थमने बेजिक माहिती आपी दिदी, हवे हूँ थोड़ू इंट्रोडक्सन आपो, ये बाई CRPC नी अंदर आपने एक्चुली भणवा आनू छे सु, तो CRPC जे काईदो हो छे, ए प्रक्रियात्मक अने अधिकार सुच अधिकार सुचपण केम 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 मां आवे चे, ए पड़ी बार मां समझाओ छे, ओके, हवे हूँ तमने उदार नापो, एना थी तमने CRPC मां आपने सु बढ़वान हो छे, ए हूँ तमने आईडिया आपी दो, तो समझी लो के जेठालाल छे, ए जेठालाल द्वारा अईयन खुन करवा मां आवे चे, तो आसू थयू, तो आएक गुनो थयू, जेठालाले यहन नू खुन करियू, आएक गुनो थयू, जेमा गुने गार कौन छे, तो गुने गार चे आपड़ा जेठालाल, अवे आखुन थता कौन जोई जाये चे, तो आपड़ा बिडे जोई जा पोलीस टेशन ने अंदर कई कई कारिये वाई थाय छे तो फरियाद नोधावी FIR नोधावी FIR नोधावी FIR नोधावा मा आवे छे तो एनी FIR नोधी दिख बाई जेठा लाल नामना व्रेक्ति ए अईयननु खुन करियो छे मारी शामें तो आवी फरियाद नोधावी FIR नोधावी दिदी FIR नोधावी फरियाद मां सू फरक छे FIR मां सू फरक छे ए आगड आपने डिप मां जोई शो एना पची पोलीस छे ए जेठा लालने सू कर से धड़ पकड कर से तो एक तो पोलीस अधीकारी ना कारियामा सू आवसे धड़ पकड आवसे धड़ पकड करे आपची इन्वेस्टिगेशन थसे investigation ना मतलब सो के जेठा लाले अईयन नो खुन करियो तो सेना थी करियो कया टाइम मा करियो केम करियो ओके यह बिजा कया का है साक्सी होता तो यहनू बदू investigation थासे साक्सियो छे ए साक्सियो नी पूछ परस करवा मा आवसे और जे पूरावा छे यह पूरावा ने जे evidence के वा मा आवे चे एने बेगा करवा मा आवसे आवधु कौन कर से पूलीस अधिकारी कर से होगे आणी अंदर पर बेवस्तु आई से सु क्या गुना पोलिस अधिकार बाहान ना गुना चे ए पण आपने जोईशु ओके हवे पोलिस अधिकारी नी फरत बन से के जारे अपरा दिने तमें कौटनी अंदर हाजर करो यह पेला पेला अधिकारी छे पोलिस अधिकारी छे एने चार्ज सिट बनावीने मैजिश्टरित ने आपी देवानी रहते हैं यह चार्ज सिट ना मतलब स्थ चार्ज सिट equipment सού हसं तो चार्ज शिट न इंदर ऐ जय से के बंता हसे कि ऊने कर से पकडीला पकडवाना भाके इसे एक चार्ज शीट्य ताइयार करवा माहा हो सेत जळे जे जह जने गार चे है पोलिस क्टगरे नी अंदर फॉ यस 어우िट अपर अपरादी छे जयरे मैजिस्टेट जोड अधर हो सेता हो सेत क्टा हो थेग चार्ज शीट ये लाइनेज बेठावाई चे मैजिस्ट्रेट ज्यारे एनों केस चालत होई चे अन्य अन्य अंदर किटला किल्ला साक्षियों आउसे कौन गुणेगार चे किल्ला गुणेगार पकड़ावाना बाकी चे अ बद्धु येनी अंदर लखेलो असे अन्य कौन ब अन्य जश्ट तमने ब्रीफ ओवर्यू आप पूछू के भाई CRPC मा सुप बढ़ मानुचे हवे चार्ज शीट बनावी ने मेजिस्ट्रेट ने आपसे इल्ले नियाईक कार्यवाई श्टार्ट थेजेसे तो हवे अदालत मा आवी गया नियाईक कार्यवाई थासे ओके हव बनने पहिलूने जोवा मााव हशे , अपरादी ना पहिलूने पड जोवा मााव हशे और वाजू थे कोणा पहिलूने? पूरा वाunda में पुरा भाषे और जोवा हशे। धलीलो ये न सामपड़वा मावा हशे। अन्ते जज छे ए पोतानों नेणाय आपसे जिनी अंदर कातो अपरादी छे एने 22 जत बली करी देशे कातो अपरादी ने शजा था से तो आपने IPC तमें याद करो तो IPC ने अंदर बेज बस्तु आतो भाई गुने गारे गुनों कर्यों एलेके खून कर्यों एक खून अन्ने खून माटे सू सजा थाए ओके आ सजा तो प्यल्लू स्टेप जे गुनों थाए चे एरियू अन्ने छिल्लू स्टेप जे सजा थाए चे ए तो गुनों अन्ने सजा गुनों आ करो तो सजा आ मले आ पच्चे निजे में तमने प्रोसेस बतावेगे भाई फरियाद नोदवा में आवे, इन्विस्टिगेशन थाए, साक्सी, धड़ पकड़, पचे प्राधी फरार होये तो फरार इनों जाहे नामों निकड़े, पचे यहनी मिलकत जबत करवा में आवे जो ए फरार होये तो आ आटली पहला माइड मा आवी दियो के पई CRPC मा आपड़े सू बणवान हो छे ए तमने खबर पड़ी गए, अवे साहिब तमें उपपर एक वस्तु लखी छे हजू अमने खबर ना पड़ी, सू? उपपर एवी वस्तु लखी छे के CRPC छे ए प्रक्रियात्मक, तो चलो प्र खबर पड़ी गए, पर अधिकार सुचक केम केवाम आवे छे? तो अधिकार सुचक इटला माटे केवाम आवे छे, कि जारे पोलीस चे एक गुने गार नी धड़ पकड़ करवा जाई छे, त्यारे, आरोपी के गुने गार ने पुछवानों अधिकार छे कि मने केम खो, तो आई अधिकारोनी पड़ उखार आवे छे, कि गुने गार छे एक पुछवानों हाई छेrov केम पकड़ आ वे छे? तामंतरा घरी नी आंदर तपास करवा माटे पोलीस आवे छे तो तमंने पुछवानों हागनों हाई छे, कि मारा घरी नी तपास सुच्वा थे है, गुनेगार चे एक गुनेगार नो गुनो कॉगुञ्डिजेबल छे यामिन Liberalbros Amazon Am塊 को गुदैएक मित आप पुछवान आ Тем वस्तों समझी गया आशो के आजे CRPC चे एनी अंदर आपड़े सू बणवानू छे ओके चल तो पेला हिस्ट्री जो इलिए कि CRPC ने हिस्ट्री सू कारे के यह लखेलू छे के CRPC 1974 तो साहीब सू 1973 पेला सू आउं कोई काईदों हतो जने मतलब के आ 1973 ती जमल मां छे जे रितना IPC छे ए अडार सो साइंट बोलाये छे के IPC छे ए अडार सो साइंट थी चाली आवे छे अंग्रेजो ना जे समय थी चाली आवे छे अंग्रेजो जे बनाईने गया तो आपड़ा मटे काईदों गुनों अने गुना नी सजा एने ज कारिये दिती अदिनियम 1973 एउ केम बुल्वा मां आवे छे कारण के या काईदों आवे उतों ओके ए पेला एक काईदों आतों फोस्दारी कारिये रिती सही तान 1898 लेके अधार सो ने 178 लेके कारिये दिती औल आवे एटले आनि अनदर थी आपड़े ईटली बुलो काड़ी एटली कलम रद करी एटली कलम नों अन्दर stating थिरफार करें तो जे ओरिजनल 1898 नो जे काईदों अतों ए आखो बदलाए गयों मतलब कि एनु जे मुड रूप अतों नहीं एना थी जा आखो जुदू रूप थाई गयों तो यह जे भारतिय संसद छे एने नक्किये करियों कि आपणे CRPC नो एक नव काईदों बनाए विए एक नव रिफॉर्म बनाए विए तो 1898 नो जे अतों जे अंग्रेजों द्वारा बनावाव चे अटली बद्या सुदारा थाई कि आने नी अंदर ते आखो यह बदलाए ज गयो तो तो हवे संसद द्वारा नक्की करवा मा आवि आपणे भारत नी संसद कारे कि हवे स्टाइन कमें जो हो के 1973 चाले चे ले आपनो देश आजात थाई विए अवे भारत सरकारे नक्की करियों कि आपणे एक कारियरीती अधिनियम चे एने रिफॉर्म करिये आखो एक नव बन चारा करियरे 1973 नों काईदों बनाव मा आवियो तो साइथ 1973 नों काईदों बनाव मा आवियो पर Elena अमल माँतन 1974 नी अंदर आवे तो पाचण 1973 कि मह बुलाए छे कारं कहे या रे denial पसार कर्वा मा आवियो में तो ये साल हते 1973 तो 1973 इंटला माटे बोले अचे कि जे बिल हतु बले ए बिल पास था गयो क्या अरे 1974 ना पहला मैना नी अंदर पड़ बिल क्या रे लोकसबा ने राज्यसबा मा थी पसार थाइओ तो 1973 नी अंदर इटला माटे तो 1973 नी अंदर राज्यसबा मा मुकायो और पचीज समय जता इस संसल माथी बनने गुरुma पसार थागयो और प अने आजे CRPC नो जे बिल हतु एक काईदो बनी गयो अने एक चार लेके चोथा महिना ने एप्रिल नी पहली तारीके आ समग्र भारत नी अंदर लागो थयो तो बिल 1973 नू अतु एटला माटे पाचार 1973 बोलाएशे पड़े पास क्यारे थयो तो 1974 ना पहला महिना नी अंदर अमल मा क्यारे आवयो तो एक चार 1974 नी अंदर आगण वाद करियें प्रक्रियात्मक अने अधिकार शुचव छे अवे जे अंगरिजुना समय नो जे CRPC नो काईदो आतो एणि अंदर पांसो ने पासट कलम हो आतो अन्ने अत्यानो जे आपणे बनावेँ छे 1973 नो के फोन नो एणि अंदर चार सो ने चोरियाशी कलम हो छ तो आठलू वस्तु खास याद राखानू छे जे CRPC मां हिष्ट्री मां थी MC की स्वरूपे बनी शके के CRPC 1973 छे हो के 1973 ए संसद मां बिजा क्रमांक नो काईदो आतो अवे बिजो क्रमांक एगू केम लखेलू छे तो आपने IPC याद करो तो IPC ने अंदर जे ब्रिटिश पास थायू एक कया क्रमांक नो हतो तो विजा क्रमांक नो हतो तो याद राख जो तो पहला महिना नी अंदर ओके 1974 ना पहला महिना नी अंदर आपास थायू तो याद राख जो तो विजा क्रमांक नो काईदो हतो CRPC अने IPC तो याद राखो 1860 नी अंदर पास करवा मां प्रणेता कौन छे बारतिय संसद केम कारगे अंग्रेजों द्वारा बनाये दिदो तो हवे कौने नक्की करिऊ के आने फरीथी बनाविशू तो बारतिय संसद नक्की करिऊ तो बारतिय संसद आवसे प्रणेता, मंजूरी के आरे मड़ी तो 25 एक 1974 राष्टापती नी साइन अने बील छे एक काईदो बन्यों, अमल के आर्थी लागू करिऊ भारत नी अंदर तो 1 चार 1974 थी, केटला प्रक्राण छे, केटला भाग छे, 37, केटली कलम हो छे, 404 चे, केटला परिशिष्ट चे, परिशिष्ट 2 चे, जेनी अंदर पहला नी अंदर यादी औने बिजा न समगर भारत नी अंदर जम्मु कस्मी सहीत ना समगर भारत मा लागू पड़े छे, परन्तु आना जे प्रक्रण 8, 10 अने अग्यार छे, जे नागालेंड अने आधी जाती ना विस्तारों, तमने बंदारन नी अनुसुची छो तमे जो हो तो एनी अंदर आधी जाती ना वि समगर भारत मा लागू पड़े छे, पर CRPC ना खाली 8, 10 अने अग्यार चेप्टर छे, नागालेंड अने बिजाजे आधी जाती ना विस्तारों, जे बंदारन नी अनुसुची छोमा आपेला छे, आसाम त्रिपूरा मेगाला याने मिजोरम, एनी अंदर लागू पड़ता नति, तो जोहिए छे, भाग नंबर एक, प्रारम बी, कलम नंबर एक थी ने पांच, सौथी पेललीज कलम छे, जे रितना आपड़े IPC नी अंदर जोहिए होतु, एमा पड़ पेलली कलम अती के बैई IPC नू टुंकू नाम, एनो विस्तार, अमलनी तारिक, एक कलम नंबर निक मा आती IPC नी अंदर, एज रितना CRPC नी कलम नंबर एक मा, CRPC नू टुंकू नाम, एनो विस्तार, अने अमलनी तारिक, आपपा मा आवे छे, CRPC मैं ओल्रेडी लास्ट लेक्षे नी अंदर कैजी दू अतु, फुल फॉर्म छे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973, मंजूरी क् 25, 1.9 चुम्मोतेना रोज मंजूरी मढी अती, अने आपड़ा देसनी अंदर क्यार्थी अमल मा आवे तो 1.49 चुम्मोतेना रोज अमल मा आवे। समगर भारतनी अंदर CRPC लागो परसे, जम्मू कस्मिर सहीत, पन प्रकरन नंबर 8, 10 अने 11 जे पोलिस प्रक्रियाने लगता छे ए नागालेंड अने अमुक आधी जाती विस्तार छे जे बंदारंड ना अनुसुची छोनी अंदर आपेला छे आ सामने बिजा चार राज्यों एनी अंदर आ CRPC ना चेप्टर नंबर आँठ दस अने अग्यार लागो ने पड़े जे ओल्रेडी आपड़े लास्ट लेक्चर नी अंदर डिसकस करी गया था तो आ कलम नंबर एक नी अंदर जस्ट आ वाद करवा मा आवी छे कलम नंबर बेनी अंदर अही पेटा कलम 2A थी लाईने 2Y सुधी व्याख्याओ आपेली छे अने अर्थ गटन आपपामा वी छे जे मोस्ट मोस्ट आई एमपी छे हवे हुझे 2A थी लाईने 2Y सुधी जेकली पण व्याख्याओ करावीश ए तमारे खास करी ने समझवानी छे कारण कि आगर जता आज बदी व्याख्याओ ना जे सब्दों छे ए तमने आउसे अने ए वक्ति ए तमने ए सब्दनों मतलब सुथाए ए तमने खबर होवी जोई है कलम 2A नी अंदर जामिन पात्र गुना नी बात करी छे हवे उसे तमने एक बेजिक माहिती आपी दोव ज्यारे पण कोई गुनों थाए छे तो ए बे गुना होई मतलब के ए बे टाइप ना गुना होई एक जामिन पात्र गुनों पण होई अने बीन जामिन पात्र पण गुनों होई हवे जामिन एक चुली वस्तु सू छे ए आपणे आगार डीप मा बनी सु पर एकलू समझी लो के जे बे वरस्ती ओची सजाने पात्र गुनों होई ए जामिन पात्र गुनों होई अने बे वरस्ती लईने आजी वनके मौतनी केद सुधी ना जिटला पण बदा गुना होई छे एक बीन जामिन पात्र गुना होई छे हवे कई रितना आपनने खबर पड़ से कि आ गुनों जामिन पात्र छे कि बीन जामिन पात्र छे तो या कलम नंबर टू एनि अंदर एउ आवामा आव छे कि आया CRPC नी अंदर परिशिस्ट एक अने परिशिष्ट बे आपेली छे जे मां परिशिष्ट एक नी अंदर एक कोषटक आपेलों छे एक कोष्टक नि अंदर जो जामीन पात्र हुँं लखे लू है कि ए गुनो जामीन पात्र छे, एना सीवा एना बाकी न आचे ए बीन जामीन पात्र गुनो छे । अवे तम यह का साहट कहता हो, ताम यह साहबक से लिफ्य ची महानीत थे ट właściकी, तो ज से लिफ्ट महनें ना theor अदुम है उख्यकी एक लिफ्प को मुझ्द ए उनीगरुःी या गुणोँ छे , पोलीस अधीकार गुणो था , इल्यगे radiarm 18.a की एफटा उफेन्स माशा data . क्ता उफेने उन्हाँ . पोलिस अधिकार बाहार नो गुनो आप यह वस्तु सू छे यह तमने आगर जता हूँ तमने समझाव इस आ चेप्टर नी अंदर आ बनने वस्तु आवसे जरे आवसे तेरे हूँ समझाव जो कि अ नी गुर्ण सू आने नी गुर्ण सू एना पकुचि यह टमने जोहा भब वस्तु अधिक आलMore से अधितलो आगर आगरा लेवलte अन्य Cath deze 3 जोईशू एनी अंदर आपणे फोसदारी कोट नू वर्गी करन जोईशू अने यमनी सत्ता हो जोईशू ए वक्ते तमने आप बद्धी वस्तु क्लियर थे जासे कि किटला टाइप ने कोट होई ए किटला माँ विभाजित करेली होई अने सैसन कोट सूचे जिल्ला अदालत आप बद्धी वस्तु चैप्टर नंबर टू नी अंदर हो क्लिष्टर क्लियर करिया थे ओके एना बची में एक बिजू उदायन आपई छे कलम नंबर एकसो ने साइन जेनी अंदर बखेडानी सजानी वाद करे शे बखेडानी वाद करे शे तो जेना माटे सजा किटली छ त्रण महिना नी सजा होए अवे नॉर्मल वस्तु चैप्टर नी चे जगरता होए एने बखेडों के वाम आवे अवे बखेडों चे ए अ नी गुरुणी अचे यलेके बीन जामिन पात्र गुनों चे जेनी अंदर पोलीस जोड़े रिक्वेश्ट जाए फरियाद जाए त तो पोलीस मैजिस्ट्रेट जोड़े परिमिसन लाइने एनी तपास करी शक्षे यलेके पोलीस अधिकार बाहार नो गुनों चे जामिन पात्र गुनों चे नॉर्मल गुनों चे बखेडों जेनी अंदर त्रण महिना नी सजा थाए मेक्सेमा तो जामिन पात्र गुनों के तो अईया तमने एक परिस्ट टेक नी अंदर आओ कोष्टक आप्यों चे आ कोष्टक नी अंदर अईया तमने एक गुनों आपेलों चे अन्ने एक गुनों के ओ गुनों चे जामिन पात्र चे के बिन जामिन पात्र चे एक कोष्टक नी अंदर दर्शा वेलों चे तो आ को पात्र गुना होई शे अने बे वरस्ती लईने मौत सुधीना जिटला पड गुना होई शे ए बीन जामीन पात्र गुना छे अजु जामीन नी अंदर पड गणी बदी वस्तु आवे शे जामीन पात्र गुना नी अंदर जामीन बीन जामीन पात्र गुना नी अंदर जामीन आ बद्धी वस्तु आगर हुँ तमने डिप मा समझावी बस जर्ष्ट तमने खाली व्याख्या माटे तमने आटली वस्तु ए जो अपनाव समझीलो। आगर वद्धी शे कलम नंबर 2B जेनी अंदर तोहमत नामानी बाद करी शे। तोहमत नामानों मतलप सु, तोहमत नामानों मतलप था आरोप नामू। अबद्धी शूचे भाई तोहमत नामू ए समझे। जेरे एकज गतनाना भाग रूपे जुदा जुदा गुदा थायेला हुए। तो एनो आखु एकज तोहमत नामू बनावू एवी बात कलम नंबर टू बी नी अंदर की दी छे। जो व्याख्यानी अंदर सू छे ए जो ये कि एक थी वधारे तोहमत इलेके आरो एनो समाविस थाए छे। ज्यारे एकज समय एकज गटनाना भाग रुपे अलग-अलग गटना बनी होए त्यारे एना माटे अलग-अलग तोहमत नामानी जरूर न थी। अवे एकजांपल द्वारा समझाओ। हवे या मगन नामनो चोर छे। आ मगन नामना चोरे गांधी नगर नी अंदर एक घर नी अंदर सू करे छे चोरी करे छे। हवे चोरी करी ने ब्वागतो होए छे तो meidän पाचर शोड़ा लोगो पड़या होए छे। मतलब के कहा है कि गर्ना मालीको पड़या होए जरूर पड़ी तो गाडी नी पड़ एने चोरी करी लेके गुणा नंबर बे ओके अवे गाडी लेने हाई स्पीड नी अंदर बागतो होए छे तो कोईकनों एकसिडन करी नाखे छे तो यह सू कर्यू साप्राद मनुष्य वद कर्यू लेके के वाइनके वन टाइप खून कर तो यह गुणा नंबर त्रोण कर han HPCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCACCAC उप Supply नाम भोख से अरुप नाम न में ऋपजी नीं में जौिए नाम भाग अछंडवाम आवे चे ऑल्ग या customer कलम 2B ની ની અંદ્ર ની ની અંદ્ર ની ની અંદ્ર ની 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 पी तो आयोप सो कलम नंबर 2B तमने ख्याल आवी गए होशे तमने जेपन बस्तुनी अंदर ख्याल ना आवे तमने नीचे कॉमेंट करी शको चो हुआ एनो आंसर आपी देश आगण वाद करिये कलम नंबर 2C जेनी अंदर नीच गुरुहाणिया के पोलीस अधीकार गुनो इलेके इंगलिस मां कहिए तो पोगनिजेबल ओफेंस नी वाद करी शे अमने आगण कोश्टक नी अंदर में तमने कि तो तो नीच गुरुहाणिया औने अनीच गुरुहाणि वदू सजाना जे गुना होए चे ए नीच गुरुहाणिया होए चे लेके पोलीस अधीकार गुना होए चे अवे पोलीस अधीकार नो हुँ टूंग मा तमने माहित यापी दो के पोलीस चे ए वगर वरंटे अपरा दीनी धड़ पकड करी शके एने पोलीस अधीकार गुनो एनी तपास करी शके तो एकने पूलीस अधीकारी गुनो के भामा आवे छे सिम्पल वस्तु छे ज्यम्के आहिया तमने देखाडे ला छे के आहिया कोईकणू अफरन थही रही छे अफरण नो गुणो छे, पछे यहा कोईकंनों खुन थायू छे, तो खुनु गुणो छे, यहा पोलीस अधीकारी उपर भूमलो थायू छे, तो आब दा केस नी अंदर पोलीस अधीकार गुणो लागू पड़े छे, लिकिल सहा Permäg जो पोलीस रान नहीं, जूवीके कोई वि यह नू खुन करता जोईू छे तो पोलीस राज होसे कि मैजिस्टेट ने पहला पर्मीशन मोगलू मैजिस्टेट मने हाँ पाड़े तो हुँ जैने जेठालाल बागी जाए तो यह पोलीस अधिकान नो गुनो लागो पड़े कि पोलीस जोड़े जेवी फरियादाव से एफ जेटला पड़ गुना होए छे ए बद्धा नी गुरुहनियानी अंदर आवे छे पोलीस अधिकान ना गुना नी अंदर आवे छे चलो आनी अंदर सू लखेलू छे जोईले कि आ गुना माटे वरंट वगर आरोपी नी धड़ पकड़ करी शकाय आ गुना छे ए गंबीर प जेने क्याव माँ आवे छे अनी गुरुहनिया एले के पोलीस अधिकार बाहार नो गुनो एटले नौन कॉंग्निजेबल ओफेस एले के आना थी विरूस जेनी अंदर मैजिस्टेट नी पर्मिशन जरूरी छे यह आगर जोई शो पर एज ओप नाव तमे आटली वस्तु आध राखों ऐना बचे आवे छे कलम नंबर टू डी जेनी अंदर फरियाद निवाद करी छे आवे फरियाद इतले सिंपल वस्तू छे के मारे कोई वेक्ति विसे फरियाद लख भी हो तो सिधो पॉलीस टेशन मा जाओ अने पॉलीस टेशन मा एवेक्ति विशे हुँ फरि जानी ती होई के अजाणी बेखती होई ए मार्फ ती कर्वाम आवे छे अने काईदे सन्ना ना हेतू थी कर्वाम आवे छे, जैने फर्याद केवाम आवे छे सिंपल वस्तू छे कि अईया अईयन नू खून करे छे जेठा लान, हवे या कौन जोई जाए छे तो आ बीड़े जोई जाए छे, हवे बीड़े ना मायन मा एउँ छे कि जेठा लाले अईयन नू खून करे तो हुँ फरियाद नोदाव पोली स्टेशन यंदर जैने, जेना शेठा लालने जाणतो हुए या करतलं से छे, हवे याद बीड़े जैन लालने जानतो हुए ना जानतो हुए या जोः जंता लालने ज prisons करे वस्तेशन यहीं जानतो हुए या नियमि जानतो जचकर sidewalk शे, हखल तो इस फरियाद स्सस्सक्राणी पोलिस स्टेशन न थिंए, यह चार्ज सीट छे तो आ वस्तू छे इंपोर्टन राग जो पोलीस रिपोर्ट शू छे अगड़ आपने जो इशू पर्याद राखो के फरियाद नी अंदर पोलीस रिपोर्ट नो समावेश था तो न थी हवे आगण वदिय छे कलम नंबर 2E जेनी अंदर हाई कोट एलेके उच्च नियाय लईनी वाद करी छे तो जे राज्यानी सर्वोच अदालत जेनी अंदर सुप्रीम कोट नो समाविस ना थाए एने हाई कोट के वामा आवे सिंपल वस्तो छे केंद्र नी सौथी मोटी कोट कई होए तो ये सुप्रीम कोट होए इज रितना दरेक राज्यानी अंदर सौथी मोटी कोट होए एनेसु के वामा आवे हाई कोट के वामा आवे जेमके आपड़ा गुजरात नी वाद करें तो गुजरात नी सौथी मोटी अ सिंपल तो दरेक राज्यानी सौथी मोट्टी अदालत सौथी उच्चक अक्षानी अदालत जने हाई कोट केवामा आवे छे अने हाई कोट पछिसु आवे सिद्धी सुप्रीम कोट आवे जे केंद्र लेवले होय कलंब नंबर टू एस नि अनदर ओकेवामआावे छे भारत भारत नी जसने और पाले तरीकर पो उल्यक करिये हो ऑग्ये आ माइंड ये अंदर खास राखवानों छे तो बारत इकले अधिनियम लागू पड़तो हुए एवो राज्यक शेत्र जिसी आरपीसी लागू पड़े एवो दरेक राज्यक शेत्र एने अंदर भारत आउसे मतलब कि या 2AF एवो केवा मागे शे के भारत जोडे कनेक्टेड बद्धी जवस्तो है लेके भारत नी दरियाई शीमा हुए 12 기자़ा 120 कि न आउसे लागू अंदर पड़े का ओड़े एंदर न डरियाई शीमा हुए एनि शेभारत राज्यक शेत्र और बद्धा अगर राखवाने इंक्वाईरी और इंवेस्टिकेशन जयरे आपने आप ये सब्दु यूज करिये शे ने त्यारे आपने बन्ने ने सेम सेम लागे शे किसे बड़ गपदू बन ने सेम छे ना िू न थे आपने नी अंदर जमिन आस्मान नो फड़ाखवाई शे और बन्ने वेक्ति अलग अ जेनी अंदर इन्वेंस्टरीगेशन ही वाद खी चे ऊंदर इन्वेंस्टिगेशन नी बाद करी छे इटले कि पोलीस तपास नी बाद करी चे तरणे-तरण एक बिजाना परियाई वाची सब्दो छे investigation को अंवेंशन को कातो police तपास को येल्डे एक पोलिस तपास के investigation क्या रे थाए जैरे गुनो थाए छे गुना पछी फरियाद नो दाये अने नियाईक प्रकरिया सरु थाए एना पेला-पेला police investigation करी देए फरीथी रिपीट करूँ छो, गुनो थाये, फची फरियाद नो दाये, यहले पोलीस सु करे, इनिवेस्टिगेशन चालू करे, जैने आपने पोलीस तपास करे चे, पोलीस तपास करे चे, का तो पोलीस करे, अथो पोलीस द्वारा निमाईला व्यक्ति करे, अने जसम् הס सधीक्रावा भावा मड़िए अधेर, या जग्या होए या गुनोह भावा मड़े ट्याहई असले आने शोडबा माटनेश тогда ये बन्येनी वच्चेशु थाई चे इन्वयस्ट्रीगिशन थाई च्छे पोलिस तपास थाई चzemu छे वार्चील एठाली पोलिस अथवा तो पोलिस बारा निमाईला वेक्ति द्वारा करवा मा आवे, पूरावा भेगा करवाना हेतू थी करवा मा आवे इन्वेस्टिकेशन, अने गुनों अने न्याइक प्रक्रियाने वच्चे आ इन्वेस्टिकेशन येलेके पोलिस तपास थाए छे, पोलिस तो पैसले ंतले इसलिए अरिए शेरी ता गोरें धुरे आलगी खुने हैं थैसले किस्टी ऐसरे कारियवाई शडत्रा आहिए अवे कार्यवाई शरू करे त्यारे मैजिस्ट्रेट ने एउं लागे के साहे पोलिस द्वारा जे तपास करवा मा आवी छे जे इन्वेस्टिगेशन करवा मा आवी छे एनी अंदर कई चूक लागे छे जे मैजिस्ट्रेट बेठेलो छे एने उं लागे के पोलिस द्वारा सर्खी तपास करवा मनती आया केस नी अथवा तो जे पन तपास थाई छे एनी अंदर कई भूल छे कई चूक लागे छे तो एया चे ने कोट द्वारा इंक्वाईरी ब्यसाडवा मा आवे तपास करवा म मा आवे जेने नियाईक तपास करवा मा आवे छे पोलिस तपास थाई गई छे हवे कोट नी अंदर केस चालतो है त्यारे मैजिस्ट्रेट के एने लागे के हजू तपास नी जरूर छे औने हवे पोलिस नहीं आपणा द्वारा तपास करवा मा आवे छे जेने नियाईक त पुरा वानी च काहरीना हिता. आजय पूरावा बेगा थया चे, उक्येणा चकाश्नीना हे तूथी करवा मा आउसे, आउसे, एंक्वाईरी, चुम्लाब थे K shortened कुम्लाभ क र tempo, तो इनलस्वेस्टीके वुल्ड एला चिल्वा तो तह आउसे म थेयां हाग है जया ? अने नियाया लेनी अंदर मैजिस्ट्रिट जारे आदेश आपे त्यारे ए नियाईक तपास थाए छे ए पूरावानी चकाशनी करवा माटे तो सजा आपता पेला आ न्याइक तपास थाई जखे छे आ क्यारे थाए ज्यारे मेजिस्ट्रेट ने एवु जणाय एवु लागे तो तो कलम नंबर 2G जेनी अंदर इंक्वाइरी तपास के न्याइक तपास नी बाद करी छे कलम नंबर 2G जेनी अंदर इंवेस्टिगेशन अन्वेंशन के पोलीस तपास नी बाद करी छे हागण बाद करी छे कलम नंबर 2I जेनी अंदर न्याइक कारियवाई नी बाद थाई छे तेने कारियवाहि我们, मतलब के ए टाइपणी कारियवाहि जेने न्याइーक आँद के वाही जो धू पर्य कतने आपिवाल वहाँ सिम्पल वस्तु के मैं गुनो थता जो यू छे और वस्तु हूच जानुछो के मैं सू जो यू छे अवे हूँ अद्र जय पड के वानों हों छो ए अदालत मानी लेवा ने से कम कारें के में मनेज कबर चे साचो बोलू चू के खुटू बोलूच्यू तो सिम्पल वस् इमानू उपर से कारण के मैं सोगन लिदी छे तो यह कानून नी जे सोगन उपर पुरावा लेवामा आवे छे ए टाइप ने मतलब के न्याईक कारेवाई छे अजुआनो ब्रोड विस्तार मतलब के ब्रोड व्याख्या छे ब्रोड वस्तु समझवानी छे यह आपने इनकार आप्पा माहावे लोग ते विस्तार में मैजिस्टेट ने स्थानिक हुकूमत के वामा आवे छे सिंपल वस्तु आगर जता आपड़े अदालतनू विभाजन जोई शो जेनी अंदर सेसन कोड़ छे ए सेसन कोड़ छे ए जुडिश्यल मैजिस्टेट कोड अने मेट मेजिस्टेट कोड ने अंदर डिवायट था हुआ जै ए जनी अंदर जुदा-जुदा की है ज़ल इसे चीप मेट्रोपोलीटन मैजिस्टेट चैसे प्रथम वर्गना आशे शेकंड वर्गना आशे पसे नीचे एजुकूटिव मैजिस्टेट हुँ शे तो दरेक मैजिस् समझेलों कोई गामडानी वाद करीदो एवा 56 गामडानी वच्चे एक अदालता पमावी छे जेनी अंदर ए मेजिस्टेट नो एननो हख किटलो छे ए 56 गामडा सुधी नो छे अवे ए एलिसु केवामा आवे स्थानिक हुकूमत केवामा आवे आनी वस्तु उन डिपमा आगर जता तमने थोड़ी समझावीश आगर वधियाशे कलम नंबर 2K अने 2L 2K नी अंदर मेट्रोपोलिटन विस्तानी वाद करीशे आ वस्तु समझ भी जरूरीशे कारां के आगर जता चेप्टर नंबर 2 आवसे एनी अंदर आ वस्तु फरीती हुँ रिपीड करीश मेट्रोप मेट्रोपोलिटन विस्तानी अंदर मुकी शक्ये छे एक्जांपल तरीके वाद करे आपड़ा अमदावाद ने अमदावाद छे ए अमदावाद सहे अमदावाद जिल्लानी वाद नती करतो चस्ट अमदावाद सहे नी वाद करू अवे खाली अमदावाद सहे नी जवस्त अधिया मेट्रोपोलीटन विश्थारन नी अंदर यहे मुखवामा आवेशे। आनाथी फाइदो शू थायो आ कि ज कअ पन मेट्रोपोलीटन विश्थार ज मेट्रोपोलीटार अलगती yen होई। जे आगर चेप्टर नंबर टू मा जोई शो तो मेट्रोपोलिटन विस्तारे ले सिंपल वस्तू छे कि कोई एउ सहे जेनी अंदर वस्ती 10 लाग्थी वदारे शे तो ए 10 लाग्थी वदारे होई तो सरकार एने जाये नाम बार पाड़ी ने आगर जेता 10 लाग्थी वस्ती गटे शे तो फरीथी एक जाहे नामू बार पाड़ से अने केवा मावसे के अमदावाद आजती मेट्रोपोलिटन विस्तानी अंदर छे, नई, सिम्पल, आगण वाद करे कलम नंबर 2L, आगण याद करो, आपड़े नी गुरुहन्य गुनों जोई गया था, यस के नो, ओके यस, 2C, 2 सिनी अंदर नी गुरुहन्य गुनों एलेके पोलिस अधिकार गुनों सुछे, ए जोई गया था, तो जे गुना नी गुरुहन्य छे, एना सिवाएना जेकला पड़ गुना आछे, ए बद्दा अ नी गुरुहन्य नी अंदर आवसे, पोलिस अधिकार बाहान ना आवसे, च आ गुना माटे वरंट वगर आरोपी नी धड़ पकड थाई शके नए। पोलीस अधिकार जे गुनो अतो, नी गुरुहणिय गुनो अतो, पोग्निजेबल ओफेंस अतो, एनी अंदर पोलीस अधिकारी ए, वगर वरंटे ए आरोपी नी धड़ पकड करी शके। परन्तु, अनी गुरुहणिय गुना नी अंदर नौन कोग्निजेबल ओफेंस नी अंदर पोलीस अधिकार बाहर ना गुना नी अंदर जे पोलीस अधिकारी छे ए वरंट वगर व्यक्ति नी धड़ पकड करी शके नए। आवा गुना चे ए गंबीर प्रकारना होता नाती जमके बखेडानी वाद करी लो, बखेडों चेने ए अनी गुरुहणिय अछे नौन कोग्निजेबल ओफेंस चे जमके यह जो हुआ यह बेवेक्तियों चे जगडे चे तो आब यह वेक्ति जगडे चे तो सिंपल वस्तु आवा गुना मा मेजिस्टेट नी मंजूरी वगड तपास पण ना थे शके आपन याद राखेशु आगर वदिया छे कलम नंबर 2M जेनी अंदर जाहे नामानी बात करे शे जाहे नामू यहले सिंपल वस्तु छे के सरकार द्वारा जारी करवामा आवता हुकम ने जाहे नामू के वामा आवे शे जाहे नामू बार कौन पाड़े तो एक्जुकुटिव मेजिस्टेट पाड आगर जेम जेम जईशे यहाम एम कलियर करावतों जाहे नामू यहले सिंपल वस्तु के अत्यारे कोरोणा चाली रहो छे तो अत्यारे जाहे नामू बारपडवामा आवे रात्री कर्फियुरे से रातना 10 वागय थी सवाना 6 वागय सुधी कोई ये बार निकड़ू ने तो आ कई रितना केवामा आवे जाहे नामा थी केवामा आवे पई सरकार एम के आ एक सरकारी जग्या थे तिया पेशाप करवो ने तो आज जाहे नामू छे, सिंपल वस्तु छे के एम केवामा आवे के रात्री दर्म्यान पांच वेक्ती थी वदारे वेक्ती ये बेगा थाओ नहीं आज जाहे नामू छे केवामा आवे के आ रस्ते काम चालू होवा थी आ रस्ता उपर जवू नहीं जाहे नावो छे तो जाहे नावो छे एस सरकार द्वारा बार पाणवा मा आवे और येक येवाँ मा आवे हुकम के सरकार हुकम करें छे कि आ भश्तू तमारे कर्वी नहीं येने जाहे नावो क intéressant कमें अब वस्तु आपड़े IPC नी अंदर पन सारी रितना बनी गया था कलम नमबर 2 L जेनी अंदर गुना नी वाद करी शे अवे गुना नी व्याखे आपड़े IPC मा पन जोई गया था यह थोड़ू सारी रितना आपी शे जो शुगिदू छे के अमल मा होई ते काईदा मुझब सिक्साने पात्रा ठड़ावेल कोई पन कुरुत्य गुनों बन से मतलब कि अमल मा होई टले के IPC नी अंदर समझेलो IPC अत्यारे अमल मा चे अवे IPC नी अंदर जे गुना दर्शा वेला चे जेनी अंदर ए गुनों करवा थी सजा मढ से तो एवा दर्य कुरुत्य गुनों के वा से IPC नी अंदर जे कुरुत्य आपए चे ए कुरुत्यो ना अनुशार एनी एन्धस सू आपेली चे सजा आपेली चे तो ए बदा जो कुरुत्यों करो तो एने गुनों के वा से love column no. 2 L आ ये वा मांगेशे आगण वद्धिया छे कलम नंबर 2-0 जेनी अंदर पोली स्टेशन नो इंचार्ज अधिकारी निवाद करें छे ज्यारे आओ सब्द यूज था है कि पोली स्टेशन नो इंचार्ज अधिकारी आम कर्यू तो आपड़े सूम मानवों तो जारे पन पोली स्टेशन होए तो पोली स्टेशन नी अंदर सवती वड़ो होए ने एफ बे वक्ती होए कातो PSI होए कातो PI होए न न गामडा नी अंदर PI न थी वहा था, PSI हो था, जेमके मारा पिठापूर गामणी वाद करो, तो पिठापूर गाम नी अंदर पोलिस टेशन छे, पोलिस टेशन न शे साथी हेड क्वाँ छे पोलिस सब इंसपेक्टर था, अवे मोटा मोटा सहे नी अंदर जेता रो जमके गांधी नगा नी अंदर जेता रो तो गांधी नगा नी अंदर कोई सेक्टर नी अंदर जे पोली स्टेशन असे तो त्यानो जे इंचाज अधिकारी असे ए पी आई असे लेके पोलीस इंस्पेक्टर असे तो सिंपल बलती उपणना धरज्जाना अधिकारी नी तपास सौपी शकाए छे। अमुक कंडिशन मा राज्ये सरकात वामा अदबारा व्यक्ती पन निम्बामा आवे छे। यह एगु केमामा आगे छे कि पोलीस इंचाज अधिकारी कोन होए। तो पोलीस्टेशन नी इंचाज अधिकारी कातो PI होए, कातो सु झोई, PSI होए। अने एना इचे कॉंस्टेबल आवे तो अईया एव केवा मागे छे के बाई पोलीस टेशन माँ कोई पोलीस टेशन यांद जाऊनो तो आ बेय वेक्ति होये जो मोटू पोलीस टेशन होये तो एमा अधिकारी पी आई होये अने कोई नाना इवा गामडा नी अंदर पोलीस टेशन आशे तो एमा पी एसाई होये अवे समझे लो के पी आई अने पी आई बन्ने माथी गेर आज चे अचे मतलब के पोलीस अधिकारी चे इंचा ज़दिकारी चे एक गेर हाज चे तो आवा कंडिसन यांदर केस कोणे छो तो कोईश्टेबल चे ने आउपणना वेक्ति ने अंदर बेवेक्ति आवे एक एक एसाई और हेड कोईश्टेबल तो आव बन्ने ने एक केस नी केमाई के जिव्यदारी आपी शकाये छे तो यह हुँ केमाँ कैशे चे पोलीस टेशन ना इंचा जदिकारी पी आई अने पी एसाई होई छे जो ए हाजन ना होई तो कोईश्टेबल ती उपणना दरज्जाना अधिकारी ने जे पन केस होई एनी तपास स्वपी शकाये छे अने अमुक कंडिशन ये अंदर जम जिलो के एसाई के हेड कोईश्टेबल न थी तो स्राज्ये शरकार द्वारा ए तप पास करवां माटे एक व्यक्ती पन निमी शकाये छे आउ कलम नंबर टू एनी अंदर के वामा आविव छे ओके तो टू ओ आई होप सो क्लियर हर्शे अवे आगण बदिये टू पी जेनी अंदर जग्याने वाद करी छे अवे आगण जता आपड़े घणी बदी कलम हो आउ कोई वाहान वगेरेनों समावेश थाई जाए छे मतलब के मारी समझीलों कोई प्रॉपटी होए ए मारू गर होई शके कोई तंबू होए तो तंबू पन मारी एक जग्या थासे जहाज ए मारी एक जग्या थासे इमारत मारी जग्या थासे वाहान मारी जग्या थासे लेके आगर जदा CRPC में आउँ सब्दा आवे छे कि मेजिस्टेड छे एक कोई व्यक्तिनी जग्या ने तपास करवानों हुकम आपी शके छे तो ए जग्यानों मतलब सु समझो ए तमने यह क्लियर कराई दिदो छे कोई पण वस्तु होई शके जग्या इतले कोईनों तम्बू होए गर होए जाहाज होए इमारत होए वहान होए यह बद्याने जग्याज के वामा आवे आगर वदिये शे कलम नंबर 2Q और कलम नंबर 2R कलम नंबर 2Q नंदर वकिल ले बात करें छे वकील मतलब थसे प्लीडर वकिल ने सु के वामा आवशे प्लीडर के वामा आवसे जैने इंग्लिस माँ तम्में प्लीडर पण को छो, तो वकिल अने प्लीडर बनने एक चे, सिंपल वस्तु चे वकिल एले तमने कोई नवी वस्तु न थी, और यह तमने काडा कोटिनी अंदर जुवा मड़ से, कोई पन फरियादी होए तो फरियादी ना अनुलक्सी मा पन उ हो जो यह, जमके गांधी नागर नी अंदर हाई कोट छे, तो हाई कोट नी अंदर जितला पन वेक्तियो छे जे वकिल हो छे ए पोतानू नाम छे ए हाई कोट नी अंदर दर्ज कराएलू हो छे, कारा के काल उठीने एक केस लड़वा जाये ले मैजिस्टेट के निया दिश जो यह, क्या वेक्ति कोण आवे, आप लीडर आवेक्ति छे कोण, वकिल कोण छे, एनू नाम छे ए अदालत नी अंदर रजिस्टर कराएलू हो जो यह, क्या वकिल छे, आ आ कोट नी अंदर रजिस्टर कराएलू छे, अथवा तो कोई पर्टिक्विलर कारिय वाहित बारा आपन निम्मा मा आवे शे तो जश्ट ओफ द वक्किल के अमा आवे शे कलम नंबर टू आर जेने पोलिस रिपोर्ट चार्ज सीट नी बात करे शे जे साउथी साउथी महत्वनी वस्तो शे अवे चार्ज सीट शे ये डिपमा बात आगड आपने जोईशू डिपमा आपने जोवानू छे के चार्ज सीट सूँ छे सी आर्पीसी एकसो त्वत्तेर बे ये बदी वस्तो आपने जोवाने छे पण अत्यारे एक ब्रीप तपने माहिती आपी दहुचू के तपास पूरीत थाए अने पोलीस अधिकारी छे एने न्याया दिसने एक रिपोट आपो पड़े जेने चार्ज सीट के वाम आवे छे पोलीस रिपोड के वाम आवे छे आन नेवु दिवस्तनी अंदर आपी देवी जोई किटला नेवु दिवस्तनी अंदर आनि मुद अमने कऊचु एम आगड आपने वाद करीशू, टेंसर ना लेशो, चार्ज सीट सूँ छे, चार्ज सीट ना कई-कई वस्तु अनि अंदर आवेशे, आ बद्दी वस्तु रिपोर्ड, मतलबके वस्तु करीशू, जे में तमने आगड पण आई थींग में तमने कि देल्यों छे, चार्ज सीट लेशू, जे जारे पण फरियादी फरियाद करेशे, जेमके आई ये में तमने किदू आतो, कि फरियादी छे, एने फरियाद करी, तो आई या पोलिस अधिकारी ए फरियाद नोच छे, एफाय नोच छे, जे वेक्ती नी दढ़ पकड करवा जे अने पोलिस अधिकारी एक रिपोर्ट तयार कर शे, रिपोर्ट जे तयार करें इने पोलिस रिपोर्ट के वाम आवे, अने एने जे चार्ज सीट के वाम आवे, अने ए चार्ज सीट छे ने ए नियाया दिसने मोकलवानी रे, किटला दिवसनी अंदर, गुनो थया ना, गु जरूरी छें इन्दर कॉंड कॉंड साक्सी तरिक ही आववाना चें इन्वनिस्टीकिशन नि प्राखें क्या क्ला बस cię और और डाव सू निवेद झापिया अपनी गुन गारते है उरा इन्ट सनक्केटों चार्ज शीट आपणे आगर जता डीप मां बनी सो त्यारे जश्ट नानी नानी व्याख्याओ जोई है चे तो व्याख्याओ तमने समझाई दोचु एना बची नेक्ष्ट वाद करे 2S जेनी अंदर पोली स्टेशन अध्वातो ठाणा नी वाद करीशे सिंपल वस्तु छे कि एवी जग्या जया सामाने व्यक्ती च्या ट्या जईने पोतानी फरियाद नौधावी शके अने आरोपी नी एक सिंपल सामाने कारियवाई थाई शक पोली स्टेशन चेजने पोली स्टेशन चेजने अवे सरकार ने आ जग्या ओपर पोली स्टेशन बनावगों छे तो पोली स्टेशन चलों इमारत उभी करी दीदी पड़ एने पोली स्टेशन चेज के नई एरी पोली स्टेशन मानुओ के नई ए सरकार आपने जाहे नामाती कहेशेक बाई आज थी सु तो पोली स्टेशन तो जाहे नाम बार पाड़ी देशेक उभी कर नाकसे एनी मकान के जे बिल्लिंग उभी करवानी चे पोली स्टेश तो जाहे नामद बारा कोई स्थर ने आर इतना नक्की करी नाके अने जया सामाने व्यक्ति फरियाद नौद आवे अने आरो पीछे एने सामाने कारेवाई थाई सके कलम नमबर टूटी जे नियंदर ठरा वेलू के नक्की करूँ आ अधिनियम जे नियमो नक्की करवामा आवसे एने ठरा वेलू गणावमा आवसे आ वस्तु एटली इंपोर्टन नाती आगर जता नमें समझेशोशो मोश्ट आईंपी वस्तु जे आगर कलम नमबर चौविस नियंदर बणवाना चे जेने केवामा आवे चे पबलिक प्रोसीकुटर आ सब्दत में मुवी नियंदर बहु सामड़े होसे जारे अदालतनी कारेवाई थतिवाने त्यारे सब्दत में सामबरता आसो पबलिक प् साहे वकिल अने पबलिक प्रोसीकुटर एकज होए जेने आपड़े पीपी कहिया चे आप बनने एकज केवामा आवे चे ना एउन न थी होते अवे तम्हें याद करो जो तम्हें बंदार बणे आसो तो तमने खबर होए कि कोई केंदर सरकार विरूद केस थाए चे समझी मोधी साहेब मोधी साहेब पोटे लडवा जसे ना जो कोई केंदर सरकार विरूद केस करे चे तो हैक ना माते अर्टनी जनरल होएक सरकार के वाज से सरकार नों पक्स लईने सामे वाडा सामे केस लड़ से लेके सरकार तरब थी केस लड़ से कोण अर्टर नी जनरल जो केंद्र सरकार उपर कोई केस कर शेतो एज रितना जे रितना केंद्र सरकार ने अर्टर नी जनरल आपेलो छे ये जरितना राज्जे सरकार ने कौन आपेलो छे, तो राज्जे सरकार ने आपेलो छे, Advocate General जो कोई राज्जे सरकार विरूत केस करें, हवे समझे लो के आपना छे, के CM लो के विदान सबा छे, एना कोई सबा सद छे एना विरूत कोई केस करे शे तो obviously के ए व्यक्ति छे ए कोई लड़वानों न थी कारा कि यह जे केस करे शे ने ए सरकार विरूत केस करे शे तो जो सरकार राज्य सरकार विरूत कोई केस कर शे तो राज्य सरकार वती कौन लड़ से एड़ोकेट जनरल शे एक केस लड़ से ए व कीछी सरकार चे ? हवे यह जिल्ला सरकार उपर केस करे तोसु टो एना माटे होए छे आप पबलीक प्रॉसिखेटर chauffbokे तो पबलीक प्रॉसिक्वीटर ने वही उसतों चे कैंद्र सरकार वटती जे केस लड़ से ये अर्टरनी जनरल लड़ से, राज्ये सरकार वती जे केस लड़ से, एड़ो केस जनरल लड़ से, एज रितना जे जिल्ला सरकार वती जे केस लड़ से जे वेकती, ये पबलिक प्रोस्विक्यूटर केवा मा आवे चे, जेने केवा मा आवे चे, सरकारी वकील, सु केवा मा लेके कोई सरकार उपर केस करे कोई जिल्ला सरकार उपर केस करे तो जिल्ला सरकार वती जे वेकती लड़से केस तो ए छे आपड़ो पबलिक प्रोसीक्विटर आने हजु आपणे डिपमा बणी सु कलम नंबर 24 ने अंदर आगर जेता बणी सु पन जश्ट अईयाद में तमने या आईडिया आपी दीदो एना बची भाद करे पेटा विबाग तो सेसन कोट नी कारियवाही माटे सेसन विस्तार नो अमुक भाग पेटा विबाग तरीके काम करेशे जेज आपणे चेप्टन नंबर 2 अने 3 नी अंदर जोईशो बहरी इंपोर्टन कलम नंबर 2W अने 2X 2W नी अंदर समंस नी वाद करेशे अवे समंस छे ए आपणे कलम नंबर 61 नी अंदर डीप माँ बनी सु पड़ा त्यारे तमने एक बेजिक माहीती आपी दो शे आप बद्दी जेकली पण वस्तु चलाओ शो ने आप बद्दी वस् सजा बेवरस करता ओछी होँ तेवा गुना माटे समंस बहार पाड़वां मा आझे छे अबे सिंपल वस्तु चे के कोई कोट होये हा कोट दवारा कोईक में बोलाओ हो हो właściwie नी अंदर समझीलो के मानेज बोलाओ हो चे typ क्वाट नी अंदर कोई केस चाले यह केस ने अंदर मा माटे काई तो लेटर आपको पड़ चे ने तो समझी लो के महुँ साक्सी तरीके मारे जवानू छे तो कोट मने समस मुकल से समस एलेक समझी लोके एक लेखित वस्तु अचे लेखित आमंत्रन पत्री का वह चे बहित तम्हें आ दीवस से कोट नी अंदर हाजर रहे जो ओके तो यहने समस केवा मावे समस एलेके कोट द्वारा जे तमने इन्वीटेशन मले तो यहने समस केवा मावे के आया तमें हाचर रहे जो वरंट नी अंदस हो है कि वरंट नी अंदर गुनेगार नू वरंट निकड़े ए वरंट नी अंदस हो है कि व्यक्ति ने धन पकड़ कर तो समझ केस ना होए एवा बद्धा गुणा वर्रण केस वाहे जे गुणा माँ सजा सग्या वर्रस्ती वधू अजीवन केद होए के मतनी होए तेवा गुणा माटे वरर्र बाहार पाडवा मावै अवे सिंपल वस्तू छे कि जेठा लाल फो यह एड न्यन्यों खोन कर्यु तो जेठा लाल विलोच्छू निकडे वरंट निकडे एने पकड़वा माठे समझेलों के बभीता जी छे एक कोटनी अंदर केश करे के बाई मारा पती ने जेठा लाल वारा मारी नाकवा मावे छे तो एक कोट समस एने नहीं मुखले इन्विटेशन नहीं मुखले लेक बाई तु आया आये ओके ओविएजली ये भागीत जवानों चे समस ना मुखला है तो एना माटे वोरंट मुखला है अवे जयरे वोरंट इस्यू थाईने तो वोरंट चे ए पोलीस छे ए पोतानी साथे लई जाए ये एने बतावे एक बाई जो वोरंट निकड़ू छे औने तारी दड़ पकड़ दरवानी छे औने पोलीस वाड़ा एने पकड़ी ने पछी कोटनी अंदर हाजर करे तो वोरंट मी अंदर एव है जयरे समस मां आपड़े आपड़ा खडचे जवानों होए कोई मने लेवा ना आवे समस ने अंदर कागड़ी आव एक बयार तारीके तमे आजर रे जो कोटनी अंदर तो मारे त्या पहुची जवाँ पड़े तो ये ले समस के वाम आवे समझो छो हजू आ बनने ने डीकमा बढ़ी सू टेंसर ना ले सो समस सू छे वरांट सू छे ह येने आरोपी वेक्ती ना कोई क्रुत्य के चुकना कारणे कोई नुकसान के इजा थाई हुआ येने भोग बननार के वाम आवे ते वेक्ती ना काईदेसर ना वाली अथवा वारसदाननों समावेस पन एनी अंदर करवा माहँ से साहिब अईयां एउके हम लख़ी simple बस्तू छे हवे समझीलो के आ कोई building छे सरकारी building समझीलो नियार सरकारी building छे आ सरकारी building ने बाजुमाँ जेठा लालनु गर छे तो आनी नीचे दबाईने मरी गरू तो अईया जेठा लालनी तो गोई बूल हती ने पन आ वेक्ति शु केवाई बोग बननार केवाई अवेसु आ वेक्ति जखाली बोग बनने होसे ना अ दया चे तो दया ए पन पोतानो पती गुमावे तो आ वेक्ति पन बोग बनना राज केवाई करने के एनने पोतानो पती गुमावे चे टपू छे एनने पोताना पपा गुमावे तो एनने पन बोग बननना राज केवाई तो बोग बनना नी अंदर वाली अने वारसदार नो पन समावेस थाए है भोग्भनलाreen एक लिकले मारी द्वारा कोई व्यक्ति ने मारी नाकवामान आवयोग सிय न मैं भोग्ध व्यक्ति व्यक्ति अमे नहीं हुआ सोचले। एंस डिल हाई रिवति न बाया दिसलन ना पताला काली माड़ारी दा स्य ना उर्फितरं ना पताली शहतारी सकू छो के व्याख्याओ आमागे छे तो अईया सुधी आपड़े जे पेटा कलमो जोही आनी अंदर आखा CRPC नी अंदर जे वस्तु आववा नी छे आवे नेक्स्ट आपड़े बने सु यह बद्दाने व्याख्याओ आपपामावे छे तो आई होपसु आ बद्दी व्याख्याओ तमारी थाई गई है से अजू पन तमारी कोई वस्तु रही गई होए क्ली ना थाई होए ओके तो तम्हें नीचे कॉमेंट करी शको छो कलम नंबर 4 और 5 पुण जोई लिए, चेप्टर नंबर 1 चालू छे तो एक थी 5 सुधी बात करेशे कलम नंबर 4 नी अंदर यह किदू छे, कलम नंबर 3 एटली इंपोर्टन ना थी चेप्टर नी अंदर यह किदू छे, के बारतिय फोसदारी अधिनियम अड़ार्सो साइट यह लेके IPC अड़ार्सो साइट निवाद थाई छे तो IPC अड़ार्सो साइट अने बिजो काईद है, यह लेके एना जिवा जिकला पन काईदा होई तो एनी जे इंसाफी कार्यवाई थासे, तो ए आ CRPC मुझाबध थासे सुक एवा माधे शे फरीथी रिपीट करूँछू, IPC अड़ार्सो साइट जेनी अंदर गुनों और गुनानी सजा आपे छे एवा काईदा गणा बदा आसे, जेमके जु मोटर वेइकल एक्ट आवे छे, SCST आवे छे, गणा बदा काईदा आसे, IPC ना जेवाने जेवा तो एना जेवा जिटला पण काईदा आसे, तो बदा नी इंसापी कार्यवाई छे, एनी जोगवाई, आ नियम, एटले के CRPC ने आदिन थसे, एवा कलम नंबर 4 केवा मागे छे कलम नंबर 5 केचे, अपवाद, तो जे समय अमलमा होए, तेवा खास इरादा थी, मडेली, खास हुकुमत, आ कार्यवाही माँ थी बाद मड़ से एले के, एक्जाम्पल तरीके, कोई कारण सर, CRPC ने अंदर चेंजिस करवामा आवे हवे, जे समयक, CRPC अमलमा हतो, एक्जाम्पल तरीके लवचो, ओके, एक्जाम्पल तरीके, दारू पिवो ए, पहला चे एक गुनो न हतो सामझी लो, के पहला एवो काईदो हतो, मतलब के एने अंदर तमे दारू पिवो, तो ए गुनो न हतो तो गुनो न तो मतलब के एने सजा पड़ एवकते ना मड़ी, हवे जारे एने दारू पिवो ए गुनो थाई गयो, हवे काईदानी अंदर एवो लखवामा आवी के हवे जो कोई दारू पिवी से, तो एने गुनो लागू पड़ से, हवे में दारू पिदी, औने मारा पर गुनो लागू पड़े, हवे मने जेल्ली अंदर पूरी नाके हो, लेके मने सजा मड़ी गई, हवे हुँ अंदर जेल्ली अंदर छो, हवे काल उठीले सरकार ने फरी थियो लागे के ना, वस्तु खोटी जे, दारू पिवो एक गुनो न हो जो ये, तो हवे सरकार समझ जेल्लों के दारू पिवो एक गुनो न थी, एउ बार पाड़ी नाके, तो साइब मने सजा मड़ी गई एनो सू, तो मने जे समय जे काईदो हतो, एनने अनुरूप जो मने सजा थाई गई शे, तो एना पची गम्मेते बदलाएने, तो एना कारियवाही माती हुँ बाद र आघे चे, तो आवी कलम नंबर पांच माय हुँ केवामा आगे चे, जे छे फौसदारी कोटनी रचना विशेवाद करी शो, जे कलम नंबर छोथी लएने कलम नंबर 25 सुधी बात करवा मा आवे चे, अवे या कोटनी बात थाई चे, अने कोटना आगर लखेलू छे फौस અવે સીમ્પल વસ્તુ છે કે જારે પણ કોઈ ક્રાઈન થાયે કોઈ ગુનો થાયે તો એની ની ન્યાઈ કાર્યાવાહી જે કોટની રચના કરેલી હોઈ છે એને ફોસ્દારી કોટ કેવામાહવે છે અવે બે વસ્તુ હોઈ છે એક ૫ોસ્દારી પણ કોટ હોઈ છે અને એક સામાને કોટ પણ હોઈ છે એનો પણે ડીફરંસ જોઈ છું અમુક બસ્તુ અમુક જગ્યાઈ એવં બધા સમતતા હોઈ છે કે મેજીસ્ટેટ અને ન્યાય દિસ બણે એકજ બેક્તી કે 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 રચના હોં મતલે નીચ્લાસ થરસુધી કે રિતના એવિત્ના વિબાજિત કે કે કેણ્દ્ર લેવલ આજના લેક્ચર માં સમજવાને છે જે બદ્ધાના માઇણ્ડ માં એક વિશ્ચન થતો જસે કે કે સાહ્ભ હાઈ કોડ જારે પણ કોઈ ક્રાઈમ થાઈ લેકે સિધો હાઈ કોટ માં લેવા માં આવએ ના નીચે પણ તાબા લેવલે ગણી બધી કોટ ની રચ્ણ કેવલે કેશ છે એ ત્યા જાઈ અને પચી તેમ દીમે દીમે જો ઉપર અપીલ થાય તો એ હાઈ કો બીજા ગુજરાતી માં ડંડા ધી કારી પણ કેવામ આવે છે અવે આ બે વચ્ચે નો ડીફરંસ ઉહે એ હું તમને સમજાઓ હવે જે કેશ આવે છે જે ગુના થાય ને એ બેપ્રકારના થાય છે એક્તો સિવીલ કેશ એલેકે પતી પતી જગ્ડે અને એવો જે કોઈ કેશ હોએ એકેશ સમજેલો કે ન્યાય લેની અંદર ચલાવા નો હે પછે કોઈ કેશ હોએ તો જેને અપણે ઘરેલું કેશ કઈશ કેશ હે તો જો એવા કેશ ને ચલાવા માટે જે ન્યાયાયની અંદે કેશ ને શેચ્રુતે અંપણી એભી ને અંચી ને અચ્તે mlે ને ઋપણે ને ન્યાને ન્યને તો डंड अने अपरादनी मांगनी करवा हावे छें जहां के तम्हें समझी सको खून छे चोरी छे बलाटकार छे कोई ने सजा करवाने छे तो आवा बदा केश चेन ए मैजिस्टेट हेंडल करें जहरे जज के नियायादिस के वाँ हेंडल करें सीवील केस जहां केवाई गरेलू हिंसा चे कोईं जमीन नों अपमान करी दो तमें ना ना जे बदा केस होई गरे लुकेश हो है ये बदा जज न्यायादिस हैंडल करे तो आप बनने चे ने व्यक्ति अलग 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 छे जज पड़ व्यक्ति अलग अलग छे मैजिस्ट्रेट पड़ अलग छे तो आई ओप सो तम्हें डिफ्रांस समझी गया अशो कोई आपड़े CRPC ने अंदर न थी आपी पड़ तमने एक आईडिया आवी जाए एना माटे मुँँ तमने कई दो छो तम्हें के जे पड़ मों मैजिस्ट्रेट पोलतो हो थो तो बदा फ्तलोकों एंस समझता हो चे साथ elig 22 के मैजिस्ट्रेट बणने एक अचे एकच्यूली अलग अलग हो ह ह Georg हो थे आप बणने केस ने लाइने इए अलग अलग हो berण нес Log against प्रिमिनल केस ने हेंडल करे छे फोजदारी केस ने हेंडल करे छे अपराद अने डंडनी मांगनी करवामा आवे छे तो आपणे जे बढ़ानु छे ए मैजिस्टेट बाजुनू बढ़ानु छे हवे तमारा माइंडी अंदर एक श्टक्चर ह 음े चाहिए कहब आपणे देशदी अंदर जे कोट चाले छे तो कवती नी अंदर सौथी सुपरीम कोट अवे पढ़ राज्य लेवल है सुप्रीम कोट है पढ़ राज्य लेवल है तो हाइकोट है राज्य नी सवुती मोटी अदालत है जेने हाइकोट के वह आवए हाइय कोड़ पम दो छी घंबार्स के लिए जिल्ला कालिवल डिवाइड कर यहीं हाउ जिल्ला नी अंदर ने बेय काय से हौअफ इक अधालत तो वी ने इक उटली तन पम साईयेवू अजिस्टरेट से तो इसे नियायदीश चहें, जिल्ला अधालत मा बेश्टरे, सेसन कोर्ट मां बज़सें, तो मैजिस्टरेट बेश्टरे बेश्टरिप। यह लेके हाई कोड चे राज्य ले बले चया, हवे त्याती तम्हे जिल्ला लेवले जाओंगे, तो बै कोट नी अंदर डिबाइट थे जाए लेगे सिविल केश आवेखे जे गरेलू केश आवेखे ए बद्ध हा जिल्ला अधालत ने अंदर चलावाम आवेखे औने त्या कॉन बेथेलावाजी jest जज बेठेला है अनि जे क्रिमिनल केस आवे चे एक क्रिमिनल केस एसे शेयसन कोट नी यंदर चलावा मा आवे चे अनि त्या कण बेठेल हुआ चे त्या मैजिस्टेट बेठेला हुआ चे झिल्ला अदलत छे ओपमे बणवानी नथी क्रिमीनल किसी बणवानी आउसे सेीयार किसी जवानों ≤ तो आपने जे जवानु वोपर शे संकोट ना रस्टा वानु फे जल्ला अदलत वा ज़ानू नथी एना नीचे पड गणी बदी नीचली अदालत आओ साई ए आपड़े जोईसो पड़ आपले सुदिज आपने क्लियर थाई कि वोशे केंद्रा लेवाले सु वोई सुप्रीम कोट होई एना थी राज्ये लेवाले सौथी मोटी हाई कोट होई अने त्याती तमें नीचे आओ तो बे फाटा पड़ी जाए सिविल केस माटे जिल्ला अदालत होई औने क्रिमिनल केस माटे सेसन कोट होई जिल्ला अदालत मा कोण बेठे नियायादीस के जज बेशे सेसन कोट मा कोण बेशे तो मैजिस्टेट बेशे अवे जिल्ला आदालत और नियाय दिस चे आपड़े आ पाटनी अंदर बणवानु न थी मलगे आपड़े जे लो आवे चे आनी अंदर बणवानु आउतुन न थी आपड़े जे बणवानु छे ए सेसन कोर्ट, फजदारी कोर्ट, क्रिमिनल केस अने मेजिस्ट्रेट आ बदू लहिने आपड़े बणवानु छे आपड़े सेसन कोटनी नीचे कई रितना डिवाइड करेलो है छे ए आपड़े आ पोर्चीन हो केंसल करी दो छो कंड़े आपड़े कया रशता उपडर गयाया सubring, सुप्रीम कोर्ट, हाय कोर्ट, पच braking, सेसन कोर्ट अने सियसन कोट नी नीचे शू आउसे ए रस्ताओ पर आपड़े आगर्वथी शू चलू तो अहीत अमें जुसो तो सुअतिपला चलू आपड़े फ़रिती स्टाट करे तो कैंद्र लेवले सु हूँ है तो कैंद्र आंती तम्हैं नीचे जता और जूदी कॉटण यंदंधर डिवाइड करेवल है अवे जिल्लो चे इसेमाई डिवाईड सबस यंद्र को ब Вам tellingा दिवाइड करे लो ? के जे सहर न वस्ती 10 लाक करता वदारे हो तो राज्य सरकार यहने जाहे नामू बार पाड़ी ने मेट्रोपोलीटटर एरिया नी अंदर मुक्ही देजू तो मेट्रोपोलिटन एरिया जा आवसे लिएके मेट्रोपोलिटन सहर आशे त्या मेट्रोपोलिटन मेजिस्ट्रेट कोटनी रचना करवामा आवसे अनि जे सामान्य सहर आशे त्या जुडिस्यल मेजिस्ट्रेट कोटनी रचना करवामा आवसे लिएके सैसन कोटनी नीचे बे कोट होए, जो जे सहे नी वस्ती 10 लाग करदा ओची हैसे, त्या जुडिस्यल मेजिस्टेट कोट नी रचना थाएली हैसे, अने जे सहे नी वस्ती 10 लाग करदा वधारे हैसे, तो मेट्रोपलिटन मेजिस्टेट कोट नी रचना थाएली हैसे, अवे जे जुडिस्यल मेज प्रथम वर्ग ना जुडिशन मेजिस्टेट अने आप बनने नीचे मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने बिजावर्ग ना जुडिशन मेजिस्टेट अब बनने नीचे होई छे एक्जिकुटिव मेजिस्टेट तो आर इतना डिवाइड करे लो होई छे हवे तमने युँ थत्व अचे कि साइब आया थुड़ू गुंचमाण जीऊ लागे अचे फरीथी ये कोच समझाएलो क्लीवाई तो सिंपल वस्तु जो फरीथी रिपीड करूचो ये ध्यान आप जो तमने आवडिक जसे आठली इजील इतना हुँ समझाओ छो सुप्रीम कोट चे एक एंद्रा लेवल है एना ती एक स्टेप नीचे आओ राज्य तो राज्य लेवल ने सौथी मोटी अदालत कई केवाई छे हाई कोट केवामा आवे छे राज्य छे जिल्ला ने अंदर डिवाइड करेलो है तो जिल्ला माँ क्रिमिनल केस माटे अगर सहे नी वस्ती 10 लाग करदा ओची छे तो यह जुडिश्यल मैजिस्ट्रेट कोट नी रचना करवामा आवाँ छे अमदावाद ने लेलो अमदावाद नी वस्ती अमदावाद सहे नी वस्ती 10 लाग करदा वदा रे छे तो तो त्या मेट्रोपोलिटन ए जितना मेट्रोपोलिटन एरिया मा जे कोटनू निर्माण थायलू छे त्या बे टाइप ना जज़बे से मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने एना उपर चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने आ बद्धा मेजिस्टेट नी नीचे सौथी नीचे कोण असे एकजी कुट्यू मैजेस्टे हवे छे ने आपड़ त्रीजान नम्बनु जे चेप्टर जोई शो आ केवाएं के आखो में सार आपे दिदो जहां भाग नम्बर 2 आपड़े बढिया छे ने जहने अंतर सुगे दुछे फोज़दारी कोटनी रचना आ आखा चेप्टर नो सार आख केवाएं के आ स्लाइड नी अंदर अचे एड़ा पचे हूं कलम मों चलाओ छे उन्हें के स्लाइड चलावीने मदू मुंक्य देशना कलम मों तमने चलाओ चू पड़ आठलू जो तम अंकि मैंड नी अंदर फेरी ना को मदलब कि माएंड नी अंदर ऊतारी ना को को हाँ आना अनदर आपने भने सुग के भाई सैसन कोट्टी रचना कौण करें छे, जुडिशन मैजिस्टिट कोट्टी रचना कोण करें छे, मेट्रोपालिonstayan मैजिस्ट्रिट निखार रचना कौण करें छे आप अधी बस्तु एक चैप्टर नंबर थ्री ने मा बढ़ी सु पर एज ओप नाव बिजा नंबर ना चैप्टर मा जस्ट आटली बस्तु तमें याद राखे लो माइड नी अंदर फिट करी ना तो अना बजित जारे थ्रीजु चैप्टर आवसे जनी अंदर फवस्दारी कोट नी सत्ता ओनी वाद करी शू त्यारे आने हजू आपणी डिपमा बढ़ी शू अने कया मेजिस्टे जूडे किटली सत्ता आ चे, किटला हद नी सत्ता आचे आब दि बस्तु आपणी डिसकस करी तो एजोप नाव अठली बस्तु तमें समझेगे। चल। हवे चेप्टा नी सरुवात करिया छे। हवे आ चेप्टा नी सरुवात जती। मतलब के आयनू साना सापी दिदू। हवे चेप्टा समझवानी मज़ा आभी छे। कलम नंबर छो सभी एज़े फोसदारी कोटना वर्व जो जे आपड़े उपडना कोष्टक न अंदर जोई गया। कलम नंबर छो एज़े को कैया। कि राज्य शरकार हाई कोट नी सला सुचन थी एक करता वदू जिल्ला माँ एक सेशन कोट बना भी शगे चे अने जो तेमा फेरफार करवानों होए तो हाई कोट नी सला थी करी शगे चे अवे कोश्टक नी अंदर आवी जाओ अवे जिल्ला लेवले आवी जाओने तो त्या सेशन कोट नी रचना करवानी होए अवे सेशन कोट नी रचना कोण करे तो या राज्य सरकार करे कोण करे राज्य सरकार ये सेशन कोट नी रचना करे 25 तो हाई कोट नी सला सुचन थी करे कागे हाइकोट ने जुछ खवर किया किटली कोट नि जरूर होई तो र कम रिचना कों करें कों करें राज्यक्यम करें पर क्वाणई संच अपसे कदि करें तो हाइकोट ने संच अथा इलन्हें जरुरी हिना कि बद्धा जिल्ला मां सैसं कौट बनाके आमुक बए जिल्ला नी वच्चे एक सैसं कोट होई तो अपन चाले लेकिसि क्शिलम और ये खेड़ा आनदि फि automotive लगा हिने और गजूर्ण जरुरी हिना नानाना जिल्लाव होए तो बन्ने नी बे जिल्लाव चे एक सेशन कोट में बना विशक हो चो कलम नंबर 80 के चे मेट्रोपॉलिटन विस्तार सिंपल वस्तो चे जे मैं तमने समझावी दिदी कि राज्य शरकार 10 लाग थी वदू वस्ती दरावता सहेर ने जाहे नामो बहार पाड़ी ने मेट्रोपॉलिटन विस्तार नी अंदर जाहेर करी शके चे आ काई दो ओगने सोने त्वत्तेर थी अमल मां चे जो कोई कारण सर वस्ती मां गटाड़ू थाई चे तो राज्य सरकार ते सहेर ने मेट्रोपॉलिटन विस्तार मां थी रद करी शके चे परद्धू कवाटमा जे केस सरू छे ए केस ने पूरा पाड़वा पड़े सिंपल वस्तू छे कलम नंबर आट हे हुग्या चे कि कोई सहेर नी वस्ती 10 लाग करता वधी गए तो राज्य सरकार चे ए जाहे नामो बार पाड़ी ने ए सहेर ने मेट्रोपॉलिटन विस्तार नी अंदर मुकी देशे अवे कोई काराडों सर एनी वस्ती गटी यलेके समझेलो कोरोना चे आने कोरोना ना कारणे अमदावाद मा वस्ती गटी अनने 10 लागती उची थाई मेट्रोपॉलिटन मैजिश्ट्रेट कोटches ना था चे मेट्रोपॉलिटन केश सरकार केस अगी यह अंदर चालता ही तो अचानक वस्ती अनने विस्तार मां कलमब नमबन नाव कह हे छे सैसन आपकोड़ मेँ तंत करे मिंघरो ना बार पाड़ा मां प्राड़ा स्थापना कोण करें याद राको जल्ब करें स्थापना राज्येशरकार करें स्थापना पाण करें स्थापना निया करें हाइक नकिक्डर्फित Heart से एपन हाइक कोड कर से अवे एडिस्टनल सेशन जर्ण आप आच्छू सू आवे तो याग रब जो के आया सेशन कोड छे आवे मानिलो ओके आया उन बदु आ क्लियर गई दाऊ चू जेते तमें एजीली अंडरेशेंड थे शक्वो ओके हवे जो सेशन कोड छे आ सेशन अथवा तो सेशन जर्ण राखवा मा आवे थे ओके सेशन जर्ण जर्द टो ह्याँ tidakới. पर येने help करवा म Cities अपने Đुए ये एडिसनल सेशन जर्ण आप एडिस्टन जर्ण जर्ण राखवा मा में आवे थे ये शेशन जर्ण आवे घल्ब करसे और आ जनी को जाज सेशन ज प्रमादेजर दर्म की तबसाराOkay रित्नन वहें पराइव दना शेसन जजराइनामादेजन वहास किसा ऑनने जेसन जजरा के रित्न GA Doll वह benefits सेसन ज़ज, एपने करें आइसरि कोई बार, अधिस् नल्सान जज़ अंधिस्ट did fashion ion with after a配 family , युदिस्याज में सेसन ज़ज प्रवीर तो फ़र्वजित थो स्पर्वएद कोई वाँ में नेकल सेसन ड़्जिता ज़ज़, सिम्पने हैं , जकर में सरतक में सल्रौ करें अपड एक कारिये वार संबाड़ी सब्गे छे आसे श्रा शैसे जदनुकार के आ बद्धा एनी अंडर जावे छे सेशन कोट नी अंडर जावे छे तो कोई पड़े अ मेजिस्टेट छे एपड एडिशनल सेशन जजनु काम करी ना करे छे चल एणना पशी बात करे कलम नंबर अग्यात कलम नंबर अग्यात नी बात करी छे एमा की दू छे जुडीुचियल मेजिस्टेट Tsch टो आ रही आपड़ी जुडिस्टेट舉 मेजिस्टेट कोट okay ओके तो सेसन ज अदनि बात करी लितऀ अवे थोड़ा नीचे आओ तो यह कुण आवसे जुडिस्यल मेजिस्टेट कौट जेनी बात करवा मा आवे छे कलम नंबर ग्यानी अंदर तो दरेक जिल्ला मा राज्य शरकार हाई कोट साथे चडचा विचारना करी ने जाहेर नामाती नक्की करेला स्थडे प्रथम औने बिजा वरगना जुडिस्यल मेजिस्टेट अदालत स्थाफ से जिनने जुडिस्यल मेजिस्टेट कौट के वा मा आवे छे आज judicial magistrate कोट नी अंदर त्रण टाइट ना जज़ बेशे चे चे चीप judicial magistrate प्रथम वर्गना जुडिशेल मेजिस्टेट अने बिजा वर्गना जुडिशेल मेजिस्टेट एनी बात कलम नंबर बारमा की देली चे जो तो आज जुडिशेल मेजिस्टेट कोट बनावी एनी andra मार्मा की देली लेने जुडिशेल मेजिस्टेट अने वधार आना जुडिशेल मेजिस्टेट वधारानन मतलब स्फे प्रतम वर्गना और वि人्टा वर्गना तो हाइच जीटला बन में मेजिस्टेट बात करी चीप प्रतम यन्बीजा आ त्रण और त्रण नी निम्ण राज्ये सरकार कर से बाकि बद्धाज जज ने निम्रुक पॉण कर से हाई कोड कर से उतामने आगड़ाओ से एले कऊचु फरीती रिपीट करूचु जो स्पेश्यल जज आओ सब्द लखेलो होए अथ्वा तो एक्जूकुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटु तो आईया तो आपने क्लियर थेगे आवी जब पाचा तो हाईकोट द्वारा निम्रुक करवामा आउसे राज्ये सरकार ने मंजुरी बाग हाईकोट अन्यचीप जुडिश्यल मेजिस्टेट ने निम्रुक कर से एना बची कलम नंबर 13 जो आईयू स्पेश्यल जुडिश मेजिस्टेट में तमने आया कह Óillah चला यू न तनमने कह वनदा दशने स्पेश्यल जुडिशल जुडिश्य UP जुडिश्यक क्लम आउसे तो आह कोण छे तो अमुक यवा केस आवे जाये जह भी है जह मा राज्य सरकार ने बार्ती एक जजनी निम्रुक करवामा आवे पर् प्रकार ना केज चलावा माटे राज्य शरकार की केंद्र सरकार आ प्रकार ना मैजिस्ट्रेट नी निम्मणूप करता हुएशे जी कलम नंबर तेरे नी अंदर वाद करबाम हावेशे आमादी तमारे किठलू याद राकू एपण हुँ तमने समझावेशे कलम नंबर चौद नी अंदर की दू छे जुडिस्यल मैजिस्ट्रेट नी हुकूमत चीप जुडिस्यल मैजिस्ट्रेट ना उपर काम कर से औने नीचेला मैजिस्ट्रेट ने आदेश आपी सकते लेके कलम नंबर चौद युग एचे के यह जे चीप जुडिस्यल मैजिस्ट्रेट छे ए प्रथम वर्गना और बिजा वर्गना जुडिस्यल मैजिस्ट्रेट नी उपर काम कर से औने नीचे ना जे आपी एचे प्रथम वर्गना और बिजा वर्गना एमने आदेश पन आ सखें कौन जुडीशल मेजिस्टेट आव कलम नंबर चौव देखें कलम नंबर बडरेगे से लिए अभी सेसंदों ट्रस ऑवेशंद चैशियल ड्रस अन्हें जुडीशिट्रेट दिखें अन्हें अन्हें पर गाव अगर बात करें मेट्रोपलिटन मेजिस्ट्रेट कोट्ट हवे आपड़े बढ़ी गया आपड़े कोष्टक माँ जुडिशन मेजिस्ट्रेट कोट्ट से आपड़े बढ़ी गया अगल मेट्रोपलिटन मेजिस्ट्रेट कोट्ट मेजिस्ट्रेट नैंटे गया आपड़ी बढ़े कोट्ट खरें तो ऐसली आपड़ी गया बढ़ा, लुक् sagt आपड़े post ये अधिश्नल मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट जे में तमने किदू चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने कोण आवसे मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट यह अन्दर कया अधिया जजबेश से तो चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने मेट्रोपोलिटन एनी निम्णुक पुण करसे हाई कुट द्वारा करवा मा आवसे चलो फरी थे अडार नी अंदर सु आवी स्पेस्यल जे रितना आब आजु जुडिस्यल मेजिस्टेट कोट नी अंदर Special Judicial Magistrate नी निमणुक करत्यों तो राज्य सरकार। मेजिस्ट्रेट एहु सब्दा आवे औने एक्जूकुटिव मेजिस्ट्रेट आ सब्दा आवे तो आब ये मेजिस्ट्रेट नी निम्नुक सरकार बाराज थासे केंद्रे सरकार के राज्य सरकार बाराज बाकी ना बद्धा ज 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 चीप मेट्रोपलीटन मेजिस्टेट चे ए ना वदाराना यहले कि मेट्रोपलीटन मेजिस्टेट ना उपर काम कर से और यहमनु नियंत्र राशे चल अगर बदी शे शुन केल छे ऑके यहना मची आवये चे executive magistrate हो मामलकदौार ने शुन हमनी आग्जाम थाई चैं तो मामलकदार नई एक्जाम कोण कर आवेशे हाइकोट वारा करवाम आवेचे ना राज्य शरकार करवाएचे GPSC करेचे GPSC क्लास 12 नी तमें पास करो त्यारे मामलगदार बनावचे तो यह देखा दू छे के एक्जुकुटिव मेजिस्टेट यह मामलगदार कक्साना बेखती होईचे मामलगदार जोईचे जेने एक्जुकुटिव मेजिस्टेट बनावामा आवेचे तो राज्य शरकार चे एज GPSC हैंडल करेचे मतलब के ए सरकार चेंडल करेचे आईकोट वारा एक्जाम लेवामा नतियाओती तो राज्य शरकार आनी निम्डूग करेचे अवे आवस्तु थोड़ू वधार है समझाओ चो एक्जुली एक पहला आवांची लिए पछी तमने बात करो तो एक्जुकुटिव मेजिस्टेट तमेश होओ के दरेग जिल्ला मा अथवा तो मेट्रोपलिटन विस्तार मा बनने बाजो मेट्रोपलिटन विस्ता होए के दरेग जिल्ला नी अंदर होए राज्य सरकार पोताने योग्य लागे एटली संख्यामा एक्जुकुटिव मेजिस्टेट नी निम्णूग करेचे मामलत्दार चे तो यहनी एक ब्रती आवेचे ना 300-400 सरकार ने यह लागे के आटली ब्रती नी जरूर छे मामलत्दार नी जरूर छे एक्जुकुटिव मेजिस्टेट नी जरूर छे यह उतमने समझाओ चुआ तो निम्डुक कर से एमा थी कोई एक ने जिल्ला मैजिस्टेट बना माँ आउसे औने बाकी नाने एक्जूकिट्व मैजिस्टेट बना माँ आउसे यह एउ लखेलू छे कि समझी लोग के 300 नी बढ़ती करे छे किटला 300 नी मामलतदार नी बढ़ती करे छे कौन राज्य शरकार आमा थी 299 नों चे एने एक्जूकिट्व मैजिस्टेट बना माँ आउसे औने एक व्यक्ती ने जिल्ला मैजिस्टेट बना माँ आउसे तो जिल्ला मैजिस्टेट चे ने ए आ बद्दा ने हेंडल करतो है साहिभ एक्जुकीटिव मेजिस्टेट नू काम सुचु केस लड़े जमके मेजिस्टेट नियुके है जज होए, तो साहिभ आहा जज तरीकर वैसे नाहमु बार पाड़ु, समस्मक लो, वरड मोखल हो आब दा जे काम चे ने एक्जुकीटिव मेजिस्टेट करे लेके उपरती जज छे, जुडिशिय एग्जिस्टेट नो कोई पण जब, अजवा तो मेट्रोपलिटरन एडिया माती कोई जज छे एमके, कि आना नामनों समस बनावानुँछे, आना नामनों वरंट फाडवानुछे, तो एग्जूकिटिव मेजिस्टेट फटा फट ऐनों वरं काम गिरी माते, सरकार पोताने योग्य लागे एटला एग्जूकिटिव मेजिस्टेट नी पर निम्रूप करी शगये छे, यह स्पेस्यल सब्दा आएग्जूकिटिव मेजिस्टेट पर छे, तो कौन कर से सरकार द्वाराज यानी निम्रूप करवा माते, सरकार ने लाग राज्ये शरकार्ना आधिन काम कर से जामी नापपी, वरण काड़वू, समस आपपू, जाहे नामा बार पाडवा। आब दाजे छे ने? आब दू कोण कर से तो एक्ज्यूक्यूक्यूट्यूम मेजिस्टेट कर से गor Northeast कि यह तम ने सिफे चेल नीचे देखाएचे ने? आ कोश्टक नियू अंदर मेग्योचे एक्जिूक्यूट्यूट्यूकईश्टेट बिजॊकाईच ने? आ बद्धा छे ने? बद्धाने हेल्प करवा माटे राखवा माँ आधेवान अबाजुना एयर्या मापण,मेट्रोपवालीटड एयर्या मापण अने जूडिशन एयर्या मापण आ बच्धाने के elp करवा माटएy yahe nama बार पाढ़वा झे वार्न काड माट हुँ चे, व्borgण काड हुची समस काड हुची 24 चे मोस्ट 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 आई एंपी चे समझाओ चू चौल कलम नंबर 23 पेला बढ़ी ले कलम नंबर 23 मां उगिदू छे कि जिल्ला मेजिस्टेट नू नियं अंत्रण अवे मी हाल जवाज करी कि मामलत दार नी बरती थाई यहले के 300 मामलत दार यहले के 300 Executive Magistrate चे यहनी निम्रूपताई एमाथी एक वेकती ने कौण सु बना मावे जिल्ला मेजिस्टेट बना मावे औने बाकी ना बश्चो नववाणू Executive Magistrate चे यहना अंडर काम करता हो है तो जिल्ला ना तमाम एग्जुकुटी मेजिस्टेट ये जिल्ला मेजिस्टेट नी हेठर काम कर से हवे 25 बढ़े है येना पेला 24 बढ़े है Most IMP आ कलम खास याद राग जो कलम नमबर 24 ने अंदर पब्लिक प्रोसीकुटर नी बाद करी से पीपी नी बाद करी से आनों में थोड़ों बेजिक ख्याल छे ये तपने लास्ट लेक्चर नी अंदर आपी दिदो तो हवे येने बढ़े most IMP कलम छे में फ़री ती कीतु चे का हिए जे लाल कलरमा होए ये लाल कलरमा ये इए इमपी जे अनुझे blue कलर मा होए ये ओची IMP तो आ टो बोलता जले एक्जाम ने अंदर पुछा ये लो कुषन चे के public prosecutor चे काई कलम नी अंदर आप्पाम आवे जेने पब्लीक प्रोसीकुटर के वहमा आवे छे आल, अवे उता हमने बेजीक ख्याला पी दो, मैं काले पड़ा पी ओतो, कि केंद्र लेवली, जो कोई वेक्ति केंद्र सरकार उपर केस करें, तो केंद्र सरकार वती, कौन लड़ से, तो अर्टा नी जनरल लड़ से, अर्ट जनरल लड़ से, तो राज्ये शरकार वती, एड़ोकेट जनरल लड़ से, तो एज रितना, जिल्ला सरकार वती, कौन लड़ से, तो अर्टा नी जनरल लड़ से, तो राज्ये शरकार वती, एड़ोकेट जनरल लड़ से, तो एज रितना, जिल्ला सरकार वती, कौन लड़ स केस करे शे तो जिल्ला सरकार वती तो पब्लिक प्रॉसिक्युटर लड़ शे तो वदा एक छे ओके तो केंद्रसरकार जिल्ला सरकार के राज्य शरकार के यह बाद थे रही शे चरुड़ों वाद करे आवमे पबलिक प्रोसेकुटर्ण जेने जिल्ला सरकारी वकिल क्या आमावेशन हाइकोट साथ चर्चा विचारना करया बाद केंद्र सरकार औने राज्य सरकार हाई कोट मा के अन्य कोट मा सरकार वती फोजदारी केस लड़वा माटे सरकार वती फोजदारी केस चलावा माटे के अपिलनी कार्य वही करवा माटे के अन्या प्रकार ना केस चलावा माटे पी-पी लेके पबलिक प्रोसेक्यूटर नी निम्लू करें छे फटेती रिपीट करूँ छो आज सब्द इंपोर्टांचे हाई कोट साथे चर्चा विचारना कर्या पची राज्य सरकार के केंद्र सरकार हाई कोट मां के अन्या कोट मां सरकार वती फोसदारी केस चलावा माटे के एना विरुजे अपीलो आई छे एनी कारेवाही कर्वा मावे के अन्या प्रकार ना केस चलावा माटे पबलिक प्रोसेक्यूटर नी निम्लू करें छे जो सरकार ने योग्य लागे तो जरूरियात मुझब एक ज जिल्ला मा एक करता वदारे पबलिक प्रोसीकुटर नी पर निम्नु करी शके सरकार ने उलागे कि यह आ एरिया माँ सरकार विद्यू दोधार्य केसता आएशे तो सरकार त्या बे पबलिक प्रोसीकुटर नी पन निम्नू करी शके शे पब्लीक प्रोसीकुटर नी यादी जिल्ला मेजिस्ट्रेट सेसन जज साथे चर्चा विचारना करया बाल क्रम वार तयार करेशे अने ए यादी मां नाम न होई एनी निम्णुग राज्यो शरकार करी शकेने पब्लीक प्रोसीकुटर नी निम्णुग का रित्ता करवाम आवे कि यादी जिल्ला मेजिस्ट्रेट सेसन जज सेसन कौट ना जज ए बनने बेगा मडी ने एक यादी तयार करवाम आवे पब्लीक प्रोसीकुटर बनवाम मड्यक फिल्ला शरकार ने पब्लीक सेसन जऑने राज्यो शरकार ने प्रोसीकुटर 10 अनुबावाम होग और के सीसे rouge राही प्रोसीकुटर ना जज ए शलेकार ? तो जो तम्हें पब्लिक प्रोसीकुटर बनवा माटे योग्य छो तो पब्लिक प्रोसीकुटर ये बिजू कईच नहीं शुके वामा आवे छे तो जिल्ला सरकारी वकिल के वामा आवे छे अवे जेर इतना पब्लिक प्रोसीकुटर नी बात करी तो एने हेल्प करवा माँटे आसिस्टन पब्लिक प्रोसीकुटर पर डाकवा माँआवे छे तो एक कलम नंबर 25 नी अंदर वाद करवा माँआवे छे जैने मदद नी सरकारी बक्यल केवा माँआवे सिंपल बसको छे कि तमें मुवी नी अंदर जोता होए तो सरकार विरुद जे केस चालतो होए तो एमा सब्द वारेगरी यूस्त होए छे पब्लिक प्रोसीकुटर पब्लिक प्रोसीकुटर जे शूट गुट पैरी ने आउतो होए और ये पाचर बिजा बेतरन वकील होए येने हेल्प करवा माँआवे तो ये पाचर वकील होए जे एकोण होए चे आसिस्टन पब्लिक प्रोसीकुटर होए चे तो येमने हेल्प करशे पब्लिक प्रोसीकुटर ने हेल्प करवा माटे बिजा बेतरन वकील हो राकवा माँआवे जैने आसिस्टन पब्लिक प्रोशेकुटर के हमाँ चेस चलावा माटे राज्ये सरकार के केंदर सरकार एक वदो आसिस्टन पीपी लेके पब्लिक प्रोशेकुटर नी निम्लू करें चेप्टर छे अमें आ चेप्टर माती सु याद राखू एपर तमें समझे लो साउथी पेला आज चेप्टर छे खोजदारी कोटनी रजना एनी अंदर साउथी पेला जी में आतमने कोश्टक चलावें के कया मैजिस्टेट जे अदालत छे एनी कहीं इतना डिवाइट थाए छे अने ए अदालत नी अंदर काया काया टाइट ना मैजिस्टेट बेसे छे ए तमें समझे ली दू तो आनो जे आपको कॉंसेप्ट चे ने पेला तमारे माइंड मारा आखवानों छे कलम याद नहीं रहो चाल से पर कॉंसेप्ट के याद राखवानों कारें के जो आओ पुछाए जाए एक्जाम्बल तरीके आओ पुछाए कि चीप जुडिस्यल मैजिस्टेट अने सेसन जज़ आ बनने माथी उपर कौन होई मतलब कि आना थी पावर कौना जोड़े वद् तो सेसन ज़ती उपर आशे ना सेसन ज़ती उपर आवे एना निचे बदा चीप जुडिस्यल मैजिस्टेट पतम वर्गना विजा वर्गना आवे आवाजू चीप मेट्रोपलिटर तो आ कौंसेप्ट चे ने तमारा पहला माइड मारा आखवानों एना मचे जे याद पुच्छा है कि पबलिक प्रोसेकुटर कयी कलम मा आपनों चे तो कलम नूबलिक प्रोसेकुटर कहास याद राख्याजू बाकि नो चेप्टर को चलावने प्वोंसेज़ यहास मुड मा राखवानों चे इमसिद भनावाना माओ सभवना दर और सेसन ज데 मतों नियादर उ पुछा है तो सेशन कोर्ट वाड़ू आ नवमा नम्ब नी कलम पुछा है कि सेशन कोर्ट नी बनावानी जोगों आई छे एक कई कलम आपे लिए तो कलम नम्बर 9 नी अंदर आपे लिए तो आई होप सो आचेप्टर तमने फुल प्रूफ कलियर था ही खिए कलिक और क्लिर था होगे लकषेन हं यंदर आपने जोई तो ऑस्दारी कोट क्या अपने जोई no जहेन एधे जो यहा कितली कितली सकता अवा डिए लीचे कीपण आपड़े जोई शो के लिचीक बसक्तू कि मै dro branches तमें मारे साथे अन एकेडमी ने यंदे जोडाई शक्रों अन एकेडमी मां CRPC में कंप्लेट पुरू करी दीदू छे हवे नेक्स्ट हूँ एविडेंस एक्ट स्टार्ट करवा जाई रहे हो छो वन मन्त तरन मन्त चमों बार मत्व मन्त 2 चोविस मनदे आप राई चे। बजी बसरोगी अत्यायरों कज। चान समें स्टार्ट कर उपर 2 मैना नुट तमने फ्रीमा मढशे तो अत्यारे ओफर चाले लएचे अन्ने 10 ट्रका डिसकाउंट छे ए 10 ट्रका डिसकाउंट बारो रेफरल कोड आपशे तो यह उपर देखायाएचे किसल लाइव कि इसनल लाइव जो तमने रेफरर कोड यूज करशो तो आनी अंदे तमने 10 दरका डिसकाउंट मरुसे जे तमने यहाँ जो यह शको चो आब जया 10 दरका डिसकाउंट साथे नी प्राइच चे। तो तमारे प्राइज पेक करवाने छे मारो यूज करीं ने डिस्काउंट साथेनी प्राइज पेकरवानी रह से प्राइज पेकरवानी में रह से तो जो तमने वीडियो कामें तो वीडियों ने लाइक करें तो नहींीं हो निете up was more euros यो मिस्स ना था तो मले इसे नेक्ट लेक्चर मां बाई और बेश्ट हवे एज फोस्दारी कोट जी आपड़े बनेया था बाग नंबर बेनी अंदर एनी हवे सत्ता जोईसो बाग नंबर त्रण मां जे कलम नंबर 26 ती लईने कलम नंबर पांतरी सुधी एनी बाद करबा मा पावी चे ओके तो लास्ट लेक्चर ने अंदर बाग नंबर बेने जोई होतो जे नी अंदर आपड़े खोस्दारी कोट ना वर्गी करण नी बाद करिया थी जे मां में तमने आक एक चलावी होतो ट्यूप पर सुप्रीम कोट होए पछे हाई कोट होए राज्य लेवाले पाँछी जिल्ला लेवाले सेशन कोट होए अवे जिल्लाने बे टाइप नी अंदर डिवाइड करी लुए चे जुदिilton मेजिस्टेट कोट्नी अंदर अने मेट्रोपॉलीटन मेजिस्टेट कोट्नी अंदर त्रन टाइप ना जज़ बैसे चे चीप मेडेश टोट बनौ मेडेश मेडेश कोड राइवे कुरने अे म मेडेकर क्छावा ब काले शोई लर्यां यति अरूम्ड कालेल डीशर दें? तोज आजना लेक्चर मां तमने खबर पढ़ से हवे अईया जे मेजिस्टेट नी बात करी छे घणा बदा मेजिस्टेट छे जमके ये सेशन कोड छे तो सेशन कोड नी अंदर पड़ मेजिस्टेट बैठा आशे पचि जुडिसेल मेजिस्टेट कोट नी अंदर चीप जुडिसेल मेजिस्टेट प्रत्थम वर्गना बिजा वर्गना शे ए जितना मेट्रोपोलिटन नी अंदर चीप छे मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट शे तो अब दानी सत्ता केकली है सो बद्धानी सत्ता सरखी होए, तो के ना, एउन न थी होदी तो आजना लेक्चनी अंदर एया जेटला पण मेजिस्टेट नी वाद करिये छे एमनी कई-कई सत्ता हो आपपामा आवे छे कितला हद सुधीनों एमने पावर आपपामा आवे छे ये आजना लेक्चनी अंदर डिसकस करिशो हवे जे रितना मैं बाग नमर बे एककज कोष्टक ती चलावी दिदू हतू एज रितना हो बाग त्रण पन एककज कोष्टक ती चलावी देश हवे तमारी स्क्रीन उपर जे पन कोष्टक देखाए छे आखे आकू चेप्टर आ कोष्टक उपर ज बेज छे आ कोष्टक जो तमें समझी चेशो तो तमने आखे आकू चेप्टर आवडी चेशो हवे जे वस्तो आपड़े कोष्टक माँ छे ए पेला आनी अंदर समझा वी दऊ एना वची सत्ता ने जे रचना ने निम्रूग चेए ने आपड़े बाद करी चेशो आखूश्टक ने अंदर जो तो पांच टाइप ना कोलम चेए पांच कोलम हो तमने आपेले चे सौथी पहला कोट चे ए कोट नी अंदर जे जज बेसे चे ए लखेला चे ए जजना पावर किटली चे एमने सत्ता किटली आपपामा आवी चे ए तरीजा नंबनी कोलम चे रचना जे कोट चे ए कोट नी रचना कोना द्वारा करवामा आवी चे एनी बाद करी चे और छली चे निम्रूग के ए कोट माँ जे जज के मैजिस्टेट बैसे चे एमनी निम्रू कोने करवा मा आवी छे ए पांचमा नंबर नी कोलम चे आज कोलम मोस्ट आइमपी छे जो अठलू तमें समझी गया ने तो भाग नंबर 2 और भाग नंबर 3 मेकसिमम बद्धी वस्तु तमारी कवर थे जेसे अठला नी अंदर है तो आ खास तमारे समाजवानू अवे यह सेसन जजनी बात करूँ तो सेसन कोटनी अंदर बे टाइप ना जज होए मैं लास्ट ताइम की दू आतो बे टाइप ना जज मां सौथी हेड होए यहने के वामा आवे सेसन जज चे आज सेसन 자ज के वामा आवे तो session code माँ बेट टाइप ना जज बेशे एक तो सौथी उपपर session judge के वा मा आवेशे औने एने help करवा session judge ने help करवा माटे assistant session judge अथवा तो additional session judge बेशर वा मा आवेशे तो जमें यह कोश्टक मां जोसो तो आ छे आपड़ू सेशन कोट आ सेशन कोट ने यंदर तमें जोसो तो बे टाइपना जज लखेला छे एक छे सेशन जज अने बिजा छे एडिसनल सेशन जज हवे एमनी सकता कई रितना तो सेशन कोट मां जे सेशन जज बेशे छे ए आईपी सी मां आपेली तमाम सजा करी शके छे पन फासी नी सजा करी सकता न थी हवे एडिसनल सेशन जज जज नी बाद करे तो एडिसनल सेशन जज जज एनी पावर लेवी पड़े हवे एडिसनल सेशन जज जज संबाड़ी सकते हवे जो दस वरस थी वधारे केदिनी सजा ना पात्रे गुना आवया तो एने पची सेशन जज ने मुखली आपपा पड़से ए हैंडल करी शकते नहीं हवे चोथा नंबनी कोलम जो अवया रचना हवे आ रचना से नही बाद करी छे तो सेशन कोट नी रचना कौंड कर देशे तो यह लखे है लुँछे राज्य सरकार कर से पन् तो आपणों प्यल्ली जे वस्तू छे सेसन कोट वाड़ू यह पूरू थाई। हवे नीचे आवी जाओ एना पचे आवे छे जुडिस्यल कोट कोष्टक नी अंद जो तो हवे आपणे आ कोट नी वाद करें यह जे मैं स्टार करें ने ए कोट नी आवे वाद करें के आ छे जुडिस्यल मेजिस्टेट कोट चलो तो जुडिस्यल मेजिस्टेट कोट नी और आवे ूपी शे चीप जुडीशल मेजिस्टेट, प्र्धम वरगना जुडीशल मेजिस्टेट और वी जा वरगना जुडीशल मेजिस्टेट अब या त्रणे त्रण नी सत्ता हो जोई है तो जे चीप जुडिसल मेजिस्टेट चे एमनी सत्ता के लिए छे मैक्सिमम ए साथ वरस सुधी नी कैदनी सजा आपी सके एना थी वदारे कैदनी सजा ने पात्रव गुनों होए तो एमने उपर मुकली आपको पड़े ए हैंडल करी शके नए यमने इटली सत्ता चे ओके चीप जुडिसल मेजिस्टेट चे के लिए जोड़े जे केस आवे चे ए साथ वरस्ती ओची सजा ने पात्रव हो जो जो ये जो एमने लागे कि आतो मुईतनों चे अथवा तो आजीवन केदनों गुनों चे अथवा तो साथ वरस लिए प्रथम वगना जुडिसल मेज़िस्टरेट नी सत्ता के लिए तो यह जरे बैसे चे त्यारे केवा के सेंडल करी सके जेमां 3 वरसती ओची सजा ने पात्रगूनों होय अने 10,000 सुधी नों डंड होय विजावर्ग ना जुडिशन मेज़िस्टेट छे M नी सत्ता के लिए दो एकज वरज सुदी नी सजा करी शके औने 5,000 सुदी नो डंड करी सके आ M ना लेवल नो छे M ने एकली सत्ता मढ़े ली छे के A वाज केस टेंडल करी शेके विजावर्गना जुडिशन मेजिस्टेट जहें ने जे सजा छे एक वरस सुधी नी होए और पांच अजा सुधी नों डंड होए एमना काईदा बाहर होए तो ये उपर मुकली आले प्रथम वर्गना प्रथम वर्गना बाहर होए तो विजावर्गना तो ये रितना जे case आवे चे ए पोदपता नी रितने पोदपता ना सत्ता ने रितने हैंडल करी शके ज़े अब एक column number 4 जो ये जेनी अंदर रचना नी बाद करी शे तो ये judicial court छे तो judicial court नी रचना कोण कर से तो राज्य सरकार कर से पन हाई court नी सला सुचन थी एज रितना जे रितना उपड सेसन court नी अंदर जोईयोतु ओके यह त्रण टाइप ना जज़ ब्याशे चे चीप जुडिशल मेजिस्टेट प्रथम वगना जुडिशल मेजिस्टेट अने बिजा वर्गना जुडिशल मेजिस्टेट तो आ त्रणे मेजिस्टेट कोटनी बात करें तो एमा बे टाइप ना जज हो है जी आपने कोश्टक मा पन जोया आता लास्ट ताइम चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट तो चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने मेट्रोपोलिटन मेजिस 3 वरस सुधी नी सजा अने 10,000 रुपया सुधी नो डंडापी सके जे तो अईया कई शका है? कि अईया चे ने आप एक बिजाना सम कक्स कई सका है यहले कि जिकली सत्ता चीप जुडिशल मेजिस्टेट ने चे एकली सत्ता चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट ने चे साथ वरस सुधी नी प्रथम वर्णा जुडिशल मेजिस्टेट ने जिकली सत्ता चे एकली सत्ता मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट ने चे किला 3 वरस सुधी नी तो आव बंने चें एक बिजाने समक्स हों कहीं। पाचर सबते हों कर दो काम सेखें। समस काडबू, जाहे नामा बार पड़वां, और याग राग जो, एकजुकिटिम मेजिस्टेट नी राचना और निम्णू, खाली ने, खाली राज्य सर्कार करशे, एमा हाईकोट नी कोई भूमी का नती। Хाइ कोट्ने यहने कै़ी लेवा देवाना थी एक्सुकिट्व मैजिस्ट्रेट चेт ईयने कमंड कोना हाथ माँ है राज्य सरकाना हातлеUS आ पसलोडिकम मां हने यहाग ज़तिक प्राप्रमा बसलाग योजारे होदी कि निंहोड लेवस ज़तिक है सब्सक्राइब чи crypto Prime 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 Benda कि चाहेब, इब क्रे साव देन्य टाइब Gas Rivers इब इब जगते मीजेस्ट्रेटा, सस्वाव kitchen धाना द्रिश्चा बिंड एक कर दम दे। सला शुचैनी तो जे कोट नी रचना करवानू आवी सेशन कोट छे, जुडिशल कोट छे, के मेट्रोपोलिटन कोट छे तो आँ बद्धी कोट नी रचना छे, ए राज्ये शरकार रज करशे खाली हाई कोट नी सला सुचन लेशे पड़ ये जजनी बात आवी जाई जारे तो आज बद्धा जजनी निम्रू कोट करशे, हाई कोट द्वारा करवा मा आवसे छोडी ने एकजीकुटी मेजिस्टेट, खाली एकजीकुटी मेजिस्टेट से एनी निम्रू कज, राज्ये शरकार द्वारा करवा मा आवसे तो आई होप सो जो आठलू कोष्टक तमने आवडी गयों, तो तमने क्या है आ चेप्टर मा, मतलब कि क्या है कि क्या है बोलने पड़े अथवा तो क्या है तमने भारे चेप्टर रहुँ लाखसेद दे, कारणके आखु तमने में एक फिगर थी में तमने आखु समझाय तो जे रितना चेप्टर नंबर टू, आ फिगर थी समझे आता इज रितना चेप्टर नंबर थी छे, ए आ टाइप थी समझी लेवानू छे तमारे, ओके, अवे आना चेप्टर नी आपड़े कलम हो जोई लिए वन बाई वन, जे बद्दी आमा थी जहसे, चलो, कलम नंब 26, घुनानी इंसाफ ही कार्यवाई, सु केवम आगे छे, तो हाई कोट, IPC अडार्सो साइंट ना तमाम प्रकार ना घुनानी सुनवई करी शके छे, परन्तु सेसन कोट, जुडिसेल कोट, अने मेट्रोपोलिटन कोट, पोत पोतानी सत्ताने आधिनज केस चलावी सके, अने मेट्रोपोलिटन कोट छे, यहनी अन्दर जुद्या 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 ज़ज छे, तो एमने जिटली सत्ता अपपाम आवी शे, एटले सत्ता आज केस चलावी सके, जो एमना सत्ता ने बाहर नो केस हछे, तो एक केस ऊपर एक मोखली आपसे, एना बची, कलम एनी अंदर किदू छे बाड गुने गार नो केश नाना नाना बाड को नो केश वोई तो सु करवान तो याद राग जो मृत्युदंड के आजिवन केद सजाने पात्र कोई गुना सिवाए मृत्युदंड अने आजिवन केद नो न हो जो ये गुनो एना सिवाए गुनो करनार कोई पड वेक्ती जेनी उम्मर सोड वरस करता ओछे जे तो एनी जे इंसाफी कार्यवाई छे ए चीप जुडिसल मैजिस्टेट नी अदालत मा अथवा तो आवा केशों छे ए जुवेरिय नी मदद थी चलावामा आवशे आवा केश्यों मा जो गुणो साभीत थाई जाये तो एमने जे बाडकोँ छे सोड वरस्ती ऊचावई हैना बाडको एमने जु वेरियन कोटी नी अंदर मुक्वामा आव शाय, ना के मोटी-मोटी जेलो नी अंदर नाकि देवामा आव движ जो मोटी जेलो माँं मोटा कैदियोवच्छे नाकि दे तो मोटो ठता-ठता तो मास्टनर बनी जाये एक गुणानों तो एमने सुधार निये साड़ामा मुकवामा आवे जेते ए सुधरिश रखे तो बाड गुनेगार ना केस नी अंदर सिंपल वस्तो एवू लखेलो छे के कोई नानू बाड़त जेनी उम्मर 16 वरस करता ओची छे जो एना द्वारा कई गुनो करवामा आवे छे तो एननो जे केस चे ए जुवेरियन कोटनी अंदर चलावा मा आवे छे तो एने कौन हैंडल करी सकसे का तो चीप जुडिसेल मैजिस्टेट होआ जोए का तो चीप मैट्रोपॉलिटन मैजिस्टेट होआ जोए अत्वा तो M-नो जे केस छे नाना बाढकों केस M-ना माटे नाना बाढकों नी अलगतीय कोट होय चे जेने केवा महा आवेचे जुवेरियन कोट સોક એવામાં આવે છે જુવેરેણ કોટ ની અંદર ચલાવામાં આવસે હવે નાના બાડકોનો જો ગુનો છે એ સાબિત થઈ કે નાના બાડકે ગુનો કરેલો છે આગે બાડ કરે કલ્મ નંબર 28 સજાને સજાઓ જે ઉચ્ચ અદાલત અને સેસન જજજ કરી શકે તો ઉચ્ચ અદાલત ન્યાયા દીશ છે એ દરેક પ્રકારની કોઈ પણ સજા કરી શકે ખાલી મોતની સજા આપી શકે નઈ જો મોતની સજા આપી હોયા તો હાઈ કોટની પૂરુવં મંજુરી લેવી પડે બાદ કરે આસિષ્ટન જાજ ની તો આસિષ્ટન સેષન જાજ અથવાતો એડિસ્નલ સેષન જાજ છે એ વધુમાં વધુ દસ વરસ સુધી ની સજા આપી સકે જે આપણે કોષ્ટક માં જોઈ ગેય જે એડિસ્નલ સેષન જાજ છે તો બધી સજા આપી શકે એના પછી બાદ કરે મેજીસ્ટેટ ફરમાવી સકે એવી સજા તો યઈજ બસ્તુલ વધુમાવધુ ત્રણ વરસ ની સજા અને 10,000 સુધી નો ડંડ ફટકારી શકે અને વજા વર્ગના જુડીસેલ મેજસ્ટેટ અને ચીપ મેટ્રોપલીટન મેજસ્ટેટ છે એ વધુમાં વધું સાથ વરસ સુધીની સજા ફટકારી શકે પ્રથમ અમાં રીપિટ કરીછે કલંબ નંબર ત્રીસ માં એવં કિદું છે કે ડંડ ના બરે તો કેદની શજા આ વસ્તો કે એક વેક્તી છે જેને ચાર વરસ ની સજા અને પાંચ હજા રુપ્યાનો ડંડ થયુછે હે એવેક્તી જુડે પઈસ વરસ ની સજા થસે તો પાંચ હજા ના બદલા માં એક વરસ ની સજા વધારે બોગવ્તી તો એવું કેવું કેવું માં સે તો જેને એસજા થઈશે એના ચોથા બાગની સજા કેવું તો ચેયાર વરસ ની તો એને પાંચ વરસને સજા બોગવે એકજ ઇન્સાફી કાર્ય વાહીમાં જુદા જુદા આરોપ સાબીત થાએ ત્યારે જુદી જુદી સજા ફરમાવ અને બાગી ગેલે કેવાઈન કે હીટ એન્ડ રંનો એક કેસ છે કોએ કોઈકીને ઠોક્યું અને પછી ભાગી પડીકે એને તે એને એને કોટ દ્વારા બીજી સજા ફટકારવામાં આવસે એને સમજીલો કે મને પાંચ વરસ ની સજા આને પાંચ સજા રુપ્યાનું ડંડ છે પાંચ જા રુપ્યાનું ડંડ બરું પેલી સજા મારી પૂરી થે એકજાંબલ તરીકે લઈ લીએ કે અહીયા આપડા જે આ કોર્ટ છે એની અંદર ચીપ જુડિશેલ મેજિસ્ટેટ છે એ હાજાર નથી કોઈ કારણો સર સમજીલો કોરોણા થઈ ગોછે તો એ જ તારેક થી આ પ્રથમ વર્ગનો જુડિશલ મેજિસ્ટેટ છે એ ચીપ જુડિશેલ મેજિસ્ટેટ બની જસે મેજિસ્ટેટ અને હાઈકોટ ને સત્તા આપમ આવે છે આપે લે છે કે યથા પ્રસ્ંગે જરૂર જણાએ તો કોઈ પણ વર્ગને ન્યાય દીસ્ટે હુકે હુકે અને હુકુમ થી ત્યા સુધી એ હુદ્દા ઉપર રેશે અને એની સતા ભોગવે છે એક્જામ્પ્લ દરીકે આપડે યા વાદ કરી એઉં કલમ નંબર સેમાં કીદું છે 33 માં કી દેલું છે કે જો કોઈ અદીકારી પોતા ની સતા પર હોય ત્યાથી બીજી સતા ઉપર નીમામાં આવે તો જ્યાસુદી જોગવાઈ કે પ્રસતાવ નથાય ત્યાસુદી એ હોદા ઉ પ્રથમ વર્ગના જુડીસેલ મેજીસ્ટેટ પણ પાછા બના વી શકે છે એભી સતા પણ આપે લી છે કોણે હાઈ કોં નંબર પાંત્રીસે કે કે મેજીસ્ટેટ ના અનુગામી કોઈ પણ લેવલ ના મેજીસ્ટેટ ના અનુગામી તરીકે કો ના મેજીસ્ટેટ ની અના તે મેજસ્ટેટ ના તે મેજસ્ટેટ ના તે કે એક્જામ્બલ દરીકે વાદ કરું કે રાષ્ટેનું મેજસ્ટેટ થઈ જાએ છે તો ઉપરાષ્ટેપતી છે એકે રાષ્ટેનું પદ સંબાળી સકે જેસુદી નવા રાષ્ટેપતી આવે નઈ ત્યા સોજી પણ એજસ્ટેટ મેજસ્ટેટ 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 છે મૃત્યુપામે તો હવે ચીપ જુડેશ્ટેટ ને જગ્યા એક કોણ આવસે એ ખાલી ને ખાલી સરકારજ કરીશકે સરકારજ ઉકમ જે હતો ફ્વસદારી કોટની સતા તો ભાગ નૂબર ચાર જેની અંદર ઉપરના દરજાના અધી કાર્યાની સતાની વાદ જેની અંદર ટોટાલી આઈ પીસી ની જેની મહતવની કલમ ઓછે આને સીએને ઇને ઇન્ક્લુડ કરવામાં આવી છે સાધે સાધે કાટુન દવારા મે એકજામ્પલ ને બતાવનું ટ્રાઈ કરોઓ છે મારા એન્ડ થી તો તમે આપ બુક છે એક ખરીદી સકો છો નીચે ડિસક્રિપ્સન ની અંદર તમને આની લીંક મલી જાસે આ એક ઈબુક છે એલેકે ફિજીકલ બુક તમારા જોડે ની આવે ઉપણના દરજાના પોલીસ અધીકારી ની સતા સુક એછે ખાબર છે કોંશ્ટેબલ હોય છે કોંશ્ટેબલ થી થોડા ઉપર આવો તો એના ઉપર આવે છે હેડ કોંશ્ટેબલ કોના તેના પોલી ટેશેશન હેતો એમાં ઇનચાજ અધીકારી તરીકએ પીએશાય હે કોઈ મોટુ સહેર હેતો એમાં જે વસ્તુ કરી શકે છે પીએસાઈ કરી શકે તો એને જેટ્લું સત્તુ કરી શકે એને જેટ્લું પાવર મળેલો જે સક્તા આછે એઆપો આપ મળી જેશે કરી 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 કેછે કે કે પીકે પીક્તી ની મળેદદ કરવાની ફરજ ની કરી કેજાંબીા કેકે વાદકેકે પૂલીસ વાળો છઈકે પોલીસ વાળો કે કોંસ્ટે બલ્ટ છેક પીએ સાહે जो सामिती चोर आउंतों देखाये चे पाचट पडीच अपने खबरपढे कि यही पकड़ जोहीë तो आपनी फरज मा आवे चे के एने आपने पकड़ी है चलो तो कोई व्यक्ति नी धड़ पकड़ करवानी होए अने ते व्यक्ति नासी जतो होए तो एने आपने अटकावो जोए बले आपने पोलिस होए के ना होए आपनी फरज समझे ने अटकावो जोए जाहेर सुले सां आपने आपना एंड तही एनने रोकवो जोई, इसपी पोलिस आवे और बंग कर आवे लित्वतों का मने शुलेश्ऑ भोड़ंग करी उथ। जाहेर मिलकत ने नुकसान थतु पन आपणे रोकू जोई, कोई वेक्ती छे ए रोड तोड़तो है, तो आपणी फरज मा आवे छे के यहने जहीने पूचेक भाई तो रोड केम तोड़े छे, अथो रोड M तोड़तो है तो यहने अटकावू जोई, रोड सुकरवा तोड़े नंबर 37 प्रमाणे, कलम नंबर 38, पोलिस अधिकार ना होई, तिवो वेक्ती वरंट बजावे त्यारे वरंट बजावनार काम करनार वेक्ती के अन्य कोई पन वेक्ती नी तमारे मदद करवी जोई, सिंपल वस्तु छे, आगण आपणे समस अने वरंट जोई सु, अवे जोग्य रस्तो बताओ, जोई, आवी जाए, के बाई, मारे पटिल सुसाइटी माँ जवानों छे, वे पटिल सुसाइटी एक खोडतो होई, अने मने खबर वेक पटिल सुसाइटी आ जग्या आए छे, तो मारे ने हेल्ब करवी जोई, के हाँ, पिलू रहीू, मगन बाही पटिल सुसाइटी पिली रही, तो आहां इतना मारे हेल्ब करवी जोई, एक कलम नंबर थाटी एट मां करवी छे, कलम नंबर थाटी नाइन सु केशे, के लोको दवारा किटलाक आईपीसी हेठर ना कोई गुनाओ बनेला होई, अथवा तो बनवा संभव होई, त्यारे त ये अंगेनी माहीती मैजिस्टेट अथवातो पोलीस ने आपपी जोई ए, सिंपल वस्तु छे के IPC एटर आपने गणा बदा गुना जोई आता, जेमके राज्य विरुद ना गुना छे, हुल्लड जेवा जाहेल सुले सांती नो बंग थाए एवा गुना छे, राज्य द्वारा करवा मा आवता गुनाओ छे, खाद्य प्रदात मा बेडशेड ना गुना, लूंट के धाड ना गुना, बना अटी चलनी नोटो ना गुना, के मिलकत ना बगार ना गुना, तो ये IPC माजे आपड़े गुनाओ जोई गया आता, एमा थी कोई गुनो, तमारा समक थतो होई, अथवा तो थवा नू संभव होई, तो एनी जान तमारे मैजिस्टेट अथवा तो पोलिस ने करवी जोई है, आपन तमारी फरजनी अंदर जावे छे, तो सिंपल वस्तो छे, नॉर्मल वस्तो छे, एटली कोई खास इंपोर्टन न थे, कलम नंबर चालीस तो क कलम नंबर चाली सेव कहा छे, कि गामनू रहनार व्यक्ति के अधीकारी नी किटलीक फरजो, तमें गामनी अंदर रहो छो, अवे तमारा गामनी अंदर कोई बार्थी चोर के लुन्टाडों आवी ने वसे छे, अवे तमने खबर पड़े छे, कि आ व्यक्ति तमारा गामनी अंदर ये व्यक्ति देखायो, तो मारे पोलिस के मैजिस्टेट ने जान करवानी फरज आवे छे, तो नीचे जनावेली बाबतो, जेव के कोई कृत्य, तमारा गाम के सीमा मा थाई छे, तो पोलिस अधीकारी के मैजिस्टेट ने जान करवानी तमारी फरज छे, तो गामन सब्सक्राइबल आधिसानी अंदर गयलों असे तो आउ कोई वेक्ति तमारा गामनी अंदर रहे चे तमने यही जान थाए चे कि आ ठग छे लुंटाड हो चे नासी गयलों चे तो तमें पोलीस के मैजिस्टेट ने जान करो तमारा गाम मा कि गामनी नजिक कोई संकास पद लास मड़ी आवे तमारा गामनी भागोड मा के कोई यही जग्या आए नदी होई तो नदी नी किनारे कोई यही लास मड़ी आवे जे तमने उडखी ना सको तो एनी जान तमारे पोलीस टेशन के मैजिस्टेट ने करोई जोई आपने एवु लागे के या गुनो थयलो छे या लास कई के वी मडेले छे के कोई वेक्ति नी या पड़ेलो छे तो मारी फरज मा आवे छे के मैजिस्टेट के पोलिस ने जणाओ के मने आओ काईक देखाईू तो आ कलम नंबर 40 कहे छे तो एक केवाईंके नानु एवु चेप्टर छे जेनी अंदर घणी बदी आपड़ी कई फरजो रहे छे ए जड़ावामा आविऊ छे आ चेप्टर नी अंदर तो उपणना धरज्जाना अधिकानी सत्ताओ अने आपड़ी किटलिक फरजो जे आपड़े मेजिस्टेट अने पोलिस ने आपड़े हेल्प करी शके ए आ चेप्टर नी अंदर दल्सवा मावे छे नानु एवु चेप्टर छे पांच कलमोनु चेप्टर छे हवे CRPC नो जे में पाड़े जे अजना लेक्चरती सर्व उथाईचे अने ए छे पोलिस प्रक्रिया आखी CRPC मा जो 2 महत्वनी टोपिक होए तो ए छे पोलिस प्रक्रिया आने बिजो छे न्याइक प्रक्रिया जे माथी सवूती वदारे क्विष्टन छे आप पोलिस प्रक् चे 5, 6, 7 अने बार आ पोलीस प्रक्रियाना चे तो आपड़े कंट्यूनियस लई सु एले के 5, 6, 7 अने बार आर इतना आपड़े 4, 4 चेप्टर सडंग चलावी सु तेना पची जे वच्चे ना चेप्टर बाकी राया ए लास्ट मा चलावी सु मतलब के 12 मा चेप्टर पची चलावी सु 8, 9, 10 अने अग्या जे बाकी राया चे वच्चे जे राई गया चे ए आपड़े क्या चलावी सु बार मा पच्छी चलावी सु तो आपड़े पोलीस प्रक्रिया चे एने कंट्यूनियस बणी लई सु च्यार चेप्टर नी अंदर 5, 6, 7 अने बार बहुज महत् चे जो आणी अंदर तमने खबर पड़ी गई तो अल्मोस्ट तमारू जे सीयार बीची चे ए केवाई कि सित्ते टका तमारू कंप्लेट देगी। कारे कि सित्ते टका क्वेश्चन चे ए आप पोलीस प्रक्रिया माथीच पुछा दावाँ चे तो सरू बात करिये चे पोली प्रक्रिया तमारे सारी रितना समझ भी असे तो एक आखी प्रोसेस चे एने तमारे समझ भी बढ़ से के एक्चूली जे प्रक्रिया चे एक कया प्रोसेस माथी पसार थाए चे तो अईया खाली ध्यान आप जो जे पण उदाहन द्वारा समझाओ चू वेरी वेरी इंपोर से खुणेगार बन से गुनेगार बन 스ता जेठालाल अनिक्हाही आज करी प्रक्रिया करी पूलिस टेशन निंदर जाई ने जेठा लाल ना विरुध मासु करशे फरियांद करशे कबाई जेठालाल नामना वेक्ति एक यान्नु खून करूँछे टो बड़े क्या जैसे? पोलिस टेशन मा जैने फरियाद कर से, अवे पोलिस टेशन जैने ये फरियाद कर से, तो पोलिस समझ conten कि बड़े कि दू के खुन करयू छे कोने जेठा लाले मा खुन कर्यू छे, तो police पला deconize नगी न गुद already 주 Q, जेपण गुंटो आवे छेखे, एक कैको गुंटो छे पॉलिस अधिकार बाहार न गुंटो छे के पॉलिस अधिकार गुंटो छे यह लेके non-cognizable offense चे के कॉंगंटो अफेेंस चे याद करो, विजा नंबण शोरी विजा नंबनी कलम ना पेटा प्रकार नी अंदर बाग नंबर एक जेनी अंदर आपने व्याख्याओ जोई गया आता एमाँ 2L नी अंदर पोलीस अधिकार बाहार ना गुना एलेके नॉन कोगनिजेबल ओफेंस नी बाद करी आती अब यहाँ बेने खाले टुंकमा उतमने कईदऊचों के एवा गुना जेनी अंदर पोलीस यहाँ आता ही बेत्र पड़ी जीशेए फांटों छे ए पोलिस अदिकार अबहार्नों गुणूह अबेई पोलिस अदिकार अधिकारं Bye Bye थायू छे अन्य खुन छे ए बेवरस्ती वदारे सजानों गुणों के वाय यहले के पोलीस अधीकार गुणों के वाय जेनी अंदर पोलीस छे ए वगर बरंटे अप्रा दीनी धड़ पकड करी सके छे तो हवे आपड़े आ रस्ता उपर जैसु कि आज गुणों थायू छे के पोलीस अधीकार गुणों छे एले के कोगनिजेबल ओफेस छे तो पोलीस ने खवर पड़ी के बई आ आपड़ा काईदा नों गुणों छे आपड़े कोईपण नी आ केस नी अंदर धड़ पकड करी सके छे चलो हवे पोलीस ने खवर पड़ीक पोलीस अधीकार गुणों छे एले पेल्लू काम एसु करसे CRPC ने कलम नंबर 154 आगड आपड़े जोही सु जेनी अंदर FIA नी बात करी से FIA न मतलब थाय छे फर्स्ट इन्फोर्मेशन रिपोर्ट जेने आपड़े डिपमा बढ़ी सु अरोपी हाजर छे के आरोपी हाजर न थी हवे एक वस्तों तमने कहिदों कि आ रस्ता ओपर जवानु आपणे बाकिए छे जो पोलीस अधिकार बहान गुणों होई तो सु करवानु ए आगड आपड़े जोही सु पर एजोप नाओ आ रस्ता ओपर आगड वद्ये छे आ र खुनकरी ने भागी गयो छे कि खुनकरीने अजू गोकुलडाम Edu अंदर हाजर छे यह दढ़़ पकड कराये हूँ छे तो जो अप्रादी हाजर हो एलेके खुन करी ने जे जेठालाल छे ए त्या गोकुल्दाम सोसाइटी मा गर्मा पोतानी हाजर छे तो कलम नंबर 41 प्रमाणे धड़ पकर तसे अन्या धड़ पकर थी ज आपनों जे चेप्टर छे चेप्टर नंबर 5 ए याथी स्टार्ट तसे अवे जो आरोपी फरार होई तो तो ए आपने बाग नंबर 6 एलेके चेप्टर नंबर 6 अंद जोई सु प्रक्रा नंबर 6 मा जोई सु तो तमने आप प्रोसेस गड़ाए छे प्रोसेस देखाए छे कि बाई गुनों थायो पोलीस टेशन गयो फरियादी लईने फरियादी जो पोलीस अदिकार गुनों होई तो ओ एफाय नोधवा मा आवे अवे फाय नोध्या पची नेक्स्ट काम सु होय क्यानी दढ़ पकड करवानी जे आरोपी होई नी आपने भाग नंबर 6 नी अंदर जोई सु तो ए जोप नाव आपने याद राखो के बाई आचेप्टर पु अवे आरोपी हाजर होय तो कया कया पगला लेवामा आवे ए आपड़े आ चेप्टान नंबर फाई नी अंदर जोईसु तो चेप्टन नंबर फाई नी अंदर पेलिज कलम जोईसु 41 जेनी अंदर धड़ पकर्ण नी बाद करवामा आवी छे चलो तो CRPC नी कलम नंबर 41 जेनी अंदर धड़ पकरणी वाद करवामा आवी छे पूछाहे कर धड़ पकर CRPC नी कई कलम मा किदेलो छे ? serpc नी कलम नंबर 41 नी अंदर वाद करे छे હવે कलम નંબર 41 ના ત્રણ પીટા કલમ છે જોયે સરસમ જાની છે અને ઇમ્પोટન કલમ ઓ છે તો જારે પોલીસ અધારી આરોપી ને પકળવા જાઈ છે ત્યારે આરોપી ને પોટા ની ઓડા ખાપી જરુરી છે આતમ પોડક છે એ આરોપી ને આપી પરસે કે હું પીએ સાઈ છું કે પીઆઈ છું ગમેતું છું ઓકે હું આ રીતના આ આપ્રાધી હોએ ને પકડવા માટે પોલીસ ટેશન માંથી ટીમ જતી હું છે ત્યારે એ આપ્રાધી કેઓ છે એ કઈ અગાવથી જાણ કરી દેવામ આવે છે કે પોલીસ ની ટીમ છે એ આ જગ્યાએ આરોપી ને પકડવા જઈ રઈ છે તો જારે પણ જે કંટ્રોરોમ છે ને એ એક્ટિવ થે જાય એલે કે ગમે ત્યારે ફોન આઈ શકે છે કે બઈ બીજી ટીમ ની જરૂડ છે અથવા તો મેડીકલ ફેસેલીટી ની જરૂ છે તો એમ્યુલેસની જરૂર છે મેડીકલ ઇમર્જંસી ની જરૂર છે જે પણ હોએ એક કૂટ્રોરુમ ની આંદર જાણ કરી સકે તો એઉં લખેલું છે કે જ્યારે પણ અધીકારી આરોપી ને પકડવા જાઈ છે ત્યારે તે કંટ્ સેંજી લોકે જેઠા લાલ ની દડ્ડ પકર્તે કઈ તો જેઠા લાલ ને એક અધીકાર મડેલો છે એક હક મડેલો છે કે તમને જેઓ ગમે જેઠા લાલાને જેઓ ગમે એવો વકીલ એ પોતાના માટે રોકી સકે છે એના માટે છુટી કાર છે તો આઈ હોપ સો 41B 41C અને 41D તમને ક્લીર થઈકે એસે આગર વધીએ છે એના બછે આરોપી હાજર હછે ઓકે એની દણ પકળ થવાની છે તો કલમ નંબર 42 ની અંદર એવુ લખેલો છે કે નામ ઠામ જણાવાની ના પાડે છે તો એની પડ ધડ પકળ કરવી એક્જામ્બલ તરીકે વાદ કરે કે આયા જેઠા લાલ ને પકળવા માટે ચાલુ જી પાંડે જી ને સમજીલો કોઈક ને પૂછે જેઠા લાલ તું કોાણ છે જેઠા લાલ છે કે તારી આઇડેંટિટી કોાણ છે મતલે ત્યા સમજીલો કે તારક મેટા મલે છે ત્યા ઘોકુલ દામ સોસાયટી માં પોછે છે પોતાની ટિમ લઇને પણ પકડી સકે કેમ સાઇમ એઉં કેમ કારણ કે સમજી લોગ કે પોલીસ વાડા ને ખબર નથી કે આરોપી કેઓ કારણ કે કોઈ બીજા વેક્તી પકડાય જાએ અથવાતો જે આરોપી છે એબચી ના જાય ઇટલા માટે આઇડેંટી જાય છે ત્યારે કોઈ વેક્તી નું નામ જણાવાનું કહે અને તે વેક્તી પોતાનું નામ જણાવાનું ના પાડ કે સમજીલો કે આપણા જેઠા લાલ બાઈ છે આ જેઠા લાલ છે એને કઈ ખૂન કૂન કરેલો છે હવે આ બાતની જાણ સોડી ને થઈ જાએ છે સોડી ને ખબર પડી જાએ છે કે જેઠા લાલે છે એને અઈયનુ ખૂન સોડી એમ ના કઈ શકે કે જેઠા લાલ ગુને ગાર છે એને મે પકડે તો હું મારા હાથી એને સજાભી એઉં ના કરી શકો તો CRPC ની કલમ નંબર 43 ખાંગી વેક્તી દવારા ધળ પકર કોઈ સામને વેક્તી દવારા અપરા ધળ પકર કોઈ વેક્તી બેઠેલો છે અવે એના દવારાજ કઈ ગુનો કરવામ આવે છે જે મેજિષ્ટેટ ની સમક્તાય છે તો પકડાવા માટેનો આદે સાપી શકે છે CRPC ની કલંમ નંબે ફોટી ફોટી પરમાણે આગર બાદ કરીએ છે કલંમ નંબે ફોટી ફાઈ કોણી ધળ પકર ના થઈ શકે તો કોણી ના થઈ શકે તો કોણી ના થઈ શ કરે છે જ્યા સુધી એ પોતા ના પદ ઉપર છે રાષ્ટપદ પદ ઉપર છે ત્યા સુધી એમની ધળ પકર થઈ શકે નઈ પે સેનીક અને એમનો જે લો છે એ લાખ છે જે માર્સલ લો કે જે પણે એમનો કાઈદુ હોય છે એમના માટે અલગ થી કલમ નંબર 45 પ્રમાણે મોષ્ટ આઈ એમ્પી કલમ નંબર 46 ધળ પકળ કરવાની રીત આ એકજામની અંદર પુછાય લો પ્રયતન કરેચે જો કોઈ વ્યકતી પોતાની ધળ પકળ તાળવાનો પ્રયતન કરેચે અથવાતો સામનો કરેચે તો કે ચોરને પકળ છે એલે કે જરૂરી બળ વાપણી ને એની ધળ પકળ કરવી એઉં ને કે એના જોડે પોડે પોડે વાડ હોપ ના હોય ત્યારે તેની ધળ પકળ દરીમ્યાન એની મૃત્યુ નિપ જાવાનો અધીકાર નથી સિંપલ વસ્તું છે કે નાર્મલી ચોડ છે એ ચોડ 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 કરીને ભાગી રયો છે અને ચોર ભાગે ચે આગળ અને ચોરી કરી છે લે અની સજા મેકસિમમ પાંચ વરસ કે સાથ વરસ ને આપણે ગણે સજા આપી દી ઓકે વય્કી મદલેડે એ ગુનેગાર છે પણે મેકસિમમ સજા જે પકડાય જાઈ છે તો આપણે એને પકડવા માટે મોતને ઘાત કઈ રીતને ઉતારી શકો તો એ પોલીસ વાડાને પર સમજું જોએ કે આગર છોર જો વદારે હોય તો બીજા પગ ઉપર સૂટ કરી શકો વદારે મદલે મદલે તો પણે સમજીલો કે સામે ડીએન્સ પણે સમજીલો કે સામે ડીએન્સ કર્તો હઓય તો પછે ધળ પકળ કરવા માંં એ મરૂત્યુ પામે તો ઇટો ઓકે એક વખત સામ્તો બાગી જાએ છે તો બાગી જવા દેઓ જુયે બાગી એને નોરમલ ગુના માટે એને સૂટ કરીને પકડી શકાય ને ઓકે પગ ઉપડ કે એના ઉપડ પણ સૂટ ના કરાય સીંપલ વસ્તો છે તો એના વસ્તુ કવા માગે પણ એને ગુનો કરે ઓહે પણ એની રાત્રી દર્મેન દળ પકડ થશે નઈ વજા દિવા સવારે પડતાય એની દળ પકડ કરી શકો નઈ હવે સાઇબ એઉં લાગે કે સાઇબ આ રાતરી માં એને સમજીલો કોઈકનું ખૂણ કરીં છે અને બીજા દીવસે સારે એને ફલાઇટ છે તો બીજા દીવસે તો ફલાઇટ ની અંદર બેસીને બાગી જસે વલ્લે વલ્લ એની રાત્રી દર્મ્યાન ધળ પકળ થશે બાગી કોઈ નોર્મલ કેસ હોય અથવે કંડીશન એભી ના હોય તો એમાં મમે તેટલો એને ગુનો કરીઓ પરીશની સામે આશે મેલ પોલીશની સામે આશે તો પણ એને પકડી સકે ને તો આયાદ રાગ જો સ્ત્રી ની ધળ પકડ માત્રને માત્રા સ્ત્રી પોલીશ દ્વારાજ કરવામાં આઉશે તો કલમ નંબર 46 મોષ્ટ આઈ એમ્પી છે યાદ રાખવાજે બેછે કલમ નંબર 47 ની અંદર એઉકે દુછે એક ખુની આગળ ભાગે છે અને પોલીસ એને પકડવાં માટે પાછળ ભાગે છે હુની છે એક કોઈ જગ્યા ઉપર કોઈ મિલની અંદર કે કોઈ કોઈકના ગરના અગાસી માકે કે કોઈ જઈને છુપાઈ હુની છે એક ખુની છે એઆ ગરની અંદર છુપાઈ લો છે એબેલ મારે ને કેછે કેયા એક ખુની છુપાઈ લો છે તો આપણી જે ગરનો માલીક છે ને ફરજ માવે છે ને પરજ માવે છે કે પોલીસ તપાસ કરવા દેવી જે અથવા ત પ્રપટી છે ને ફરજ માવે છે કે પોલીસ તપાસ કરવા દેવી જે અથવા તો ઘરની અંદર પોલીસ ને પ્રવેસવા એ ભાગ્યા છે અવે એ આપણા બારતના કોઈ પણ ખુણે જતારે પોલીસ ને હક મળે છે કે બારતના કોણા માં જઈ જતોરે નાગા લાણ જતોરે કે કોઈ પણ જગ્યા જતોરે યા પોલીસ ને જાણ થાય તો એ જગ્યા ઉપર જઈને ભારત જમા પીછો કરી ને એની ધળ પકણ કરી શકાય છે કલ્મ નંબર 49 પકડાયલા વેકતી ઉપણ નીંત્રણ હવે પકડાયલા વેકતી ઉપણ નીંત્રણ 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 મતલબ સું નીંત્રણ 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 गाडियो पाचर चार गाडियो बेबाईक वाडा बाजुमा उपपर एक हेलिकॉप्टर एटलों बद्धू नियंत्रन राखवानी जरूर ना थी। एले कि सिंपल एउज केवा मागेशे कि पकड़ाईलों व्यक्ति नासी ना जाएने तो जेटली जरूर होएने एना करदा वदारे नियंत्रन राखवानी जरूर ना थी। जिटली सिक्यूरिटी नी जरूर वाए इटली तमें सिक्यूरिटी राखो आउँ पोलीस ने आदेस मड़ेयों छे। कलम नंबर 50 धड़ पकड़नों कारण बताओ मोस्ट आईएमपी वस्तों। आगर आपने एक कलम जोई गया कई कलम अती तो याद करो कलम नंबर 41B जेनी अंदर जारे धड़ पकड़ करवा जाये छे त्यारे पोलीस सु करेचे पोतानी ओड़क बतावे छे के जारे पन समझीलो के पोलीस सद्रीकारी कोईपण व्यक्तिनी धड़ पकड़ करवा माटे जाये छे तो या आरोपी ने पुछवानों हक छे समझीलो जेठालाल पोताना गरे राईवार नो दिबस वह चे और पोताना गरे जले भी फाफडा खातो वह चे अव्याचानक पोलीस आवे छे पोलीस आवीने पकड़ी ले छे औने पकड़ी ये जेलमा लई जाये आऊ नाचाले येना घरे पोलीस आवे चे तो आरोपी ने पुछउवानों हक छे कि मने क्यम पकड़ों छो में मारो गुनोशुचे मना कया गुना नी अंदर पकड़ोचो एकलो पुछवानों हग चे अमुक मुवी नी अंदर के सीरियल नी अंदर बधु खोटु बतावतावाई चे હુછ્તો રેકવઈ મને કેમ પકળો છો કેમ પકળો કેમ પેમ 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 આ પેમ ને દબો છીં પેમ માં ગાલી દે તો એવી વસ્તુ ના હોવી જોઈ ઓકેમ આ કલમ નંબે પેમ પેમ કેમ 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 કરવા આવય છે ઓં નુસા કે કોઈ મારા મારીનાં નુ કેવો કોઈ ની કોઈ આન્દু દશણો આ પરી પેમ જામારં પામ નુાં હોએ ત सिवाए बद्दीज बस्तु जब्त करी लेवे सिंपल वस्तु क्या यह आरोपी छे आरोपी छे जहने खून करेलो छे समझीलो खून करेलो छे आपड़ा जेठालाल बाई तो जेठालाल नी धड़ पकड थाई जाये अने यहमने पोलीश तेशनी अंदर लेज जवामा आवे तो जिटला मतलब कि जी कपड़ा पेरेला चे एक कपड़ा रवा देवा बाकी ने बद्दीज बस्तु एमना जोडेती जब्त करी देवामा आवे जेमके मोबायल छे वॉलेट छे हाथ माँ विंटी पेरेली होई तो विंटी दोरो पेरेलो होई तो दोरो पचरी समझीलो क कोई पड़ भी वस्तू, खाली कपडा सिवाईनी गम में दे वस्तू होए, ए बद्दीज वस्तू पोलिस बारा लई लेवा माव से, आ कलम नंबर 51 के वा मावे छे, पर जारे पड़ ए छूट से त्यारे ए बद्दीज वस्तू एने परत मर से, जारे एनों केस चाले छे, एन पाची मरी जसे, परत मरी जसे, तो आयाद राग जो, कलम नंबर 52 के व्यक्ति पासे रहेला हथियारो जब्त करी देवा, सिंपल वस्तू, कि आने जे खून करिए छे, तो एनी बंदूग पड़ एना जोड़े हसे, तो जारे पड़ पोलिस चे एने पकड़ से, तो ए बंद पाची मरी जसे, जमकिये दोरो छे, विन्टी छे, वालेट छे, मोबाईल छे, आ बदी वस्तू पाची मरी जसे, परन्तु, जे हतियारो येना जोड़ेती मरी आचे, चक्को होए, बंदूख होए, कि कई पड़े भी वस्तू, ओके, हतियारो तरीके जे के वाई, तो ए आरो पी ने ताव आवेलो छे, अथो आतो सर्दी थाई छे, गम्मेते थाई छे, तो येनी मेडिकल तपास करवा मा आवसे, तो त्यारे तो करवा मा जावे कारें के मेडिकल तपास ना थाय, तो कोरोणा का दात लईने आवे तो बिजा, जे कैदी होगा है, एमने पन फेल कारें के जारे पन बलातकार थाई छे, त्यारे जे आरो पी होई छे, एना जे डी अने अचे, आरो पी समझे लो के जेठा लाल छे, एना द्वारा काई रेप करवा मा आवे, बलातकार करवा मा आवे, तो आरो पी ना डी ने चे, इस जे श्त्त्री नो बलातकार करो चे, ए अगर जे स्त्री नो रेप थायो चे एना प्राइवेट पाट उपर जे डियने मढ़िया उसे एने मेच करवा मावे चे अने ए जो मेच थाई गया एनो मतलब के जे आज रेपीष्ट चे ये साबीत थाई तो आपन याद राग जो कलम नंबर 53A जेनी अंदर बलात का ना केस अंदर आरोपी नी मेडिकल तपास नी बात करेशा कलम नंबर 54 जेनी अंदर मेडिकल तपास कोना द्वारा थाये तो सिंपल वस्तु छे केंद्र सरकार और राज्ये सरकार द्वारा मेडिकल ओफीसर ने निमवा मावे और एज मेडिकल ओफीसर छे एना द्वारा जे पण सरकारार द्वारा निम्वाम आवे जेनी अंदर आरो पी ना आरो ग्यानी जाडवनी आपण वेरी इंपोर्टन छे एक्जांबल तरीके वाद करें के जेठा लाल चे ए जेठा लाल पकड़ाई गयो एने कोई गुनों करें आने जेठा लाल पकड़ाई गयो तो अईया फरज मा आवे चेक बाई एमने दाडबात नी जगे साथ रोटली आपई कारांके दाडबात थी एने प्रोब्लम थाई जे ओके दाडबात ए खई सकतो नथी तो अईया जे आरो पी होई तो एउन नहीं के बाई गदेडानी जेम राखवा मा आवे एनी जे पीलर जी छे तो ए वस्तु आपपामा नथी आवती तो 2005. अथाय के आज पाई बाई एंले दाडबात आपामा आव और एनी वक्तिने दाडबात थी परोबलम होई तो आक्पामा हो Ugh सब् 보ति खे उन्यरोना सली सभत खयर जेसवा मा आवे जाडवानी. मतलब के यहनी तंदू रस्ती यहने सलाम अती चे यहनी जाड़ावनी करवा माव से 55 ए प्रमाणे 58 ए यहनी अंदर एव लख्यू छे कि जिल्ला मैजिस्टेट ने जान करवी सिंपल वस्तू छे के समझीलो के बले ने नोन कोगनीजेबल ओफेंस वह यहले के पोलीस अधिकार्नों गुनों है जे माँ पोलीस चे ए मैजिस्टेट ना वरण वगर के समस वगर ए व्यक्तिनी धड़ पकड करी सके छे पण जो एक वखत धड़ पकड थाईगे समझीलो के जेठालाल खून करीने भागी जियो पोलीस बारा एने पकड़ी लेवामा आवेओ पकड़ी लिधा पची पोलीस नी फरज मा आवेचे के मैजिस्टेट ने जान करवी केम कारेके ज्यारे पण कोई आरोपी नी धड़ पकड थाई छे त्यारे एने 24 कल लागनी अंदर अंदर 24 अवर नी अंदर अंदर मैजिस्टेट समक्स एने हाजर करवो पड़े आ नियम छे ज्यारे पण कोई आरोपी नी धड़ पकड थाई तो पोलीस अदिकारी ने जिल्ला मैजिस्टेट ने जान करवानी रहसेक बई आ आरोपी जे बागी गयो अतो एने आमे पकड़ी लिदो छे जे आ जे केस नोदा आयो तो एने अंदर जे आरोपी अतो एने में पकड़ी लिदो छे एने आवे 24 कल लागनी अंदर आमें सु करी सो मैजिस्टेट समक्स हाजर करी सो तो वरंट वगर पकड़ाये ला व्यक्ति नी जान जिल्ला मैजिस्टेट के हुकम मुझब ना विभा जे नी अंदर एव लख्यू छे कि जामीन वगर छोड़ूओ नै, सिंपल वस्तो छे, तमें मुवी नी अंदर जोया आचे कि कोईपण कोई समझेलो कोई आरोपी ने पकड़ी लेवामा आवे तो एना पप्पा आवे, MLA होए, MP होए, मारा छोकड़ाने के एम तो छोड़ी मुखवामा आवे, एव ना जाले। कलम नंबर 59 एव गया छे कि कोईपण वेक्ति जेनी दड़ पकड़ थाई छे, कोईपण केस नी अंदर दड़ पकड़ थाई छे, तो ज्या सुधी मेजिस्ट्रेट समक्स एने जामीन ना मड़े, त्या सुधी ए वेक्ति छोड़वामा आवतो ने, बले ने पछी जामीन पात्रक गुनों होए, के बिन जामीन पात्रक गुनों होए, के X, Y, Z कई पड़ गुनों होए, ज्या सुधी जो जामीन पात्रक गुनों होए, अने जामीन लईने आवे, त्यारे छोड़वानों थाई छे, ए वगर आईएंपी जे तमारी याद राखवानी चे ए छे पोलिस कष्टडी पोलिस कष्टडी नो मतलब शु के सिंपल वस्तु छे के आरोपी चे ए आरोपी नी दड़ पकड थे जमक्या यह आगडवाद करी के आपड़ा जेठा लाल चे जेठा लाल चु करीने भागया चे और यह आई नियम चे के पकड़ाएला आरोपी ने मैजिस्ट्रेट समक्स 24 कल्लाग नी अंदर हाजर करवो पड़े आ नियम चे के कोई पन आरोपी होए जो पकड़ाए जाय तो यहने 24 कल्लाग नी अंदर अंदर मैजिस्ट्रेट समक्स हाजर करवो पड़े जह मां ट्रांस्पोर अवे ट्रांस्पोर्ट नो मतलब सु सिंपल वस्तू छे कि आपड़ा जेठालाल बाई छे एमने गुजरात नी अंदर गुणों करें अन्ने गुजरात मा गुणों करीने ए बागी गाया सिमला फरवा जता रहे अवे ए सिमला माती पकड़ाया ओके आपड़ा गुजरात ना आवा मातेत समझिलो के एक दिवस के 24 के 26 के बे दिवस जेऊ जतूरे तो ए समय नहीं गणवानों ट्रांस्पोर्ट नो समय नहीं गणवानों त्या थी समझिलों सिमला माती आपड़ा गुजरात माला आवे तो ए ट्रांस्पोर्ट के वाए तो ए समय नहीं गणवानों आ 24 लाग ने अंदर, आ 24 लाग मात्रने मात्र पोलिस कस्टडी नो गणवानों, यह लेके पोलिस कस्टडी नी अंदर 24 लाग थी वदारे ना राखे सका है, हाँ, आमा ए टाइम पर नहीं गणवानों के पोलिस स्टेशन थी, जे अदालत चे ए वच्चे जे समय जाये छे, एने पन कंसिडर नती करवानों आ 24 लाग नी अंदर, जेकलो पन ट्रांस्पोर्ट नो जे होई छे, ट्रांस्पोर्ट नो टाइम, एने आमा गणवामा आउतो न थी, आ 24 लाग मात्रने मात्र पोलिस कस्टडी नो हो जे, तो अने बिजी बस्तुत पन याद राब जो के बिजा दिवसे रवी बार आउतो होई तो ए अपवार छे, रवी बार आउतो है, समझी बारे पकडवामा आवे, रवी बारे बदी अधाला तो बंद होई, जाहे नामा आती, तो समझी लो के हाँ, पछे एने सोम बारे मतलब के करवामा आवे, पन जो न्यायलाई चालू होई, र वे तेलंग गणा माथी गुजरात लावावा मा आवसे तो ते समय नहीं गणाए आ सिवाई पोली स्टेशन थी कौट सुधी नो समय पण समय नहीं गणावा मा आवे तो सिंपल वस्तों छे कि जयारे पण धड़ पकड थाई जाए छे तो विदिन 24 अवर एने क्या लई जाओ पड़े छे तो पोली स्टेशन नी अंदर सोरी कौट नी अंदर हाजर करवा पड़े छे तो मोस्ट आईंपी कलम छे कलम नंबर 57 तो जेनी अंदर पोली स कस्टरी न सु करवानौ? हाँ, आरोपी हाजर हतो तो एनो तम इन दढ़ड पकर करी छको, पड़ व्यक्ती फरार होय, तो सु करवानौ? तो एक केसने कई रितना हैंडल करवानौ? लेकि जि स्टरी नंबर VolSaghan中共 आपने कहिक आउँ जोई होतु, कि बाई गुने गार छे, एक गुनो करे छे, एक गुनो करे छे, सु करे छे, खुन करे छे, क्वोन करे छे, क्वोन करे छे, आ क्वोन जोई जाये छे, तो आपड़ा बिडे बाई जोई जाये छे, औने बिडे बाई पोलिस टेशन मा जाईने फरियादी नोदावे छे, क्वाना विरुदमा तो आपड़ा जेठालालना विरुदमा फरियाद नोदावे छे, तो फरियादी बनीने जाए छे, एना बचे आपड़ा पोलिस बाई छे, ए जोवे छे, कि आ गुनो के हो छे, कोंगनीजिबल छे, कि नोन कोंगनीजिबल छे, एल के पोलीस अधिकार नो गुणो छे पोलीस अधिकार नो गुणो छे ? तो आपणे जोहोतु मिला पहिए आ पोलीस अधिकारी छे वगर वरंटे , यह अपरादीJean दड़ पकड करी सके छे , यह तपास क्री सके छे पोलिस ने मैजिस्टेट नी पर्मिसन नी जरूर नथी एवो गुणो छे तो आपड़े आ रस्ता उपर आगणवद्याता पोलिस अधिकान ना गुणा तर आ रस्ता उपर हजू जवानू बाकी छे ए आपड़े चेप्टर नंबर 12 नी अंदर जोईशुँँँँँँँँ छे एवो खबर पड़े छे एले के CRPC नी कलम नंबर 154 प्रमाणे एफाय नोदे छे कोणी बिड़े भाई नी अने पची चेक करे छे के बाई जे गुणो थोयो छे एनो जे आरोपी छे ए हाजर छे के फरार छे अवे जो हाजर होए तो कलम नंबर 41 प्रमाणे दड़ पकड थाए जे आपने चेप्टन नंबर 5 नी अंदर जोई गया तो जो आरोपी हाजर होई तो सू करवों कईर इतना दड़ पकड़ थाए कईर इतना ये पकड़ो धर पकड़ करता कया कया नियम होने राखवा आ बद्दी वस्तु आपने चेप्टन नंबर 5 नी अंदर जोई ग आपने शेप्टर नियुक्त आपने शेप्टर स्यबर फिर हम गिने खिल फैसम डे कंदर इतनी ऊंदर इंह तो यहम डूरीबं ओपनी सवर हो उप्साद पैसने लेवामा आवसे अवे जो आरोपी फरार होए तो CRPC नी कलम नंबर 82 प्रमाणे फरार इनुँ जाहे नामों बार पड़वामा आवसे अवे तमने एम थासेक साहिप आचेप्टर तो साहिप कई चगे यह थी चाओल थाये चे एक सर्थी चाओल थाये चे तो तमने डायरेक्ट 82 नंबर नी कलम हो चलाओ चो टेंसन नाले जो आचेप्टर नी अंदर चलावी च पन छिल्ले चलाओ चो पन आपने जे प्रक्रिया चे एने पेला पूरी करी दिये एना पची जे आगणी जे कलम हो चे जे सम्मांस चे वरांट चे बधू चलाओ चो बीजी वस्तों हूं तमने कही दो के मारी 2 e-book बार पाड़ी देवा महावी चे एक IPC नी चे एक CRPC नी ए-book नी प्राइज 65 रूपिस ओनली राखे चे CRPC न आपड़े तो पाच्छा आवी जाओ ओके तो जो आरोपी हाजर होए तो CRPC नी कलम नंबर 82 प्रमाणे फरार इनू जाहे नामू निकर से सू निकर से के बई आरोपी जेठा लाल चे ए अईयर नू खोल करीने फरार चे जे आपन देखाये जान करवा विननती हवे ए जाहे नामू किटला दिवसनों होए छे तो याद राग जो 30 दिवसनों जाहे नामू होए छे मेजिस्टेट द्वारा बाहर पड़वामा आवे छे मेजिस्टेट द्वारा अने जाहेर जग्याए लगावामा आवे छे जाहेर जग्याए लगावामा आवे छे जाहेर जग्याए खुन करीने भागी गायों चे, हवे आज ये 35 दिवस नों समय गाडों चे, जे जाहे नामानों समय गाडों चे, जे नोटिस नों समय गाडोंße, ए दरिमयान जो ए व्यक्ति हाजर जाय लगे जे ठालाल हाजर था ही जाय चे, तो पछी पोलिस टपास थसे, ए आगरल अल्रेडी जोई गया छे तो सिंपल वस्तु के जो आरोपी फरार होए तो 82 नंबनी कलम प्रमाणे एक फरार इनो जाहे नामु निकर छे क्या वेक्ती फरार छे खूनकरी ने भागयो छे 30 दिवस नो समय होए आ जाहे नामा नो 30 दिवस नी अंदर जो हाजर थाई जाया तो पोलिस तपास थसे आगट अने कोना द्वारा आ जाहे नामू बार पड़वा मा आवे तो मेजिस्टेट बारा बार पड़वा मा आवे अने कई-कई जग्या आए तो जिटली पर जाहे म्यान ये वेक्ति हाजर न थोई तो CRPC नी कलम नंबर त्यांसी प्रमाणे एनी जे मिलकत छे एनी जपती करवा मां आवसे मिलकत जपत करी देवा मां आवसे सुलक्यूचे द्यांदी समझ्यों कि जो कोई अपरादी जाहे नामाथी हाजर ना थाए तो तेनी स्थावर अने जंगम आप बद्धी मिलकत ने जपत करी लेवानों हुकम करवा मां आवसे मिलकत नों अमुक बाग जिस संपूर्ण अथवा तो संपूर्ण मिलकत नों निकाल करी शकाए जो स्थावर मिलकत होए तो एक कलेक्टर द्वारा जपत करवा मां आवसे हवे अईया आवस्तु समझ्यूचे समझी लो के खुन करियो केश छे ए मेजिस्टेट पासे गयो मेजिस्टेटे फरारी नों जाहे नामू बार पड़िग बै तीस दिवस नी अंदर ए व्यक्ति ने गमे तया थी मतलब के हाजर थवा नों हुकम करवा मां आवसे जेठा लाल छे ए बापू छे मतलब के केवाईं के नई थे ये जाहे तो ए तीस दिवस नी बले जाहे नामू बार पड़िग तो पन ए हाजर थटो न थी तो हवे नेक्स टेप सू लेवा मां आवसे के एनी जे मिलकत छे जे स्थावर मिलकत अने जंगम मिलकत छे एनने जमूईन छे बचाव मां तो ए पन एनी जबत करी देवा मां आवसे ए जमीन छे एनी जे के वाई सिंपल बस्तु बले बापू जी ना नाम पर होए ओके मिलकत तो एनी जबत करवा मां आवसे कौना द्वारा मेजिश्ट्रेट द्वारा तो याद रख जो बीजी वस तो य अंच्यासी आपणने एहु केह छे कि ज्यारे मिलकत जब्त थती होए, तीस दिवसना जाहें नामा पचिन, ज्यारे मिलकत जब्त थती होए, ये दर्मियान हाजर थाई जाये, ज्यारे मिलकत जब्त थती होए, इज दर्मियान हाजर थाई जाये छे, तो यहनी मिलकत जब्त थ थती होए त्यारे हवे कलम नंबर 86 एउ कह छे के समझीलो के मिलकत जब्त थाई गए छे तो अईया जेठा लाल छे के बई टपू छे के दया छे के चंपक चाचा छे एमने क्लेम कर वो पड़ से सुक एम क्लेम कर से के बई आ व्यक्ती जे फराड थाई गयो छे हवे हाजर थाई गयो तो जे पन मिलकत तमें जब्त करी दी छे एने तमें अमने आपी दो हवे समझीलो के कलेक्टर छे ए ना मंजूर करे छे कलेक्टर एम कह छे के बई ए जे मिलकत जब्त थाई गये छे ए पाची नहीं मड़े तो CRPC ने 86 प्रमाणे तमारे ए मिलकत पाची लेवा माटे तमें कोटनी अंदर अरजी पन करी सको चो के बई व्यक्ती हाजर थाई गयो छे हवे जी मिलकत जब्ती करी आती ए अमने पाची आपी दो एकाई कलम मुझब थासे कलम नंबर 86 मुझब वान चे सू लखे लोचे मिलकत जब्त थाई गयी छे हवे आरोपी पकड़ाए गयो हवे तमें तमारी मिलकत पाची लेवा जता ना मंजूर थाई छे तो तमें कोटनी अंदर अरजी के अपील करी शको चो तो आर इतना आखी प्रोसेस थाई छे अवे कलम नंबर 84 एपन इपोटन चे के मिलकत जब्त अंगे नो दाओ येले के मिलकत जब्त थाई गयी कलेक्टरे येमनी स्थावर मिलकत लेली दी मेजिस्टेटे आदेस प्रमाने जे पोलीस चे येमने येमनी जंगम मिलकत सोलू चांदी के यो बदू जब्त करीली दू ओके हवे इसु करवा मा आवे से चंपक चाचा द्वारा के समझेलो के जेठालाल हाजर थाई गयो तो क्लेम करवा मा आवे चे अवे जे क्लेम करवा मा आवेन ए छो मैना नी अंदर थाई जाओ जो ये येले के समझेलो तीस दिवस दिवस्त नो जाहें नामूँ बार पडियो, तीस दिवस पचे एनि रिवा ये मिल्कत और टो अधार्व गктप्त करी दीुए तो आझ जबत करी दीुए- तो 6 महिना नी अंदर अंदर जो ए व्यक्ति हाजर थाई जाएुछे तो एट चो महिणा नी अंदर अंदर एअनी जे मिलकत छे एपाछी लेवा मात्रेनों तमें दाउ करी सकोँ छो चो महिणा विती गया पछी आरोपी आवे के ना आवे एपाछी मन से नई तो 84 एउँ कैया छे कि जब्त थाहिली मिलकत अंगेनो जे दाओ छे ए छो महिना नी अंदरज करी शकाये छे जो दाओ करनार वेक्ती मृत्युपामे छे लेके समझीलो जेठालान मृत्युपामे छे कि कोई पर मृत्युपामे छे तो यहना जे वारसदार होई छे जमके टपू छे एनी मिलकत पाची लेवा माटेनो दाओ माड़ी सके छे एउँ 84 क्या छे कारण के अईयास थाई छे सु के समझीलो गणया बदा अपराधी फरार थे गया है और मिलकत छे एक गणी बदी जब्त करवा माँ आवे तो सरकार ने यह आखो बोजो के वाए कि यह मिलकत ने क्या सुदी साच वे तो यह एक निष्टी टाइम आपी देवा माँ आवे छे से एक गवाए छो महिना नी अंदर अंधर जो हाजर थाई जाए छे अपराधी तो समीं चो महिना नी अंदर अंदर आने क्लेम करी ले जो लेकि जे तमें जे अमारा अद्बारा जे जबत करवा मावी जे मिलकत चे ने पाची ले भी होए तो छो महिना सु दीनों टाइम चे छो महिना पची सुखर से सरकार ये मिलकत ने वेची नाख से तो आँ वस्तु याद राग जो 84 पर माड़े अगर आपड़ एक कलम जोईसु जेनी अंदर ये हूँ जोईसु के जबत थाईली जे मिलकत चे एमां कोई बगडी जाए ये वी वस्तु आए जमके पसु छे कोई डोल डागर चे तो सरकार येने लईने सु करे ये मिलकत के वा गाय बेस ने ये बदू लाई ली तो सरकार येने क्या साचवे तो येनों तरत निकाल करे छे तो जे बगडी जाए ये वी बस्तु आए येनों तरत निकाल करी देवा मां आवे छे कलम नंबर 87 ये खे चे के समन्स साथे वारण न मतलब सु हवे समझी लोके मैजिस्टेट ने ये लागे कि आ व्यक्ती छे ने थोडों मतलब के हटके झे ये थोडों मतलब के थोडों डेंजर से एने कोट नी अंदर बोला हो एले आंखे पानी आवे इवी बस्तों चे तो ये सु करवा मा आवे चें कोट द्भार है समस्स नी साते साथ है वरंट पन काड़ी देवा मा आवे अनों जया रहे वरंट नकडए ले पोलिस माँ ये ग़ाडई मां बेसाड़ी में लहिए अथवा तो कोटने पहले थी जेवी जान थाई जाए कि जेना नामनों समंस काड़ू छू ए वेक्ति फराड थाई गयो छे तो यह समंस नी साथे साथे वरंट पन काड़ी देशे जेती पोलिस एनी तपास करे एने सोधे अने पकड़ी ने लाई ने आवे तो समंसा ते वरंटनों मतलब सु जो आय लखेलो छे कि समंस काड़ता पहला कि समंस काड़ी हा पची कोटने एवे जणाय कि ते वेक्ति समंस ननों पालन नही करे एव लागे छे भइ आ वेक्ति एव हो छे केचे समस मुखली सुन तो अपण यहनों पालन नहीं करें अने क्वाट ना आधिस मुझब यह आजन नहीं तो ए व्यक्ति फरार छे एउपड थोड़ू एउँ लागे छे के व्यक्ति फरार थेगे हो छे तो क्वाट समस ने बदले वरंट अथवा तो समस नी साथे सा आते वरंट पन काड़े छे तो कलम नंबर 87 आपण बेरी बेरी इंपोर्डान चे तो अईया जे आपणे जोई ने तो व्यक्ति फरार थेई जाए तो सु करवू एना माटे नी वस्तु जोईली थी फरी थी एक रिपीट कराए दो छो एना पचे आगड आपणे आ नंबर 5 नी नंडर एऊ जोई हो तो कई आरोपी छे हाजर होय तो आणी रड पकट करी ले आपणे गार हाजर होय theor तो यह निशोब करवा आवे तो दर पकट करी देवा मा आवे छे आरोपी फरार थेगियो होय तो कया कया स्टेप लेवा माँ आवे चे ए चेप्टर तीस दिवस नी अंदर पण ए जेठालाल चे ए हाजर नती तेतो तो एनी मिलकत जब्त करी देवा माँ आउसे अवे मिलकत जब्त थती हो ए दर्मियन हाजर थाई जाए तो एनी मिलकत पाचे आपी देवा माँ आवे चे 86 एउ कहे छे कि एनी मिलकत जब्त थाई गए अने जयारे वेक्ती छे ए हाजर थेग्यों तो हवे तारक जेपण एना वारसदार हो होई कि ए होई यानी मिलकत पाचे लेवा माँ आटे नो क्लेम करे छे अने कलेक्टर एने ना मंजूर करे छे तो तमे क्वाटनी अंदर पण अपील करी सकोचो कि जे वेक्ती ना आदार उपर अमारी मिलकत जब्त थाई आती वेक्ती तो हवे आभी गए उछे तो अमारी मिलकत छे ए पाची आपीदो और याजी कलेम करवा मा आवे छे एक कलम नंबर 80 फर मा एहू कि दूछे कि ए कलेम तमारे छो महिना नी अंदर अ यह ची गार चे तो जी क्लेम करवानों चे ए छो महिना नी अंदर अंदर तमारे करीदे हो जोई है अनि कलम नंबर 87 यह हो गया चे के अमुक कंडिशन नी अंदर मेजिश्टेटं यह लागे के वेक्तिछे समसानों पालन करे वो न थी तो समसाना उप्रान यह वरण्टपन काडएचे अच्व organism लागे के वेक्तिछे फिराण थेगीयो छे तो यह नए वरण्टपन काड़ी नाकेचे समसानी जग्या है ुक्य तो आई होप सो, आठले सुधी, आई होप सो, कि तमने अंडर्ष्टेंड थे गया आसो, समझी गया आसो हवे या चेप्टर ने थोड़ू आगण वदारे, हवे जे आगण नी कलम होती ने 61 जे बाकी आती, ये हवे हुँ लाइलो चो हवे या ध्यांदी समझे, कि आपने पाषावी जाओ, टोपिक उपर पाषावी जाओ, हवे एक्जाम्बल थरीके समझी लो, कि जे गुणो छे आपने कया गुणा तरफ गया आता, याद करो तो आपने पोलिस अधीकार ना गुना तरब गया था, कि पोलिस अधीकार नो गुनो होए तो आब अधी वस्तु थाए, तो आ रस्ता उपर आपने आगण वद्य हाथा, अवे आ रस्ता उपर आगण सु थाए चे ए बद्धू आपने जोईली था, कारे के पोलिस अधीकार बाहार नो गुणों होई तो सु एले के पोलिस अधिकार नो गुणों न थी पोलिस अधिकार मेजिस्ट्रेट नी पर्मिसन अगर ना पकड़ी सके ना तपास करी सके इवा गुणा जेने नौन कोग्निजोबल अफेंस के वामा आवे चे पोलिस अधिकार बाहार ना गुणो आपड़ा बख्याद बख्येड़ों अपड़ा बख्येड़ों समझी लोके बेव एकती जगड़े आए आपड़ा बख्येड़ों करें पॉलिस टेशन मा जाये छे औने फरियाद करे छे कि अमारा सुसाइटी मा बे वेक्ती छे एक जेठालाल अने अहियर यहमने बखेडों करे छे मारा मारी करी छे अने जे जाहेर सुले सांती छे एनों बंग करे छे अवे पॉलिस वाड़ा चेक करे छे कि आ के वो गुणों छे पॉलिस अधिकारी गुणों छे कि पॉलिस अधिकार बहार नों गुणों छे तो यह जानी तुछो के बे वरस्ती ओची सजानों आ गुणों देखाई छे तो पॉलिस ने यहू लागे कि आ तो आपड़ा हदनी बाहार नो गुणों छे तो जो हद नी अंदर नो गुणों होई तो सु करूँ ए चेप्टर नंबर पार्च नी अंदर जुई गया मेजिस्ट्रेट ने फरियाद करवामा आप से कौन फरियाद कर से तो आपड़ा पोलिस बाई तो फरियादी आवे हो फरियादी ये फरियादी कीदी लेगे जेपन कंप्लेन हती ये कीदी तो पोलिस अधिकारी कलम नंबर 155 प्रमाणे मैजिस्ट्रेट ने जान कर से के आवी कोई फरियाद आवीली छे, जे नौन कोग्निजिबल ओफेंस नी छे पोलिस अधिकार बाहान नो गुनों छे, तो तमें हवे सम्वन्स के वरण जे पन आपू होए ये तमें हमने आपू. अवे मैजिस्ट्रेट जुडे छे ए सू गयू, आ कम्प्लेन गई, कम्प्लेन गई के पई जे ठालाल अने अयर छे ए लड़ेया छे अने एनी कम्प्लेन आवी छे, तो मैजिस्ट्रेट जुडे कम्प्लेन आवी तो ए बे रस्ताओ उपर जासे, बे रस्ताओनों मतलब कलम नंबर 203 परवाने CRPC ने कलम नंबर 203 आगड़ आपने जोई सू एनी अंदर सू ओल एवो लखेलो छे कि कोई एवो गुनों होए जे कोटनी अंदर चलावा लायक होयद ने क्या वाई कि मैजिस्टेट नो टाइम बगड़े एने संतु उस्तित है, तो एक नानी अभी नोद बनाई आपसे मैजिस्टेट के आ आ कारणों थी आजे केस चे एने अमे स्विकारता नथी क्यां कि अमू क्यों न जीवा गुना होए के कोटनो टाइम बगाडे, मेजिस्टेटनो टाइम बगाडे, बधानो टाइम बगाडे तो एवा गुना ने ये चलावा योग्य होय अदने तो 23 प्रमाणे मेजिस्टेटने मतलब के एक सत्ता आजे के योग्य कारण आपी ने कलम नंबर 23 प्रमाणे एनो अस्विकार करी लेज़े हवे कोटने योग्य हो लागे के हाँ आजे गुनो छे ये चलावा ये हो छे बखेडों चे बखेडानी अंदर मारा मारी थाई गए छे एक बिजाने समझीलो दोकाजी मारा चे व्यथा थाई गए छे महा व्यथा थाई गए छे तो मेजिस्टेटने लागे के बई हाँ आजे गुनो छे एक कोटनी अंदर चलावा जे हो छे तो एक केस ने लगता जिटला पण वेक्ती हो छे एने समंस अने वरंट थी बुलावा मा आवसे लेके एक्जाम्बल तरीके समझीलो के आपड़ा फर्यादी कौण चे आपड़ा बीड़े बाई छे आप बीड़े बाई ये फर्यादी करी तो आ केस नी साथे संक्ड़ाई समंस अत्वातो वरंट एक गुनेगार उपर आधर राखे कि कौने बूलावा ना चे समझीलो कोई मोटो गुनेगार ये बूलावो छे तो वरंट काडवा मा आवसे कोई ना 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 साक्सी हो छे पछी पोलीस अधिकारी जे तपास करे चे ये बूलावो छे अत्वातो समझीलो के जेने फरियाद करी चे ये बूलावो छे तो एमना माटे समंस काडवा मा आव अवे समन्स सूछे औने वरंड सूछे यह हवे आपड़े समझ जे ओके सउथी पेलाओं तमने थोड़ू ब्रीप माहिती आपने दो के बैस समन्स कोने केवाई औने वरंड कोने केवाई अवे समस से ले सिंपल वस्तु एक इन्विटेशन के वाई कि तमने कोट द्वारा बोलावामाँ आवे चे जेमके लगणनी कंकोदरी मढे तो त्या लखेलो एक बै आ तारीके आ समय आवीज जो खावा माटे तो एविज वस्तु कोटो द्वारा तमने केवाम आवें, दम्हें आ तारीक, कोटों मा तमें हाजर रे जो म में ऐस इन्विटेस रेक्षा में में जहो परशे, अपड़ा पेट्रोल ला खर्चे परचे उपरशे, अपड़ेगा गाड़ी लाहिस आपड़ी लाहिने यवल Receta, अपड़ ने तो है भुराण्टर ब्ला छુन छेडिने सकतितको कोतने सब्सक्राइभी है, फागम कतने पीच सब्सक्राइब दे एगुंद याक। तो आ टाई में आजर रहे जे, तो खुनी आवे, ना आवे, भागी जाए, फरारती जाए, तो एना माटे वरांट काडवा मा आवे, वरांट नी अंदर चू स्पेसल फेसिलिटी बड़े, वरांट छे ए पोलीस अधिकारी लईने जाए, ए व्यक्तिने बतावेक बै तारा न पोलीस टेशन लई जाए, पचे जयरे कोटनों आदेशावे, तो आवे, पोलीस टेशन माथी कोटनी अंदर हाजा करे, तो आवे स्पेसल फेसिलिटी वरांट मा आड़े, जयरे समस नी अंदर आपणे पोता ना खर चे पेट्रोल बारी ने त्या कोटनी अंदर जवो पड कलम नंबर 61 अंदर युगी दूछे समस नो नमूनों, समस केऊ होए, तो व्यक्ति ने हाजर रहवानों लेखी थुकम, कोट दवारा जैने समस केवामा आवे, प्रमुख अधिकारी ना सई सिक्का होए, एनी अंदर सई सिक्का होए शे, प्रमुख अधिकारी ना, समस ना और युगेश अनमूना मा फेरफ़ार करवानी सत्ता मातराने मातरा हाइकोड चे, युगेश न हैणर समस केवू देखा से, ड्राब कैऊ होए, ये थे येणा है केवानी झाट मैंदिका ह Viele kyle पर आजु बाजु ने पन बोलावा माटे मोगली शकाए, कोई नानो यह वो आरोपी होई, एने पन आम तो आरोपी होई जो एने मोटो कोई गुणो करे होई तो एमा सम्मस्ति ना निकड़े वरन निकड़े, पर न जीबा गुणा करें जहें कि हाल में जो एक आपने उधार जो एक जे ठालाल अने अईयर चे जगड़े आशे, तो एमने समस्ति बोलावा माँ आवसे, कारें कि एमने कोई मोटो गुणो ना थी करें, एह हाजर रही जासे, तो एमना आरोपी ने पन समस्ति बोलावी शकाए, साक्सी, जे आजु बाजु ने जी साक्सी होई, एमने पन समस्ति बोलावी शकाए, पंच ने पन बोलावी शकाए, तथा तपास करेनार पोलिस अधीकारी ने पन समस्त मोकली ने ए दर्मियान कोट मां हाजर रहवानों आधे शापी सकाए, छे, अवे समस्त नी केटली कॉपी होई, याद राग जो, समस्त नी बे कॉपी होई, एक ओरिजनल होए अने एक एनी केवाइन ट्रू कॉपी जे होए चलो बेक क्याम होए ये तमने समझावु चुक बैक बेनु काम सो बेक क्याम होवी जोई चलो जे वेक्तिना नामनू समस होए एने एक कोपी आपी ने जे ओरिजनल छे एनी अंदर साइन करीने एक कोटनी अंदर परत आपपानी होई चे तो याद राब जो समस ने अंदर सु होए बे कोपी होई एमाथी एक कोपी जेना नामनू समस निकड़ी चे एने आपपानी और जे ओरिजनल कॉपी छे एमा ए जे समस आप्यू एनी साइन करीने पाचिक कोटनी अंदर मुखलवानी रहसे एटला माटे आनी ब्य कॉपी होई छे कलम नंबर 83 हुगे छे कोई मंडड़ होई कोई कमपनी होई कोई कॉर्परेशन होई तो एमा जे समस नी बज़ावनी छे ए त्याना मेनेजर के अधिकारीने टपाल द्वारा मुखली आप्पामा आवसे कोई मंड़ छे कि कॉर्परेशन चे एने समस बज़ाव होई तो ए टपाल द्वारा मुखली आप्पामा आवसे जारे समस रजिष्टर एडी आई होप सो तमने खबर आसे रजिष्टर एडी रजिष्टर एडी नी अंदर एक्नोलेजमेंट मड़े एलिके समझी लो के उर्फ पार्सल ऍचे ए माहों बैंगलोर फ्रेंड रहे चे बैंगलोर मां एक मित्र ते अने मुकल वह तो में पार्सल आंफी रजिष्टर एडी नी अंदर मुखली दी अवे रजिष्टर एडी त्या जसे भेंगलोर मां अने ए पाछूःपों से एना बची ए रजिस्टर एडी ए व्यक्ति नी साइन करावी देशे अने एउँ एक कागड़ियू मने पाचु आपसे जेना थी मने एउँ ख्याल आवे एउँ खबर पड़े कि मारू पारसार एना जोड़े पहची गए चे तो एमा एकणोलेजमेंट मढेग बाई टपाल माँ पोस्ट करी दाउं तो एने मढी के नई ए व्यक्ति जोड़े जारे वाद करू डाएरेक वाद करू त्यारे मने खबर पड़ेक बाई मने मढेओ बाकी मने खबर पड़े ने जैने रजिस्टर एडी नी अंदर एउँ आच्छु एक कागडी मारा जोड़े आवे जे मां लखेलो एकबाय ये वेक्ति ने वड़ी गवे एनए रजिष्टर एडी किई शो अने जो ते परत आवे तो समस नी बजावनी थाई गणे जाणाशे, मतलब के एक आगड़ी पाच्छु आवे, तो ए समस नी बजावनी थाई गएली गणाशे कलम नमबर 64, कलम नमबर 64 नी अंदर यहो गिदू छे के व्यक्ति हाजर ना होई तो, मतलब के कोई व्यक्ति युचे ए समस नी बजावनी करवा गयो, अवे जेना नामनू समस चे ए गरे हाजर न थी, तो सु करवानू, तो जेना नामनू समस होई, ते व्यक्ति हाजर न होई तो एना गर्मा रहता पुक्त वईना वेक्ती ने ए समस नी बज़ावनी कर्वामा आउसे येले के समझेलो जेठा लालना नामनू अईया फड़ निकडियू छे समस निकडियू छे अवे जेठा लाल छे ए दुकाने गया छे गरे हाजन न थी तो यह चंपक चाचा छे ए समस नी बज़ावनी करी लेसे मतलब के समस लई लेसे ओके एना तरब ती तो याद राग जो जेना नामनू समस निकडियू छे वेक्ती गरे हाजन न थी तो यहना बदला मा कोई पूपतव यहनों कोई पण वेक्ती होया एननी वाइप पन लई सके एना पप्पा यहलेके चंपक चाचा पन लई सके कोई पन यहनों समस विकारी शके छे कालम नमबर 65 समस निकापी चोटाडवी एलेके मानी लोग के समस बजववा गया हवे एना गरे कोई छेज नहीं चंपग चाचा पर नथि दया नथि गरे तारू माले लूँचे, एना गरे कोई नथी गरे तारू मालुँचे, तो कही सु करवानू, यहनोचे धरवा जो होई, यह दरवा जा उपर, केवाईंके सारी रितना देखाई जाए, नजर मा आवे, एवी जगे यह एने बिजी कौपी चे ये तो पाचित लई जेसे एनी एक कौपी चे येना दरवाजा उपर चोटाड़ी देवा मा आव से जेती ये पाचा आवे त्यारे येमने नजर मा आवी जाए कलम नंबर 66 सरकारी नोकर ने समस बजवानी रित लेके समझीलो कोई सरकारी नोकर चे पोई पोलिस अधिकारी चे कोई टलाटी चे कोई मामलगदार चे इवा व्यक्ति ने जयरे समस मुकल वामा आवे तो कई रितना मुकलाए याद राग जो, ए वा कंडिसन नी अंदर समस इस सरकारी नोकरने नथी मलतु। ओ जह डिपार्टमेंट नी अंदर काम करता है, एना अधी कारी ने अप्नमा मावे छे। अन्य, यनी अधी कारी, एना जह एम्पलोई छे। तो याद राग जो सरकारी नोकरी करता वेक्ती ने समस आपपानों होई त्यारे एक कचेरी ना वड़ा ने रुबुरू के टपाल द्वारा एने बज़वने कर्मा माँआवे चे जेती एना कर्माचारी ने आपसे मामलत्दार कचेरी ने अंदर काम करूछो तो मारा नामनों समस आपपानी होई तो ए मने कई देश है अथवादों कोई समस छे ए मने आपसे ना के कोट द्वारा डायरेक मारा गरे आपसे तो आपने याद राग जो सरकारी नोकर ने आर इतना समस नी बज़वने थाए छे कलम नंबर 67 67 ने अंदर एव लग्यू छे के स्थानिक हदिनी बाहर समस नी बज़वने विअगे समझीलो को हूँ मेजिस्टेट्ट चे है हाव्य मेजिस्टेटने समस आप पानों चे पर जे व्यक्तिने समस आप पानों चे ए मेजिस्टेटनी स्थानिक हदिनी बाहार चे एनो मतलब के समझी लो के गांधी नगर नि अंदर मेजिस्ट्रेट चे केस चाले फे अन्हें ऊपनों सम्मस्त जी साक्से ने भोख बोलावाँँ चे ए अमदावध मां थे बोलावाँ चे तो यहाँ आभी कंडिशन नी अंदर डायरेक ए सम्मस गांधी नगर ना मैजिस्टेट ए डायरेक अमदावाद ना वेक्ति ने नहीं आपी सके आम आटे सु करूँ पड़ से कि जे हद ना मैजिस्टेट जे वेक्ति जे हद मा आवे छे एना मैजिस्टेट ने बे कौपी मुखली आप पमाव से अने एनो मैजिस्टेट छे जे वेक्ति जे हद मा जे नो मैजिस्टेट आवे छे एने कौपी मुखली आप से तो याद तीलोगे आपणा गांदी नगर चे आघेकॆ गांदी नगर ना मेज़ी स्टेट अंदरश चा लेपकाल को पाए पामां हो distress आज हैं मेजिश्टेट बिजाब नम्बनौ मेजिश्टेट trt A जिए पोटा ना हध्मा रहेला चैठा लानने सुखड़ से समस्द नी वज़ावडूनी थाए हुआ जर्ये वारंट में ती निक्ड़ा आका बारत in बारत ₹ट्यावूनी थाई कलम नमबर 69, टपाल द्वारा समस्नी बजवने, अवे समझी लो के कोई समस्नी बजवने टपाल द्वारा करवामा आवे छे, अवे जेठा लाल छे ए टपाल लेवानी ना पाड़े छे, जेठा लाल ने खबर पड़ी जाये छे के कोट द्वारा फड़ी आवे छे, तो जेठ कलम नंबर 69 युँ कह छे कि टपाल द्वारा करायली नवद मान्य गना से टपाल द्वारा मुक्लायला समंस लेवानी जो तमें ना पाड़ो छो तो समंस नी बज़ावनी थाई गणि गना से तमें नवटीस छे जे समंस चे ये तमें लो के ना लो ये तमने मड़ी गईू एउ गणवामा आव से कलम नमबर 69 प्रमण काया कि अमुक लोको होए ये कई देख भाई मने मड़ी ज़ावनी ना पाड़ो तो टपाल लेवानी ना पाड़ो तो जे टपाली छे रजिस्टर मा लखी देख भाई आने टपाल लेवानी ना पाड़ी मुँ आपतो हतो त्यारे तो आ मड़ी गईू एउ गणा से अने पची जो समस नी बजवनी थाए अने व्यक्ति हाजन ना थाए तो IPC नी अंदर आपणे गुणा नी अंदर जोई होतु किवा किवा सजाव मड़े क्वाट द्वारा का एक आदेश आपपा मा आवे आने तमें हाजन ना रो तो कई-कई शजाव मड़े आपणे आपणे IPC नी अंदर जोई गया आताम पाई होपसो यू आगर सुथासे ये पचे तमने खबर आच्छे आवी जी आगर जी बदी कलम हो जोई ये बधी समस ने लही ने हाते हवे आपणे वरंट काट में वरंट ने लही ने जए कलम हो छे ये आवे आपणे जोई ये जी कलम नंबर सित्ते थी लएए ने 81 सुधी बात करवा मा आवेचे, जह मा सौथी पैली कलम चे कलम नंबर सित्ते जहनी अंदर लखेलू छे वरंट नी मुदद, शु लखेलू जह बाई वरंट नी मुदद, वरंट काड़नार कोटना सैसी कहा हो जोई जे पड़ वरंट छे, त तमारों वरंट काड़वा मा आवेचे एना सैसी कहा छे के नई, कोई फ्रोड तो न थी ने, बिजी बस्तु के आ कलम मुझब वरंट केस दाखल थया बाद, आरोपी नी धड़ पकड़ थाए, त्या सुधी अथवा तो वरंट काड़नार वेक्ति रद ना करे, त्या सुध वरंट शुधी ने पकड़ भागगी कायों चे, अन्ये पकड़ रद वरंट क्या सुधी वेलिड गनारां बैर वह स्तु शुधी, क्या तू जे थाखाल पकड़ जाए, जे ना नामनो वरंट निखन न हना थी तो वरंट, मतलब कि यह ने पचि रद नं कामद न ह्यां कहा नाम ने व्वरंन दिखोळी से.. विजी बतलु कि जे वेक्ति ये वणट काडयों fan.. जे मैजिश्टीट द्वारा.. जे कोट द्वारा.. ए वणट ने काडवा मा आवंचे.. त्या सुधी आँ वोर Mississippi एवणट खे .. आने एक्सपॉय डेट एउ कई . कहा ने 5 वरस सुधी पड वेलिड गाया, मतलब कि वयक्ति जहा सुधी पकड़ाए नेने, त्या सुधी आ वरंट छे छालू रह से active firm नी अंदर रह से, का तो ए वयक्ति पकड़ाए जो जो ए, का तो जेने वरंट काड़यों छे रद करी सके, त्या सुधी आ वरंट छे ए वे बद्धी वस्तो आपड़े आगड एक चेप्टर आवेशे एनी अंदर हुद डिप मा सम्झावेशे किटला प्रकार नी जामीन होए जामीन क्याम आपपा मा आवेशे जामीननी कई-कई कंडिशन होएशे कया आधार उपर जामीन मडेशे आप बद्धी वस्तो आगड वरंड मा जामीननी रकम अने संक्या चे एक कट नक्की करचे जो कोई वेक्ति जामीन आपपा मा निस पर जाये चे तो ते वेक्ति नी धऴ पकड करवा मा आवसे कलम नमबर 72 वरंट नी बजवने वरंट नी बजवने कही रीतना थसे तो कट चे एक करता वदु पोलिस अ अधिकारी ने आपए आ जेठालाल नो वररंड छे एनने तारे खोरी ने मतलब के सोधी ने वररंट नी बज़ावनी करवाने छे अधिकारी ने जेठालाल तो आखा बारत मां गमेद या भागयो असे तो एक वररंट नी बज़ावनी करवाने छे लेके एने पकड़ी ने अधालत मां हाजर करवाने छे तो यह समयसी मां एक व्यक्ति जैएने आपी जायाय तोई चाले, कारणा के जैने आपी दे वाने यह लेक्ति ने वररंड नी पकड़वानों तो एक व्यक्ति कही रितना मतलब के एनने बज़ावनी करवाने शक है एमां गणा बतां पोलिस अधिकारियोंझाश कारे कारण कि आखी टीमनी जरूर पड़े तो या बधी जग्या है सोधी सके वेक्ति ने और वरण नी बज़ाउनी करी शके बज़ाउनी करो एनो मत्रप्स याने पकड़ो और क्वाटमा आजर करो तो आने वरण नी बज़ाउनी करी गेवाई दरेक अधिकारी वरंट बज़ावानों प्रयत्नापन करो जोए, लेके ए वेक्ती ने सोधवानों ट्राई करो जोए बद अधिकारी ने कलम नंबर 74 एक अधिकारी अन्य अधिकारी ने काम स्वपी सके छे सिंपल अवस्तु के समझीलो के मूँ पोलिस अधिकारी चू, अवे कोटद बारा एक वरंट आपपामा आवे चे मने क्या वेक्ती फरार चे एने मारे वरंट नी बज़वनी करवे चे अवे कोई काराण समझीलो के मारा सिस्टर ना मेरे चे के मारे कोई फरेंड ना मेरे चे जेना कारणे हुँ वरंट बजववनी करवा मतलब के सक्सम नती मारा जुडए टाइम नती तो कोई पन अधिकारी कोटने अंधर वरन व कने अंधर हाजार कटो येलें के वरणना आधार उपर तमयक कोईक ने पकड ओचो। पोलीस अधिकारी चे ए जेठा लालने वरणना आधार उपर पकड दीचे गाडी मा बेसाड़े चे आने पोलीस सटेसेन मा लाई शंच interessन मा लाईने आवे चे। मेक्सिमम मतलब कि जिटलो ओछो समय नी अंदर तम्हें इने कौटनी अंदर हाजर करो एटलू सारू है तो एक कलम नमबर 76 कैसे कि वरंट ना आधारे पकड़ाएला वेक्ति ने विना विलंबे कौटनी अंदर हाजर करी देओ तो जेना नामनू वरंट कौट द्वारा काडवा मा आवी छे कि आ वेक्ति ने पकड़वानों छे आ वेक्ति ने दड़ पकड़ थाई गई तो आ वेक्ति ने विना विलंबे एक कौटनी अंदर हाजर करी देओ जो ए जिती आगड़ जे केस चे ए चाले कलम नमबर 77 वरंट बजावानू स्थर्ड तो मैं तमने किदू एम के वरंट निकड़ी गए हो एक वक्ति ने वरंट निकड़ी हो तो आखा बारत ने अंदर ए वरंट नी बजावनी थाई सके लक्सदीब टाप उया अंदमा निकड़ बयंड़ गए हो ए अखा बारत ने अंदर ए वरंट निकड़ी बजावनी करी शका से थाइलेंड बागी गए होए तो पची मतलब के एनी बजवनी ना थे भारत मां गम में त्या ए वरांट नी बजवनी करी शगासे ओके तो आई होप सो पोलिस अधिकार नो गुणो होए पोलिस अधिकार बाहार नो गुणो होए तो सु करू आप बदी वस्तु सारी रितना आपने समझी गया आवे वेक्ती छे यहनी दड़ पकड थाई गये छे वेक्ति ने धड़ पकड थाई गये छे अवे धड़ पकड थाई आ पछी पोलीस टेसन मा अना सू केवाई के यहनू सू सर्विस करवा मा आँ से वेक्ती नी ए बधी वस्तो आपडए चेपटर नंबर 12 नी अंदर जोई तो चैप्टर नंबर बार एपण वेरी इंपोर्टन छे। लास्ट ब्या लेक्चर थी आपणे पोलीस प्रक्रिया नी सरुवात करी दिधी दियती। मैं तमने किदू अतुक भाई पोलीस प्रक्रिया चे ए चार चैप्टर नी अंदर आवे चे। 5, 6, 7 , 5, 6 , अने 2 , तो 5, 6 जे चेप्टरछेdar ए अपने और आपणे बनी गया चे , आजे आपने बारमा नम्बन uniform chapter जोई सू , कारारके आपने जे CRPC हैं प्रकर्ण भै प्रकरण नहीं बण बिने बांगी थें प्रकेश मासे प्रकरण आपको जनी तो आपकी प्रकरण धें प्रकरण भॉणा है आवी चे कि बाई व्यक्ति गुणों करे चे पोलीस कंपलेन धाये चे तो पोलीस कई रितना एंनी धड़ पकड कर से चेप्टर नंबर छोमा सु जोई होतु कि व्यक्ति नी दड़ पकड करवा जई है अने व्यक्ति फरार थाई गियो होई तो सु करवानू ए आपने चेप्टर नंबर छोमा जोई गया ता सु अतु पोलिस कस्टडी कि ज्यारे गुनेगार छे ए पकड़ाय जाये छे तो एने पोलिस कस्टडी मा राखवा मा आवे छे किटलो समय मैक्सिममम 24 कर लाग मैक्सिममम 24 कर लाग नी अंदर एने मैजिस्टेट समक्स हाजर करी देओ जोई है आपने चेप्टर नंबर आपने चेप्टर नंबर बार नी अंदर जोई है बिजी वस्तों तमने कहिए दो कि मारा द्वारा बे बुक बनावा मा आवे छे एक आईपीसी नी अने एक सियारपीसी नी आप बनने ई-बुक छे लेके फिजीकली तमने नहीं मड़े पर ओनलाइन तमे आप बुक ने खर एनी अन्दर काटून्द वारा सारी रीतना समझावानों ठ्राई करो छे सारा उदारनद वारा समझावानों ठ्राई करो छे जे एक्जाम पॉंट वप ती बनाव मा आवे छे अने खाली ने खाली महतवणी कलमोज एनी अने अन्दर एड़ करवा मा आवे छे IPC नी प्राइज 65 रूपीज ओनली राखे छे, CRPC नी प्राइज 29 रूपीज ओनली राखे लिए छे, डिस्क्रिप्शन नी अंदर डेमो छे, तमें डेमो बुक जो गमे तो पची तमें खरी दी सको छो, ना गमे तो कोई टेंसर ने, आपड़ा जे फ्री लेक्चर छे, ए तम में कालाल पकड़ाई गयो, एन्ने अदाअलत नी अंदर मुकी दीजो, हाजर करी दीजो, अवे अदाअलत मा, एनो केश चलावां माझ टे, जिस साक्सियोंने बुलावां म मा आवे छे, तो ए साक्सियोंने कया रूपनी अंदर, मतलब एन्नार चिंपे ऐमा सू, कंडिशन बोला भी शकाई छे जो एना थी नाना होई लेके 15 वरस्ती नाना होई अने 65 वरस्ती मोटी वेक्ती होई अत्वार तो पागल लेके अस्तिर मगजनी वेक्ती होई तो एनु जे निवेदन छे एनु जे साक्सी में जे अने कहवानू छे एना रहठान ना स्थडेज लेवा पन साक्सी तरीके कोटनी अंदर लाईने आवता चे बदू खोटू होचे नियम एवो के छे के पांसाट वरस्ती उपण कोई ब्रुद वेक्ती होए महिला होए के पुरूष होए पांसाट वरस्ती उपण होए अथ्वा तो पंदर वरस्ती नानू कोई बाड़क होए तो M न नियम मर सित्तेर वरस्त नी छे तो M ने कईक निवेदन आपपू होचे तो जे टीम छे मेजिस्ट्रेट अने पोलिस नी जे टीम छे एक या जसे गोकुल्दाम सोसाइटी मा जसे औने त्या आपणा जे चंपक चाजा जया रहे छे M ना घरे जैने M नू निवेदन लखव मा आवसे एज रितना ना बाड़कोनू पण ए रितना करवा मा आवसे M ने पण कोट नी अंदर बोलावा मा आवता नतिक तो आ नियम छे कलम नंबर 161 नी अंदर आपेलों छे इंपोटन कलम छे आगण बात करे कलम नंबर 164 स्वश्चाय गुणा नी कबूलात हवे समझीखलोगे आपड़ा जेठा लाल भाई छे एनने ऐयान‌ करें नकुकरीने बागी गाया अवसे करवा मा आवैं चे एननों फरार थें घया हुए तो यहनू पकड अज हमने हाजर अंदर थी हुँ थाई छे में जे गुनो कर्यों छे एक्चुली मारे ऐनूसु के हूँ माने मानने खुण कर्यों छे मानने लिएयो छे मारे निवेद आपै देव जुए क्या में जभून करियो जो यहां मारे मारे केस चलावानी जरूर नाती मनने समझेलो के हुँ मैं कई गुनो करयो छे आने पोलीसे मनने पकड़ी लिदो हवे मनने अंदर थी हुँ थाये छे कि मैं जी गुनो करयो छे ये मारे मानी लेओ छे मारे केस मतलब के कोटिन ने अंदर केस चलावानी जरूर नती हुँ मारी जाकतेज मानी लवचू कि मैं आ गुनो करे हो छे तो आवा कंडीसन ने अंदर कलम नंबर 164 अंतरगत जी गुनेगार छे ए स्वैच्छाय गुना नी कबूलाद कर छे शाइब एना माटे कंडीसन सु तो याद राग जो जो के पोलिस तपास दर्म्यान के इंसाफी कारेवाई सरू करता पहला ये लेके न्याया लईनी अंदर जया एना पहलाज कोई व्यक्ती गुना नी कबूलाद करवा मांगतो होई त्यारे जुडिसियल मेजिस्टेट समक्स लई जओ अने मेजिस्टरट तेनी कबूलाद नोधता पहला एने चितव से के बाई तू गुनानी कबूलाद करवा माटे बंधायलो नथी तू नई करे तौपन चार से तारो केस चाल से पुरावा आसे अने पुरावा ना आधार उपर अने सजामर से यह लेके तू बंधायलो नथी मेजिस्टेट सामे ती गुनेगान न कहा छे के कबूलाद करवा माटे तू बंधायलो नथी अने जो तू कबूलाद करे छे तो हुँ तने वर्निंग आप पूच्छो कि ए कबूलाद ना आधार उपर तने डायरेक्ट सजाम मल से आवी वर्निंग कौन आपसे है मेजिस्टेट आपसे अने तो अपन ए व्यक्ति गुनानी कबूलाद करवा मागतो हुए तो यह जे रूम छे मतलब के जे कश्टडी छे एनी अंदर गुनेगार मेजिस्टेट अने ए गुनेगार नों वकिल आ त्रोण जना हाजर रही अने ए समय खाली आरो पिना वकिल ने त्यार रहवानी मंजूरी छे यह जे ठालाल पकड़ाई गयो हुए एन्ने पोतानों गुनों कबूल करवों छे तो यह जू कर से पोलीस ने कह से के भई मारे मारों गुनों कबूल करवों छे पोलीस छे ए मेजिस्टेट ने बोलाव स पोलिस कश्टडी नी अंदर आवे इने गुने गार ने के चे के बाई तू गुनो कबूल करवा माटे बंधायलो नथी औने जो तु तु तारो गुनो कबूल करी से तो तने एना आदार उपर अईया ने अईया सजा फटकारी देवामा आवसे तो पन जे गुने गार चे कबूल थाई जाये चे मानी ले जे खा मने जे सजा आपी होई आपों मारे गुनो कबूल करो चे तो जिटला पन पोलिस वाडा चे एने ए रुम मां थी बार मुकली देवामा आवसे कारां के अमुक कंडिसन यंदर रिवू थतु है चे के पोलिस द धाग दम की के कोई टाइप नुद दबान होई तो मने कई दे तो पन मतलब कि एवो कोई धाग दम के द दबान नथी होतु स्वाच्छा जे गुनेगार चे ए पोतानी गुनानी कबूलात करवा मागे चे तो एना पचे मैजिस्टेट चे एनु जे निवे दन छे एनने अने ये दर्मियान मात्राने मात्रा मैजिस्टेट अने जे गुनेगार होई एने जे वकील होई के जे पण होई एने रेवानी मतलब के सकता चे बाकी कोई ने ए रूम नी अंदर रेवानी सकता न थी आ कलम नंबर 164 के वाँ मागे चे मोष्ट आईंपी कलम चे याद ने बिजी हति है बलात ना केस मा आरोपी नी मेडिकल थपास तो ए होई आ जे आरोपी मात्य हति आ जे कलम चे ए जे स्त्रम होई रेव तयो छे जे स्त्र remake नो बलात कार थो छे एने भी ponto मीश्ट नी वाद थाय मा भोग बनना थी स्त्रिन मेडिकल थपास जे कलम नंबर 164 एनी अंदर आपिली छे अनि याद राग जो ज्यारेपण बलातकार थाए छे तो एना 24 कल लाग नी अंदर अंदर S3 ने मेडिकल तपास थाई जवी जरूरी छे केम कारण के जो तरत एनी मेडिकल तपास थाई जशे तो एना प्राइवेट पाट उपर जे वेक्ती रेप करयो छे एना DNA मड़ी आव से अनि जे रेपीस्ट छे ए आ DNA रिपोर्ट थी पकड़ाए सके छे तो एया याद राग ज बैसे 3 होई तो एagement 3 सम्मति न आपने तो एना वाली नी सम्मति थी पण एनी मैडिकल तपास थाई जखायो छे तो पुग थावेनिएर एक मोटी स्त्री कड़ी तेर शंमति थी मेडिकल तपास टसे अनि मेडिकल तपास कोना द्वारा करवा मा 아प से तो त्टि़ द्वारा अवे रिमांड अने कष्टडी आ बन्ने वस्तु अलग छे बदा लोगों आनी अंदर मिक्स थाई जाता होई छे 57 जे आपड़े चेप्टर नंबर पांच मा जोई होतु के व्यक्ती ज्यारे मतलब के जे गुनेगार छे ज्यारे पकड़ाये छे त्यारे एने पुलिस कष्टडी मा राखवा मा आवे चे के हम कारेंगे एने 24 कल लाग मा त्या हाजर करवान होगे चे मेजिस्ट्री समख तो त्या समय सुध एटलो समय सुध एक या राखवा मा आवे चे तो एने पुलिस कष्टडी मा राखवा मा आवे चे तो 24 कल लाग मां अमने पूर्ती माहिती मडिद ना थी, तो पोलिस वधारे समय मांग से मैजिस्ट्रेट जोड़े, क्या व्यक्ति ने अमारे रिमांड उपल ले हो चे, अने आ केस ने लगती वधारे इंपोर्मेशन एना जोड़े थी कड़ा आवे चे, तो रिमांड छे ने एदले के सु, के मैजिस्ट्रेट जोड़े वधारे समय मागवा मां आवे चे, के एने हमें राखे अमारी पोलिस कस्टडी नी अंदर, अने हमें पूछ परश करे, जेते आ केस ने लगती जे बीजी बाबत हो छे, ए अमने जानवा मड़े, सु छे, ए पेला समझी ले, एन 24 कल लाग मां हाजर करी दो, अवे 24 कल लाग मां एटली कोई इंफोर्मेशन मड़े ने, पोलिस ने, तो हजू वधारे टाइम एने कस्टडी मां राखवो जरूरी छे, एउ जणाये छे, तो पोलिस अधीकारी मैजिस्ट्रेट ने रिपोर्ट कर से, अने काराणों जेठा लाले अईयरनों खून करियो छे, अवे जेठा लाल पकडाई गयो अने 24 कल लाग नी अंदर हाजर करी दो, अवे एक केस ने लगती का एक अमुप बाबत हो छे, जे जेठा लाल जाने छे, अने एना जोडे थी ए इंपोर्मेशन कडावी जरूरी छे, तो पोलिस मै रिक्वेस्ट करचे के मने आ वेक्ती ने रिमांड उपर लाखवानों, मतलब के रिमांड उपर लेवानों मने को, समय आपो, जेना थी आ केस ने लगती जे बीजी बाबत हो छे, अमे एना जोडे थी कडाई शक्के, तो रिमांड मंजूर करती वक्ते मैजिस्टेट एक के पन आपपी जोईए, अवे केश डायरी सूचे, ए आगर आपने जोईए चे, तमने ब्रिफली कही दो, कि जैरे इन्वेस्टिगेशन चालतू आए, त्यारे डे टू डे जे पन इन्वेस्टिगेशन थाए चे, एने पोलीस पोतानी डायरी नी अंदर लगतो आए चे, एन याद राग जो, रिमांड चे, ए कोना द्वारा मंजूर करवामा आवे, तो फर्स्ट क्लास मेजिस्ट्रेट द्वारा मंजूर करवामा आवे चे, अवे फर्स्ट क्लास मेजिस्ट्रेट कौन चे, ए आपने चेप्टन नंबर तू नी अंदर वर्गी करण नी अंदर तो पंदर दिवस नो रिमांड मड़ें, अवे पंदर दिवस पूझ परज करी, पण हजू पोलिस ने युँ लागे छे, हजू मारे ये ना जोडे थी वधारे इंपोर्मेशन कड़ावनी जरूर छे, तो ये बिजी वखत रिमांड नी मागनी करचे, और जारे बिजी वखत पंदर दिवस नो रिमांड लई सकाए, ये जारे बिजी वखत रिमांड नी मागनी करवा मा आवे, तो मैजिस्टेट पंदर दिवस माटे नी समय आपे के तमें 15 दिवस माटे एनने रिमांड उपर लई शको, 15 दिवस पूरा था ये ना पचे, ए अधीकारी ने फरीती र पंदर करता करता किटला दिवस हो, ये रिमांड उपर राकी सकाए, मैक्सिमम, तो याद राग जो, जो केस 10 वरस करता ओची सजाने पात्र होए, तो रिमांड छे ए साइट दिवस मों होए, मैक्सिमम, याद राग जो, 10 वरस ती ओची सजाने पात्र गुने गार नी अंद अवे जो केस 10 वरस करता वदू सजान हो है, जमके खोन, बलात कार के एवो कोई मोटो केस होई, तो एमा रिमांड छे ए वदूमा वदू 120 दिवस नो होई, लेके आना थी डबल होई, तो एमा आठ वकट रिमांड नी मांगनी करी सका है, पड़ 15-15 दिवस पचे ए रिमांड रिन्यू करावा माटे, मैजिस्ट्रेट ने केवों पड़ से कोण है, पोलिस अधिकारी ने, तो आई होप सो रिमांड समझी गए आसे, अवे फरीती रिमांड नी आख्खू तमने ओवर भी आपी दोछू, कि ज्यारे अपराधी पकड़ाए चे, तो अपराधी ने 24 कल ल अवे पोलिस छे ए रिमांड नी मांगणी कर से, कोना जोडे मैजिस्ट्रेट समख से, मारे आ व्यक्ति नी पूछ परज करवाई छे, साहिब आ पोलिस इतना मांगणी केम करें छे, कारण के याद राग जयो, ज्यारे एनो एक्चूली केस चाल से, ज्यारे ए बलात कारी के ज्यारे एक्चूली केस चाल से, त्यारे पोलिस ने एने चार्ज सीट बनाई ने आपड़ी पड़ से, ज्यारे आपड़ आपने बनी से, पोलिस नी फरज मांसो आवे छे, कारण के एने चार्ज सीट बनावानी छे, चार्ज सीट नी अंदर गणी बदी इंफोर्मेशन न ब्रन्थियों जें मुवी ने अंद जोई गई चे कि रिमांड नी अंदर पोलीस फटका आपे तो ये बदुन ना होए ओके याद राग जवो जें आ सुधी एव्यक्ति नो गुणौ साबित ना थाये त्या सुधी पोलीस छे येने टज्च पन ना करी शके तो याद राग रिमांड उपन लेवो, यहां रिमांड उपन लेखे के यहां ळोका मारवामा आवे, यहां अवर्य गरबभण आवे, एने इन सचीय पूर एकज लेवामा आवे, लिओंख खरे के तो हुए अशाय है , यहां ना नैसी हीलि О्ट जाव लेखे , हमें साय है and very fine- aplicable, ₇ पोलिस वड़ा एने टच पड़ ना करी शके तो आवस्तु याद राग जो तो रिमांड इले सिंपल वस्तु पूछ परस करवा माटे नो समय जे पोलिस मागे छे कोना जुडे मैजिस्ट्रेट जुडे तो एने रिमांड के वामा आवे छे अनि कंडिशन खास याद राग ज दो राग जो अनि तो वियक्ति ने छोड़ी मुखो अवे पूरावा नाम मढ़े तो वयक्ति ने छोड़ी मुख потом येले आवी वस्तु थाई गए कि वैक्ति नी धड़ पकर थाई पड़ एना विरुद पूरावा मड़े आज नहीं, एले केस चलावा जेटला पूरावा पण मड़े आ नहीं, तो आवा समय ए व्यक्ति ने छोड़ी मुखवामा आवे, परन्तु जो कोई पूरावा मड़े तो पाछो एने पकड़ी लेवामा आवे छे, तो 169 अने आगड आपड़े एक कलम जोईसु बीजी, जेनी अंदर एउ आवसे के पूरावा ना आधार उपर एने छोड़ी मुखवा, एले के समझीलो के केस चाले छे, और केस चाले एमा बनने बाजु थी पूरावा आवे छे, अवे ए पूरावा माह समझीलो एवा पूरावा मड़े छे जेनाती ए वेक्ति बाईजद बली करवा माह आवे छे, पूरावाना आधार उपर, तो एनी कलम अलग छे, आ कलम सुक एवा मागे छे, के एने पकड़ी तो लिदो, पर एना विरुद कोई एवा ठोस सबुत मड़े जने के एनो केस आपने नियाईक प्रक्रिया में लब के मेजिस्टेट समक्स राखी सकाए, अने एनो केस चलावी सकाए, यलेके समझीलो के वेक्ति ने कटगेरानी अंदर उबोदो करी दिजो, पर एना विरुद मा कोई सबुतत ना थी, केस चलावा जिटला पर सबुत ना थी, तो आवा कंडिसन नी अंदर एने छोड़ी माँ आवे चे, त्डिजी बस्तु फरियादी एज मरी जाए, ज degने फरियाद करी छे एज उम्रुस्ति पामे चे, तो एने छोड़ी मुकवा मा आवे चे, और फरियादी मर्या पचे, कोई बिजो बैखती इज केस ने अंदर फरियाद नती करतो तो आपर एने छोड़ी कोई आरोपी नी धड़ पकड करया बाद पोलीस टेशन ना इंचाज अधिकारी ने एउ जणाए कि आरोपी सामे कोटमा केस चलावा माटेना पूरता सबुतोद नाती पूरता पुरावाद नाती त्यारे आरोपी ने कस्टरडी माथी मुक्त करवा माटे मैजिस्टरेट ने रिपोर्ड करवा माँ ँछे जे पोलीस चे, पोलीस ने समझीलो के रिमांड उपल ली तो, रिमांड उपल लाई ने पूझ परस चालू करिया बाद पोलीस ने सोध खोड करी इन्वेस्टिगेशन करिया पर ए जे गुने गार छे एना विरुदेटला पुरावा मड़या जने, कसु एना विरुदमा केस चलावा जिटला पर पूरावा न थी, तो तमे एने छोडी मुखवा माँ आवसे, बिजी बस तो, नेव दिवस माँ कोई चार्ज सीट ना बने, अवे चार्ज सीट सू छे, जैने पोलीस रिपोर्ट केवा माँ आवे छे, ए आगड आपने जोई सो, तो चार्ज एकले चार्ज सीट लेशू के समझी लोग पूच परच करवा माँ आवे, और साक्षियों निवे दन लेवा माँ आवे, और एनी जै चार्ज सीट चे ए बनावा माँ आवे, अवे जो पोलीस चे ए पोलीस नी जवाब दारी हो है, तो पोलीस अधिकारी नेव दिवस नी अंदर जो चार्ज सिट नथी बनावी सकतो, तो पन आरोपी ने छोड़ी मुखवामा आवे छे, फरियाद इज मुरुत्वी पामें, एले के समझी लो के जेने फरियाद करी छे, इज वेक्ति मुरुत्वी पामें, तो पछी केस कई रितना आगर वादे, एक्जाम्पल धरीके बिडे केस करे वातो के जेठा लाले अयन्नों खुन करें, अवे बिडे ज मरी जाए, तो पछी केस ने आगर चलावानों कोई फाइद वोद्वी पामें, और कोई बिजा फरियाद इए आग केस ने मतलब के फरिती फरियाद ना करी, और फरिती कोई फरियाद करवा माटे लेगे एक्जाम्बल तरीके, हवे समझी लो के भीडे मरी गयो जेने फरियाद करी थी, हवे भीडे नी जग्याए बिजू कोई फरियाद करी शके चे, पन कोई फरियाद करी जने, मरी गया पछी, कोई फरियाद करी जने, तो आवा कंडिशन ने अंदर पन जे पन आरोपी ये छोड़ी मुक्वा मां आवब से आउं कलम नमबर 169 कह चे पर याई कंडिसन मुतम ने कहें दो चूंँ कि काल उठी ने फुरावा मड़े चे ओके येना विरुद्म कही पुरावा मड़े चे तो फरी थी जे गुनेगार चे एनी धड़ पकड़ करी लेवा मां आप याण तो बने एकज चे, चार्ज सीट औने पोलिस रिपोत आ बनने एकज चे, यादराग जो फरीधी रिपेट करूँ चो, पोलिस डायरी औने लिवारी आ बनने एकज बसतो है जहे रे दे बाइ डे जे पण इन्वेस्टिगेशन करें छे ए पोलीस पोतानी डायरी नी अंदर लगतो आए छे कि आ दिवसे आ साक्सियों ने मड़या आ साक्सियों आ निवेदन आपिय। अने आटला पुरावा मड़या गिजा दिवसे आ समय आ पुरावा मड़या आ बदु कर्य। तो पोलीस चे ने पोतानी जोडे एक डायरी राखतो आएमा डे टू डे जे पण इंवेस्टिगेशन करें छे जे ने पण मड़या चे जे पण कईक साक्सियों निवेदन केवामा आवे छे ए बदु पोतानी डायरी नी अंदर लगतो आए छे तो आने पोलीस डायरी के केश डायरी केवामा आवे छे शू छे वाजची लिए एक वखत तपास करनार अधिकारी फरियाद सरू कर्यानों समय तेमज रोज बरोज तपास नी कार्यवाहीमा जे नोद करी छे तेनी विगत तेमज साक्सिनू निवेदन अने पंच नामानी टुंकी नोद जेने डायरी मा लग से एनेज केवामा आवे छे पोलीस डायरी अवे आ पोलीस डायरी छे नियाद राग जो ज्यारे पन एनो केस न्याई प्रक्रिया जरे इंसाफी कार्यवाही चालती होई न्याया लेनी अंदर त्यारे आ डायरी छे जे न्याया दीस छे जे मैजिस्ट्रेट छे ए मागी सके छे तो केस चलावता समय तपास करनार अधिकारी नी जुबा नी आपता समय डायरी नो उप्योग करी सकाई छे लेके जो पोलिस अधिकारी ने कई जुबा नी आपपी छे कई क्या हूँ छे तो ये पोता नी डायरी नी अंदर जोही ने मागी शकके छे लेकिन मेजिस्ट्रेड चे एने जरूर पडे तो पोलीस अधिकारी जोडेती ये डायरी माङी सके छे परांतू जे आरोपी नो वकील होते हैं एन्याद पोलीस डायरी ने लट़ तो हा चे पोलीस डायरी के वहां होते हैं केस जारे चालू होय और पोलिस ने कई केउँ होय तो ये पोताने डायरीन मां जोईने बोली सके छे, निवेदे नापी सके छे, आ जे डायरी छे ए मैजिस्ट्रेट मांगी सके छे, परन्तु सामेवाडा पकस ना एलेके आरोपी पकस नो वकिल छे ए आ डायरीनों उप्यों क बराद करी छे, ज्यारे बद्धी तपास पुरी सही जाये त्यारे बने जह पोलीस दायुरी छे से एक है यारे बने तो इन्वेस्टिगेशन चालू होग ट्यारे सीरिय बने डैट्रेट लेगम आजे चार्ज सीट के पोलिस रिपोर्ट छेन ए मैजिस्टेट ने आपपानी होई छे याद राग जो चार्ज सीट के पोलिस रिपोर्ट छे ए कोने आपपानी होई छे तो पोलिस अधिकारी ए मैजिस्टेट ने आपए छे हवे आ वस्तू सू छे आजे चार्ज सीट छे ए सू छे पोलिस रिपोर्ट सू छे ए आपने समझे सिंपल वस्तू छे कि मैजिस्टेट छे न ए दिवसना हजारों केस एना जुड़े आउता हुए बद्धा केस नी माहिती एमना जुड़े याद ना होए तो यह सू करे कि एक चार्ज सीट छे ए पोलिस द्वारा ए मैजिस्टेट ने आपना होए तो जारे पड़ ए वेक्ति नो केस चालतो होए त्यारे एनी जी चार्ज सीट छे ए मैजिस्टेट पोतेया ने जोड़े होए एनी अन्दर लखे होए कि एकटला साक्सि हो चे, गुनेगार कोण छे, गुनेगार कोण दैटला कोण खरेला आपन शाक्सि तरवे आवा ना होए लाए Uh आ आ केस नी अंदर किटला किटला पुरावा मडेला अचे आ बद्धी वस्तू ए चार्ज़ सिट नी अंदर लखेलो आई छे जैसे मेजिस्टेट ने थोड़ी सहल आईती रहे किटला लोको आजना केस नी अंदर किटला लोको निवेदन करवा साक्सी तरीकी आवा ना अचे किटला किटला पूरावा मड़े आछे यह बदू यहना जोड़े हो आँ मुवी निए अंदर पर जोता हो आछे अमुख डायलोक हो आछे कोई साक्सी आवी जाये तो ए मेजिस्टेट कहतो हो आछे बगिले कि एनू नाम तो आया क्या जोवा नती मलतू तो इसे मा नती जोव मलतू चार्ज सीट मा जोवा नती मलतू याद करो ओके आऊ मुवी निए अंदर पर तमें जोवी हो आछे चलो वांचिया सू केवा मागेचे चार्ज सीट कलन नंबर 173 केवा मागेचे चार्ज सीट पोलिस रिपोर्ट जहरे बद्दी तपास पूरी थाई जाये त्यारे गुनों होए तो साइट दिवसनी अंदर अने 10 वरस्ती वदू सजाने पात्र कोई गुनों होए तो 9 दिवसनी अंदर आ चार्ज सीट बनाई देवी जोई है बिजी वस्तू के जो बलात कार्नों केस होए तो एमा एफाया नोध्याना तारीक थी 3 महिना नी अंदर अंदर एने पूरीज करी देवी जोई तो याद राग जो बलात कार्ना केस नी अंदर जे चार्ज सीट बनाऊनों टाइम चे ए फिक्स आपी दिदो छे के 3 महिना यलिके 9 दिवसनी अंदर फरजियात प्रमे एनी चार्ज सीट बनी जवीज जोई है बाकी नामा सू के थोड़ो टाइम जो ए चे कर खिकरit काईक एहा लागे अंदर फिक दनी जोई महिनों अदर फरजियाति होरज फोई सिंप्वी चार्ज सीदि जोड़ो टाइम मेजिस्ट जोड़ो याजोई होई अङोई उल्लेक नाती होतूं तो याग राग जो मैक्सिमम किटलो टाइम मैजिस्टेट आपे एनो कोई उल्येक नाथी, पण मिनिमम नेवु दीवस नी अंदर बनी जवी जोए, अन्ने 10 वरस्ती ओछा केस नी अंदर मैक्सिमम साइन दीवस मा बनी जवी जोए, नथी बनती तो टाइम मली सके ज़े, वक्सकारोना नाम असे, पकड़ाईला आरोपीना नाम असे, पकड़वाना बाकी रहेला आरोपीना नाम असे, आरोप जेने जामिन उपर छोड़ेला छे, अत्वादो छोडवाना बाकी छे, के छोडवा के कैम ए लखेलू असे, जबत करेलो माल, एलेगे विगत साथे कलम एलेगे जे अपरादी छे एने कया कया गुणा करया छे अने कई कई कलम मुझबना गुणा करया छे आ बद्धानी एक टूंकी विगत पण आनी अंदर सामील हसे तो आ एक चार्ज सीट होए जे पोली सदीकारी जेरे इन्वेस्टिकेशन पती जाये जेरे ए आईक इंसावी कारेवाही चालू थाये छे ए दर्मियान पोली सदीकारी ए मेजिस्टेट ने आपतो है छे जेने चार्ज सीट केवामा आवे छे तो आई होप सो तमें समझी गया छे अवे आगण वद्धिये अने वाद करिये कलम नंबर 100 ने चुम्मोते जेनी अंदर आत्म हत्या करवामा आवी होए अत्वा तो अन्यकारणे गुनों बन्यों होए एवी संका होए मतलब कि आत्म हत्या थाई गए छे पण आत्म हत्या जेवू लागतू नती एवी संका होए कि मतलब कि मडर करी ने यहने लटकाई देवामा आवी होए एवी कहिक संका होए त कदाच खुन थाई ने लटकावामा आवे होई तो एवा सबनु निरीक्षन मेजिस्टेट द्वारा करवामा आवसे आपन याद राग जो सब उपर जे इजानु निशान होई जे मुर्दू छे मतलब के जे व्यक्ति मरी गयोचे आत्मातिया करीशे तो एने सब आपड़े करीशो तो सब उपर इजानु निशान के चिनो होई तो तेनी नोद बे आब्रुदार व्यक्ति ने हाजरीनी अंदर करवामा आवसे तो मैजिस्ट्रेट चेन ए बे व्यक्ति ने जोड़े राख से के जो आ बड़ी उपर आ बदा निशानों देखाये चे कारण कि एना पच्छी बड़ी चेने एक क्या जती रहे से तो पोस्मोटम मात पच्छी जाए तो एना जे निशानों चे पच्छी मड़े ने तो ये सुक मैजिस्ट्रेट बे जणाने राख से के आना बड़ी उपर आ बदा जोड़ी निशानों देखाये चे ते बदा निशानों निशानों नोध करूँ छे जेती बे साक्सी तरीके वेक्ति रहे के हाँ एनी बड़ी उपर आबा निशानों मली आवे आता तो बे वेक्ति नी आ एक वरस करता ओचो लगन गाड़ों होए तो DYSP कक्साना अधिकारी तपास कर से लेके जे इन्वेश्णी किशन छे इडिवाइस्पी डेप्यूटी सुपिडंटल और पुलिस कर से याद राग जो जो स्त्री जेना लगन थाई गया चे अन्ने लगन ना एक वरस नी अंदर अ एक वरस नी अंदर अंदर जो एस्त्री नू मृत्यू थे जा चे इलेके आपगाद करवा मा आवे चे तो एवो जो केस चे तो एवो केस एडिवाइस्पी कक्सानो जे पोलिस अधिकारी चे एन्ने हस्तक आपपामा आवे चे कोई ना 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 पी आई के एम ने नहीं आपपामा आवे क्यों पी एसाई ने नहीं आपपामा आवे इन्वेस्टिगेशन करवा माटे विवाइस्पी कक्साना अधिकारी ने आपपामा आवसे जो आओ कई थाई छे तो तो आपने याद राखी सु कलम नंबर 174 कलम नंबर 176 जेनी अंदर किदू छे के मैजिश्टेट द्वारा मृत्यु ने तपास जो पोलिस टरडिनी अंदर मृत्यु थे जाएचे जै के रिमांड उपल लिदेलो छे, गुनेगार ने रिमांड उपल लिदेलो छे, अने ए गुनेगार नो अचानक ए पोलिस कस्टडी नी अंदर अज मुरुत्यू थाई जाए जे, तो आपके केवाइन के एक बहुत मोटी वस्तों केवाई, कारण के पुछ परज करवाच मा पोलिस कस्टडी मां जो मुरुत्यू थाई जाए जे, तो मैजिस्टेट जात्ते जाईने एनी तपास कर से, बीजी वस्तों, लास्ने डाटी देवा मां आवे छे, त्यारे मैजिस्टेट तेने बाहार कड़ावी ने तपास करावी सके छे, हवे समझीलों के कोई वेक्ती इने मृत्यू थाई जाए जे, अने अनू मृत्यू थाया पचे अने डाटी देवा मां आवे छे, एज पर जे पण एना अंतिम सल्सकार फचे, एमा एनने डाटी देवा मां आवे छे, हवे डाटी दिदाप बचे ही मैजिस्टेटने एउ जडाये छे कि कईक ए भी जहां लासनी अंदर छुपाएली छे, कईक एवा निसान के कईक एवी बोडी उपर के कईक एवी वस्तू, मतलब के जेना थी ए बोडी ना इन्वेस्टिकेशन के ए बोडी ने जोवा थी कईक एवी माहिती मडे वी छे, तो आवा कंडिसन ने अंदर मेजिस्टेट ए कईक एवी ने एनू इन्वेस्टिकेशन करी शके जे एनी तपास करी शके जे, कोईस्त्री पड बलातकार करवानों आक्षेप करवा मां आवे, तो आवा कंडिसन ने अंदर पण मेजिस्टेट छे एनने जात्ते तपास करवानों अधिकार छे, कलम नंबर 154, Most IMP, जेनी अंदर FIR नी बाद करी शे, FIR I hope सो तमें समझी गया सो, आगड आपड़े FIR नी बाद करी यादी, पड़ खाली टूंक मा बाद करी यादी, FIR नो मतलब थाई छे, First Information Report, FIR सू छे, एलेकि सिंपल वस्तों के जारे फरियादी, ए फरियाद नोध मां आटे आवे शे, अने प कोपी बिना मुल्य ए वेक्ति निपनाप से, जैने FIR के वामा आवे छे, आ सब्द तो आयोब सो, बदा जानी ताचे मलब के आ सब्द तमें क्याक ने क्याक सामड़े हो से, चलो, कोगनीजेबल गुना मा पोलिस परियाद, कोगनीजेबल ये लेके, पोलिस अधिकार गुन अधिकारी, पोलिस अधिकारी, फरियाद लेवानी ना पड़े, तो फरियादी टपाल मारफते पोलिस सुपी डंट ने, फरियाद छे, ए मुखली सकते, ते जाते निपना माँ परियाद पपास कर से औने निचला अधिकारी ने खबर आपी ने ए गुणानी नौद नौन कॉंग्निजेबल रजिस्टर नी अंदर करवा माँ आवसे। सु केवा मागे छे कि समझीलों के बिढे छे ए बिढे पोली स्टेशन नी अंदर गयो। पोली स्टेशन ना जे इंचाज अधिकारी अतो एने मडेया अने एने किदू के मारे गुणानी एफाया नौद आवे छे। हवे पोलीस अधिकारी ना पाड़ी देके ना हूँ अईया एफाया नही नौद तो एया बिढे छे ने एक बिजी बस्तु करी शके छे। शू करे टपाल मार्ध्यम थी एनो जे सुपीडंटल हुआ एले के समझीलों PSI होई तो एना उपर जे PI आउतो है ए PI नौद वानी ना पाड़े तो एना उपर DYSP आउतो है एने पोतानी जे फरियाद छे ए टपाल मार्फते मोखली सके छे। हवे आउँ सुपी डंटले आ फरियाद मड़ी तो ए सु करी शके तो आउँ जो एने फरियाद मड़े छे तो ए निचे नो जे अधिकारी छे जे ना पारतो हतो फरियाद नोदवानी एने फोर्स करी ने ए फरियाद नोदवानू केसे अने तपास नी कार्यवाई एने स्व आव अगनकुदू कू न लखवा मा आवजशे कि नॉन कोग्निसेबल रजिश्टर आवा मा आवे चे कारण के अवे जे पोलिस सधीकारी तपास करें चे ए पोता नी जाते नतिकरतों उपरथी प्रेसर आपीने करवा मा आवे चे अने non-cognizable office ने अंदर एज होई छे कि magistrate द्वारा एने तपास नी कारियवाही आपपामा आवे magistrate जे केसे ए रितना ज पोलिस तपास करवी पड़ से आ सेमा होए non-cognizable office मा तो एज रितना या उपड़नो जे पोलिस अधिकारी निचेलो जे तपास करणार अधिकारी छे एना इसारा उपड़त तपास करशे एटला माटे non-cognizable रजिस्टर नी अंदर एजे गुनो छे एने नोधवामा आवसे आगर वधिये छे कलम नंबर 155 जे normal छे non-cognizable गुनानी तपास तो याद राग जो non-cognizable एल लेगे पोलिस अधिकार बहार नो गुनो तो पोलिस अधिकार बहार ना केस मा खबर अने तपास मैजिस्टेट नी मंजूरी वगर थाई शके नई कारणके ये non-cognizable छे पोलिस अधिकार बहार नो गुनो छे cognizable office जेनी अंदर पोलिस चे ए मैजिस्टेट नी मंजूरी वगर तपास करी शके simple छे नीचे आवे छे M magistrate case जेने M case पर क्यावामा आवे छे M case जे बिजू कईज ने जे non-cognizable offense होये लेके non-cognizable गुना होये एनी अंदर मैजिस्टेट छे ए पोलिस ने हुकम करी ने एनी तपास करवानू कहसे तो आप case छे ए मैजिस्टेट द्वारा मड़े हो सिद्धो मैजिस्टेट जोडे जतोरे छे तो याद राग जो ए आपड़े IPC नी अंदर पर बढ़े आता कि तम्हें पोलिस टेशनी अंदर जाओ अने पोलिस चे ये तमारों गुनों नोदवानी ना पड़े तो डाइरेक्ट तम्हें अदालत मां पर जई सको चो मैजिस् अने मैजिस्टेट समक्स तम्हें फरियाद नोदवे तम्हें पोलिस टेशन मां गया आजने इटले के मैजिस्टेट द्वारा पोलिस टपास नोँ हुकम करवा मां आवे छे कोई वेक्ती जे मैजिस्टेट जोडे डाइरेक्ट जसे अने पोतानों जे गुनों छे पोटानी रितना तपास करी शते, पन आज ए कोगनीजेबल गुणों छे ए पन मेजिस्टेट जोडे थी मड़े चे, कोई वो बेकती, जे खुन नो गुणों छे, जे पोलिस अधिकार नो गुणों छे, तो अपन ए मेजिस्टेट पास से जतो रहे हो, और मेजिस्टेट पास तो ए सु कर से ए तपास मड़े नो हुकम आपी दे से, तो जे पोलिस अधिकारी आवा गुणा ले चे, मेजिस्टेट जोडे थी ले चे, तो एने एम केस केवामा आवे चे, लेके मेजिस्टेट केस केवामा आवे चे आगण वाद करें, कलम नंबर एकसो ने साइट, कलम नंबर एकसो साइट ने अंदर एवो किदू छे, साकसी ने समंस, सुछे, ध्यानती समझो, तपास करनार अधिकारी ने एवो जणा है, के केस विसे कोईक वेक्ती माहिती जाणा है छे, तो ते माहिती मेडवा माटे नो लेकित हुकम, वेक्ती ने हुकम मुझशा भाजा रहा उजो ये, एले के समझीलो के इन्वेस्टिगेशन चालू छे, अने इन्वेस्टिगेशन नी अंदर कोई एवो वेक्ती पोलीस इने ख़बर पड़े छे, पोलीस ने एक केस विसे कईक जाने से, और ए मनेक यय वा म पर केस चालतो है तो ए वेक्ति ने पर बोलावामा आवे तो एने केवामा आवे छे साकसी ने समझ कलम नंबर 165 जग्यानी जड़पी तपास तो इंचाज अधिकारी ने एवू लागे के गुना नी साबीती माटे जग्यानी तपास करवी जरूरी छे तो आ कलम मुझा पोलिस अधिकारी जग्यानी जड़पी तपास करी शटे अने आ ठराव अने पंच नामानी नकल छे ए जग्याना मालिक मांगे तो विना मुले आपी जोए आ कई कंडिशन यंदर इन्वेस्टिगेशन नी कंडिशन यंदर आगडे आपने जोई तो उने एक केस चालतो होई त्याहरनी वाट छे अही जग्यानी जड़पी तपास कया कंडिशन यंदर इन्वेस्टिगेशन चालतो होई एक अंदर मियन अने खबर पड़े कब आ जग्यानी तपास करवी जरूरी छे पले एक कॉग्णिजेबल ओफे जे पोलिस अधिकारी तपास करी पन जरे कोई नी माली की नी जग्यानी तपास करी भी होए तो एना माटे कईक समझ के कईक वरंट काटवो परे तो कलम नंबर 165A के वा माँगे छे हवे बात करे कलम नंबर 166A अने कलम नंबर 166B एक विजाना अनुरूप छे 166A के चे के बारत नी बाहर जड़पी तपास केंद्र सरकारे नकी करीला मुझबना नमू नामा विंती पत्र मोकलवानों रेशतर सुक एवा मागे छे समझी लो कि एवो कई गुनो छे एक गुनो इंडिया मा थायो छे गुनेगार पण पकड़ाए गयो छे पर कईक एवा सबूतो छे जे क्या छे USA नी अंदर छे समझी ले जो सुक एवा मागो छे व्यक्ति USA मा नती बागी गयो गुनेगार पकड़ाए गयो छे गुनो पण क्याक इंडिया मा थायो छे पड़ एना कईक एवा सबूतो छे एक क्या छे USA नी अंदर छे आज एक केस ने लगता कईक एवी बाबतो छे जे USA मा छे एक जग्य तैयार करेया होई यलेके जे पकई फ़र्म बरवानों होई कि एमना माटे जे पड़ फॉर्मालिटी होई तो एवी फॉर्मालिटी मुझब विंती पत्र मोकलवो जो यह है यलेके USA ने आपणे विंती करवी पड़ से कि अमारा पोलिस ने आ जग्यानी तपास करवी जो त यलेके सेम टू सेम वस्तू समझेलों के बारना देश मां USA ने अंदर कोई गुनों थायो चे अन्ने USA ना लोको इच्छे चे कि M ना कईक सब्बूतों आपणा देश मां पड़ आछे तो M ने आपणा देश ने अंदर तपास करवी होई तो एक कलम नंबर 166B प्रमाणे कर सके युँ लखेलू छे कि आपणी सरकार आपणा देश नी केंद्र सरकार द्वारा नक्की करेला जड़पी तपास ना नमु नामा M ने अरजी करवी पड़ से तो आपणे जे रितना बाहार ना देश मा तपास करवानी अरजी करिया चे एज इतना बाहार ना देश ना ल आपने जे प्रक्रिया आछे ए पूरी धासे। एना मची आपने CRPC ने आगण वजारी शुप पण। जे रितना आपने छट्ठा चेप्टर नी अंदर एवु जोई होतु के बाई कोट द्वारा कोई वेक्ति ने बोलावामा आवे चे, कोई जीवन्त वेक्ति ने बोलावाम आवे चे, कोई मनुष्य ने बोलावामा आवे चे, तो बे वस्तु थी बोलावी शकाए। कही रितना का तो एने वरंट आपीने, का तो एने समस आपीने। जो कोई गुनेगार होई तो एने वरंट थी बोलावामा आवे चे, जो कोई साक्सी होई कि पोलिस तपास करतों अधिकारी होए कि कोई फरियादी होए असा तो कोई नानो आरोपी होए तो एना माटे समस मुकलवा माँ आवसे आ वस्तु आपणे जोईली दिया दी अने फरज पाड़ी शके छे तो आज वस्तु आपणे चेप्टर नंबर सात नी अंदर जोई शो शरुवाद करिये आ एक नानो यू चेप्टर छे एककाणू थी लईने एक सो पांच सुधी वाद करवा मावी शे एमा जे महत्वनी कलम होचे ए आपणे फटापड जोईली सव पेली कलम छे कलम नंबर 91, 91 नी अंदर यू गिदू छे के वस्तु ने हाजर करवानो लेखी थुकम, सव थी पेला आपणे वाणची लिए एना पची हूँ उदारन द्वारा तमने समझाओ चू, शू किया छे के तपास करनार अधिकारी के कोटने, एउ जणा आए के क कोई वस्तु कोई प्रकार नो दस्तावेज, कोई प्रकार ना हकिकतनी तपास समय के इंसाफी कार्यवाही माटे रजू करवो जरूरी छे, तो ते वस्तु जे व्यक्तिना कबज्यामा होए, ते वस्तु रजू करवा माटे कोट अथवातो पोलीस एने लेखी थुकम करी श एकजामपल द्वारा आवस्तु समझे, समझे लो कि य्याम मगन भाई छे आ मगन भाई, आ मगन भाई , आ बे दिकरां होएचे एकनू नाम होई छे राम अने बिजानू नाम होई छे श्याम हवे मगन भाई ज्यारे अन्तिम स्टेज उपर होई छे छेल्ला स्टेज उपर होई छे त्यारो एम नो दिकरो राम छे एम नी जोडे होई छे स्याम झे Avoidshma गईलो leo उचे except heb İdashIVE उपर होएच यारे मगन भाई 76 उपर होएचे त्यारे एक वस्यत नामू बनावेचे अन्य वस्यत नामू लखी ने रामने आपीने झाए छे राम ने यह कहिए चुह के जारे तारषभ भाई श्याम आवे तो बन्य जे मिलकत छे तमें वेची लेजो आपस ने अंदर 50-50 परसन लखी ने जाये छे के अर्दी मारी जायदाद ए रामनी अर्दी मारी जायदाद ए श्यामने हवी सीयाम एनना पापा छे ए जतारेची हवे श्याम जखरे पाच्छो आवेची त्यारे भाई पुछे चे रामनी किसा हम्ना पापा छे ए वस्यत नामू लखी नैं गायाए चे वस्यत नामू मने बताए तो यीराम एहो Corporal के जहाए चे पापपा एं बद्दी वस्यत चे प पड़ मने वस्यत नामों बताए दो खड़ा, माने जो हुँ छे के पपपा सू करीने गया छे, स्वय सोटा का तारा नामनों करीन गया छे, के पच्चास पचास तो यह राम कहा छे के ना, हूँ ने बताओ तो आवा कंडिसन नी अंदर साम छे, कोटनी अंदर केस करीना गया छे, रामना विरुद, रामना विरुद केस करे छे के वस्यत नामों जे मारा पपा लखीने गया छे, यह मने सक छे के अर्दी-अर्दी करीने गया छे, पड़ मारों भाई छे राम, ए स्वय सो टका जे मिलक चे एहडप पमागे छे औने वस्यत नामों पन बतावता न थी। हवे कोट नी अंदर केश जाए छे तो सिंपल वस्तु छे कि आज एक कईर इतना सुल जाए। सिंपल वस्तु कि जे वस्यत नामों चे वस्यत नामों जोवे। कौट द्वारा ए वस्यत नामू चकास्वामा आवे ए वस्यत नामू जोवे तो ज आ केश नो नेड़ाई आवी सके तो अईया जे कौट छे ए कौट रामने आदे साब से के वाई तारा पपा जे वस्यत नामू लखी ने गया चे ए तुँँ कौट नी अंदर हाजर कर तो आ कौट नमा छती इंसाफी कार्यवाई मा जरूर हुए तो कौट द्वारा ए वस्तुने लाववा माटे नो पन आदे साब सके छे कलम नंबर 91 फरीती जो हुँ रिपीट करी दोचु के तपास करनार अधिकारी के कौट ने एउँ जणाए कि कोई वस्तु कोई प्रकार नो हकीकत नी तपास अथ्वा तो इंसाफी कार्यवाई माटे रजू करवो जरूरी छे तो ए वस्तु जे वेक्ती ना कबजामा चे राम ना कबजामा चे तो राम ने आदे सापी ने ए वस्तु लाववा नो कई शकाय छे कलम नंबर 91 पर माणे I hope so you got it आगण बात करे कलम नंबर 93 जेनी अंदर केवा माववी चे वस्तु माटे जग्यानी जड़पी तपास सु केचे जो समस्ना आदारे जयारे कोई वेक्ती वस्तु रजू करी सकतो ना होए तो तेवी जग्या माँ कोई वस्तु के दस्तावेज हसे एउ जणाए तो जेते ज जड़पी तपास माटे वरंड काडी सकाई छे शिम्पल वस्तु जेम आपणे आपने चेने आगणन उदारन फे ऐ ये आपने लइलिये आगणन उदारन अदर अट नी अंदर जे वस्यत नामु छे कोश्योई गणे राम ना जुड retreat यह नहां चुछ नहीं हुतु आच choices लुट different नहीं जाँ यहाँ दीने बर्वर ना जी भर judge यतना मुझे आउँ एक क्वाट ने क्या चे कौन स्याम तो यह क्वाट द्वारा पोलिस ने आदे साप पमाव से बाई तमें रामना गरे जाओ अने रामना गरे जे दस्तावेज ए छुपाई रहो चे ए दस्तावेज रजू करतो न थी एनि तमें तपास करो जड़पी तप तो जो ऐत लखेलू चे कि जो समस्या आदार जारे कोई वेक्ती वस्तू रजू करी शक्तो न होए तो तेवी जग्या मा कोई वस्तू के दस्तावेज हसे यवच जनाये छे क्वाट ने यवच जखゃा द्वारा वरांट काडि ने एनि जळपी तपास करये शकाये अनने व वस्तु सोधी लेवामा आवेशे, तो कलम नंबर 93 परमाणेट, कलम नंबर 97, मोस्ट आइमपी, सर्च वरांट, अवे सर्च वरांट अने कलम नंबर 93, आ बंडे मा फरक छे, अईया तम्हें जो ओ तो वस्तु ने सोधवानी बात थाई छे, 93 ने अंदर, जाने 97 ने अंदर व जारे कोई व्यक्ति ने घेर काईदेसर रिते अटकायत मा राखेल होई, तेवी जान DM, DM नो मतलब थासे district magistrate, के प्रथम वर्गना judicial magistrate ने करवामा आवे त्यारे, ते कोई व्यक्ति ने जा अटकायत मा राखेली होई, ते स्थडनी जडपी तपास माटे वरंट काडी शके अनि वरंट ना आदारे व्यक्ति मड़ी जाए, तो एने magistrate समक्स रजू करवामा आवे छे, एक्जाम्पल तरीके बात करें कि आपड़ा जेठालाल भाई चे ने बभीता ने किड्नेप करी ना के छे, शू करे छे, बभीता ने हो के छे कि मारा जोड़े लगना कर, बभीत गई क्या? अवे एने यह इओ थोडों सक जाहे छे, जे बभीता चे, एक जेठालाल ना गरे हो भी जोई है. मतलब कि जेठालाल एने प्रपोस करें यो होतो तो तो कदाच, यह उपर सक जाहे, एने बभीताने हंतारी हसे. ए वो एने सक जाहे छे, अवे दाइरेक जो जेठ जेटा लालना घरे जाए टो तपास करवा ना दे कार ओ जटा लालनी जगया छे जेठा लालनी द॥े जगया जो या अईयर नने गर्णी अंदर तपास करवा को या जाएयर जएयर Isna पॉलिस ने जग्याए तमें सोधो मली जसे तो एने तमारे कौटिनी अंदर हाजर करवो पड़ से तो यह पोलिस ने आदिस आपपा मा आवे छे वरंट आवे छे हैं तमें जेठा लालना गरे जाओ अने जेठा लालनो गर चे ए तमें तपासों, अने जे अठकायत मा राखे लिजे विकती छे अग्या topics सर्च आपड करने जड़ाया ह से तो एने पची मेजिस्टेट समक्स रजू कर से तो फरीती उदारन उपपर थी आपने उपपर नूँ वाक्या फरीती रिपीट करिए कि जारे कोई वेक्ती ने गेर काईदर सरीते अटकायत मा राखेली होई तेवी जान डिस्टिक मेजिस्टेट के प्रथम वर्गना जु करन काडी सके छे अने वर्रण ना आधार उपपर जो ए वेक्ती मडी जाए तो मेजिस्टेट समक्स रजू करवा मा आवे छे कलम नंबर 97 प्रमाडे कलम नंबर 100 छेली कलम जोई लिए बंद जग्यानों हवालों सु के वामा आगे छे ध्यानती समझो पेला आपने वांची लेए एना पाची उदारंद वारा तमने समझाओ जो चलो पांची लिए पेला तो बंद जग्यानों हवालों धरावनार वेक्ती अने पोलिस अधिकारी नी फरजू बंद जग्याना माली के जेते जग्यानों कब्जों धरावनार वेक्ती है वरंट नो अमल करनार अधिका देवो जो ये पहलप आईयाद राख़ो अधीकारी जग्या नी पूरी तपास कर से जो कोई स्त्री पासे थी कोई वस्तु कबजे लेवानी होय तो एनी कारियवाई स्त्री द्वाराज करवा मां आउसे जो जग्या। मालिक जढती लेवा मां सहमत ना थाए तो जेते स्थड़े बे साक्सी राखी ने तपास करीने वस्तू कब्जे लेवामा आउसे अनि वस्तू नी यादी तयार करीने एनी एक नकल छे एजेते वक्ती ने आपपामा आउसे सु गेवामा आगेछे 32 समझो पेला हूं उधारंद वारा तमने आ समझाएदो एक्स्जांबल तरीके आपणा गांदी नगर नी अंदर एक बैंक नी अंदर सू थाई छे छोरी थाई छे कि आ जे चोरी चेन ए जेठा लाल नमना वेक्ती करी हो एऊ लागे चे सक छे खाली एऊ सक छे कि जेठा लाल नमना वेक्ती एना जे ओ एक वेक्ती यतो जे चोरी करवा आवे यतो अने एने चोरी करी चे एऊ एने सक छे पोलिस वाडाना तो यह magistrate पासे जसे औने magistrate छे ए पोलीस ने आदे साब से के बाई तमें जेठा लालना गरे जाओ औने जे बैंक नी चोरी थाई तो चोरी नो जे माल हसे यह ओविजली जेठा लालना गरे जसे यस के नो बैंक नी चोरी थाई छे औने चोरी कोने करी छे जेठा लालना गरे जसे पोलीस अने जो जेठा लालना गरे जसे पोलीस छे ए पोता नी टीम लाईने के आ जाए छे जेठा लालना गरे आवी जाए छे अवे तमें जो असु लखेलू छे बिजा नम्बनों बाक्या के बंद जग्याना मालीके ये लेके जेठा ललनी बात थाएचे ये गरना मालीके जेते जग्यानों कब जो दरावनार व्यक्ति ये वरंट नो अमल करनार अधीकारी ने जग्यामा प्रवेश करवा दे हो जो ये अवे जो पोलिस वारो वरंट लईने आवे हो होए तो ये जेठा ललसू चंपग चाचा पर ना ना पड़ी सके के मारू गर्ण मा तमें प्रवेश ना गर्ण छो कारण के या अधालत नो मैजिस्टेट द्वारा एनने वरंट आपामा आवे छे ए वरंट ना आधार उपर गर्ण सर्च करे छे तो ये जग्यानी अंदर प्रवेश द्वेवा जो ये कोई पण होए एकस वाई जेड कोई पण मालिक होए जो एना जोड़े वरंट छे पोल ये लेवानी होई तो कार्य वाही स्त्रीद वाराज करवा माँ आप छे हवे समझी लो के जेठा लाले गरेना नी चोरी करी छे अन्य एक गरेना माथी जे डोक्कियो और बुट्टी ने वबदू छे ए दया ने आपे दिदू छे गिप्ट मा चोरी नो माल ए दया ने गिप मतलब के गडा मा पेरी नाखे छे कान मा बुट्टी पेरी नाखे छे तो ये बदू पेरी नाखे छे अवे पोलीस ने सक जाये छे के दया जे वस्तू पेरे ली छे घडा मा कान मा जे वस्तू पेरे ली छे एक्चूली ए तो चोरी नी छे अवे सिंपल वस्तू छे के आवी जबर जस्ति ना करी शके आना माथे स्त्री पोलिस ने बना पड़ा पड़े स्त्री पासे त近 estáserd वालो लेवातनों which holds पॉलिस वाड़ा उबाचे वरंट बतावे चे के मारे आ गरीनी जड़ती लेवी चे लेगे सर्च करूँ छे पर जेठालालान चंपकलाल डा पाड़ी देशेक ना अमें तमने घरनी अंदर प्रविस्वा देवा जो यहने तो आतो वस्तु सकम जीलो के कानून ना वीरुद मा थेगे तो आवा कंडिसन ये अंदर सु करवा मा आव से सोसाइटी मा थे बे इजड़दार वेक्तियों ने बुलाव मा आव से जेमके समझीलो के तारक मेता ने बुलाव मा आवे चे अने बीडे ने बुलाव मा आवे चे बीडे अने तारक मेता ने ये जग्या उपर बुलाव मा आवे चे अने पोलिस वाड़ा के सेक जो अमारा जोड़े वरंट चे आ गरनों सर्च करवानों अने आ जे बे वेक्ति ये गरणा मालिक छे अमने अन्दर जवा देता न थी, तो तमारी साक्सी नी अन्दर अमे जबर जस्ती एनी अन्दर प्रवेश करिये ये टो आवी वस्तू जैरे आउू कोई सहमत ना थाए, त्यारे सुकारelpuyorsun वहां मालिक हे बिद्धिर साक्सी नी राखी ने जबर जस्ती ये गरणी अंदर प्रवेश करवा मा आवे छे अने जे वस्तू छे एने कबजे लेवा मा आवे छे अने एक वक्त जेकली पड़ वस्तू एना घर माती मड़ी जाए जेकली वस्तू कबजे करी हो आए तो एनू लखान करीने एने एक नकल एक घरना मालिक ने पण आपपामा आव कलम नंबर सो केवा मागे छे तो आई होप सो आ वस्तु छे एपर तमें समझी गया हासो ओके तो बहु नानुए हुँ चेप्टर छे जे रितना चेप्टर 6 नी अंदर व्यक्ती ने बोलावानी बात करिया थी एज रितना चेप्टर 7 नी अंदर वस्तु ने हाजर करवा अनि फरज पढ़वा अंगे नी बात करे लिए जे एक पोलीस प्रक्रिया पुरी करी जेनी अंदर आपने चार चेप्टरों जोई गया था कया कया पांच छो साथ अनिबार जे एक प्रक्रिया ना आता जेने आपने सारी रितना समझी गया हवे आपने आगणवदिय छे सी पेलाओं तमने कई दो के मारा द्बारा बे ई-book बनावा मा आवी छे जे तमें तमारा mobile ले अंदर वांची सको चो एना माटे नी में प्राइज राखी छे 65 रूपीज फोर IPC अने 29 रूपीज फोर CRPC आ मारा द्बारा बनावा मा आवी छे मारा द्वारा टाइपिंग करव हम आवी छे साथे साथे आनू अंदर जे उदारण छे काटून द्वारा में तमने बनावी ने आपेला छे तो डिस्क्रिप्शन ये अंदर लिंक मली जासे एनो डेमो लेक्चर पर मतलब के डेमो जे पेज छे एक खास तमें जो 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 ए डेमो पेज जो या पच्छी तम मैंने अंजोई करी शको जो ओके तो आ लेक्चर सरुवात करिया ए पेला एक्चुली जामिन सू छे जने इंगलिस मा बैल के वा मा आवे जे एक्चुली जामिन नू जे चेप्टर छे ए आगड़ आव से जनी अंदर आपने जामिन ने डिप मा बनवा आनी छे पड़ एज अधि वस्तों आई आउं क्लियर करा विदो हवे जामिन पात्र गुना आपने आगड़ जोई गया था तो जामिन पात्र गुना एकले एवा गुना जे बे वरस्ती ओची सजाना गुना होए जेनी अंदर ज्या सुधी केस चालतो है ने त्या सुधी आरोपी ने बाहार रह एवा नी छुट मढ़े जे तो एवा गुना ने जामिन पात्र गुना मां कंसीडर करवा मां आवे जे तो जामिन पात्र गुना नी अंदर जामिन हवे जे जामिन चे ने ए त्रोण टाइप नी जामिन होए त्रोण प्रकारे तमने जामिन मढ़ी सके एना त्रोण प्रकार पेलू जामिन पात्र गुना नी अंदर जामिन इवा गुना जे जामिन पात्र गुना चे जमके बखेडों छे गरेलू हिंसा चे पची समझी लो के कोई मारा मारी नानी एवी मारा मारी होई व्यत्थानों गुनों होए तो इवर जामिन पात्र गुने के वाए जेनी अंदर तमें गुनों करो तो पोलिस तमने पकड़ से, पन जो तमें क्वाट मा थी जामिन लईने आओ, तो ए जामिन उपर तमने छोड़ से, क्या सुधी, ज्या सुधी क्वाटे नी अंदर केस चालतो होए त्या सुधी, तो ए जे जामिन पात्रक गुना चे, एमां बेल, एले के ज અડুબીનેલે કોણ અપશે તો ? અતો ? માજિશ્ટેટ અથ્વા જેલ્દ બારા પણ જા Помæમન આપી દેવા માવે जामिन थोड़ू समझाई दाऊचू, जेते तमारा मैंडी अंदर अमुक्वेशन हो होई यह सौल थाई जाए तो बिन जामिन पात्र गुना नी अंदर पर जामिन मड़े, पड़ ए जामिन मात्राने मात्रा सुप्रीम कोट अने हाइकोट जापी सके छे जमके खून छे, बलात कार छे, पचे राज्य विरुदना गुना हो छे आनी अंदर जामिन ना मड़े, परन्तु कोट नी अंदर एउ लागे, मतलब के सुप्रीम कोट अने हाइकोट ने एउ लागे, कि आज गुने गान ने अमें पकड़े हो छे एना पूर्ता सबुत नथी के एने जगुनों करे छे, बीजी बस्तु के एने जेल मा राखो, एना करता कईक एउ काम ए बार रहीने करी शके छे एले के समझीलो, अजवा तो त्रीजी बस्तु समझीलो के ए व्यक्ति ने निर्बर था, मतलब के एना आखो जे कुटूम छे, ए व्यक्ति उपर निर्बर करे छे तो आब थी कंडिशन ने ध्यानमा राखी ने, कोट जे सुपरीम कोट अने हाई कोट छे ए फेसलो ले से, यह जरूरी ना थी के बीन जामीन पात्रव गुना नी अंदर जामीन मडे छे पर पॉसिबलिटी छे के तमें हाई कोट अने सुपरीम कोट ने अपील करो अने हाई कोट अने सुपरीम कोट एक जे गुनों छे एनि जे गंबीर था छे एनि जो से गुना जे गुनों करवा मा आवे हो छे एक कई सीचियोशन मा करवा मा आवे हो छे कोई बुल्थी थाई में लेके समझी लोग के कोई साप्राद मनुष्य वद है लेके हुँ गाड़ी चला हूँ छो और अचानक कोई आवी जाये छे और मारा थी एक्सिडन्ट करता एक वेक्तिनों मृत्यु धाये छे तो हुँ कोई पर्टिकुलर के मारों इतियास गुना साथे संक्रायलों ना थ के मुटन्य सजाने पात्र हो और ईएक हाई कोट ऊज attempt के मुटने सजाने पात्र हो ऑशे तो ऐया एक हाय कोट ने शुप्रीम कोट समझ्जे मारों फशे याद राग जो खाली ने खाली हायकोट और स जामिन आपी सके छे त्रीजू छे अग्रिम एंटीसिपेटरी जामिन जेने आपड़ा CRPC नी अंदर अगोत्रा जामिन पण के वह मा आवे छे अगोत्रा अग्रिम एटले तमने न्याम्तीज ख्याल आवी जाये छे कि गिरब तार थाई है दड़ पकड़ थाई एना पेला तमें जामिन लेलो साहब एउ कई रितना पोसिबल छे हाँ पोसिबल छे जेम के समझीलो के कोई के एवो समझीलो के हूँ एक पार्टी नी अंदर गयो अके पार्टी मा गयो अन्ने एक पार्टी नी अंदर कोईकनों खुन थेगो एश पार्टी मां कोईक नूँ खुंते घ्यो। मां अगोत्रा जामिन एव सब्द लखेलो छे तो गिरबतार पेला तमें जमानत लएलो जेने एंटी सीपेटरी अगरीम अथ्वा तो अगोत्रा जामिन केवामा आवे छे साहिब, आतो बसब्दू dejar खबर्पढ़ी, जमीन पात्र गुणामा जमीन मळे बीन जमीन पात्र गुणा नी अं्दर पर जमीन मळे, अने गिरबतार थय पेला पण जमीन मळे पर शाइब आपने छोड़े कई रितना मतलब कि अप्रा दिने पकड़ो छो तो अप्रा दिने छोडवा माँ आवे मतलब कि जामीन उपर छोड़ी देवा माँ आवे तो ए भागी गयो तो तो एक यह एना माटे एक बोन्ड साइट साईचे जे बोन्ड, मेजिस्टेट अने जे वेक्ति एनी बेल करावे, जामिन करावे एना वेक्ति, ओके, अवे जामिन कई रितना मडे छे, एनी आपणे प्रोसेस जोई है, तो बेर रितना जामिन मडी सके, एक्जांबल दरीके वार्द करें कि आपणा जेठा लाल छे, आ जेठा लाले कई गुनो करें, अने गुन पोतानी जवाबदारी थी, एक्जाम्बल दरीके समझी लो कि जेठालाल जेलमा चे, हवे एनी जामिन करावा माटे कोंड जाय चे तारक मेता जाय चे, तारक मेतानु सारू यहुँ नाम चे, एक लेखक चे, सारी यही इज्जत चे, तो एना आदार उपर मैजिस्टेट एने पर जे आरोपी जेठा लाल चे एनने हुँ छोड़ू छू परन्तु काल उठी ने जो ए भागी गयो तो तमारे एनने पकड़ी ने पोली स्टेशन में हाजर करो उपर से अब बॉढड़ी ने अंदर एउठा लाल बागी गयो तमारी जवाबदारी ने पकड़ी ने पोली स्टेशन में हाजर करो साइब एपकड़ी ना सके तो जेठा लाल बागी गया औने तारग में ता ना पकड़ी सके तो या बॉढड़ी ने अंदर एउठा लाल बागी गयो औने तमें पकड़वामा असफ़र रहा तो एक बॉढड़ी रकम असे जमकी लो के 2 लाग, 3 लाग, 5 लाग, जे बॉंड नी रकम जे मैजिस्टेट नकी कर से, ये तमारे भरवी पड से, लेके समझी लो जे ठालाल भागी गयो, अने जे तारक मेता चे ये पकड़ी न सकया, तो ये बॉंड मा लखे लाजिक बाई, डौड लाख रूपया आनी जा पात्र गुनों कर्यों छे, मारे जामीन उपर छुटवानों हक छे, पन मारू Professional सबंदि मारू Shark ओं मित्र तो साइब मने जामीन ना मढी सखे मडी सके, ये नना माटे एक बीजो रस्तोह चे, म Напр俩गे तमारू कोई affiliate कर दोड वेखती नो और जहे प्रों परिदाल पर सित्ती करवा में आवियो, धड़ पकड करवा में आवियो, अनि यहने जामीन पात्र गुनों करेलो छे, हवे जेठा लाल ने छोड़ावा माटे कोई व्यक्ति आउतू नथी, तो जेठा लाल पोतानी मिलकत, यह लेके समझीलो गर होय, कातो लेंड होय, कि कोई पन, आत कातो दुका अनि उपर यह पोतानी जामीन लई शके छे, कि मारी आ प्रोपटी छे, जो हूँ भागी जवचू, तो आ बदी प्रोपटी छे तमारी लेके सरकार ने, क्लियर, तो जमानत छे ए 2 रितना मडे, कातो कोई व्यक्ति आनि जमानत आपे, कातो अपरा दी पोतानी प्रोपटी उपर पर जमानत लई शके छे, तो आयोप सो जमानत कई रितना मडे, ए वस्तू पर तमारी क्लियर थाई गए, अवे जमानत केम आप्पाम आवे छे, मतलब के आओ नियम अच केम राखे, कोई आरोपी छे, यहनी दड़ पकड करवा मा आवे, अने जमानत उपर छोडवा म मा आवे, आओ नियम केम राखे, तो एना माटे ना पर त्रोण कारणों चे जलो, सू छे, एक क्रिमिनल रेकोड ना बने, यहले के समझी लोग के अजू मने मारी दड़ पकड थाई छे, मारो गुनो साभीत ना थी ताहो, कोई केस नी अंदर मारी दड़ पकड थाई छे, अजू मेज गुनों करयो छे, एउ साभीत नती तई, तो जो तमने जल मा राखवां मा आवे, तो तमारो एक क्रिमिनल रेकोड बने, तो एक क्रिमिनल रेकोड ना बने इटला माटे यहने छोड़ी देवां मा आवे, लेके छोड़वां मा आवे छे जामिन उपर, बिजी जामिन उपर पर छोड़ी देवां मा आवे, जहा एजोप नाव तमे छुटा जो, जहरे सबुत मर्से त्यारे पकड़ी लेवां मा आवसे, त्रीजी बस्तु कुटूम नी निर्बरता, यहले की समझीलो के जेठा लाल छे, एमना घर माती एकज वेक्ती चे जे कमाये छे, कौन जेठा लाल, और एक वेक्ती उपर आखु गर चाले छे, तो आखा कुटूम नी निर्बरता एक वेक्ती उपर संकड़ाये लेजे, और एक वेक्ती यह जुग गुणो साबित नती तो एक वेक्ती, तो एजोप नाव एनने जामिन उपर छोड़वां मा आवे, जेती पोता नों काम करी शके, और जे कुटूम नी निर्बरता छे एना उपर एनने संतोसरी शके, क्लियर तो जामिन आ कारणों थी मडवां मा आवे जामिन उपर छोड़ए पचे, यह जे गुणेगार छे, कि वेक्ती छे ए सू न करी शके, तो एना माटे ना पन च्यार कि जो जामिन उपर ए ग४र एक्ती ने छोड़वां मा आव से, जेने फरियाद करी शे एने हैरान नहीं करे पेला थौ। पाना चे, एमनु जे वाक्या चे, एमना जे निवे धनों चे एनने नहीं बदली सके त्रीजी बस्तू विदेश ना जई शके, कोट द्वारा नक्की करायला एरिया माझ रही सके जामीन उपर छोड़या बचे ए वेक्ति विदेश माना जई सके कोट द्वारा नक्की करायला एरिया माझ रही सके अने एना माटे शू करवा मावे चे के दर्रोज पोली स्टेशन माझ जईने साइन करवानों आओ नियम पर राखवा मावे चे अमों कंडिशन यंदर जोई हो से जमके सिंगम पिच्चन यंदर अच्छे आई थिंग जमा अपलों जे गुंडों छे एने साइन करवा माटे दर्रोज बोला आवे से तो एउं कईक होए कि पोली स्टेशन माझ तमारे दर्रोज हाजरी आपी पर से दर्रोज साइन करवा जवा पर से एना थी एटली वस्तु प्रूप थाए कि वेक्ति आई हाजरत चे क्या आई भागी गयो न थे तो आर इतना कि जामीन मढे चेए आट ट्रण टाइप नी जामीन है येमा आर इतना प्रोसेस थाइ जामीन नी और एना पचिड जामीन कखे आप्पा मा ख़ी समझा दिदू और जामीन उपार छोड़या पचिड ये व्यक्ति सू म कर हिशक थे जाम आ वस्तु आपड़े आगर एक चेप्टर आउसे जामिन नो ए वक्तिया बदू काम्मा आउसे पर एज अपनाव जामिन सब्दा आ चेप्टर मा छे एलिए मैं तमारा जी माइंड मा जे क्वेश्चन हो अता जामिन ने लएने ए बदा मैं क्लियर करा जीजा ओके चलो हवे आचेप्टर नी शरुवाद करें से कलम नमबर 106 कलम नमबर 106 केचे के सूले जाडवा माटे जामिन आजी चेप्टर मा आपने जामिन नी बदा करें जामिन ना थी जह आया में जी समझावी नि आ एक्चुली जामिन शे आ बदीसू छे सजा पछी नी जामिन बतलब कि तमें कलम हो चलावी सुना यहले तमने आईडे आवी जिसे के आ सेनी वाद करवा मागे छे तो कलम नंबर 106 के अचे सूले जाडवा माटे जामिन इटले के गुनो साबित थैल आरोपी ने सजा थाय त्यारे सजा करणार कोर्ट सजा पूरी थैया बाद त्रोण वरस सुधी सूले जाडवा के जात मुचर कोले छे अने सेसन कोर्ट के प्रथम कोर्ट ना मेजिस्टेट जामिन आपी सके छे हवे सिंपल वस्तू छे आ सू केवा मागे छे द्यानती समझ्जो जे आगड आपने जामिन बनी गया ने एकचुली जामिन छे एकचुली बेल छे हवे आ चेप्टर मा सुगिदू छे खबर जे के सजा पूरी थे जाए एनी सजा मतलब के एक गुणो करे छे एक गुणो साबीत पर था एक कोटनी अंदर अने सजा पना पिदी दी हवे मेजिस्ट्रेट ने एऊ लागे के आजे व्यक्ती छे वारे गरी गुणो करे छे अथवा तो बार निकडी ने आउ कईक गुणो करे एऊ कईक संभव एऊ लागे छे तो आवा कंडिशन ने अंदर मेजिस्ट्रेट शु कर से के जे सजा आचे ए पूरी था या पचे एनने कैशेक भाई त्रण वरस सुधी तारे कोई गुणो करवानों न थीव। शुले जाडवा माटे नी एक जामीन लख्या से एक बौंड साइन कर देशे ए बौंड नी अंदर एऊ लखेलू असे कि मू तमने चलो तारी सजा पूरी थाईगे अवे त्रण वरस सुधी तू कोई गुणो नए करे एऊ मने लख्या है, ऐ जो ते त्रण वरस सुधी कोई गुणो कर यो, तारी मिलकत Полा ईहले मिलकत तो जाते साते शाते आते मिलकत गुणा अधि मेलकत बौंड मेजिस्टेट द्वारा क्य पॉलिस द्वारा कैं जक्तिंहावा ड़ी एक जामीन ल लखिया पामा आवे कि भाई तू गुणो ने करे जो तू गुणो करे तू गुणानी सजापण थसे अने साथे साथे तारी मिलकत पण गए तो कलम नंबर 1132 यसेमज शुके सजा कर्यणार काट सजा पूरी थाया बाद समझे accent के बेवरसनी सजा मड़ी तो बेवरसनी सजा पूरी थाया बाद त्रोन वरस धर्मियान सजा पूरी थाया पचे ऐ बार निकड से अने 12 निकड़ा पची ना 3 वरस नी अंदर ए सुले जाडवा के जात मुचर कोले एले के 3 वरस सुधी, सजा पुरी थाया पची 12 निकड़ा पची 3 वरस सुधी कोई गुणो नही केरे ए भी जामिन लखाई लेवा मा आवेचे कोट दवारा, के बई ताने छोडवा मा आवेचे, पन बध्धा जोड़े नतीम लखावता हो, के आपनी याद राग जोँ, आ एवू नही के बध्धा केदियो जोड़े आवू लखावा मा आवेचे ना, कोट ने एवू लागे के अवे बार निकर से, तो फरी थी गुणो कर से, एवू लागे येशे, तो ये सुसुकरी देवा मा आवे, एक बॉंड साइन करी देवा मा आवे, ए वेक्ती अने कोट गवारा, के एनी अंदर एवू लखेलो हो छे, के पड़ि तु सजा पूरी था या पची त्रण बरस न तो आईया एक डरावा माटे आ टाइप नी कलमों राखवा मा आवे छे, अन्या सेसन कोट के प्रथम भर्गना मेजिस्टेट आ टाइप नी जे जामिन छे, ए लखावी शके छे, कलम नंबर 107, सुले सांती नो बंग, जो कोई वेक्ती सुले सांती नो बंग करे, खलेल पह चाड़े, अथ्वा तो तेउ संभव होई, एउ लागतु होई त्यारे, तेवा वेक्ती ने एक वरस सुधीना जामिन लई शकाई छे, एक्जाम्बल दरीके वाद करू, कि आपड़ा बिडे बाई ए फरियाद करिया थी, क्वोना नामनी? जेठा लाल ने, जेठा लाल ने आर इतना फरियाद करवाना कारणे, जेठा लाल ने समझीलो, कि बे वरस नी सजा थे, बिडे फरियाद करिया थी, कि बाई जेठा लाल चे ए बखेडों करे चे, जेठा लाले मारा मारी करे चे, अने आ बिडे फरियाद करवाना कारणे, क्वोटनी अंदर केस चाले, अने क अवे आउ मुवी नी अंदर पन जो हुए के कोई अपरादीने पकडाओने तो फरियादीने दमकी आपतो जाए तो आरितना जेठा लाल पन दमकी आपे छे बिडे तुने मुझे पकडवाया है मैं बाहार निकलूंगा तो तु गया मतलब कि आठाई इतनी दमकी आपता हुए तो यह मैजिस्टेट ने यहुँ लागे के आवेक्ति जेठा लाले छे यह बिडे ने आरितना दमकी आपे छे के बाहर निकड़ीने फरिती गुनो कर से तो आउ लागे मतलब कि आउ संभव हो कि एवो वेक्ति जे गुना नी सजा भोग्या पची जेरे बार निकड़ीने फरिती गुनो करी शके छे तो आवा कंडिशन नी अंदर सु करवा माँ आवे कोट द्वारा एक वरस सुधीना जामिन लई लेवा माँ आवे कि तु छुटे पची एक वरस नी अंदर तारे इने पर जबती करी देवा माँ आवे कि तो आव इतना जेठा लाल ने डड़ावा माँ आवे छे एक तो सजा मड़े अने शाते साथी मारी प्रोपर्टी पण गई तो आयासू करवा माँ आवे कर जे कि जे सुलेसांती तो भंग ना थाए एना माठी अगा उती जामिन ले प्रचार करनार के प्रकासन चलावनार राजद्रोही बासन करनार व्यक्ति है कि असलील प्रकासन ना मालिक ने एक वरस दर्मियान सारा वर्तनी जामिन लए शके जहमके वाद करे कोई व्यक्ति है जे आपणा बारत मा रचायले जे सरकार चे एना विरूत सु करता होए बासन करता होए जेनी अंदर राज द्रोनों गुनों लागे तो आवा व्यक्ति ने पकड़ी लेवामा आवे मतलब के राज द्रोना गुना उपर पकड़ी लेवामा अवे गुनों साबीत थाई गयो और एने सजापन मड़ी गए राज द्रोनी पन जारे ए चुट से त्यारे ए फरीथी एवामा न करे लेगे राज विरूत ना मतलब के राज विरूत के केंदर विरूत येवा बासनों न करे एना माटे पन एक वरस ना आरितना सारा वर्तन जामीन लाई शक्वामा आवे चे इज वस्तु जे आगड आपने जोई होतु पन आ राज द्रोना केस मां कोई वो ब्यक्ति जे वारे गरिये एवा बासनों करता हो है वारे गरिये मतलब के समझीलों के एवा सम्मेलन करी ने भारत नी सरकार विरूत बढ़काओ बासनों के जेना थे एकवरा सुधिना जामीन लाई शकाये चे जेना थे एक वरा सुधिने यहा कोई भासन न करे ओके तो आपना आई होथ सो क्लियर थे pos से जह एकभरा सुधिना थे वारे बासन करें तो यहनों राज द्रोनों गुणो अने एनी सजा तो ससे, साते सारी एनी मिलकत छे, एनी पण जपती करी देवामा आऊ से, जेना थी ये वेक्ति डरी जो शे, जेमके आपड़ा गांधी जी करता आता है, गांधी जी बासर आपता, अंग्रेजो विरुद, पछे एमने जेलमा लई जवाब महाँता, जेलमा थी छूटे एले पाचु येमनू कारियर जे चालू थे जाए बासर आपतानू, तो कोई गांधी जी जेवो होए, कि जिने केवाई कि सजा मड़े, पछी छूटे एले पाचु ये नाए बासर नो चालू करे दे, पकड़ाई जाए, सजा मड़े, छूटे एले पाशा बासर आ आलते जाए तो ए वस्तु ना थाए एना माटे आ 108 नम्बनी कलम जे कलम नम्बर 109 हाजरी चुपावी आसु केवा मागे चे ध्यांती समझो कोई वेक्ती अमुग जग्याए हाजरी चुपावी ने फड़तो होए अने ते जग्याए तेनी हाजरी माटेनू व्याजबी कारण एनी पासे न होए तो तेवा वेक्ती नी धड़ पकर करी ने एक वरस नी मुद्दत माटे ना जामिन प्रत्थम वर्गना मैजिस्टेट लई सके छे एक्जांबल तरीके बात करे कि कोटनी अंदर एक केस चाले छे अवे एक केस ना जे इंचाज अधिकारी होए यलेकि एवा अधिकारी एवा पोलिस अधिकारी जे एक केस नी तपास करतो होए अवे obviously ज्यारे ए केस नी मुद्दत होय, लेके ज्यारे ए केस चालतो होय, त्यारे ए अधिकारी ने फरजियात पड़े कौटनी अंदर हाजर रहो पड़े, simple छे, जाहिड तुछे, कि ए वेक्ती ए केस नी तपास करी छे, तो ए वेक्ती हाजर रहो जरूरी छे, पर समझी लो कि हुँ क्वाट नी अंदर केम हाजर न थी रहे तो, तो आवा कंडिशन नी अंदर छे ने क्वाट ए आर इतना कलम नंबर 109 प्रमाणे कई सके छे, कि क्याम तुवो तारी हाजरी छुपावे छे, तो एना माटे पण एक वरस नी मुद्दत लेवा माँ आवे छे, कि हवे ज्यारे पण, तू कोई केस हैंडल करतो होई, अने ज्यारे पण एक केस नी मुद्दत होई, त्यारे तारे हाजर रहे हुँ छे, फरिया पणे तारे हाजर रहे हुँ पर से, तो आर इतना पण, क्वाट छे, एक कोई अधीकारी के कोई पण वेक्ती ने हाजरी आपामाटे जामिन लेई शके छे तो जो आई यह सूल अखेलू जे फरिती मांचू कि कोई वेक्ति अमूग जग्याएं हाजरी छुपावी ने फड़तो आए अने यह जग्याएं तेनी हाजरी माटेनू व्याजबी कारण पणना होए यह जग्याएं कैम नथी आओ तो एनू कोई व्याजबी कारण पणना थी तो एवा टाइम नी अंदर ए वेक्ति नी धड़ पकड करीने एक वरस नी मुद्धत ना जामिन प्रत्थम वर्गना मेजिस्टेट लह ले छे जेनाथी ए वेक्ति फरी वकत जयारे पण आववा नू होए जे हाजरी आपपानी होए त्या हाजरी आपे जो हाजरी नी आपे तो मिलकत जबती डरावा माँ से तो आब दी वस्तुत आमें जो हो चो ओके तो आब दे जे केवा इनके आज बदा क्वेश्चन हो चे मतलब के तो ए बदा डरावा माटे ना चे कलम हो तो एवा गुनेगारों जेमने बिजु कसो आवर्त दना हो है एज वस्तु करता हो है जेमके चोर ने बिजु कई काम ना आवर्त हो है चोरी च करता हो है चोरी करे पकड़ाये जाए बार निकड़े चोरी करे पकड़ाये जाए अंदर जाए बार निकड़े चोरी करे पकड़ा व्हाय गुनेगार केवान मे आवे छे? आधत ही गुनेगार केवाम मे आवे छे? जैने बिजु कयन आवड़े, गुणो करवानी आधत पड़ी गई गयोए. तो zamने लोंड के चोरी नोगुनो वारंवार करतो है व्यक्ति, возмож बनावाजों काम करतो है, वारंवार अफरन करता हुए, बर जबडिती कड़ावी लेऊ वारमवार, ठगाई वारमवार करतो हुए, अथवा तो एनी कोसिस करतो हुए, तो एने त्रण वरस ना जामीन प्रथम वर्गना मेजिस्टेट सम्रक्स लेवा पड़ से, तो सिंपल वस्तों छे कि एवा गुनेगार जे व जेती ए वेक्ती इशे, ए फरी वकत गुनो ना करे, तो आजनू चेप्टर छे ने आम केवा इन तो ओछु इंपोटन छे, पण आनी अंदर समझ वाजेवी वस्तों वदारे छे, जमके में ये जामीन वस्तों समझावी, आ वस्तों तमने माइंड नी अंदर खबर होवी ज जयारे एनू पर्टिकुलर आ जामीन नू चेप्टर आवसे त्यारे, तो आमाथी आपड़े केटलू याद राखी सु, तो 108 नम्बनी कलम, तो राजद्रो, राजद्रो माटे ना एक वरस ना सारा वर्तन ना जामीन लई शकाए, आ खास याद राख जो, बाकी नी कई खा अने माता पिता ना भरण पोशन माटे ना हुकमोनी बाद करी छे, जे कलम नंबर 125 ती लईने 128, यले के 4 कलमोनी अंदर आ चेप्टर छे, नानू यहू चेप्टर छे, पर महत वनू छे, समझवाज यहू चेप्टर छे, बिजी बस्तू के मैं तमारा माटे 2 e-book बनावी छ CRPC नी, आ बन्ने e-book माराद वारा टाइपिंग करवामा आवी छे, साथे साथे, आनि अंदर चे कार्टून मुकवामा आवे छे, साथे साथे एक्जामपल द्वारा समझावामा आवे छे, आ बन्ने ना डेमो पेज नीचे डिस्क्रिप्सन मा आपेला छे, ए डेमो पेज जोई शको छो, आनि डिस्क्रिप्सन मा आज एनी पर्चेस लिंक आपेली छे, पर्चेस लिंक 65 रूपीस फोर IPC, 29 रूपीस फोर CRPC छे, बन्ने बूप तमें इमेल ना मध्यम थी मिडवी शको छो, आनि कोई फिजीकल बूप तमारा जोड़े नहीं आवे, आ ए बूप छ अमुक लुकोнने आ सब्द क्यांक सामड़े लोगसे, अमुक लोगो आपड़ा गुजराती नी अंतर गुजरात मा एंने खादा खोरा की कहींए छे, और एक खादा खोरा की मा भर्रण परण केवाम होगे, तो आपड़े नहीं खादा क qोरे कि कहींए छे, इज आबड़े बरण पोशन येले के खादा खोरा की कौन मांगी सके कलम नमबर 125 मां की दूछे पतनी माता पिता अने संता नो आ त्रणे त्रण वेक्ती छे ए बरण पोशन मांगी सके छे वन बाई वन एक एक ने समझे कारें के आपणा माईट नी अंदर तो एटलू जोहे छे के बाई खा खादा खोरा की कही है छे पड़ एउन नथी माता पिता पन पोटा ना पुत्र पासे खादा खोरा की मागी सके छे इवन संता नो पन पोटा ना पैरेंट पासे पोटा ना माता पिता पासे खादा खोरा की मागी सके छे वन बाई वन एक एक ने आपणे समझे सउथी पेला पतनी छे एक कया आधार उपर पोताना पती जोड़े खाधा खोरा की मागी से के चलो जो ये तो जीवन जरूर्यात अने मान मोगो जड़वाई रहे तेनी रकम जेमा मौक सोक नो समाविस्थतों न थी छुटा छेडा आपया होई अने मेडविया होई अने फरी थी लगन न करया होई एवी स्त्री आ ख़दा ख़़ा की माटे बरण पोसन माटे केवाईंके वैलिड छे पतनी व्याबी चारी होई बन्ने नी सम्मन दिती अलग थाया होई तो बरण पोसन मागवानों हक न थी हवे कईक एवी कंडिशन ना कारण ए ए बन्ने एक विजाती तलाक लेवा मागे मागे चे पति ने तलाक लेओ छे अथवा तो पतनी ने तलाक लेओ छे बन्ने कंडिशन नी अंदर ए बरण पोसन मेडवी सके चे तो पतनी ए पताना पती थी अलग थाये चे डिवोस थाये चे तलाक थाये चे तो पतानी पतनी नो मान मबो जड़वाई रहे पते जीवन जरूरियात वस्तू छे ए लावी सके जेनी अंदर मोग सोक नो समावे स्थतो न थी तो एवा कंडिशन यह उन्द सु करें चे के तलाक थाय पछी, पती चे ए अमुक रकम, अमुक पैसा दर महीने पतनी ने आपसे, जेने बरण पोसन माटे ना पैसा के वा मावे चे, जेना थी जे पतनी चे, पोता नी केवाई के मान मोबो एनो जड़वाई रे, पोता नो जे खावानी जे वस्तु छे ए लावी शके करके समझीलों के कोई पत्नी छे नोकरी ना करती होए एने कई आवर्तु ना होए अन्ने सिंपल ए ना तलाग थे जाए तो बले ए मम्मी पापा पासे रहे पड़ यहा पती यह दर महिने एने कई खाधा खोरा की आपपी पड़ से आनी अंदर कया कंडिशन नी अंदर पत्नी छे एक खाधा खोरा की ना मागी शके त्रोन कंडिशनों छे पहली कंडिशन जारे पत्नी व्याभी चारी होए व्याभी चारी नो मतलब सुथाए आपने आईपीसी नी अंदर बढ़े आता व्याभी चारी नो मतलब थाए कि को पतनी छे ए खाधा खोराकी के भरण पोसर्ण मांगवानों हक न थी व्याबीचारी सू के वाई व्याबीचार सू छे एमें आल्रेडी आईपीसी नी अंदर डिप मां चलावेलों छे ओके तो तेरे में तमने ब्रिप मां कही दिदू के तमारी पतनी जो बिजा पुरूस आरिरिक सबन बादें छे पोतानी सम्मती थी तो एवी पतनी ने तलाग पची खाधा खोरा की भरण पोसर्ण मांगवानों हक न थी चलो तो एक तो व्याबीचारी थे गे विजा नमबनी के तलाग पची जयरे ए बिजा लगन करें छे तो पन एने आर इतना भरण तो त्या सुधी मागी सके छे एना जो बिजा लगन थाई जसे तो ए भरण पोसर्ण एने मागवानों हक न थी त्रीजी वस्तु जो ए नौकरी करती होए जे श्त्री छे ए नौकरी करती होए पोताना पग उपर उभी होए तो आवा कंडिशन नी अंदर पन भरण अमने इस खबर पड़ी गए हवे बात करें माता पिता नी तो अधार वरस्ती वदू वईना पुत्र पासे अने पुत्र ना होए तो आ परनित होए ये भी पुत्री पासे भरण पोसर्ण मागी सके छे तम्यत्याना समाज नी अंदर जोई रहा छो जे छोकरों छे ए पोता अधार वरस्ती वदू वईनों होए तो या मम्मी पपा एना छोकरा जोडे थी भरण पोसर्ण मागी सके छे दर महिनानों पईसा मागी सके छे आउ कलम नंबर 125 के छे जे आपने रियल लाइप मां कदा जानमा पन नहीं मड़ियो है काल कि आपने खाली पतनी वाडू जानत अधार वरस्ती मोटा वईनों पुत्र चे एने त्यजी दे छे तो अहीया ए मम्मी पपा ने पन पोताना छोकरा जोडे बरण पोसर्ण मागी सके छे दर महिने का इक पैसा मागी सके छे जेती एना मम्मी पपा चे ए पोतानों मान मगो जड़वाई रोजिन दी जरूर जो पुत्र ना होए तो ए पुत्री पासे पुट्र ना होए तो आवा कंडिशनी अंदर पुत्री जोडे पन मम्मी पपा चे ए भरण पोसर्ण मागी सके छे कलम नंबर 155 प्रमाने संतानो अडार वरस्ती नानी वैना बाड़को अथवा तो गांडी व्यक्ती पोताना मम्मी पपा जोडे पड़ पैसा मांगी सके छे ओव्येजली आवस्तु बन्तीद नती करें के नाना छोक्राओने मम्मी पपा क्यारे पड़ तजे नहीं अथवा तो कोई गांडी व्यक्ती बले गम्मिटली गांडी होए पोताना पैरेट मांट पोतानू छोक्रू छे ए बध्धा आखा दुनिया ना छोक्रा होती सवती केवाई के सवती सारू छोक्रू होए तो आवा कंडिशन नी अंदर जो पण आओ किस्टो कदाच बने चे कि मंमी पपा चे ए अमना छोक्राहोने त्याजी दे छे कोई अना थास्रम मुख्यावे चे अथुपा तो कोई मंदीना पगतिय मुख्या आवे चे आवा किस्टा तमें वारी गरे कदाच साम्भडता हो हो तो आवा कंडिशन नी अंदर जो छोक्रों अढ्दार वरास्तू नानू होई तो पुता ना मम्मी पपा जोड़े पन पुता ना मम्मी पपा एने राखवा ना मागता होई तो पुता ना मम्मी पपा जोड़े पन दर महीने पैसा मागी सके चे बरन पोसण मागी सके चे ओके तो जेना थी एना खावा पीवाना के जे पन एक्सपेंसिव छे तो आवी वस्तु कई रीतना बने, मतलब कि आ वस्तु चो चलो, नियम खबर पड़ी के, कि आ वस्तु आगू होए, तो आना माटे आपडे सू करू कुझे, जेमके पत्नी छे, ये पत्नी ना डियोस पछी, पत्नी ने पती जोडे पैसा मागवा छे, लेके बरन पोसन मागव चे, मम्मी पोपा चे, एने छोकरा जोडे बरन पोसन मागवा छे, जे संता नो चे, एने पोता ना मम्मी पोपा जोडे बरन पोसन मागवा छे, तो आना माटे ना काईदा, मतलब कि कई रीतना प्रोसेस थाषे, तो ए प्रोसेस चे, कलम नंबर 126 नी अंदर आपे लेशे, के बरण पोसन ना हुकम माटेनीक कारिय भाहईस तड़, कई रितना बरण पोसन मागी शका है, तो सिंपल वस्तू सु करवानों वकिल रोखवानों, ए वकिल ने केवानों, के मारे आ वेकती जोडे बरण पोसन मागवों चे, पत्मी छे ए पोताना पती जोडे मागी शके, को दिवोस पत्नी जिया रहेचे त्या आधिश्ट स्टाट थाए पती जया रहे छे त्याती श्टार्ट थां कातो पती पतनी जया बिदने भेगारेता हाता त्याती पन स्टार्ट करी शकाएचे औने वकीलने हाजरीमा करी शकाएचे मदलब के जे वेक्ती जोड़े थी बरण पोसन लेवानों चे ए वेक्ती पासे जाए कैई-कैई जग्या जई सके ए वेक्ती मदलब के जेने बरण पोसन लेवानों चे ए वेक्ती ना गरेव कातों मड़े त्रण जणा बेगा का तो जे वेक्ति पासे थी बराण पोशन लेवानुचे एनी जग्या उपर मड़े अत्वा तो ए बनने जयारे साथे जया साथे रहता होई त्या जईने पन ए बराण पोशन ने जे कारियवाई चे एक करी शकाई चे आना पचे नू नेक्स टेप सुआ से तो समझी लोगे वकिल रोखी दी तो वकिल रोखे आ पचे ए वेक्ति ने मड़ेया एना पचे मैजिस्टेट जोड़े आ मुद्धो जासे मेजिस्टेट जोड़े ए मुद्धो जैसे अने मेजिस्टेट ए जोसे कि बाई पती समझे लो आपड़े पती पती नुँ डारन लैसे जेती बाकी ना बेचे तमारे आपो आप समझी ले वाना चाई हवे कलम नमबर 117 जो यहें के बरण पोसंड नी रकम मा फिर फाल और माव ठेही समक्सरजू करवालावसे यह कि यहा पत्मी चे आहने मेजिस्टेना पती जोड़े बरणपोसं मागओ उ। तो एक कया आधार उपर मागे, तो चलो, जे मेजिस्टेट छे, एने जोयू, के भई आप पत्नी छे, एने पती आब अब अनुशंदान मा एक भरण पोशन मड़ी सके, एक्जांपल तरीके, एक जश्ट एक्जांपल करूँछू, के पती आले पत्नी, जे माथी जे पती जे समझीलो के महिने बार हजार रुपया कमाये छे, कितला महिने बार हजार रुपया कमाये छे, तो एने आर्थिक स्थितिक लिए छे बार हजार रुपया ने छे, तो बार 1000 माझे मैकसिमम भरन पोशंड ए 15iger 2000 हो शके के लो वह सके जश्ट एकजामपल लग छो 500 थी 20iger 2000 हो शके के 12000 माझे 2500 रुपया दर मैने ए पोतानी पतनीने आपसे ला Χिह कोई यह वह वह व्यक्ती छे मैने एक करोड रुपया कमाये छे कोई एवो व्यक्ति छे मैनेस उ कमाई छे 55.000 रूप्या कमाई छे तो एवो नहीं कि बर एक करोड रूप्या कमाई छे तो 10 लाख रूप्या पत्नी ने का रिपा ना तो आर इतना नक्की करवा मा आवे छे लेगे आर्थिक स्थितिने अनुशंदान मा ए बरण पोसंड चे ए आपपामा आवे छे तो आवस्तो पन तम्हें माइड मा उतारी देजू चलो हवे कलम नंबर 127 एवी सेहु कह छे के बरण पोसंड नी रकम मा आगर जता फेरफार थाए के नए तो ओवियसली थाए कई-कई कंडिसन नी अंदर सौथी पेली कंडिसन छे मोंगवारी अनुशार बरण पोसंड मा फेरफार नो दाओ माणों एकजांबल दरीके वाद करें के आजना समय नी अंदर आजना समय नी वाद करें के अत्यारे चाले छे 2022 बे हजाने बावीस बे हजाने बावीस नी अंदर कोई पत्नी छे ए पोताना पती जोडे भरण पोसंड मा गे जे अने ए बरण पोसंड ना अनुशंदार मा दर महीने वाद नकी थाएछे के बे हजार रुपया पती छे ए पत्नी ने आपसे अवे मोंगमारी अत्यानी जे मोंगवारी जोता ए नक्की करवा मा आवे छे के पती छे ए दर महिने पोता नी पत्नी ने पोता नो मान भोबो जड़वाई रे एना माटे 2000 रुपया आप छे अवे आज थी समझी लोग के 10 वरस पची एले के समझी लोग के 2000 ने 32 सावे छे 10 वरस पची सु मोंगवारी आना आज रे से सु ए टाइम में पन 2000 रुपया चालवा ना मतलब के 2000 रुपया जाप पाना रे से तो के ना जे रितना मोंगवारी बदलाए छे ए रितना आ बरन पो पोशन्ट से एनी रकमनी अंदर पड फेरफार थाए जे रितना मोंगवारी वद से ए रितना एज रितना आर्थिक स्थिती अनुसार एक्जांबल तरीके वाद करूचू के पती छे ए पती समझीलो के आजे 20,000 रुपया कमाई छे पती छे आजे 20,000 रुपया कमाई छे एनो बरण पोशन्ट, पतिनी तो ना कहिछ साकै काया के डिवोस तहिगा छे पन समझीलो के यानि पति पहला पति आती एने आपने जे बरण पोशन्टन ना अनुसांदान माँ तो आवा कंडिसन ननी अंदर पती चे, ए मैंजिस्ट्रेट समक्स आ मुधे राकी सकेबरे सकत। उमारी पत्नी ने कई रितना आपो, तो आ वस्तो पण मेजिस्टेट समझ से, अले मेजिस्टेट जे 1500 रुपया ता कदाच 1000 रुपया करी दे, का तो 1500 रुपया पण करी शके छे, तो जे बरन पोसन नी रकम चे ए पतिनी आर्थिक स्थिती उपर आजा राख से, जो एनी आर् पत्नी माड़े तो किसा ओमा, तो जो पत्नी ने नौकरी माड़े तो आ भरन पोसंड, जे आपपानु थाई छे, एै कैनसल थे चे चे, लेके भरन पोसंड आपी सकाहे, ने, तो समझीलों के का ब conservative पत्नी चे जे ने डिवोस्टभ फ़ई गया, गर चे नौकरी श्टारड तो पति मेजिस्ट्रेट समक सामुद्धो राखी सके चे के पतनी ये नौकरी स्टार्ट करी चे पोता ना पग उपर उभी रही चे तो हवे मारे भरण पोसण आपपानू थतु नथी कारांके हवे पत्नी चे ए विजाना गर्मा जते रही मतलब के विजा पती जोड़े लगना करी दिजा तो हवे एनौ जे कारिया बार मतलब के एनौ जे खावानू पीवानू जे पणा से ए आवे नव पती आवे ए आवे संबाड से सिंपल वस्तु तो यहा पन भरण पोसण चे यह या कैंसल थाई ज़ेशे तो जे दिवस्ति मैजिस्टेट समक्स दाओ मनजूर थाईो तेज दिवस्ति आ बरण पोशन हुकम यह अमल मा आवी ज़ेशे एकजामप तरीके बाद करे के आजे तारीक छे एक एक बहजाने वावी मेजिस्ट्रेट नी समक्स आ भरण पोषण दाओ मांड़ेँ अन्य मेजिस्ट्रेट है हुकम करेँ कि दर महीने तारे पंदर सो रुपया चे ए तारी पत्नीने आपपानों तो जे दिवस्ती आ दाओ अमल मां आवेँ मतलब कि जे दाओ मंजूर करेँ मेजिस्ट्रेट एज दिवस्ती बरण पोसं स्टार्ट तो पहली इंश्ट्रोमेंट एन एक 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 लहजार अन्य मरी जैशे पड़ी नेक्स आव से एक ले मली 중मेंने औरव यbased दारिक के पईसा आ पाना रहे से वेद petals और तारिक चे आप Lalए नहीन पया आस आन्याय्त थ्जाए आ नेक्स आए तो जे दिवस्ती मेजिस्टेट ए दाओ मंजूर करे छे एज दिवस्ती एने बरण पोशन नो जे हुकम छे ए अमल मावी जेसे औने एज दिवस्त ना दर महीने एने जे पन नक्की थाई छे पैसा ए आपपा पड़ से तो आपने बात करी सो प्रकरण नम्बर 10 जेनी अंदर जाहर व्यवस्ता अने सुले सांती जाडवा बाबत नी बात करी छे जे कलम नम्बर 139 लई ने 148 सुधी बात करवा मावे छे बिजी बस्तो के कही दोओ के माराग बारा बे बुक बनावा मावे छे एक IPC नी चे एजी CRPC नी चे आईपीसी नी चे बुक चे एए ईबुक चे CRPC नी पर ईबुक चे आँ तमने फिजीकली नहीं मड़े पर जो तम्हारे ओल्लाइन पर्चेस कर भी हो यह तो तम्हें करी शको छो IPC नी बुक नी प्राइज में 65 रुपीश राकी चे CRPC नी 29 रुपीश राकी चे डिस्क्रिप्शन नी अंदर आप बनने बुक ना तमने डेमो पेज मड़ी ज़से डेमो पेज जो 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 डेमो पेज गमे तोज आप बुक ने तमने पर्चेस करी शको छो पर्चेस करया पचे आप बुक छे तमने इमेल मार्द्यम थी मड़ी ज़से बिजी बस तु के बहले बुक खरीदो ना खरीदो पर तमने जे फ्री लेक्चर मड़े छे एतो मरताज रेशे एने तमने एंज़ाय करी शको छो तो आजना लेक्चे नि अनदर जाहे विवस्ता अने सुले सांती जाडावा मााते कया-कया हुकम हो करवा मा हवे छे एने बात करवा माहते खार आजी चेप्टर शे एने में चार तबक का नी अंदर चार पार्ट्स नी अंदर डिवाइड करेलो शे पहला पार्ट्स नी अंदर आपड़े गेर काई देशन मंडरी ने लगती कलम हो जोईशू जे कलम नंबर 139 ती 132 सुधी बाद करवा मा आवेशे बिजा तबक का नी अंदर जाहेर मा 139 ती 133 सुधी बाद करवा मा आवेशे तरीजा नी अंदर बईनो अंदेशो होई तेवा संभवित प्रसंगों नी बाद करवा जे मा करफियू नी बाद करवा जे कलम नंबर 144 सुधी बाद करिसोय तो चालो आपंडे वन बाई वन एक एक जे तबक का चे एनने आपणे बनिये आन ये ये लगती जी कलम हो छे एनी आपणे वाद करिए काbell करी नीबा जे गेर काईटेशन मंदर ही जे कलम नंबर 139 ती 122 शुधी बाद करवा मा आवेशे अब गेर काईदेशन मंदड़ी नी कलम हो चलावे ए पेला हो थोड़ू गेर काईदेशन मंदड़ी विशे केवा मागे से तमने खबर से के IPC नी अंदर आपने गेर काईदेशन मंदड़ी नी बात करी है थी गेर काईदेशन मंडड़ी नी व्याख्या कई कावी अथी के 5 के 5 ती वधारे व्यक्ती कोई एवी जग्या जा प्रवेश करो न जुए त्या गुनाहित प्रवेश कर से त्या जे काम चालतू हो से एने अटकाव से त्याना जे कॉंट्राक्टर हो से त्याना कोई व्यक्ती ह अधिया जी काम करवा मां हावे छे एक रोड चे एने ब्लोक करी नाक से जिती बहानों एक जग्या इती बीजी जग्या इनना जई सके तो अधिया जी काम करवा मां हावे छे ए खेवा इनकी 11 क्या इदिशन मंडडी नु काम चे ए कई हिमसकत प्रवडूती नहीं करे। कलम नंबर 139 सेहूं गेवावागे छे कि स्थानिक पोलिस दर्णों उप्योग करी ने गेर काईदेशन मंदरी ने विखेर वे अनि गेर काईदेशन मंदरी ना विखेर आए तो बड़ प्रयोग करसे औने धर पकड़ करसे औने आवा समय पबलिक नी मदद नी जरूर पड़े तो पबलिक नी मदद नी जरूर लई शकाए छे आनि अंदर यूख यहां मागे छे कि जे गेर काईजेशन मंडड़ी छे जे काईक अर्चन उभी करें छे तो आ मंडड़ी ने विखेरवा माटे बे जना आदेशा पी सक्षे कोड एक तो एक्टो एक्जूकुटिव मेजिस्टेट अब एक्जूकुटिव मेजिस्टेट कोई छे एमें तमने अल्रेडी चला भी दीदू छे मेजिस्टेट बले पाचर सब्दा आवे चे यहनों मतलब एवन ना थी कोई जज छे ना एक्जूकुटिव मेजिस्टेट यहलेके मामलगदार कक्षाना व्यक्ति होए जी जाहेल नामक एक बार पारवाना होई ना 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 हुकम हो करवाना होई कोईनू समस काड़वान होई कोईना नामनों वरंट काड़वान होई तो एवा बदा जी काम छे एक्जूकुटिव मेजिस्टेट करें छे लिगे उपणना लेवल ना जी मेजिस्टेट छे समस ना सेसन जच न other को है चाहा इंधा इंदर पाइचे जिकतली जरूर पड़े इतला एकजिकिटीव मैजिस्टेट लागी शखे तो एग्जुकीटुर मेजेस्ट्रेट आधिसापी सक्षे अथवा तो त्यानी जे लोकल पोलीस होए मनलगे जे एरिया मां आऊ प्रवदर्शन थतो होए गेर काजेसर मंडड़ी कारियर होए तो ए एरिया नू जे पोली स्टेशन होए तो एना इंचाज अधितकारी तरीके बे वेक्ति होए कातो पी आई होए कातो पी एसाई होए कोई मोटू एवो सहे नासे एमा जो पोली स्टेशन होए तो एमा पी आई है कोई नानू एवो सहे नाना एवा गामनी अंदर कोई पोली स्टेशन होए तो एमा पी एसाई है तो पी एसाई अथवा तो पी आई छे इए इर्या मा जे गेर काईशन मंडरी कारियर रच्छे एन्यों विखेराई जवानों आदेस आपी सके छे PSI ती निचला आधिकारी आओ आदेस आपी सकता नथी आपण आपने याद राखे शुक्त अवे ज्यारेट पर विखेराई जवानों आदेस आपे छे औने गेर काईशन मंडड़े विखेराती नथी तो आवा कंडिसन नी अंदर पोलीस अथवा तो मैजिस्टेट एकजिकुटी मैजिस्टेट आदेस आपी ने बड़ प्रवेक पर करी शके छे औने अमुक लोकों न नमबर 130 कलम नमबर 130 यहूं कह छे के ससस्तर दढ़ना सब्योंन उप्योंक करी ने गेर काईशन मंड़े ने विखेरवी यलेके समझी लोके गेर काईशन मंड़े छे ए थोडू बयानक स्वरुपदारन करे छे यलेके जहनके किसान आंदोलन चे किसान आंदोलन मां गेर यहारी हो आएछे एथा में जो ही शको चो कि आखोरो रस्तों चे ब्लोक करी ना केछे जे पोलीस थी पण हैंडल था यहान न थी तो आवा कंडिशन ने अंदर कलम नमबर 130 यहूं कहां मां गेछे के मिलेट्री नी जरूर पड़े तो मिलेट्री नी जरूरत पड़ मतलब क यहां मां गेछे के ससस्त्र दढ़ना सब्योनों उप्यों करीने पड़ गेर काईजेशन मंदरी विखेरी शकाये चे यहां लसकरी कमांड ओफिसर आवी गेर काईजेशन मंदरी ने विखेरी शक्षे यहलेके जे पड़ टुगमा यहां मां गेछे के जो पोलीस थी पड़ आ गेर कादेसर मंड़री चे एक कंट्रोल मा ना आती हुए तो आवा समय आपणे आर्मी नी मदद लई सके छे, ससस्त दढ़नी मदद लई शके छे, कलम नंबर 131 प्रमाडे कलम नंबर 131 लसकर ना अधिकारी नो हुकोँव हवे आ सुक एवा मागे छे कि जाहेर सला मती जोखम मा होई त्यारे, एक मेजिस्टेट नो संपर्क नत होतो होई त्यारे लसकर ना हुद्देदार अधिकारी आ मंड़री ने विखेरी नाखवानी कार्यवाही कर छे त्यारे एक्जिकीटिव मेजिस्टेट ने संपर्क स्याधवानों चालू राखवा मा होँ छे, जो संपर्क थाई छे तो मेजिस्टेट नी सुचना मुझाबब कार्वा मा होँ छे लेकि आ कलम यहुँग यहां मागे छे, के घ्यार काईदेशन मंडरी छे, एन्ने विखेरी वा माटे तम्हें मिलेटरी तो उतारी दीदी, पण यह मिलेटरी के जे पन आर्मी ना मानसों से, एन्ने आदेश कोन आपसे, तो आगर आपने जे बात करी हैं, 139 प्रमाने त्या आदेश आपसे एज रितना यहां मिलेटरी के लस्करी जे पन वेक्ती हो आए, एन्ने ए आदेश प्रमाने ज ए रितना ज ए गेर काईदेशन मंडरी ने विखेर वानों ट्राई करवा माँ हो से, हवे जो एक्जुकीटीव मेजिस्टेट साथे संपर्क न थतो हो आए, मिल जो एक वक्त संपर्क थाई गियो, एक्जुकीटीव मेजिस्टेट साथे, तो एक्जुकीटीव मेजिस्टेट जे रितना आदेश आपसे, जे रितना हुकम आपसे, ए जे रितना त्याना जे लस्करी जे लोको आव्या होए, आर्मी ना लोको आव्या होए, ए आज़ी आप से एक पत्थर आवे तो आर्मी वाला ने सहन ना थाए एक गोडी बारी पन करी शके छे तो यह ना थाए एना माटे यहा एक नियम राखवामा आवे चे कि आवा कोई लोकल गेर काईदेशन मंडरी चे तो यहने विखेरवा माटे आदेस कोण आप से मैजिस्टेट नेज खबर चे कि आजे गेर काईदेशन मंडरी चे एक कया आधार उपर प्रदेशन कर रही चे करके मिलेटरी वालानों काम सो यहने रोकवा यहने कोई सीचियोशन नी अबहु जाजी खबर ना होए तो एकजुकुटी त्याना जे लोकल एकजुकुटी मै मैजिस्टेट ना आधेश उपरज जे पन गेर काईदेशन मंडरी चे एने विखेरवानों हुकम करवा मा आवसे कलम नंबर 132 अधिकारी सामे फर्यान हवे एउ केवा मागे छे कि आगर जे आपड़े कलम नंबर 139 जोई 131 जोई अने 131 जोई हवे आ दर्म्यांसु करवा मा आवे समझी लोग के जे गेर काईदेशन मंडरी चे एने विखेरवा मा आवे अवे विखेरता समझी लोग के बर प्रयोग करवो पड़े और इवन कदाच लाठी चार्ज पन करवो पड़े तो आवास हमाई पोलीस चे एक कोईकने लाठी चार्ज कर से अवे आवे आव पर दोलन कारियों ना बेगू न तो पर लाठी चार्ज मां ए वच्चे सपड़ाए गए लो चे तो आव एक्तिसू कर से ए पुलिस वाडा सामू फरियाद करी नाख से कारण के एनो कोई वांक न तो ये तो जश्ट बाजु मांची पसार ततो हतो अने दोवाई गयो तो आव आवनके एने उपपर दोवाई जे रितना आदेश आपे हो चे इज रितना पुता नू कार्य करें छे ए विचारों के वाड़ा एक प्यादू छे उपपर दीवाई एसपी के एसपी लेवल ना जे कक्सा ना जे वेक्ति हो चे एक कॉंश्टेबल ने आदेश आप एक लाठी चार्ज करवानों छे तो कॉंश्टेबल तो पुता ने फरेश प्रमाने लाठी चार्ज कर से एमा बले ने पची निर्दोस आभी जाए के सपड़ाई जाए और मार वागी जाए तो एमा एने कॉंश्टेबल ने कोई बूल ना थी तो यह एउग के हो मागे छे के पर कलम नंबर 139,30 और 31 मुझब कारिये वागी ना बाग रुपे जे अधिकारी सामें फरियाद करे चेंटर सरकार अनिरा राज्य सरकार ने मंजूरी वगड़ थाए ने करो कि यह केंद्र सरकार अनले राज्य सरकार जेना पडलाप कि समझिलों कि प्रोटेस्ट चालटों है एक केंद्र सरकार विरुद चालतों है so almost multiply displays पोलिस के मिलेटरी सरकार प्रम्हाणी जो कारियो करतो है पोलीस वाड़ो तो एने छुटी जासे मतलब कि एनी फरियाद नोधासे ने परन्तु समझेलो एग्जुकिटी मेजिस्टेट लेके जेक समझेलो केंद्र सरकार के राज्ये सरकारे काईक आदेस आपयो अने एना विरूद कहिता पोलीस वाड़ाय करे लेके लाठी चार्ज आपय लोग न दी तो पर पोलीस वाड़ाय लाठी चार्ज करे छे तो आवा क आधिन आथिक उल्टू कारिया करता पकड़ायों चे तो यहाना माटे कलम नंबर 132 चे पाई ओप सो जेटली पन गेर काई देशन मंडडी नी याथी आ च्यार कलमों तमारे याद राखवाने चे आगर बदी है बिजो तबक को जाहर मा त्रासदाहे बाबत जे कलम नंबर 133 ती लई ने 113 सुधी बात करवा मावेशे कलम नंबर 133 हुगेशे के DM DM ना मतलब थाई district magistrate district magistrate कोई हो हो है छे ओल्रेडी आपने chapter नंबर तूनी अंदर जोही गया के मामलतदार कक्साना जे वेक्ती हो है जिमने आगल जता पास तता executive magistrate बना हमावेशे तो executive magistrate माँ थी कोई एक वेक्ती सु बन से DM बन से लेके district magistrate बन से अने district magistrate ना अंदर हसे आब दा executive magistrate तो DM अने SDM लेके sub-divisional magistrate के राज्य सरकारे खास संजोगों माँ अधिकार अपाले लाग कोई पर executive magistrate निचे मुझे सरतों के हुकम करी शक्षे यह हूँ के वा मागे छे district magistrate अथो sub-divisional magistrate अथो राज्य सरकार एक त्रोण बेक्ती होए जे executive magistrate ने कई पावर आपेला जे के वा संजोगों ने अंदर कई अधिकार आपेला जे के वा अधिकारों जिमके कोई रस्ता के नदी नाड़ा मा अर्चन करवानी अर्चन दूर करवानी सकता आपेली होई कोई आग लागवा नों संभव होई धड़ाको थवाणों संभव हम्वाई तेवा मकान toen नुखसान थतो अटकावई कोई कुवा के तड़ाव ना फ़रते वाड करावी कोई कुवा के कोई तड़ाव लखती हो कए बाड़ाव कोउ बाड़े गर जता अब सबर्वसे बाड़ा खरवी धना करावी अरक तण बुम वस्तो भुप गर बंुग जो गर पंप लखेला जे वस्तु हो छे कि ए टाइप नी वस्तु हो छे एमा हुकम कि आदेश कोण आपी सक्षे एग्जुकुटू मेजिस्टेट आपी सक्षे जमके वाद करें कि जुनुनी प्राण वेले कि तमारा सोसाइटी नियु अंदर कोई हड्कायू प्राण हड्कायू कुत्रू यह हड्काय कुत्रू बेत्रन जणाने करडी कायू तो आयाती सुकर्वा मां आउसे के सिंपल वस्तु छे कायाती तमारी ग्राम प्राण प्राण चाय चे के त्या गमे के नगर पाली का चे त्या कंप्लेन नो दाउसे के आओ कोई प्राणी चे या फरेशी सोसाइटी मां अने पकडवानों चे तो एनो आदिस पर एक्जुकिट्व मेजिस्टेट उपढ़ थी आपी शक्से अने ये जे जुनुनी प्राणियों चे जे पागल के हडकाया प्राणियों चे एने पूरी नाकवा माटे वेयन मुखली आप से तो आब दर जे नानी नानी वस्तु पर एक्जुकिट्व मेजिस्टेट से ए आदिसा भी सक्से हुकमों करी शक्से। कलम नमबर 136 जो ए वेक्ति एम ना करे तो एयनू परी नाम ये कि समझे लोए एक्जुकिट्व मेजिस्टेट डवारा काई जाहे नामों भार पढ़वा माँ आवे छे काई वस्तु केवा केवामा आवी छे कि खुकम बार पाडवामा आवे छे अवे ए हुकम अनुषार ए जाहे नामा अनुषार कोई वेक्ति एनू पालन नथी करतो तो सू थाए तो आई याद राग जो आपणे आई पीसी नी अंदर कलम नंबर 188 जोई गया था कि जाहे नामा नू कोई बंग कर जाहे नामा प्रमाणे कोई वेक्ति एनू अनुषार्तों न थी तो आई पीसी कलम नंबर 188 प्रमाणे एनू सजा करवामा आओ आउसे आउ कलम नंबर 134 के वामागे छे कि जो कोई वेक्ति मेजिस्टेट ना आधिस्तनू पालन ना करे आए मेजिस्टेट का या एक जी ग कर पार पाडू छे हवे कोई वेक्ति छे ए जाहे नामानों भंग करे छे रात्रे पूतानों काम कई काई काम वगर ए फटरेजे तो आउसे गई जाही नामानों भंग थर तो आवा वेक्ति ने कलम नंबर 188 प्रमाणे शजा थस है oke to आ कलम नंबर 134 के वामागे छे कलम नं थता कारियरीती औने तेनी अवग्ण्यानू परिणाम। जू कोई वेक्ती हुकमनू पालन न करे तो तेनी जंगम मिलकत औने मालने जब्त करी लेऊ औने तेनू विचान करीने एनू नुकसान नो खर्चों वर्षुल करो। हवे सिंपल वस्तू एक्जामबल दरीके वो लहिलो कि अत्यारे राज्य शरकार द्वारा आपड़ा समझीलो घांधी नगनी अंदर एक पुल बनावा मावे छे जनाथी वाहानो उपरती जही शके पुल उपरती जही शके एक ब्रीज बनावा मावे छे। हाँ कोई वेक्ति छे एक अब कोई वेक्ति जहे आउद भाज़े द्वारा पंडवानो ट्राय करें छे तो आहँकामड़ा कंडिसने यंदर चलो इस पकड़ाए घयो माव उपरती जही शके ... खेक्स अ कमाती नो थी, आपड़ा पैसा थी अबतु भनावेशे तो आवा कंडिशन येंदे समझीलो कोई सरकारी काम बनी गए। सरकारी कोई वस्तु पूल छे, लस्ता छे, कोई भी वस्तु बनी गए। अवे कोई बार्नों के कोई व्यक्ति आवीने एनने तोड़े ये छे। तो चला एनने सजा तो थाई, पड़ ए रोड तोड़े एनू जे पूल तोड़े एनने सु, फड़ी थी ये कंड्श्डॉक सरकार कर से अने आपणा पैसा बापर से ना। तो अईया एक एहो नियम राखवा मावे छे के एनने जे सजा करवानी छे एतो सजा कर से, पण जे एनने नुक्सान करूँ छे, पूल तोड़े रस्तो तोड़े तो एनी बरपाई पं एना जोड़े थी करा हमावसे, तो यह हूँ कि दूछे के एनी जे जंगम मिलकत हो, जंगम मिलकत में एना गरे सोनु, चान्दी के पईसा होई, अथवा तो कोई एना गरे थी माल मढ़ी आवे, तो ए जप्त करी ने एनू वेचान करी ने ए जे नुक ब्रेकर लएने ए रोर तोड़ू छो, तो रोर तो तोड़ी ना खे मैं, समझेलों अर्दो रोर थायो, अर्दो तोड़ी पर नाके हो, हवे पोलिस आवी गए मने पकड़ी गए, चलो मने सजा थाई गे में जे काम करियो तो, पने जे रोर तुटो एनू सून, ओके एनी ब बरपाई कोण कर से, तो ए बरपाई पन मारा जोडे थी वसूल करवा मां आवसे, मारी जंगम विलकतने वेकी ने, कोई मारा जोडे माल होई, सोनू चान्दी, एने वेची ने, एनी बरपाई करवा मां आवसे, आव कलम नंबर 141 के वामागे शे, मुष्ट आई एमपी कलम नंबर 145 जेनी अंदर करवियू ने बाद करी छे, जे अत्यारे चालू छे, जेमके रात्री करवियू छे, ओके लोगडाउन छे, ए पड़ वन टाइप अप करवियू छे, तो कलम नंबर 142 के शे, के त्रास दायक बाबत के बईनों अंदेसों प्रशन के, DM, DM न मतलत कलम अंतर्गत, करवियू नों आदेस आप पमावे छे, तो कलम नंबर 142 करवियू नों आदेस कौन आपी सके छे, तो DM यलेके डिस्टिक मैजिस्टेट, SDM यलेके सब डिविजनल मैजिस्टेट, अथवा तो पावर अपाएला एक्जुकुटिव मैजिस्टेट, फरीथी मढ़े लिए छे, एक्जाम्बल तरीके कोई DM चे, डिस्टिक मैजिस्टेट चे, एक गेर हाजर छे, अथवाज हैंने समझीलो कोरू ना थेगियो छे, ए आदेस आपी सके हो नथी, ए हालत मन नथी, तो डिस्टिक मैजिस्टेट जे एक्जुकुटिव मैजिस्टेट ने कर्फियू लगावा माटे, मतलब के पावर एने मढ़े लेशे, तो कलम नंबर एक्जुकुटिव मैजिस्टेट जरूर लागे तेम हुकम करी सकसे, कर्फियू एटले सिंपल वस्तू छे, अमुक कल्लाक सुधी बार निकरू नहीं, जो तमने यह नीचे एक्जेम्पल सरकार्ग वारा जाये नामू बार पार्वामा आवेक बै रात्री ना दस्ती सवार ना चार वागे सुधी कोई यह बार निकरू नहीं, आने रात्री कर्फियू अपड़े कही शुँ, तो आओ पोई आधिस आपी देख बै आटला थी आटला टायम सुधी कोई यह बार नि तो एवी जग्याए पर कर्फियू लगाई ने कई दे चार वेक्ति थी वदारे वेक्ति यह बेगा न थाओ, एक विस्ताना लोकों यह बिजा विस्तार मान आ जाओ, जमके जमत्री लोके हिंदू अने मुस्लिम, यह बनने जगरे आचे कोई विस्तानी अंदर, तो आधिस अधिस आभी शक्षे, जो कोई हुकम न समय गाडो जे हुकम करवा माहावे छे जे कर्फियू लगावा माहावे छे आनों समय गाडो बे महिना नो रहेछे, पर जरूर जलाये तो आधिस आपे दिदू पई रातरी कर्फियू छे, रात्रे समझे लों 10-6 कोई बान पर तम यह उपको यादेश जोयो है कि रात्री करफ्यु आजय पूर्ण अथाए ची ना कारेकि आनि एक वेलेडिटी होय कर चेए सरकार चे fatid बाहर पादेश बाए चे। मैक्सिम्मम बेह महिना नि न होए बेह महिना पचे फार्द सरकार ने फारिती जाय नाम पादेश पा रहों करवा माहीं चेक करफियू न कि ये पण तो एनों समय गानों कि लो रही से देमेशए और जुू एने लंबावान जरूर लागे चे तो एनों चो महीना नों कर आदेश अपी शक्काई न अगर वाद करें स्थावर मिलकत ने लहने तक्राष जे कलम नंबर एक्सो पिस्तालिस्ती 148 सुधी वाद करवा मावे शे। कलम नमबर 145 सेगु कहे छे के जमिन औने पाणी ना मालिक ना पुरावा। वेर इंपोर्टन छे एक्जांबल तरीके वाद करे के आपड़ा मगनबाई औने आपड़ा छगनबाई। अने छगनबाई नू छे खेत्र शे ए आजू-बाजू छे मतलब के आर इतना अगया मगनबाई नू खेतर शे के आपड़ा बन्ने वज्या वाड़ो चे एक्चुलिएक खोटी इसे वाड़ो चे ने ए आ रितना हव जो हए। येके तारा खेतर माती पुण अमुग जमीन मारी इचे. आउ गेचे. छगन बाय ऐम केचे कि ना ना ये भी बोडर ना थी बोडर आवी इचे. येलेके तारा खेतर माती मारे हिस्सों लेवानों निखडे चे. तो आर इतना बन्ने जडा जगडे चे. मगन बाय पुण और मिर्ण भुंत describing what łें जंदयर खिभूस से से रा काख़दे जमिन ना काख़दे लेत बाहि कि मैं storing गार से 10 माय fi खुजय अर इतना केव합 है… इतना क मह जेता पोई वहालत। एक्पछ से पॉलिष अधिकारी ना रिपोर्ट उपड़ थी… के अन्य एग्जुकिटीव मेजिस्टेट एउँ जणाए के जमिन के पाणे अंगे तकरार थाई छे अत्वा तो संभव उचे वेक्ती पाणे के जमिन ने लईने जगडे छे तो आवा कंडिशन नी अंदर बनने पक्सकारों पासे थी तेनी माली की अंगे ना पूरावा मां जो भी खे तो पोलीश अतिकारी समझे लो के यह चगन भाए छे ए पोलीश टेशन मा जता रहां त्या पी आई अतिकारी बेठेला छे पोलीश इंसपेक्टर बेठेला छे यह केश ने जो है छे मगन कहे खे कही अ चगन ने मारी जमीन हड़ पी लिदी छे चगन समक जाए छे अधालत नी अधर जाए छे तो आवा कंडिशन नी अधर अधालत मन एमना जोड़े पुरावा मागी सके छे कि तमे एना मालिक छो तो एना पुरावा हाजर करो चगन ने एन के छे कि तु एना मालिक छे तो तु पुरावा हाजर कर तो बन्ने ने पुरावा कई शके चे कलम नंबर 145 प्रमाण। कलम नंबर 146 हुखे चे आपन इंपोडन छे कि तक्रारी मिलकत जबती लेवा अने रिशिवन निम्मा माटे। हवे यह हूँ कि हम अगीसी पहला वांची लिए पचे हूँ समझाऊचू जयारे तक्राल चालती मिलकत ने पुरावानी खातरी ना थाए। त्यारे विवादीत मिलकत मैजिस्टेट जबत गरी लेशे अने पोती निमाईला कोई वेक्ती तेनी संबार राख से अने विवाद सुरत्ता मालिक ने सूपरत करवामा हुशे wollen अएकजम्बल तरीके वाद करेंए कि मगन और छगन छे एक जमीन माते लड़ी रहा चे आएक जमीन obras ogni मगन पूरावाद अमें लेता हो अवे लेता हो अब भर के लेता कर्णैे ऊबだ पूरावा लेटा हो अब भाई inner चेता जरा मेजीश्टेट मेशन्याराव क्या प्रमी मेशनामी जब्त करी लेसे आपली वार्ता नहीं थी सामड़ी के बेग भिलारी लर्ती होए यहां वांदरूफ हाई जाए तो कई के भी बात चे तो मैजिस्टेट शू कर से कि जे पड़ डिस्पुटेड जमीन छे एने पोते जब्त करी लेसे औने एक रिशीवर निमिलेसे रिशीवर अने एने सु के हमावे एने रिशीवर के हमावे सु के हमावे रिशीवर तो अईया एउन नहीं के सरकार ए जमीन ने लईज लेसे एने खाली थोड़ा टाइम माटे जब्त करी लेसे पछी ए वदारे डिपमा चकाश नी कर से कि इन मिलकत एक्चुली कोने जे अने फाइनल एने जे नेना इसे सुना भी जे मलब के फाइनल जे पांट चकाश नी करता है एकज बरती ओविजली कोई जमीन छे तो एनो मालिक एकज होई शके ओके कोई बिजा ना पूरा वाँ चे कोई ना खोटा हुए अस्वाज कोई ना पैला ना हुए जे अत्यारे समझेलो ना ब एक जा सुधी एई एक फुरावां मत्म ईए पुरावा चकाश सब्सके कोई स्थ शेअगा और만 ब्रता है तो जो आने जबतल आ करता है एक पांचीहापी दाव मारा आख चब्रता है फार्मhrlichοιक खबर मत्मद्होंरे खवायु करवामा आवेशे जारेपन मालिक योग्यों मालिक खबर पड़े तो एने पाची सुपरत करवामा आवसे पायोग सो एक सरस्मजानू चेप्टर छे ओके के चेप्टर नंबर 10 जेनी अंदर जाहेर वेवस्ता आने सुले सांती जाडवा बाबग अने एने लगता जे हुकमों करवामा आवेशे एनी बाद करवामा आवेशे आजे आपने बाद करीशे प्रक्रन नंबर 11 जेनी अंदर छे गुलो अटकावा माटे पोलिस ना पगला जे कलम नंबर 119 ती 153 सुधी बाद करवामा आवेशे अवे आज एक कलम हो छे पार्चज कलम हो छे नानू यू बहुन नॉर्मल प्राइट छे, तमारी जो खरीदी होए तो खरीदी सको छो, बाकी आपड़ा जे फ्री लेक्चर छे एन्हें एंजोई करी शको छो डिस्क्रिप्चन नी अंदर लिंक आपे ली छे, साथे साथे डेमो लिंक पन आपे ली छे तो तमें डेमो बुक जो या पची जो इच्छा थाए तो पर्चेस करी सको छो, बाकी आपड़ा जे फ्री लेक्चर छे यूटूब नी अंदर ये तमें एंजोई करी शको छो ऑके, आच एपड़ा नी अंदर पांच कलमो छे, आपांच कलमो मा कई जग्याएं पोलिस ने कटली सत्ता मड़े छे एनी बात करवा मा आवेसे अत्वा तो पोलिस ने कई फरज मा आवे से, कई बाबतों इमने ध्यान मा लेवी जो ये एनी पड़ वाद तमने आज एप्टर मा जोवा मर से सवथी पहला वाद करे कलम नंबर एक सो ने उगण पचास 112 पचास मैं एव किदू छे के गुणो अटकावानी दाखल गिरी, दरेक पोलीस अधिकारी गुणो अटकावा माटे दाखल गिरी करीशकसे अने पोता ने पूरी सकती थी गुणो अटकाव से हवे आ सू क्यों मागेशे ध्यांती समझत एक्जाम्पल तरिके के पोलिस छे ए रस्ता उपर जही रहए छे अने रस्ता उपर जहे छे ने बाजु माँँ बे जणा जगडे छे तो पोलिस ने एवू नहीं करवानों के भाई ए जगर्ता हो जगर्वा जो पोलीस टेशन मा ब्यमाती एक जड़ों फरियात करचे एना पची आपड़े आगर कारियावाही करचू तो एउन नहीं जो पोलीस ना नज़र ना सामे कई पर गुनो थाए चे एकस वाई जेड तो पोलीस एनी अंदर दखल गिरी करी शके चे समझी लोगे कोई बेह जणा रस्ता ओपर जगयारता होए तो पोलीस ने अधीकार मड़े चे के ए बन्ने वच्चे सू विवाद चे एने सामबड़े औने एने सौल करवानो ट्राए करे कारा के अमुग केस केया चे के पोलीस टिशन ने अंदर लेजवाना इटला जरूर पर न थी होता अमुग वस्तो त्याने त्या सोल थे जा एवी बाबत होए चे तो पोलीस चे ए दरेख बाबत नी अंदर दखल गिरी करी शके चे कोई एने एम ना के बई तू सु करवा दखल गिरी करे चे ओके तारी तो जुझे फरियात था ये ना पची तू दखल गिरी करे चे ना एव न थी तो कलम नमबर 119 पच्या से हुगे चे के दरेख पोलीस अधिकारी गुनो अटकावा माटे दखल गिरी करी शक्से औने पोता नी पूरी सक्ति थी गुनो अटकावा नो ट्राइगर चे कलम नमबर 149 150 केछे के सत्ता दरालता अधिकारी ने जान आनी अंदर पेला वांची लिये एना बचियू समझाओ छू कोई पोलीस अधिकारी कोई कोगनिजेबल प्रकार नो गुनो थवानी योजनानी माहिती मड़े छे तो ते अधिकारी गुनो अटकावानी सत्ता होए एने जान कर से एक्जांपल तरीके वाद करे कि आपणा गुजरात नी अंदर गुजरात पोलीस छे आ गुजरात पोलीस ने एउँ जान थाए छे कि मुंबई नी अंदर आ जग्याए बोहम ब्लाश थवानों छे अबे ओविजली आ गुजरात पोली छे गुजरात ने आना जोड़े कई लेवा देवा ना होए आमतो पर यह एवी वस्तु केवा मागे छे कि बले तमे आ नी अंदर संकड़ाएला न थी तमारा एरियामा न थी पड़ जे एरियान मा ए बोहम ब्लाश थवानों छे, जे गुणो थवानों छे तो बले तमारा एरियामा न आ वहए पड़ ए एरियान जे इंचाज अधिकारी होए एने तमे जान करो आ तमी तमारी फरस नी अंदर आवे छे, सत्ता नी अंदर आवे छे तो याद राग जो कि समझीलो कि मुंबई नी अंदर बोहम बलास थवानों छे, आनी जाणकारी मने गुजरात नी अंदर मड़ी, आनी हो ये पुलिस वाणों छो, तो मारी फरज माँ शे कि मुंबई नी अंदर जे पुलिस अधिकारी चे एने वुँ जान करू कि ये जग्य अधिकारी ने गुणो अटकावानी सकता होए, एना जुणे सकता न थी, कि बहिए गुजरात माथी मुंबई जाए और मुंबई जी ने गुणो अटकावे, ना, त्याना लोकल पुलिस चे एने तमें इन्फर्म करो, एने तमें जान करो, कलम नंबर 150 मुजब, कलम नंबर 151, विना वरांटे दड़ पकड, कोई पोलिस अधिकारी गुणो बंतो अटकावा, पोलिस अधिकारी वगर वरांटे दड़ पकड करी शके छे, सिंपल वस्तु छे, पोलिस अधिकार गुरुव एनों मतलब सु थाए, कोगनिजिबल ओफेंस, तो कोगनिजिबल ओफेंस पोलिस ने सत्ता मड़े ली छे, कि वगर वरांटे ए वेक्ति ने ए आरोपी नी धड़ पकड करी शके छे, एक्जाम्बल तरीके आपड़ा जेठालाल बाई छे, एमने अईयर नू खून करियो, तो आवा कंडिशन नी अंदर पोलिस ने सत्ता मड़े छे, कि ए जेठालाल पकड़ी सके छे, एना माटे मेजी स्टेट नी परवांगी नी जरूर न थी, कि वरांटी जरूर पन न थी, ए डायरेक्ट जसे आने पोलिस जे अपरादी छे, एने गिरपतार करी शके, कया गुना नी वार्थ थाई छे, पोलिस अधिकार गुना एलेके एक पौनिजिबल ओफेंस नी बात थाई छे, कलम नंबर 152, जाहेर मिलकत नो नुकसान थतु अटकावू, आपण वेरी इंपोटन छे, जारेक पोतानी नजर सामे, जाहेर मिलकत ने नुकसान थतु होई त्यारे, ते नुकसान थतु अटकावा माटे पोलिस अधिकारी दखल गिरी करी शके सिम्पल वस्थू छे के पोलिस रसता उपर त्याही रव छे, कोई वेरी बाजू में बनेलो कोई सरकारी पोल चेह, यह ने नुकसान थतु नो ट्राई करेंठे अध्मार्टों समझेलो कोई सरकारी दिवाल चे एने तोड़े चे अध्मार्टों कोई रोड बनेलो चे एने तोड़वानों ट्राइ करे चे तो अईया पोलिस नी फरज मा आवे चे के ए उबार है अने ये व्यक्ति ने पुछेक भाई तु रोड केम तोड़े चे आप पु पुछेक पुछेक भाई ये तोड़ू होए तो तोड़े कोई फरियात नती करी तो हो मारू काम मतलब के आगर ये पुछूने ना पुछने यहा सत्ता मड़े लेचे और ये पुछूवाँ पर जो ये दखल गीरी करवी पर जो ये कारे के जया जाहर जग्यानों नुक्सा थतु होए त्या एमनी पेली फर जावे छे तो ज्या पोतानी नजर सामें कोई जाहेर मिलकतने नुक्सान थतु होई त्यारे नुक्सान थतु अटकावा माटे कोई पर पोलिस अधिकारी एनी अंदर दखल गेरी करी शके छे कलम नंबर 153 वगर वरांटे प्रवेश करो जे जग्या एक खोटा तोलमापना साधनो खोटा होवा नी संबाव ना होए त्या पोलिस इंचाज अधिकारी वगर वरांटे प्रवेश करी ने एना साधनो छे एक अबजे करी शके छे तो कलम नंबर 153 वगर वरांटे कोई जग्या नी अंदर प्रवेश करो हवे सिंपल वस्तू के पोलिस ने कोई इंफोर्मिशन मड़े चे कि आ जग्या है खोटा साधनो अथवा तो खोटी चलनी नोटो एनो काई दंदो थाई चे अथवा तो अईयाग बने चे तो आवा कंडिशन यंदर पोलिस वरांट नी रा नहीं जोए कारण के जो वरांट नी रा जोए तो इजे अपरादी चे ये बागी जाए और येमना जे सबूतों चे जे मसीनों चे एकदा संताडी पड़े तो आवा कंडिशन यंदर पोलिस ने सत्ता मड़े ले चे कि प्रविश करी शके छे, हाँ, कोई एवो अमुक असे, जे क्या है के नॉन कॉपनिजिबल ओफेस, जेनी अंदर तपास करवा माटे ए सर्च वरण जरूरी छे, तो ए अमुक कंडिशन छे, पर जो आवी कोई कंडिशन है, जेमके चलनी नोटो नी छे, पची कोई तोल मापना साधरो खोटा बने छे, एवी तरत जानकारी मडे अने एमने एवो लागे छे, कि जो हूँ अत्यारे नई जो तपास करवा माटे, तो कदाच ए वस्तू, मतलब कि ए जे लोकों छे, बागी छे, अधोधो जे सबूतों छे, कदाच मिटा भी दे छे, तो एवी पोलिस ने थ चेप्टर छे, जेनी अंदर पोलिस ना पगला, पोलिस नी सत्ता, पोलिस नी फरजनी बाद करी छे, फटा अपर रिवाइज करी दो, कलम नंबर 149, गुनो अटकावा नी दखल गिरी, पोलिस नी सामे कई पन गुनो थचे, तो एनने अटकावा माटे नो ट्राई कर से, प एक गुनो थवानी एनने जानकारी मणे छे, तो ए एरिया ना जे पोलिस इंचा जदिकारी छे, एमने जान कर वी जोई है, 151 विना वरणे दड़ पकड, पोलिस अधिकार गुनो एलेके कॉम्नीजिबल ओफेंस नी अंदर पोलिस अधिकारी वगर वरणे अपरादी नी द कड़ी सके छे, कलम नंबर 153 वगर वरणे प्रवेश करो, पोलिस अधिकारी ने एवी कोई जानकारी मणे छे, कि अईया कोई खोटा तोलमा अपना साधानों चलनी नोटों के एवी बस्तु थाई छे, तो एवी जग्या वरण वगर वरणे प्रवेश करी सके छे, कोई अम कंडिशन नी अंदर, तो आ कलम नंबर 153 के छे, तायोप सो आच एक्टर तमने नानु यू चेप्रड छे, ख्याल आवी गए गए छे, आजे आपने बात करी सो प्रक्रा नंबर 13, जेनी अंदर तपास अने इंसाफी कार्य वाहे मां फोस्बदारी कोट ने सत्ता अने कार् मोने समझावानों ट्राइ करो छे, टाइपिंग पर मारा द्वाराज करवा मा आवी छे, आए बुक छे तमने फिजिकली नहीं मने पर इमेल ना माध्यम्ती तमने मरी जासे, इबुक नी प्राइज आईपीसे नी 65 रूपिस राकी छे, CRPC नी 29 रूपिस राकी छे, आप बं पेज गमें, ना गमें, पंचेस करवी होए, ना करवी होए, तमारा उपर छे, तमने आई या फ्री लेक्चर तमने मर से, CRPC ना होए, IPC ना होए, के एविडेस एक्ट ना होए, तमने आपनी चैनल माँ टोटली आखिया को सब्जेक्ट, आखिया को जे कोर्स चे ये अब दोट थाई छे, तो ए गुनानी इंसाफी कार्यवाही कई जग्याय चलावी, एक्जामपल तरीके बाद करेके बहु है, मारू गाम पेथापूर छे, आवे आ पेथापूर नी अंदर कोई गुनोधाए छे, तो आ गुनानी जे इंसाफी कार्यवाही से, ये नियाईक प्रक्रिया चे ये कई जग्याएं चलावी घांधी नगर मा चलावी अमदावद मा चलावी मैसाणामा चलावी कई जग्याएं चलावी तो आजनुचे जप्टर चे ए एना विसे चे तो कलम नंबर 1203 एक तपास अने इंसाफी कार्यवाही नू सामाने स्थर तो दरेक गुन अने इन्साफी कार्यवाई जेनी स्थानिक हुकुमत मा गुनो थयो होए ते अदालत नी अंदर चलावामा आवसे एक्जाम्पल तरीके वाद करें कि आपड़ा जेठालाल बाई चे ये मुंबई रहे चे क्या रहे चे मुंबई समझेलो के अईयर बाई चे ये आपड़ा तमिल नाडू रहे चे क्या रहे चे तमिल नाडू जेठालाल बाई मुंबई थी आवे चे तमिल नाडू थी कोण आवे चे आपड़ा अईयर बाई आवे चे बन्ने जणा क्या गया चे गुजरात फरवा माटे आवे चे गुजरात नी अंदर समझी लो कि आपड़ा गांधी नगमी अंदर जेठा लाले आईयनू खुन करी नाकियो तो यह गुणो क्या बनेऊ तो गुणो गुजरात मा बनेऊ बले गुणेगार यहले के आरोपी मुंबई रहतो आई अनि जे व्यक्ति मरी गयो चे तमिल नाडू रहतो आई पर गुणो जे जग्याई बने चे एनि इंसाफी कार्यवाही यह जग्याई थसे तो आपन आपने इंपोर्टन चे याद राग जो कि आनी जे कारियवाही चे जे आग गुनों बने चे त्या थसे गुजरात ना गांधी नगर नी अंदर बने चे तो गांधी नगर जे स्थानी खदनी जे अदालत नी स्थानी खदनी अंदर आउतो अशे ये अदालत मा गुनों डाकल थासे अने कारियवाही पन आज जे आरोपी चे अने कारियवाही पन आपड़ा गांधी नगर नी अंदरत थासे तो यहू कौन कैचे कलम नंबर 100 सित्यों थे यहू के अमा गेचे के गुनेगार गम में तेया रहतो है जे जग्याए गुनों थासे ये जग्याए एने इंसाफी कारियवाही थासे कलम नंबर 101 थे गुनानु orton एक करता वदारे होई तो एक्जाम्पल तरीके जारे कोई एक गुनो अंसत हो एक स्थानिक विस्तार मा अने अंसत हो बिजा स्थानिक विस्तार मा थयो होई त्यारे अथवा तो गुनो चालू रहतो होई एक करता वदारे स्थानिक विस्तार मा करवानो चालू रहे लो होई त्यारे अथ्वा तो जुदा जुदा स्थानिक विस्तार मा करेला अनेक कारियों मड़ी ने गुनों बनतों होई तो आवा स्थानिक विस्तारों पईकी गम्वेते एक विस्तार मा एनी अदालत नी अंदर इंसाफी कारियवाई करवा मा होसे सिंपल हुँ तमने साधी पासामा समझाई दो कि कलम लुमेर 138 रहुगे छे कि जारे एक वेकती एक करता वदारी जग्यामा गुनोगरे छे तो कई स्थानी कदालत मा एनू इंसाफी कार्यवाई करवी एक्साउम्बल दरीके वदा करे कि एक चोर चे आ चोरे गांदी नगर नगर एक गरनी अंदर चोरी करे और चोरी करे एक गरनी अन्दर चोरी करे लुद given सित्या थी बस पकड़ी ने मैसान आवियो अने कोईक कुल्वा करियो नाखे चर नाखे चर तो मेरे इक चर न करियोō liegt जमके गर नी अंदर चोरी कर्वानों tai गांदी नगरम कर्यों महईसाना ने अंदर भिजी गाडी चोरी पाटन ने अंदर कोईक़नों समझेलों के एक्सेडन करी नाकिई और बणास काटा ने अंदर कोईकनों अफरन करिढ तो हाँ वेक्ति पकड़ाए गयो तो एनि इंसाफी कार्यवाई क्या करवी? जया उन्राग जो कलन नंबर 118 कहेछे कि जो आवी कोई कंडिसन बने छे तो आजे 4 जग्या लखी एमाती कोईपन एक जग्या है एनि इंसाफी कार्यवाई चलावी शकाये छे तो simple रस्तों झिसम चेशें समझे लो के ऐती घुजरात ने अंदर कोई गुणों करी ने एक वेक्ति महाराष्ट्र मा भागी जाएँ चे महाराष्ट मा भीजो गुणों करेचे है इन पचिर उआज गोभा भागी जाएँ चे तो आर उतना एक करदा वदार दुला करेंचे तो कोई पड जे बगा गुणात है चे एमाती कोई पड एक जग्याए एनि इंसाफी कारिया वाही चलावी शकाए चे आ कलम नमबर 188 काये चे आगर बात करे कलम नमबर 179 एक एचे के प्लानीन छे एक जग्ये थाई होई अने इनू परी नाम बीजी जग्ये आवी होई तो आवा कंडिशन येंद शू करो तो आ कलम मुझाब जारे जेनी स्थाने खुकूमत मा आउ कसुप बनी होई अत्वा तो परी नाम आवी होई ते अधालत मा तेनी तपास औने इंसाफी कारेवाही करी शका छे एक्जाम्बल तरीके आईया आपड़ा देखाई छे के आपड़ा जेठालाल बाई छे चंपक चाचा छे बागा छे अने नटुगाखा छे आ चार जनाये बैंक लुंटवानू प्ला परी नाम चे जे गुणों थायो छे मुंबई नी अंदन तो आवा कंडिसन नी अंदर कई जग्याई आनि इंसाफी कार्यवाही करवी तो याद रगजो जहा प्लानिंग अथ्वातों गुणों आप बन्ने माथी कोई पन एक जग्याई थाई शके छे एक्जाम्बल तरीक बाद करें कि अईया प्लानिंग करियो और अईया नी लोकल पोलिस ने खबर पड़ी गए कि गुजरात नी अंदर आ चैर वेक्तियों मुंबई मा एक ब्यांक आबेली चे एनी चोरी करवानों कावत्रू घड़ियो छे तो अईया जो समझीलों पकड़ाई जाये चे चोरी कर जानि या गुजडात नी अंदर पकड़इ जायेचे तो एमनी इंसाफी करेवाई गुजडात ना करेवा जाये चे या फकल ब्लाणीन एक जगए परिणाम बीजी जगए आवी होय तो आवी समय तो तो इसा सतना स zuρά आ wit फो regardी कोजगिया ँदा शे घ्या टे जगे करवा हम आवसे कलम नंबर 183 जे प्रवास के सफर दर्म्यान कोई व्यक्ति के वस्ती जेनी स्थाने खुकोमत मां होई के पसार थाई रही होई ते अदालत गुना अंगेनी तपास अने इंसाफी कार्यवाई तसे सिंपल ओस्तों चे आवसे अथा कलम थोड़ी समझ वाजे वीचे द्यानती समझ जो हवी समझी लोगके एक ट्रेन चे अपड़ा गांधी नगर थी लएने अमधावाद थी लएने समझी लोग पाटण थी लएने बनाज काटा अने बनाज काटा थी पच्छि राजस्तान जत लेवाने चे, आ ऐक ट्रेंट चे, हवे आ ट्रेंट नी अंदर गणा मदा पैसंज औरो बेठेलाच ये, हवे त्यामा थी एक पैसंज जनने खबर पड़ेशे, एक ट्रेंट चे गांदी नगर थी उपडी और रस्ता मां पाटन आवियों, और पाटन मां एक जननने खबर पाटन मा थायू, बनास काटा मा थासे, कि मतलब थायू के एक कोई ने खबर अग न थे, ज़स्ट कोईकने पाटन नी अंदर, ओके पाटन नी अंदर ए लास मड़ी आवे, तो आवा कंडिशन नी अंदर एनी इंसाफी कारिवाई क्या करवी, कारांके सफड चे आए, पाटन नी अंदर ए लास मड़ी आवे, तो पाटन नी अंदर एनी इंसाफी कारिवाही चाल से, पछी बले ने ए गुनों अमदावाद मां के गांधी नगल मा थायो चे पाचरती खबर पड़े, पर जया सुधी आपने खबर ना हो के गुनों क्या थायो चे तो जे जग्य पड़ मा ये वस्तु खबर पड़े चे के गुनों थायो चे ए जग्या एनी इंसाफी कार्य वाही चलावा मं आवसे कि करवी ते संकास्पद होए त्यारे उच्चे नियायलाई नेर्णाय कर से एक्जांपल तरीके बाद करे कि आपने आ ट्रेन नों उदारानत लेए हवे ट्रेन छे ए अमदावाद थी पाटन पाटन थी बनास काटल जवाने शे अवे समझी लो कि आ जग्याए खबर पड़ी लेके पाटन अने अमदावाद ने वच्चे खबर पड़ी कि अई एक लास्ट छे ट्रेन ने उभी राखवा माँ अवे चे ने पाटन के अमदावाद आ बन्ने ने एक्जेट वच्चे छे तो आने इंसाफी कारे वाही पाटन कि जारे तपास अने इंसाफी कार्यवाही कया जिल्ला मा करवी इस संकास पद होए ख्याल ना आउत होए कि कया जिल्ला मा करवी कया के बंदे नी ब्डर उपर कोई गुनो थे होए तो आवी कंडिशन नी अंदर उच्चे ने आलाई हाई कोट ने नाई आपसेक भई तमे आने पाटन मा करो कातों अमदावात मा करो तो ज्यारे एक गुना नी विचारना एक करता वदू अदालत मा चालती होए त्यारे हाई कोट नक्की करसे कि कई अदालत मा एने इंसाफी कार्यवाही करवी क्लियर तो आ सिंपल छे कलम नंबर 186 कलम नंबर 100 नी सित्याशे 100 सित्याशे यहम केचे के स्थानिक हुकुमत बाहर करवामा आवेला गुनामा समस के वरंट काडवानी सत्ता प्रथम वर्गना जुडिस्यल मेजिस्टेट पासे छे आवा समय ते वेक्ती जे मेजिस्टेट नंबर 196 नी अंदर जो हिक्या था समझी लो के यहा गांधी नगर छे आगांधी नगर नी अंदर 101 चाले चे घांधी नगर नी अदर एक केस चाले चे अवे आपड़ीनादोर समस बजव लं चे मेक जेठा लाल ने बजव लतम खे एक गांदी नगर नी हदमा आवतो न थे जेठा लाल एक वोनी हदमा आवे चे तो समझी लो कि अमदावाद नी हदमा आवे चे अमदावाद रहे चे यहनु गर समझी लो कि अमदावाद नी अंदर आवे लो चे तो आवा कंडिशन नी अंदर गांदी नगर ना जे मैजिस् समस के वरण काड़वानी सकता अने आ वस्तु कौन काड़ी सकते तो प्रतम वगना जुडिश्यल मेजिस्टेट काड़ी सकते अवे प्रतम वगना जुडिश्यल मेजिस्टेट कौन छे यह आपने चेप्टर नंबर बेनी अंदर चलावेलू छे इटला माटे काउचू कि तम ना हद मा ते समस्नी बजवनी करशे कलम नंबर 188 बारत बाहार कराएला गुना आ समझवा जेवी बस्तू छे समझे लो कि आपड़ा जेठा लाल चे आ जेठा लाले युएसे नी अंदर गुणों करियो और युएसे गुणों करी ने पाचा बारत मा वे गया अवे जेठा ल जो युएसे मा पकड़ाई गया होँए तो युएसे नी निया लाई छे के एमनूज एक पीनल कोर चे ए प्रहमाणी सल जा था से पन ए गुणों करी ने पाचा बारत आवी गया चे अवे बारत मा जे जग्याए थी ए पकड़ाई जासे याद रागदू कारा कि आमने बार बारत मा तो गुणों कर्यों नथी बारत ना नागरीक छे बार गुणों कर्यों चे अने बारत नी अंदरत पकड़ाई चे पन बारत मा जे जग्याए पकड़ाई ए जग्याए गुणों कर्यों है से एउ मानी ने ए जग्याए एमनी इंसाफी कार्यवाई थासे बले ए मु पुमबै ना रहवासे जेठा लाल चे ए युएसे जाए छे, युएसे गुनो करे छे अने बारत पाचा आवी जाए छे, बारत पाचा आवी ने सिमला मनाली फरवा जता राये छे, हवे बारत सरकाने खब पहले छे कि आ रितना तमारों जे नागरीक छे ए युएसे नी सिमला नी जे अदालत छे एनी अंदर इंसा भी कारे वाई कर्वा कारमा आवसे, बले ए मुम्बै नो रहवासी महीन पड़ जे जग्याई थी बारत मां पकड़ाई जाए ए जग्याई जे अदालत लागती होए ए अदालत मां एनी इंसा भी कार्यवाही करवे तो हाए कलम नमबर 188 क्याँ चें कि जो कोई वेकती ये बारत में बाहर कोई गुनों करे होई अन्ने भारत मां अधालत जे जग्याई थी मड़ी आवे तेस ठड़े तेने कार्यवाही करवे और शे alone आउ कलम नंबर 188 काये छे ओके तो आएक छे केवाईंक एक नानु एवू चेप्टर छे जेनी अंदर एवू केवा मागे छे एक बाई जे इंसाफिक कार्यवाई करवाने छे एमां क्वाट नी सत्ता सू छे अने एमनु कार्य शेत्र सू छे तो जे गुलो थाये छे एक गु जे छे कार्यवाही सरू करता पहला जरूरी सरतो जे कलम नंबर 199 थी लईने 109 वार करवा मावी छे तो आएक चेप्टर नी जे अगत्यनी कलम हो छे ए आजना लेक्चे नी अंदर जोई शो लेक्चे शरू करे एक बिलाउं तमने कहिदो के मारा द्वारा बे बुक बनाव इक अईपीसी नी चे बिजी सीज ए आईपीसी नी फिर राइजत में स्यिक्ष्टे फायर के चे सीयाईपीसी नी जे भूग चे इए बूग छे एने पराइज में 29 रूपच station नी अंदर बनेना डेमो प्यच मली जचे डेमो प्यच जो टेमो परिच गमए तो कमे है्श सक आँ इबूक छे एलेकि तरद पर्चेस करया पची तमने इमेल ना मध्यम थी मड़ी जासे आणि कोई फिजीकल कौपी तमारा गरे आवसे नई तो आखास ध्यान राग जो आणि तमें प्रिंट कड़ावी होई तो कड़ावी शको चो बाकी आप फिजीकल भूक नहीं आवे आएक e-book छे इलेक्रोनिक बूक जेने तमें मोबायल ने अंदर वाची शको चो ओके चेप्टर सरू करे नानु यह चेप्टर छे बहुँ ओची कलम होचे वन बाई वन एके करीने समझ जे आँ चेप्टर नी सवती पहली कलम जो है कलम नंबर 100 ने ने नेवू कलम नंबर 100 पोटानोां केस् अनिय मेजिस्टरेट समख्च मोकल्वानी अरजी करे त्यारे मेजिस्टरेटे 2 ंकेस् अनिया मेजिस्टочки केस्टर कोटे नी अंदर दाखल करो जोई है सिम्पल वस्तों छे कि यह आरोपी को आचे आपणा जेठालाल बाई छे जेठालाल बाई छे M नो समझीलो कोड छे विजावर्गना मैजिस्टेट हैंडल करें छे प्रथम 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 पर्थम मैजिस्टेट और जो प्रथम प्रथम मैजिस्टेट हो ऊपर शेशन पोट नी अंदर मुक लियाको तो यहां मैजिस्टेट नी फरज बने छे कि जो कोई आरोपी अरजी करे छे कि मारो केस चे यह तमें बिजा मैजिस्टेट पासे मुखली आपो तो यहां मैजिस्टेट नी फरज बने छे कि एक केस ने बिजा मैजिस्टेट ना अंडर ए मुखली आपो अत्वा तो मेजिस्टेट बीजी कई कोण होई तो एनी अंदर पण यहां डाखल करी शके तो आयोब सो तमें समझी गया आशो कि कोई आरोपी कोई मेजिस्टेट ने अरजी करे छे कि मारो केस तमें बिजा मेजिस्टेट ने मुखली आपो कि एक मेजिस्टेट एक बिजा मेजिस्टेट ने अंदर आ मुखली सके छे जे आगड आपने जो इसु के कौना अंदर मुखलवा मा आवे छे पड़ एजो अपनाव तमें 109 ने अंदर समझीलो कि कोई पण आरोपी मेजिस्टेट ने अरजी करे कि मारो केस तमें बिजा मेजिस्टेट ने मुखली आपो तो यहां ए मेजिस्टेट ने फरज मा आउसे कि कलम नंबर 109 प्रमाडे ए मेजिस्टेट बिजा मेजिस्टेट ने एक केस मुखली आप से कलम नमबर 106 यह केल छे के राज्य विरुद्ना गुना अने गुनाहित कावत्रा माटे राज्य सरकार ने पुर्व मंजूरी पचिज फोसदारी काम चलावा मा आव से पहला वाँची लिए एना पचिवु समने समझाओ छो IPC प्रक्राण नमबर 6 तमें याद होई तो राज्य विरुद्ना गुनानी बात करिये थी अत्वा तो कलम नमबर 505 जेनी अंदर जुदा जुदा वर्गो विसे दुस्मान आवाट फेला भी वगेरे गुनानी बात करी थी तो आवा कोट एक केस चे एने तमें कोटिनी अंदर डाखल करो ए पेला राज्य सरकार ने एक पुर्वा मंजोरी लेवानी फरजमा आवे चे हवे आउ केम सिंपल बस्तो जे कारा के अईया जे गुनानी बात करी चे एक क्याक ने क्याक सरकार साथे जोडाए ला जे कारा के राज्य विरुद्ना गुनानों मतलब सु कि कोई एवो वेक्ती जे सरकार सामें लड़े सरकार उपर कोई हुमलों करे ए राज्य विरुद्ना गुनानी अंदर आवसे तो आवा कंडिसन नी अंदर एक गुनेगार नी बावना सुचे ए जाणवी जरूरी चे तो राज्यर सरकार कईक पूच परच करवा मागे छे गुनेगार नी तो एनी कारियवाई जे इंसाफी कारियवाई छे एना पेला करी शके कराई एक वकत इन्साफी कारियवाइः थाई एना पक्चे एनने जल मानाखी देवा मा हाँशे एनने सजाफडकारे देवा मा हाँशे अथत्मासी वेख्ती जोड़े कैक एवी इमपोर्मेशन अरशे अत्मा तो कई केवा डेटा आसे जे जानमा जरूरी छे राज्य सरकार ने, तो आवा कंडिसन नी अंदर सौथी पेला ज्यारे पण आवो कोई गुणो थाए छे, त्यारे ए वेक्ती नी गुणानी इंसावी कारिवाई करता पेला राज्य सरकार नी पूर्व मंजुरी लेव जरूर पड़े छे, कारण केश अंदरों अंदर दुस्मना वट कोई हो वेक्ती छे समझेलों के जे हिंदू अने मुस्लिमों बच्चे दुस्मना वट पेदा करे छे, तो कदाच आवो वेक्ती आतंकवाधी पन होई सके, बार्थी बिजा दिस माथी पन आवेलों होई सके तो आवा कंडिसन नी अंदर पन राज्ये शरकार नी पुर्वा मंजूरी लेवी जरूरी छे, कलम नमबर 177, जयारे 22 अने अन्य राज्ये सिवव को सामे फोसदारी काम चलावा माटे योग्य सरकार नी पुर्वा मंजूरी विना कोटना गुना नी विचाहना करी शकासे नई, आपन महत्वनी कलम चे एक्जांबल दरीके बात करें कि अईया कोई PI छे अवे आ पी आई उपर कोई केस करें छे कोई साम्मने वेखती छे ए पी आई उपर केस करें छे हवे PI नो गुनों चे ए डाखल करें हवे आवा कंडिसन ने अंदर एउ किदू छे कि जो PI छे तो एनी जे राज्ये सरकार अथवा तो जे पन एना उपर नो अधिकारी होई एनी पूरुव मंजूरी लो एनो केस चलाया पहला केल कारण के PI ये कई गुनों करें छे तो कदाच एनो जे आधेस चे उपर थी पन आवे होई तो एक खबर होई तो PI कदाच बे गुना होई समझेलों के DYSP के SP ए एक लाठी चार्ज करवानों आधेसा पे होई PI ने अनि PI ये लाठी चार्ज करी तो PI ए गुनेगार न थी PI ने तो उपर थी चे आधेस मड़ेलों चे ए जितना कार्य करी चे तो एना उपर कई गुनों चलावता पेला एटलिस्ट एक वकद जे पन योक्य सरकार असे जेना पन अंडर काम करतो होई ये एक वकद पूर्वा मंजूरी लाईने विचार्णा करी लेवी विजी वस्तु के यह यह यू नतिक राज्य सरक चे एने आर इतना कोई विचार्णा करी ने पचे छोड़ी मुखवामा जाओसे ना जो कईक गुनों करे लो असे, कोई पर होई, नियाया दिस होऊए अथ्वा तो कोई पर राज्ये स्वक होई, यह तो सजा मड़ से, यहू नहीं कर विचाहना करीने पचे छोड़ी मुखो आमाह हो जो, ओरिजणल मा एक गुन्यगार होसे, तो एने पर सजा करवा माह हो से, हवे यह बिजी एक कंडिशन लखे छे द्यानते समझ जो जो कोई जाहेड सेवक अत्वादो राज्य सेवक छे ए आईपीसी नी कलम ओके एक काईदानी अवग नामा स्त्रीनी आबरू लेवाना इरादे कोई घुमलो करे छे कलम नंबर 116 आईपीसी वेक्तिना खरीद वेचा पर्मिसन लेवानी जरून न थी एले कि कोई पन राज्य सेवक पछे एक कोई मामलत्दार होय के कोई कलेक्टर होय के कोई पन जो स्त्रीना विरूत गुना नी अंदर सप्ड़ायलो चे जेमके मैं एक कि दुएम स्त्रीनी आबरू लेवाना इरादे हुमलो करे वेक्तिना खरीद वेचान येलेके मानवत तर्सकरी साथे संक्रायला होय बलातकान नो केस होय एना उपर श्त्रीनी लाज लेवा माने खराब सब्दो उचारेला होय तो एवा सम्माई नी अंदर योग्य सरकार नी पनमिसन नी जरून न थी एलेके सरकार जुडे कोई पनमिसन लेवा तो आवा कंडिसन नी अंदर राज्य योग्य सरकार चे एना जुडे मंजूरी लेवा तो एना थी एक्चूली एने गुणो करयो शे के नथी करयो एने सजा आप्पा जेवी छे कि नहीं तो आउँ कलम नंबर 117 के चे बाकी स्त्रीने लगता कोई गुणा मा सक्ड़ायलो ह ये राज्य शेवक तो एना माटे पाची मंजूरी लेवानी जरूर न थी कलम नंबर 118 लगन अंगेना गुणाओ माटे फोसदारी काम चलावा बवत याद करो आईपीसी प्रक्रान नंबर 20 जेनी अंदर लगन सबंदी गुणाओनी वाद करी शे एनी अंदर येवी जे क कि तेने फरियाद करवा मा आवे अने जाहर मा कोटे नी वच्चे हाजर थवा माती मुखती शे वेरी इंपोर्टन चे समझाओ जू तमने सगीर वेक्ती सामे गुणो बने तो तेना माटे योग्य सम्मिती इतले के वाली नी सम्मती अथवा तो तेना सगा सबंदी वती याद करो आईपीसी मा इप्रक्रण अदू प्रक्रण नंबर बीस जेनी अंदर लगनसबंदी गुणाओनी बात करी छे तो लगनसबंदी गुणाओनी अंदर भोग बनेली कोई स्त्री येलेके समझीलो के कोई वेक्ती छे एनने परणवानों डौंग करियो छे कोई स्त् स्त्री छे ओल्रेडी पहला तो सद्मा मा आशे तारां के एनों पती भागी गयो छे एनना पती एने समझीलो दगो आपे छे कई पण छे एनने केवाई के गुणों मतलब के एक गुणे गार्ण छे अनने एना उपर भोग बनेली इस त्री छे ए गुणानी अंदर भोग ब स्त्री ने तमें जाहर मा लाओ और जाहर मा तमें क्वेशन पूछो तो योग्य न थी तो आवा कंडिशन नी अंदर एक केवाई के एक मुक्ती आपपा मा आवी छे कि जो कोई स्त्री जे लगना सबंदित गुणानी अंदर भोग बने छे तो एक केस नोधावा माटे नई कोई आवे तोपन चाल से एना वती कोई एना सगा सबंदि कोई भाई बहें कि कोई एना इस्त्री विच्चे सारू इच्थी कोई व्यक्ति ए एना वती एस्त्री वती केस नोधाव से तो चाल से ओके तो केस नोधावा माटे एक मुक्ती मडी चे ए भोग बननारी स्त्री न अन्दर बात करवा माँ आवी चे गरेलु हिंसा, गरेलु हिंसा युले सू पती अठवा तो एमना सगादवारा, A3 ने आपपा मा उतो त्रास, जैने गरेलु हिंसा के माँ आवे चे ? याद राग जो अहीया दौरी देतनी बात न थी, मतलब के कईक गरेलू हिन्षा थाय अने एना कारणै एस्त्री मरी जाये छे तो एना पचित दोरी देत आवे दोरी देतनी आपड़े कलम जोह यह थी एक गुणो लागो पड़े अईया एनी बात न थे अईया गरेलू हिंशा थाये चे लेके पती अने इना सगा सबंधियो द्वारा इस त्रीव पर त्रास गुजारवामा आवे चे अने आवा कंडिशनी अंदर ध्यांती समझो आ कलम चे सुक्या हमागे चे आहेटर सिक्सा ने पातर बन्तो होय तेवी हकीकतो पोलिस रिपोट के गुना मा नारास्तायली व्यक्ति अथवातो तैने ना पिता माता भाई बहेन अथवातो तैने ना सगा सबंधियो आवा प्रकारिनी फरिया नोदावी शके अने कारियवाई करी शके हवे ध्यानती समझ्जवा कलम्जू केछे एक्जांपल करी के एक स्त्री चे आस्त्री लगन थाया सास्रे गई सास्रे गईा पची एना पती अने एना सगा सबंद्यों चे एमना उपड त्रास गुजारे चे हवे त्रास गुजारे छे अवे पड़ एस त्री एकली सारी होय छे कि ए पोता ना पती अने सगा संबंधियों विरूद केस नोदावती न थी परंतु ए पत्नी ना पीर वाड़ा पीर वाड़ा यहले चे नी पीर वाड़ा ने खबर पड़े छे कि मारी दिक्री उपर आर इतना सासरी मा आर इतना त्रास गुजरवा मा आवे छे तो पियर पक्स वाडा पन एस्त्री वती पोली स्टेशन ये अंदर के मैजिस्ट्रे समक्स केस नौधा भी शगे जे आउ कलम नंबर एक सो ने अठाणों के जे मतलब के बले एस्त्री जाते फरियाद ना करे पड़ एना वती एमना ममी पपा पीयर वाडा पन केस नौधा भी शगे चे के मारी छोकरी लगनकरी ने सासरे गई चे अने सासरी पक्समा एने बहुत रास आप्पा मा आवे चे पती अने सगा सबंध्य द्वारा तो कलम नंबर 198 पर वेरी इंपोर्डांचे फरिती रिपीट करीश के आईपीसी कलम नंबर 498 ये मुझब गरिलू इंसा जेमा पती अने ना सगा सबंध्य द्वारा त्रास आप्पानी वाद थाए चे हेटन सिक्सा पात्र बंतो होल तेवी हकीकतो ना पोलिस रिपोट उपर थीके गुणा नी नाराजगी थाहली वेक्ति ये अथवातो तेणी ना पिता, माता, भाई, बहेन अथवातो तेणी ना सगा सबंध्यो वेक्ति आवा प्रकानी फरियाद नोदावी शके चे अने का कारियवाही करी शके चे ओके तो आ कलम नंबर 191 है चे कलम नंबर 109 जेनी अंदर बद नकसी माटे नी फवसदारी कारियवाही नी बात करी चे अवे IPC मा आपड़े एक चेप्टर जोई गे आता चेप्टर नंबर 21 जेनी अंदर बद नकसी जेनो मतलब थाही चे मान हानी एनी बात करी है तो एना हेठण बनेलो कोई गुनो तो तेवा समय ते व्यक्ति पोते अथवा तो जो ए व्यक्ति हयात न होए तो तेना हीत दरावती व्यक्ति अथवा तो व्यक्ति पागल अथवा तो अडार वरस्ति नानी होए तो एना सबंदी अथवा तो कोई पण सार गेनों इछकशुक वêtकटी ये नीजे फर आर्मी अफिसरे चे वीक्रम भाई पोते जेh सहरद उपर आपड़ा देश माटे भारत देश माटे सहीदा थेई जाए जे आर्मी नी अंदर होये चे अन्य आपड़ा देश माटे ए बॉर्डर उपर लड़ता लड़ता सही थाई जाई चे अवे काल उठी ने कोई वेक्ती चे आर इतना एक पोश्टर बनावे जेनी अंदर यह लखे के विक्रम आतंगवादी चे तो आवा कंडीसन एंदर एवेक्ती हयात मानः थी जे वेक्ती नो यह प्रचार करवाव मावी चे मतलब के एक वेक्ती चे जे ना ऊपर मानहानि नो मतलब के मानहावी ब्ध नक्सी करा छे यहनी जे इज़द छे एने उच्छाडे छे ओके सरे आम आरी इतना पोस्टर बनावे एने एम के के विक्रम भाई तो आतंगवा दिया था पाकिस्तान साथे मडेला आता तो आवा कंडिशन ने अंदर सु ए व्यक्ति हयात मन अती तो केस ना थे सके थाई शटे समझीलो के विक्रम भाई नों समझीलो कोई भाई छे ओके जेनु आमचे समझीलो रमेज भाई रमेज भाई ने खबर पड़े छे कि आ अजे भाई छे ए मारो भाई जे सहीद थाज्यों शे देश माटें एना उपर किचड उसाड़े छे, एना उपर बदनक्सी करे छे, मानहानी करे छे, एनी इज़द छे ए निलाम करे छे तो रमेज भाई छे ए पोताना भाई वती, या केस नोधा भी शके छे बले ए व्यक्ति हयात मा न थी, ए विक्रम भाई छे ए मरी गया छे, पर M नी इज़द पड़ या वैल्यू राखे छे तो आवा कंडिशन ये अंदर रमेज भाई पोताना विक्रम भाई जे सही थाई गयो छे, M ना नाम उपर या फरियाग नोधा भी शके छे कोई गांडी व्यक्ति हो एंगे एना वियूत कोई मान आनी करे, कोई पागल व्यक्ति छे, रस्तामा जही रही छे, बदा येने पत्थर माडे, कई खिजावे, तो ओविजली पागल व्यक्ति ए केस करवा जवानी न थी पन्ये पागल ना सगा सबमद्यों ए पागल वति केस करी सके छे। कि आ वेक्ती सोर्म, बले थोग्य आलिक्ति अस्तिर पन्ये पर यहा है, यहार प SECO, igns frustrating, waować cagats, wa pine mog findings आडोस्पडस का वेख्तिव रहेंगें, विजापडसी ने घया तमारों छोक्रों तो चोड के बदा शोसाइटी मा बदा में कियतों पढ़ेक। मगल ना लानों छोक्रों चैने अडार वरस्ती मंनों चैने, तो अवा कंडिशन यंदर। मारा छोकरा ने चोर कहे छे, तो यह तमीं समझी सको छो के कलम नंबर 199 एउ गेव मागे छे के ए व्यक्ति पोटे लेगे मारा उपर माना नी थाई हो आई तो होतो फरियाद करी सको छो अत्वा तो ए व्यक्ति जो हयात्मा नावाई जमके यह में उदार नापी ए व्यक्ति मरी गया छे तो एना हीत दरावती कोई व्यक्ति होई ए फरियाद करी सके कोई पागल व्यक्ति होई तो एना पागल व्यक्ति ना हीत दरावती कोई व्यक्ति ए पड़ फरियाद करी सके अड़ार वरस्ती ना नियों आए तो एना पड़ सगा सबंदियों अने हीत दरावधी बेखती चे एपड फरियाग करी सके चे कलम नंबर 199 पर माणे तो एक नानू यहू चेप्टर छे जेनू नाम चे कार्यवाई सरू करता पहला जरूरी सरतो कलम नंबर 109 थी 109 आ चेप्टर ने में जेटली पर कलमों चलावी इटली खास याद राखवाने छे महत वनी शे तो आई होप सो तमने बद्दू खबर पड़ी असे जो कई कराई तो पॉरान पात्स नी अंदर डिवाईड करे लेशा प्रथम पात एनी अंदर एवा चेप्टर वर आउसे हे जेनी अंदर आपणे सियार पीसी नी समझूती जोहीत्चिप्ट पॉलिस प्रक्रियानी बाद करी छे अने त्रीजो पार्ट जेनी अंदर न्याइक प्रक्रियानी बाद करी छे हवे पार्ट नंबर वन अने टू आपने ओल नेडी कंप्लेट करी चुकिया छे जे एक समझूती ना छे पार्ट नंबर टू जेनी अंदर नियाव में तमने की दो आतू पोलिस प्रक्रिया जेनी अंदर आपने च्यार महत्वना चेप्टर जोई गया आता पांच, छो, साथ अने बार जे पोलिस प्रक्रिया ना आता हवे अया थी जिकला पन चेप्टर आव से तमने खवर से कि CRPC म यह के 15 नंबर ना चेप्टर थी 37 नंबर ना चेप्टर सुधी जे कलम हो करा हुचू इटलीच कलम हो कर जो आया हुच जे कउचू एना पर फोकस राग जो तमारे वक्किल नती बनवानू तमारे कॉंश्टेबल के PSI बनवानू चे तो जेटली कलम हुच चला हुचू इट इटलीच कलम हो कर जो वधारे अंदर जताने बिजी बस्तू के अईया हुच जे कलम हो करा हुचू इज तमें कोई ओफ लाइन एकेडमी ने जसो तो पर तमने इटलीच कलम हो बढ़ावामा आउसे तमें कोई एप्लिकेशन पर्चेस कर सो तो एनी अंदर पर आज महत्वा कलम हो जयाद राग जो फरिती काउचू आईपीसी ने अंदर पांसो ने अध्यार कलम हो छे सी आरपीसी मां चारसो ने चोरियासी कलम हो छे अजो एविडनस एक्ट बाकी छे विजा त्रोण एक्ट बाकी छे ओके तो बद्धू ना करता गांडा थी जेसो ओके वकिल लती बनवानों PSI के आपणे कॉंस्टेबल बनवानों चे तो जे पन महत्वनी कलम हो कऊचू एने तमारे समझवानी चे अने इटलीच कलम हो तमारे याद राखवानी चे तो वन बाई वन जे नियाईक प्रक्रिया चे एमाचे चेप्टर आवे चे अन्डे चेप्टर वाई ज 1013 सुधी बात करवामा आवी चे नानु एउ चेप्टर से चलो आपने स्टार्ड करिया एना पहला हूं तमने कहिदो के मारी इबुक बे बार पाड़ी देवामा आवी चे आई पीसी नी अने सियार पीसी ने शे आप बनने इबुक चे लेके तमने फिजीकली नहीं मढ़े पर परचेस करें परसी तमने इमेल ना माध्यम थी मढ़ी जासे डिसकाउंटे प्राइज बनने नी 65 रूपीस अने 29 रूपीस राखे लेशे तमारा माटे आपना स्टूडेंटों माटे जे नीचे तमने डिस्क्रिप्शन मा लिंक आपे लेशे एना थी परचेस कर सो तो आप प्राइज मा तमने मढ़ी जासे आप बनने ना डेमो पेज पर अवेलेबल छे डेमो पेज जो डेमो पेज गमे तो तमने परचेस करी सको चो बाकी आपना जे फ्री वीडियो चे यूटूब नी अंदर आवतारे से तमने जोईने एन्जोई करी सको चो हवे नियाईत प्रक्रिये सरू करे पेला नियायालाई केउँ देखाएं छे अत्वा तो नियायालाई नी इमेज आपना मैंड नी अंदर किभी होई छे ये आपड़े जोई लिए तमने मुवी नी अंदर कदाच फिजीकली ना गया होई नियायालाई नी अंदर अदालत ने अंदर पर तमने मुवी ने अंदर आ अधलत आओ काई जोई हो है तो आवी काई रच ना होई छे उपपर सेंटर मा कॉन में बेठला ओछे जज बेठला ओछे नियाय दिस बेठला ओछे एन थी आग न तमने टाइप राइटर जोवाँ अँर शे टाइपिंग करता सब्सक्राइब करता हुए अपड़ा टाइप राइटर एना बचे तम्हें जो के डे बाजो आरितना सुआ कटगे रहा हुए जने एक बॉक्स के वामा हुए बॉक्स मा एक बाजो अपरादी ने उभो कर वामा हुए इमा अपरादी उभो हुए बीजी बाजो छे जे साक्सी और फरीयादी ने यो अपरादी ने बढ़्याक दभाता ही जे मनो रंजन माटे आवी होई, अमुक रोती होई, अमुक हस्ती होई, अमुक एंजोई करती होई, आप अधी फरिया, मतलब कि पाठचड़ेवा और यस बेठेली होई, जे निय अंदर कोई होई, तो साक्सी और फरियादी, यहमना सगा सबंधियों होई, बेठेला होई, ग आपने हवे नियाईक प्रक्रियाने सरुवाद करिये चे, एमा जे महत्वनी कलम होचे, एनी आपने सरुवाद करिये चे, सब्धी पेल्ला जावेचे कलम नंबर 203 फरियादी नी जुबा ने एकले सू, कि कोई फरियादी प्रत्थम वकत जारे, गुनानी बाबतों नी वि करवा में आउसे, एक्जांपल तरीके बाद करिए, कि यह आपना जेठा लाल बाई चे, अ जेठा लाल बाई ये कौनु खुन करियुँए? अईयननु खुन करियुशे, हवे आ खुन करियु तो यह नी फरियाद नुदावो माटे कोण जायः चे, तो समझे लो के फरिया पर्टिकुलर सब्ड़ तु सब्ड़ नौधवा मां आउसे जैती फर्याद ये आगर जता फरी ना जाए एक्जाम्मण तरीकी अतियारे समझे लो फरियाद मोधा प्रक्रिया चालू थाए तो फरियादी ना जाए जे फरियादी जे बोलवा नोचे एना उपपर आगर कारियवाई थवा ने छे जे नियाए लए चे एने कोई कसी खबर नते जे फरियादी बोल से एने मानीने एने नोधवा मा आवे अने एज इतना आगर पोलिस तपास नसे तो काल उठी ने फरियादी फरियाद करे चे तो एने वर्ड टू वर्ड नोधवा मा आवे चे एनी नीचे फरियादी नी साइन करवा माँआ है एनि अन्गात कोई साक्षियों हाया होए तो एनिनी साइन करवा माँआ आवे अणने मेजिस्टेट पोतेबण एनिस नीचे साइन करसे तो महत्वनी कलमचे कलम नंबर बस्सो यह ना पची नेक्ष्ट बात करें कलम नंबर बस्सो बे जेनी अंदर कामगीरी अने हुकम काडवानों मुल्तवी राखवा बाबत। एक्जांबल दरीके बात करें, एना पेला चलो वाचे लिए, एना पचे एक्जांबल द्वारा समझाओं। प्रथम द्रष्टिये गुनों कोने करें चे, तेउन न जनातों होए, अने आरोपी ते मेजिस्टेट नी स्थाने खदनी बाहार रहतों होए, तो मेजिस्टेट आ कलम मुझब नियाईक तपास के पोलिस तपास नो आदेशाब से, अने मनेला पुरावा पचेज, जनाये तो आरोपी ने हाजर करवानू कैसर, एक्जाम्बल तरीके पिलूग खुन थाई गिवातो, हवे फरियादी जे आपड़ा बिडे बाहे चे, ए मेजिस्टेट समक्स पोताने फरियाद नो दावे चे, पोतानी फरियाद नी अंदर एऊ गये चे, के जेठालाल नामनों एक वेक चेकति है कि गये मने अंदे सोचे कि इने खुन करयाई छे, और फूल एक नजरती नती जोई समझेलों बिडे ए खुन करता नती जोई पण ऐन अयां नी लास अंदर मडी छे, अठी अने वेकिजादी आमनों कैच्छे, मने अंदे सोचे चे कि ए जेठा लाले करिई परिया वर्ण काडी ना जे वर्ड चे एना थी मैजिस्ट्रिट ने लागे छे कि जेठा लाले जखून करूँ छे एव या प्रूप थतू न थी एने खाली थोड़ो अंदेस हो छे तो आवा कंडिशन नी अंदर डायरेक्ट जेठा लालना नामनो वरंट काडी ने पकड़ी ना सका तो आवा कंडिशन नी अंदर सू कर से खबर से जे मैजिस्ट्रेट छे एप पोलिस तपास अथ आतो नियाईक तपास नी के वैक्तियों नी जेपल वैक्तियों होए और तो पोलिस ने आदेस आप से कि आ जे बिडे जे कही रहो छे एननी पहला तपास करू इन्विस्रिग करनो समंस के वरंट यह डायरेक आप्पमा नती आवतों जैरे पर कोई अपरा दी छे ए पोता ने फर्याद मद आवे अन्ने पहला नजरे गुनेगार नी खबर नथी पड़ती तो आवा कंडिशन यंदर पहला तपास करवामा आवे नाइक तपास करो कातो पोलिस तपास करो एना पची कईक एविडेंस मडे कईक पुरावा मडे तो एना आदा रूपन समंस अने वरंट काडवामा आवे छे तो त्या सुधिक हैं के जी नियाईक प्रक्रिया चे ए मुल्तवी राकवी पड़े छे तो जो फरीथी वांची लओं के प्रथम द्रश्टी एक गुनो प पास नो आदेशा पे छे अन्ने मडेला पुरावा पची योग्य जनायतो आरोपी ने हाजर करवानू उकमा पे छे कारके काल उठीने एव पर थे शकेक बई आरोपी का इक बिजो हुआ अन्ने तमे जेठा लाल ने पकड़ी ने कोटनी अंदर हाजर करो अन्ने एना उपर कलम नंबर 203 फरियाद काड़ी नाखवा बादत मोस्ट आयमबी छे हवे आगर में तमने चेप्टर नंबर 12 चलावी हो तो चेप्टर नंबर 12 ने अंदर में एक वस्तु की दिया दे कि जयारे पर नियायद इस पासे कोई एफायर आवे छे मतलब के स्वरी के कोई फरियाद ने जो से चकाज चे अन्ने नियायल एफ लागे कि आ केस कोटनी अंदर चलावा जे हो चे तो ज एने मंजूर कर से बाकी कलम नंबर 203 प्रमाने एने काड़ी नाखवा माव से में आगर पना अबस्तु की दिया थी हवे एक कलम ने हवे आपने समझ चे कलम नंबर हलता बश्तु धेयओ किया चे के में फरियाद ने काड़ी नाखवा में इउन जणाएक कार्य वाही करवा माटे पूर्तू कारण नथी तो में स्टेड फरियाद काड़ी नाख़े चे अन्ने एम करवा माटे में स्टेडने पोताना कारणों यह तुłrant की नंध पढ़ से तो यह सिब्बल वस्तु चे कि समझीलो के गोकुलताम सोसाइटी नी अंदर आपड़ा टपफू, अने समझीलो गोली, आपपफू अले गोली चे ए जगणे चे आ वस्तु कोण जोही जाएज है तो आ वस्तु आपड़ा भीडे भाई जोही जाएज है यह बिळे और भुस्य जिए जाइ पहुकिलINE फिद्दमध कोने, फिद्दमा खुशहे पहुचिये, में दिर्षे पहुकिलमें प knowledge, if our मस्ति करता हूं और पच्छी बईबन था ही जबाना हूँ तो मेजिस्ट्रेट ने हूँ लागे कि आ किस एक्चुली कोटनी अंदर चला आजे हो छेज नहीं कि आगे यह टाइब विष्ट था हूँ लागे छे कोटनों कि आपने बोला हूँ अने कदाद पची सूला पर थे जाए तो यह टाइब विष्ट था हूँ लागे तो मेजिस्ट्रेट ए भीडे ने ना पाड़ी देशे कि आ फरियाद छे ए यह कोटनी अंदर 40 अबी न थे ल क्यों ने के डाइनेक ना पाड़ी दे कियम ना पाड़ी एनी पड़ एक टूंकी नोद छे ए मेजिस्ट्रेट छे ए फरियादी ने आपसे कि आ आ काराणों थी आ केस ने आपने कवाटनी अंदर चलावता न थे तो आ चेप्टर नंबर 15 छे एनी अंदर आपड़े त्रण कलमों याद राखी सु बसो बसो बै अने बसो त्रण हवे नेक्स टेप्टर रूपर जता रिया चे चेप्टर नंबर 16 चेप्टर नंबर 16 ने अंदर किदू छे मेजिस्टेट समक्स कारिय वाही शरू करवा जे कलम नंबर 204 ती लईने 210 सुधी नी बात करे शे वन बाई वन एके कलम आपड़े समझ जे शोथी पेला बात करे क कलम नंबर 205 नजीवा गुणा माटे आरोपी ने हाजर रहवा माथी मुक्ती सिंपल वस्तो छे सु केवा मागे छे द्यानती समझ जो पेलावू आँचे लो एना बचे समझाओ नजीवा गुणा अथवा तो आरोपी कोट मा आववा अशक्त होए अथवा तो कोई रोग तो आरोपी नी हाजरी माथी मुक्ती आपपमा हावे छे आवी कंडिशन मा आरोपी बती वकिल एनो केस नो दो छे सिंपल वस्तों छे कि समझी लोगे आपड़ा बिढ़े बाए छे आप बिढ़े बाए ये मैजिस्टेक समक्स कोनो केस कर यो तो आपड़ा जेठा लाल बा एक नजीव गूनो करें, शांजी लो कोई बख्रेड आनो करें हो, अथ nouveau ना नीयो कोई चोरी हो, अथवा थे सम्झी लो के कोई ने मान हानी करें, तो यह समझे लोगे भीडे नी मानानी करेचे एक्जांबल अपने ले लिए कि जेठालायल चे एस समझे लोगे बीडेना स्कूटर उपर शू करेचे, श्क्रेच पाड़ी देचे तो आनाधी शू थाईँ, बीडेनी मिलकत ने नुक्सान थाईँ तो बीडे चे एक केस करी नाखे छे अबहे आएक ुपा स्कुटर लुपर गाते हैं तो इसन भीडे चैनल सम्जीला अधालत में पर अधालत नी अंदर जवानों शेका जोन होएं जेना थी ये आविस सत्य ओवा न्यथी, तो M ना बदला माई, लेके जेठा लालना बदला माँ, जेठा लालना वकील छे एक क्वोटनी अंदर केस चलावे तो चाले, पां या कंडिशन छे गुणो नजीव हो जोई, खुन्नो गुणो होई, कि बलातकार्नो गुणो होई, मार इतना ना चाले, ये आरोपी ने हाजर थाउच पड़े, पन नजीव हो गुणो होई, तो ए गुणा माटे आरोपी ना बदला माँ, एमनो जे वकील छे एक केस लड़े, कोटेनी अंदो जाईने तो चाले, आरोपी ने त्या हाजर रेवा माती मुक्ति मड़े छे, आ क तोहुमत नामा नी बाद थाई छे, अगर आपड़े एक जोई पन गया आताक बड़े, तोहुमत नामु सुझे, ओके, तोहुमत नामु ना मतलब थाई छे, आरोप नामु, जे आपड़े चेप्टन नंबर, स्वरी, कलम नंबर ब्याना जे पेटा प्रकार्मा जे कर्वामा आवी चे, वन बाई वन एक एक करीने आपड़े समझ जे, सौथी पेलाग के कलम नंबर बसोट ग्यार, जेनी अंदर यू किया मा आगी छे, तोहुमत नामा नी विगत, तोहुमत नामु नामु नो मतलब थाई छे, आरोप नामु, आरोप नामा नी वोँ तोह दर्शावी जरूरी छे, कलम नंबर बसोट ग्यार एहू किया छे, तमे बले एक गटणा ना बाग रूपे तमे एक व्यक्ती छे, जैने एक गटणा ना बाग रूपे अलग अलग गुनाओ करेला छे, तोह वादो ने तमे यंणी एक तोहुमत नामु बनाओ, पर कलम नंबर बस्सो अग्याक वामाणे ए तोहमत नामानी अंदर कई-कई विगतों छे ए लखवी एनिमें जरुवी छे एक वाम आगे छे तोहमत नाम मुं सुछे मैं अलेडी चला विलू छे तौपर मुं तमने कई दोच्छू कि समझीलों एक चोड छे आ चोडे समझीलों एक गर नी अंदर चोरी करी चोरी करी ने जयारे बार निकड़े चे त्यारे एक गाडी पड़ेली होई चे तो गाडी नी पर चोरी करे शे ओके गर नी अंदर तो चोरी करी एना पचे बार आवी ने एक गाडी नी चोरी करी गाडी लेने जतो होई चे तो वेक्ति नों एक्सीडन करी नाखेछें तो यह थ्रिजो गूरो करते। दिवने यह पतोर आजे-चोड चर हाई अजे ऑक्सीडन करे अगर सन्मे grands 5 जग्या एती एक लैडिस नो आफीर करते तो यह तम्हें जो सो के गटना एकट छे ओके चोरी करवा गयों पछे गाडी जी चोरी करी पछे गाडी लहीं ने जत्तों वाल छे अने एक्सिडंट करियों और जत्ता बिजा कोई अफ़र्ण करियों तो एकज गटना ना बाग रुपी आ बदा जुदा-जुदा एने गु करवो एनी बात कलम नंबर बसो अग्यार गया चे तो यह तम्हें जो के दरेक गुणा नी गटना साथे नी दरेक अलग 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 विगवतों दर्सावी तो हम अतनामों तम्हें एकट बनाओ पड़ एमा जिटला पर गुणा करे ला चे इन बद्धानी विगे तम्हें को दर्साओ को मैं को परालक हो इन बद्धानामों पर कर से रही हुपार मधालस पर कर किस एना गर्ली से ना गर्ली फिएघर नू मालिक अध 1.2 जर्फ तो और पर गुणा नी परा ने पराल्ली भरियाद कर से जेनू accident थाई उचे तो एना गरना सगा सबंधियों छे एक केस कर से तो यह फरियादी अलग असे जेनू अफरां थाई छे एना सगा सबंधियों छे चौथा नंबनी फरियाद कर से तो यह तमें जो हो के अपराधी एक छे पंधा अलागीर उन्दे जुढा फरियादी ना नाम साथे नों वर्याद्न पन करो कि गरिणी अंद चोरी थैए तो एनयों फरियाद्ी नाम आम आ एकसिडन्ट थाई तो एना सगा सबंजियुन नाम A जय मने फरियाद करीशे, अफरन थाई तो एना सगा सबंजियुन जय मने फरियाद करीशे M. जे कलम वीरुद्नों गुनों थाई। एनो पर वर्णन करो। अबर मुझब अधे कि अधे का ली खोटार ने होकश ऑप ने होके अधे का लुझब तो यहां उड़ता ही। ये में सम्झीबर गुज्वाट सम्झे में entrega शे विदाative आया हो। अने जे राजस्तान नी अंदर ये शु करेशे तो राजस्तान नी अंदर ए एकसिडन करेशे औने आगर जता समझीलो के दिल्ली दिल्ली नी अंदर अफ़रन करेशे तो ये चाड जुदी जुदी जग्या है समझीलो के गुजरात नी अंदर गाडी नी अने गर्नी अंदर वाँक्लियात एक्षिदान होच होच है और सब्सक्रादिश को नहीं लिए राजस्ताना पीट егоकる जयोवरी Inner vya x करकि ने नुक अधाना लटाइँ हान सवस्ट्राइटियाय व लिए हिंदी आउड हो एक भुटरण हैंने चैनना लेग कोम के लिए मिठानेगा सब्सक्राइट अधा comedy nलave मोल अधा कही चा जाल इन्हान सवस्ट्राइट के लिए मोले ये फिज ग आएव बेचाताल तोहमत नामु छे ए गुजराती मा बनाओ बले फडिया दीचे ए दिल्ली थी आवेचे राजस्तान थी आवेचे एनो कोई वांदों न थी पर जे विगतों आवेचे बद्धी विगतों गुजराती मा लखिने नियायलाईनी अंदर प्रस्तूत करवामा आवेचे आ कलम अबर बस्तों ने ओगनिस एकज बरस्मा थेला एकज प्रकार ना त्रोल गुणानु तोहमत नामु साथे मुखी छागाईचे आपन महात्वानी बाबत्चे समझो अईयास हू केछे के चलो एकज आम तोहमत नामु छे कही रितना मुखाया आम तोहमत नामानी व्याख्या तोहनु ज एक तोहमत नामु बनी शके परन्तु अईया एक कलम बीजी आएचे बसो ओगणिस एयू केछे के चलो वांदोने एक गटनाना बाग उर्पने नती बनी पर एकज वरस्मा एकज जेवा सेम टू सेम तोहमत नामु साथे मुखी शकाये चे एकजाम्पल तरीके ब प्र फदे बेहजारने एक विस ओक एएक एक वेकती गर्णी अंदर चोरी गरेशे क्या करेशे घरनी अंदर चोरी गरेशे क्या करेशे पफड़ार थे गरार लुष्एी सम्झेट लोग के 5 एक बेहजार ने 2022 सरखा पर 21 वरस olmएड horror के चुम्हलेन जो की 5 4 2021 ती 5 1 2022 एककज वरस जो चे ओके आएककज वरस ने अंदर थाया चे ओके एकले के 12 मैना पर एकन तोहमत नामू बनावी ने मुकी शकाई छे। तो जो कि कोई वेक्ती प्रथम और छिल्ला गुना वच्चे वधुमा वधु बार महिनानों समय न होई एवो। एक वरस न अंदर बार महिनान थी वधारे समय में आतामें जो ओके बार महिनानी अंदर अंदर त्रण गुना करी ना केशे। तो बार मेरें न समय गाला गर में आया हैं, जो व्दु मावडू तरण वककत, तरण थी वदारी कर सेज़े तो येनो अलकती तवहमत नामू बनावा होते, पर वदु मावडू तरण ध statutory होते, पकड़ाय जाएं, तोपं बेन तौहमतre नामू एक बनावा होते, तो प्त 2023 ग प्रक्रिया नी सरुवाद करी दिया थी जेनी अंदर आपने चेप्टर नंबर पंदर अने सतर जोई गया था एना पचिना त्रण चेप्टर अधार ओगनी सने 20 इतला इंपोर्टन न थी अजुसुदी एमा थी कोई कलमो पुछाईली न थी के एकलो कोई महत्वनु छेपण नहीं ट्वापिक जेमा थी क्विश्चन बनी शके तो एमा थी क्विश्चन बनीला पंद न थी अने बनवान संभावना पंद न थी तो ए त्रण चेप्टर अपने नहीं जुए है तमे कोई ओफलान क्लासिस ने जाओ चो के कोई ओनलाइन कोर्स पर्चेस करो चो एमा पड़ ए त्रण चेप्टर अपने नहीं आपेला हो है वाद करे आपणे चेप्टर नंबर 21 जे चे संसित मां इं इंसाफी कार्यवाई ये कलम नंबर बसो साइंट थी लईने बसो पांसर सुधी आनी बात करवा मा आवे चे एना पेलाओं तमने कहिदो के मारत बाराई बे इबुक बार पाड़ी देवा मा आवे चे आईपीसी नी अने सियारपीसी नी आईपीसी बुक नी प्राइज में 65 रुपीस रागे चे, CRPC ने 29 रुपीस रागे चे आब बनने प्राइज तमने ई-book 100 रुपे तमारा मोबाईल ने अंदर तमने मड़ी जसे, इमेल ना माध्यम थी जयारेव तमने बुक परचेस करो चो त्यारे, आनि कोई hard copy तमारा सुधी नहीं पोचे, हाँ, पर soft copy नी त प्रिंट कड़ावी शको छो, हवे आज एप्टर नी अंदर कलम नंबर 216 अने 211, आप बेज कलमों इंपोर्टन छे, जिमां 226 संक्सिप्त नियाईक कार्यवाही मोच्ट आइमपी छे, शेला आपने वांची लिए एना पचे मुँ तमने उदारन द्वारा समझाओ छो, इंसाफी कार्यवाही टूंकमा कूरी करवामा टे, आ प्रकार्नी अरजी फरियादी द्वारा करवामा आवे छे, कोना द्वारा? फरियादी द्वारा कोटमा करवामा आवे छे, सामने रिते बे वरस्ती ओची सजाने पात्रों गुनों होए, अथवा तो बे हजार थी ओच परशी चोरी ना मालनों गोनों हॉय, त्यारे ज संसित न्याईक कारियवाहिः थाई शके छे, तो चीप जुडिसियल मेजिस्ट्रेट अथो चीप मेट्रोपॉलिटन मेजिस्ट्रेट येम ना समख सज, आसल शंतीप नाईक कारियवाहिः थाई छे, बन्ने पक्सकारों नी मर्जित्थी ज आवा प्रकार नी जे कार्यवाई चे एक वोटिनी अंदर चलावी शकाई चे अने आनो जे निर्णाय आउसे ए अंतिवरे से आना निर्णाय विरूत तमें उपणी अदालत नी अंदर अरजी करी शक्सों ने हवे संक्सित नियाईक कार्यवाई केम करवामा आवे चे एनू आपणे उदारन द्वारा तमने समझाओं हवे एक्जाम्बल तरीके वाद करो आछे आपड़ा बिडे बाई अने आछे आपड़ा जेठालाल बाई हवे समझी लो के बिडे बाई चे ने आपड़ा जेठालाल बाई बिडे ना पाकिट नी अंदर समझी लो 500 रूपया हता केटला रूपया? 1500 रूपया पाकिट नी अंदर हता जेठा बिडे ना पाकिट नी अंदर कि यह जेठाल लाल नामना भ्यक्ति ये मारू पाकिट मारी छे जेनी अंदर 500 रूपया आता कारण के सतमनेका बज एक भीड़े छे थोड़ो चिकणो छे 1500 रूपया येना माटे बहु मोटी रकम छे तो आउ केस करी नाखे छे हवे एक किस मेजिश्ट्रिक समक्स पहुचे छे औने मेजिश्ट्रिक समक्स एनी कार्यवाई चालू थाई छे हवे कार्यवाई चालू थता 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 ये समझीलो के महिनो सुधी काडी नाखे छे समझीलो के अमुक कार्यवाई मासु मुद्दत पड़े, जेठालाल हैं के बई मेन नथी चोर्यू यानू कोई सबूत नथी, बिड़े के एक ना आनेज चोर्यू छे, तो आर इतना मुद्दत उपर-मुद्दत, मुद्दत उपर-मुद्दत पड़ती जाये छे, और आज के के सनIA ability चे ने जेठा लाल पाते जासे, अन्येटय लाथ से, जाहिने मिम कहते हैं के कि आपने शु करें के संसित नियाई कार्यवाई करें के लिए कैर्या आज कार्यवाई चे फटा पट तूंक मां पताये करने कि कैस से आने आईक लोू कोई केस स्तोंग ना थी, बहू बन्ने पार्टी रेडी छे फरियादी पकस और पकस बन्ने पार्टी रेडी छे केस चैने टूंक्मा आपणे पताई दिए करी लगी कारियाधी ले पताँ न्य, पताँ ये मुद्ध ज सर कच इस ले न. पात्र गुनों होए औने 2000 थी ओची चोरी ना मालनों गुनों होए तो आवा केस ने शंसित न्याईक कार्यवाई तई शके छे कोन समक्स आवा केस रजुकर्वा मा आवे छे तो अवे जे फ्यसलो आपसे एने तम्हें उपनी अद्यालत मा नहीं पड़ कारी शको कारके तम्हारा द्वारा सामेथी अर्जी करवा मा आविजेक आने पता हो टूंक मा तो पचे आजे नीर्णय आपसे ए अंतिम रेसे एना विरुद तम्हें उपली अद्यालत नी अंदर अर्जी करी शक्सो नहीं के अपील करी शक्सो नहीं तो एने सु के आमा आवे शंग्षिप्त न्याईक कार्यवाई के आवा मा आवे चे आमा थी MCQ वारे गरे पुछाएला चे के वा MCQ पुछाएं कहीदों तमने के संसित न्याईक कार्यवाई चे एनी अर्जी कोना द्वारा करवा मा आवे चे तो फरिआदी द्वारा करवा मा आवे चे आपे अलो क्वेशन समसित नियाईक कार्यवाई छे ए निचेना माती कया मेजिस्टेट हेंडल कर से तो याद राग जो चीप जुडिसेल मेजिस्टेट होए का तो चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट होए ठीची बस्तू कि कितला वरस्ती ओची सजाने पात्रोप अथ वह तो क्यंडिसन ने अंदर शन्षित नियाईक कार्यवाई थई शके चे तो आ टाइबना क्वेशन चे यह आमाती बन्ता होँ जे ऐना बची next कलम जो यह चे, कलम नंबर neighbor, 61.60 . 1217 यह उगता छे विजावर्ग ना इजिस्टेट لेवधित केसने पात्र गुना मां थे शदòng २ेअग पेस 1500 नें केसने पातर है अपी जे बिजा वर्गना मेजिस्टेट आवेंचे हे चीपंदे आवेंचे sustain요 so lä spokesman पर बिजा वर्ग नाम एज़िष्टेट हैंडल करी सकते तो चो महिना ती ओची सजा ने पात्र गुना नी अंदर संख्सित कारियवाहीं करवानी होए तो बिजा वर्ग नाम एज़िष्टेट चे एजिली करी देशें तो आओ कलम नंबर 261 मा करे लूँछे, जह मां सउथी बद्यारे जो question पुछायता हो, तो 261 मा थी पुछाये छे, पर 261 मा थी हजू सुधी तो पुछाये लो नथी, पड़ यह एक वाक्य लखे लूँछे कि छो महिना सुधी ना case चे एने handle कौन करी सक्से, एनी संसित निया कार्यवाई कौन करी सक्से, तो बिजा वर्गना मैजिस्टेट करी सक्से, तो याद राखवा माटे तमें यह कलम एक जोईश हो जो, एना बची भाग करे भाग नंबर 21A, 21A, जेनी अंदर सौधा बाजी नी सरुवातनी वाद करी छे, कलम नंबर 265A थी, 265L, अईया जे 26 265A थी L छे, आमा तमारे कसु याद राखवानू नाथी, कसु यह लेके तमारे कलम वाईज कसु याद राखवानू नाथी, तमारे एक वस्तु याद राखवाने छे, खाली कैफी एतना सोधा, अवे कैफी एतना सोधा एनो मतलब सो, सिंपल वस्तू के आगर जे उदारं द्वारा समझे कि इंसाफिक कार्य वाही टुंक मां पूरी करवा आ प्रकार्णी अर्जी आरोपी द्वारा करवा मां आवेश सामने रिते साथ वरस्ती ओची सजाने पात्र गुनों होए तो एनी अंदर आ अर्जी करी शकाए आ अर्जी पन चीप मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट अने चीप जुडिसेल मेजिस्टेट समख सच करी सकवा मां उसे बन्ने पक्सकारों मंजूर होवा जोए अने नेनाय अंतिम रह से उपली अदालत मां अर्जी करी शकाए नई आपन वस्तू बेरी इंपोर्टन चे ध्यानती समझ जो एलेके अईया तमे जो इंग शंक्सित न्याईक कार्यवाई अने अईया कैफियतना सोदा आप बन्ने मां फरक इटलो छे कि पहला सजानो फरक चे अने बिजो कौन फर्याद कर से कोन अर्जी कर से एनो फरक चे ख्शंसित न्याईक कार्यवाई बढे मां लास्ट मां, संक्चित नियाईक कारेवाई मां, ये जितना आ केस्ट नी अंदर जेठा लाल चे, लेकिजे आरोपी छे, ये फरियागी ने कैचेक भई, आपने कैफियतना सोधा करीली है, आ सजा चे समझीलो साथ वरस्ती ओची छे, कैफियतना सोधा चे, ए साथ वरस्ती पन सजा ने पात्र गुणो होए, तो एनी अंदर थाई चके चे, एक्जांपल तरीके ये वात करिये, कि ये जेठा लाल चे एनसू करी छे, माहा वेथा करी छे, माहा वेथानो समझीलो के आपने बिडे बाईनों हाड कू भागी नाखे तो माहा वेथा था था है, औने माह अवे सात वरस्ती ओची सजाने पात्रग गुणानी अन्दर समझीलों मुद्दत उपर उपर मुद्दत उपर 밭ल पढे डिपे लांथ झेठा लाल चे एनने समझीलों जमानत मरती न थिक हांदि म हा भेता करी चे तो इमिने समंझीलालत कोई कारणसार न थिमरती बीडे छे एए सम्दी लोके छो महिना था जाए छे आजे मुद्दद उपर मुद्दद पढ़े चया केस ने छो महिना जट्लो समध थाई गया छे जे आरो पीछे ए जेलीनी अंदर कंटाडे चे कि भई हवे कंटाडे चे हूँ हवे जिटला पन पूरावा मढ़े चे एना आजार उपर तमें कैफी अतना सोधा करी नाखो मतलब कि जिटला पन पूरावा चे एना उपर जे पन नीना यापो हो एक कोट तमें आपी दो तो समझी भिला भीडे ने केव बढ़ से फरियादी पासे केव बढ़ से आपने कैफी अतना सोधा करी लिए हो कोटनी अंदर अरजी करवा जोँ खाली तारे सहमत थवान हो जे कांके अवे जो आपना बनने केस लड़वा मा गणो टाइम थेग्यों छे तारू जे हाड कू बांगी तो ये छो महिना मा कदा जे रिपेर पड़ थेग्यों है अवे तू क्या कोटना चकर काड़े येना करता आपने ये टूंक मा पतावे दिए तो क्याफी अतना सोदा मा समझीलों के बिड़े मनजूर थे जाए छे तो ये जे जे जेठा लाल चे लेकि जे आरोपी पक्स चे एक कोटनी अंदर अरजी कर चे क्या हमारे क्याफी अतना सोदा करवाना चे क्याफी अतना सोधा एले सिंपल वस्तू के आजे कोट चे एने आवे तमें पूरो करो लेके जहाँ केस चे एने तमें जिटला पण पूरावा चे एना अधार उपर तमें फैसलो आपितो तो आवा कंडिसन नी अंदर कोट द्वारा जे नीड़ाई लेवामा आवसे ए तमें उपली अधालाती नी अंदर अरजी नहीं करी सको तो आचे ने जे संसित न्याईक कार्यवाई चे एना जेऊच छे खाली फरक एटलो कि आमाजे 7 वरस्ती ओची सजाने पात्र गुनों होए तो एनी अंदर कैफियत ना सोधा थे शके छे अने जे आरोपी छे एना दवारा अरजी करवामा आवे चे जारे पिला मासु होतु कि जे फरियादी छे एना दवारा अरजी करवामा आवे चे अने एमाँ सजा किटली आती बे वरस्ती ओची सजाने पात्र गुनों अथवा तो बे हजार थी ओची माल मुद्धानों गुनों तो एवो होई त्यारे संक्सित नियाई कार्यवाई थाए अने आवो होई त्यारे कैफियत ना सोधा थाए तो कैफी यतना सोदा मा कोई कलम याद राखानी जरू न थी पड़ आनी अंदर थी कोई MCQ बनी सके तो ए MCQ तमारे याद राखानी चे जमके कैफी यतना सोदा चे एमा अरजी कोण कर से तो अरजी आरोपी कर से कैफी यतना सोदा मा मिनिमम स्वारी मैक्सिमम किटली सजा थी निचेला गुनानी अंदर रज कैफियतना सोधा थाई सके तो साथ वरस्ती ओची सजाने पात्र गुना मत थाई शके छे तो आब दी वस्तो ओचे ये तमारे याद राखवाने चे कैफियतना सोधा माँ पायोब सो क्लियर थाई गी होचे एना पचे भाग नंबर 22 ओके प्रकरण 22 जेनी अंदर जेल मां केद रखाई ली अथवा तो अटकायत मां रखाई ली व्यक्ती ने हाजर करवा बावत जे कलम नंबर 266 लईने 271 सुधी बाद करवा मावे चे एक करीने समझे आनि अंदर 4-5 कलम होचे जे तमारे समझवा लायक चे वेरी-वेरी इंपोर्टन चे एउं तमने समझाओ चो क्याल के या जे कलम हो चलाओ चुँ मोस्ट आई एंपी कलम हो चलाओ चुँ जे अगावनी एक्जाम मां पूछाई गये ली वाट तो आँ बद्धी कलम हो पुछाई ली छे अने ए महत वनी छे अने केवाई कि मोस्ट आप दे मोस्ट आई एंपी छे कलम नंबर 267 कैदी ने कोट मां हाजर करवा माटे नी सकता है एक्जाम्पल तरीके चला पेला वांची लिए पच्छी आपने बात करें ज्यारे कोई तपास ने इंसाफिक कार्यकवाई करवा जेल मां रखाईल के दी अथवा तो अटकायात मां रखाईल व्यक्ति ने जरूर जणाए तो कोट जेलना जेलर अथवा तो उपला अधिकारी ने ए व्यक्ति ने कोट मां हाजर करवानों हुकम करी शके छे Example तरीके बाद करिए, कि चलो, अपणे यह सू朝 चाले छे, एक कोर्टनी अन्दर केस चाले छे क्वट्रिणी अंधी आंद सुचाले छे, केस चाले है हवे आ केस नि अंदर एक क्या दी छ जय स्कारेवाई ञारी रए छे जै नैयक प्रक्रियह प्रकृत क्या प्रकृत की चाले है पकडवामा आवेशे औヅंय जल नी अंदर राखवामा आवेशे अवे ज्यारे पड एनके इंसाफी कारिवाई थावानी वोई यी ज्यारे ना इक परक्रिया श्टार थावानी वोई तैसे अधालत मन सब्सक्क्रिया करण तो चलिक वेनके यению पकडवामा आवेशे अवे जहने इंसाफी कार्यां वाई श्टार्ट करवाने चे न्याया लए लगी अंदर बुलावानों झे तो एंने कई रितना बुलावा हुर्शे तो न्याया लगी लेन के कौट्द बारा जे जेल नी अंदर राखेल हो छे तेना जेलर ने पहाद बॉद्धावर जुसे त सब्सक्राइब करते हैं, तो अधिया कोट द्वारा आधिस आपपा मा आवियो आ जेलर ने क्या जवानु छे तो आ तारीके आ जग्याए पहुचे जवानु छे आ कोट नी अंदर लई जवानु छे कारके यहनी इंसाफी कार्यवाही करवाने छे तो आया जेलर द्वारा ए वेक्ती ने जेलमा राकेलो छे एनल लईने कोट नी अंदर हाजर था उपर से आउं कलम नंबर 267 के वाँ मा जई जवानु छे कोट ने छे जो केदी ने कोट मां हाजर करवाने सकता अलेगे मेजिस्टेट पास से छे कोट पास से शू लखेलू छे फरीथी रिपीट करूँ कि जारे कोई तपास नी इंसाफी कार्यवाई करता कोई विजो केस चालतो है एमा पन कोई केदी ने बोला हुए तो आरी इतना कोट द्वारा जेलर ने आदे सापमा हुए के वेक्तिने लईने तमें हाजर था जो अथवा तो आटकायत मा रखाये लो कोई वेक्ति एनी जरूर जनाए तो कोट जेलना जेलर अथवा तो कोई उपलो अधिकारी हुए तो एने वेक्ति ये व्यक्ति ने कोट मां हाजर करवानों हुकम आपी शक्के छे आउँ कलम नंबर 267 कहे छे आउप सो यू अंडरस्टेंड कई पन्डाउट होई तमें नीचे कॉमेंट करी शको छो कलम नंबर 268 चे ने 266 ने अमल करता रोके छे आगर जी आपने कलम जोई ने यहने रोकती एक कलम चे कलम नंबर 268 शू केवा मागे छे पहला समझे यहले तमने आइडिया आवी जैसे जाहेर हीत माटे अमुक गुनेगार पर कोट मा हाजर थवा माटे प्रतिबंद मुक्वामा आवसे जे 267 नो अमल ना करवा भाबत नी छे पहला वांची लेए एना पची समझाओ छो राज्य सरकार सामान्या के विशिष्ट आदेशापी ने जाहे हीत माटे कोई व्यक्ती अथवा तो कोई वर्गनी व्यक्ती जैने कैदमा के अटकायत मा राखवामा आवी छे तेने जेलमा थी खसेडवो नई एवो आदेशापी सरके छे अने बस्सोंने 67 जे कलम छे एने नाबूत करी शगे छे एक्जांपल तरीके आपड़ा पिच्चे जोई है तो गब्बर इस ब्यक कई छे गब्बर इस ब्यक माझे अक्षय कुमार चे ए बदानों खून करतो आए पोतानी रितना ए न्याइक कार्यवाई करतो आए पोतानी अदालत खोलीन बदाने उडारत अवे ये छेले पकड़ाई जाए छे पन एनी फैन फोलोविंग छे ए वदी जाए छे तमें यह जोई सखो जो के यह मीडिया वाड़ा चे एना फैन फैन फोलोविंग छे ओके ए चक्का जाम करी नाखे तो आउन न थाए एना माटे एक कैदी ने जेलमातिक खसेड़ो वेक्तिनी फैन फोलोविंग वदार चे समझेलो आसारां बापो पने सम्धि bike चेम आउन फैन फोलोविंग बहूं मोटी या थि तो एवाड़ा रांप कैदी ने चक्कादी पूसोई सर्ट सर्ट ए लुक्या छे के बाझ के दियो में कॉर्ट उन्दर हाजर करो कर्णके अमनी इंसीं करवाने शम्याल by कि नतने रमच 10 और से इंसीं Нीकिंपा प्रदी बन चे कि आवा बेक्तियों ने कदाच हाजर थवा नों हुकम पन आपेलो हुए कोट द्वारा पर राज्य सरकाने यहू लागे जो आने लई जेशू तो यह जाहेर हित माटे सारू न थी पबलीक बेगी थे जेसे कदाच दंगो पड थे जाए मारा मारी पड थे जा तो आवा कंडिशन यह जाहेर हित माटे इवा गुन्योगारोंने कोट माँ हाजर थवा माटे प्रति बंद मुकवा माँ आवे चे यहा कोण कर से राज्य सरकार कर से तो राज्य सरकार चे ने विशिष्ट आदेस आप से कोने जेल वाड़ोंने कोट द्वारा तो आदिस आज रवा दे जो एने हाजर ना करता है बले कोट द्वारा आदेस आपा म Az arri दे new विश्ट आपी ने जाहेरीट माटे कोई व्यक्ति असष्ट वार्गनी व्यक्ति ने जेने कैद के अट्कायत मा राकवा मा अवी होए तेने जेल माती खसेड वो नई तेवों आदेस आपी व्याक्या छे ओके चलो आब ये वस्ते तो तुमने ख्याल आवे के ओके बसो ने 66 आ त्रण जे छे एटली कोई खास इंपोर्टन ना थी जे आ आ जे चेप्टर नी बे महत्वनी अती ए 267 अने 268 अती ब्याकी नी फर त्रण तुमने समझाई दो छे मने लागे छे के कदाज बुचाहिचे बाकी कई खास इंपोर्टन नुथी 266 जे नी अंदर जेल नी व्याक्याक छे के बाई जेल कोने गेवाई तो राज्य सरकार सामाण यह के खास प्रकार ना जाहर ना माथी जेल तरीके जाहर करेली कोई पण स्थर्ण जेने जेल के वमावशे येल कि जेल मात चे के सर्गासनी एक अलग थी एक जेल बनावी चे तो एक आ टाइब नो जेल टाइब नो एक मकान उभू कर देश है पोली स्टेशन जेऊ अने जाहे नामू बार पाड़ी देश एक बै आज थी आ रहे जेल तो ये जेल थाई गे ओके तो जेल माड़े सिंपल प्रोसेस चे क राज्य सर्कार एक जाहे नामू बार पाड़ एक बै आज थी आ वस्तु आज ए मकान उभू कर यू एने जेल के ओ पेशू थाई जेसे जेल तरीके कारिय करवा मन से ओके तो सिंपल वस्तु के राज्य सर्कार सामाने के खास प्रकार ना जाहे नामाती जेल तरीके जे जग तरीके 267, 267 नी अंदर एक आदेस आप्पा मा आवे हो, कि आ वेक्ति ने तम्हें कोट नी अंदर हाजर करो, कोट द्वारा यह आदेस मड़े हो छे, अवे जे वेक्ति ने हाजर करवानों छे, ए वेक्ति ने समझेलो कोई रोग थयो लो छे, अथो तो कोई बहुज बिमार जे त्या लईजवाने हालात मा ना थी, तो आवा कंडिसन यंदर जेल ने पण सुखेवा, जेलर ने पण एक अधिकार मड़ेलो छे, कि भले कोट द्वारा हुकम करो छे, यहने ना मंजूर करे, कि यह जो खास करीने जेरे आरोपी बिमार होए, असकत होए, तो तेवा जोगों मा कोट नो भुकम नो अमल ना करो, आव कलम नंबर 269, भले कोट द्वारा की दुबबई यहने साकसी तरीके हाजर करवानों छे, यह आदेस मड़ेव, अन्ने जेलर ने यह खबर पड़ी कि जे वेक्तिने हाजर करवानों छे, यह तो बहु बिमार छे, यह तो अस जेलमा अटकायत मा राखेली कोई साकसी इनी जुबानी लेवा माटे कोट कमिसन काडी ने मोखली सकता ना थी, पोन कोट द्वारा निमाएलो कोई वेक्ति छे, ए जेलमा जेने यह नुक निवेदन लखवानों छे, इल लखी सकते, जैनेसु केवामा आवेछे, एनुक कमीशन काडू केवामा आवेछे तो जेल्मा थी आया लाओ यही लाओ इस समझी लो के कोई असक्त छे में market मालव समझी के जहल भी नाइघ जासरी सिर्जा मालव जा सद्युक्ति आवी जैसे तो आनाती सु थाई क्यों बनने काम थेगे जाहेर हित पन सचवाई गयू अने साथे साथे जे नियाईक प्रक्रिया चे ए पन आगण वदी जै तो आने सु केवा मा आवे छे कमिशन काडों केवा मा आवे छे तो जेल मा अटकायत मा राखे लिए कोई साकसी नी जुबानी लेवा माटे कोट कमिशन काडी ने मुखली सके जे अने कमिशन इटले सु थाए कोट मा कोई वेक्ती ने साकसी ना निवेदन माटे कोट मा मुखली आपी तो कमिशन इले कोट ना कोई वेक्ती ने साकसी ना निवेदन माटे क्या मुखली आपी तो कोट मा निव साफी कार्यवाही मां पूरावा, जे कलम नंबर 222 लईने 223 सुधी बात करवा मावेशे। जे कलम नंबर 223 सुधी बात करवा मावेशे। बिजी आपड़े एनी पोतानी जे तमिल लेंगवेज चे ए आवडेशे। एने आपड़े गुजराती लेंगवेज आवरती नती। मेजिस्टेट छे, आ मेजिस्टेट ने त्रण लेंगवेज आवडेशे। हिंदी आवडेशे। इंगलीश आवडेशे। अने गुजराती पण आवरती छे कारे के गुजरात नी अंदर न्यायर दीशे। तो गुजराती इंगलीश अने हिंदी आवडेशे। अवेजे अपड़ादी छे एने कई आवडेशे। अने एनी पोतानी बासा मदर्टन तमिल बासा आवडेशे। हवे एने गुणो करे। क्या करे। गुजरात मा करे। तो केस पण गुजरात नी अंदर चाल चे आपड़े लेक आगर एक चेप्टर जोई गया ता कि जया गुणो थाए चे त्या ज एने इनसाफी कार्यवाई थाए छे। हवे तमिल माती, आ वेक्टिना कईक एवा पुरावा जे तमिल नाडू माती मड़ी आवए हवे तमिल नाडू माती एवा कैक एविटनस मड़ी आवए चे आ लरेडिना विरूदमाँ जे आ कोट वांचवा माटे असकत छे, कोट ने खबन ने पड़े काएं कि तमिल भासा माँ छे, हाँ ए लेडी समझी सकते, जे आरोपी छे ए समझी सकते, बाई काईक एविडेंस छे, पन कोट द्वारा आज वस्तुने समझवा माटे असकत छे, तो आवा कंडिसन ने अंदर जे पन पूरावा मड़ी आवे छे, जो एने वाचवा माटे कोट असकत होए, तो ए पूरावा आने कोट नी बासा नी अंदर सु करवा माँ छे, फेरवा माँ छे, ओके कोट जे बासा समझी सके चे यहां फेरवा माँ छे, जमके जई यहां तमिल माँ लखेला छे, तो एन गुजराति मां के हिंदी मां रुपान तरहंगा मांव उसे जेंसि कौड एनने सारी रीतना समझी शके अन्य जो समझी ले से consort चे एं पुराव अने समझ से तोज एना उपर सरी कर से Tier ने रेकॉर्ड मां बाग बनाव से बाल की एने रेकॉर्ड मां बनाव से नहीं बासा ने वांचवू अदालत माते अव सकता छे तो एनू योग्या भासान तरण करी जे मेजिस्टेट के नियायदी समझी सके तो एर इतना एनू योग्या भासान तरण करी पच्छी जो मेजिस्टेट अने नियायदी समझ से के बाई हाँ एविडेंस आ केवाम आगे छे त आग जो पूरावानी बासा लखवा बाबत, कलम नंबर 277, हवी नेक्स्ट वाद करे कलम नंबर 282, जेनी अंदर कार्यवाही दर्म्यान दुभास यानी मददनी वाद करी छे, सु छे, पेला वांचे लिए, क्वोट नी कार्यवाही दर्म्यान जो दुभास यानी जरूर गुने गार चे एक तमिल नाडू थी बिलों करे छे, तमिल नाडू ने कोई लेडी छे, जेने गुजरात मा आवी ने गुनो करे छे, एटला माटे एने इंसाफी कार्यवाही पन गुजरात नी अंदर चाले रही छे, हवे, आज केस्ट नी अंदर एक साक्सी ने बुलाव अवे साक्सी चे ने एक तमिल नाडू थी आवेलो चे, केस्ट चे एक तमिल नाडू वेक्ती नो चाले छे, एटला माटे साक्सी बन क्या थी आवेलो चे, तमिल नाडू थी आवेलो चे, अवे आ साक्सी ने चे ने तमिल बासा जावडे चे, मिजी कोई बासा आवर्तित ठीक कें बास आवडें चे खालािने खाली तमिल भास आवडें चे पन कवाटने तो त्रनेज भास नीख बाक्सित अरेकिनों एने कोट ने समझु गई रीतना, तो आया कोट नी अंदर एक व्यक्ति वही छे जैन्नू नाम आ चे-DAY-र अवे अयर बाई चे-न एने बणने बास आवर्ती वही छे, हिंदी बास पन आवर्ती वही छे, अनने तमिल बास पन आवर्ती वही छे तमने खबर चे जे ठालालना आपने अईयर, तमिल भासा पन आवने चे अने हिंदी भासा पन आवे चे, तो एक कोट मा आगड आवे चे अने के चे कि मुँ आनू ट्रांसलेट करिया पीज, शु खरीज, क्या वेक्ति जे पन बोई चे तमिल मा एने हुं समझीज, अने हिंद गवामा आवे, तो कलम नंबर 282 एऊ के चे, कि जे दुबासियों चे ने, एने साथ चू समझावो पर से कोटने, आजे वेक्ति तमिल मा बोले चे, तमिल ने जे बाबतों चे एने वर्ड तू वर्ड एने समझ भी पर से, और एने वर्ड तू बर्ड तमारे हिंदी मा आ कं समझावे कोटने एऊ ना थाओ जोए, जो आऊ था से तो दुबासियों चे ने सजा करवा मा आव से, तो बसो 62 केचे जो जो कि कोटनी कार्यवाही दर्मियान जो दुबासियानी जरूर पड़े, त्यारे ते साथ चू समझावा माटे बंधायलो चे, एना मतलब के आजे व साकसी ने हाजरी माथी मुक्त आपी शकाए, तथा तो कमिशन काड़ी आपपा, सू छे, वेरी इंपोर्डन ध्यानती समझ जो, साकसी जेमने हाजरी माथी मुक्ती आपी शकाए, तथा तो कमिशन काड़ी शकाए, पेला वांची ले ये पजी मुतमने समझाओ, कोई गुन आवा साक्सी ने बोलावा ना कमिशन काड़ी शकाए छे, अमुक केसों ना संजोगों मां ते जोता 11 वाज भी जणाए, तो तेनों विलम, खर्च, अवसुविधाने ध्यानमा राखी ने, एने हाजरी मांती मुक्ति आपी शकाए छे, जैमके आपना राष्टापती, उप र प्रदान, व्याज पाल, केंडर सासित प्रदेश ना गवर्णर इवा भ्यकति हो, आवा साक्सी ने बोलावा ना कमिशन निकड़े, तो यहने भरपाई छे ए फरियादी कर से, एक्जांबल तरीके बाद करें, यहां कोट नी अंदर एक केस चाली रहे छे, अदे आ केस मां साक्सी तरीके समझी लोग के यहां फरियादी एम के छे, कि साक्सी तरीके राष्टपती छे, अदो अदो साक्सी तरीके वडा प्रदान छे, अदो साक्सी तरीके समझी लोग के राज्य पाल छे, तो आवा कंडिशन ने अंदर पेला कोट छे, एस समझ छे, कि एक्चूली साक्सी नी आमा जरूर छे कि नहीं, काया कि या जे साक्सी नी वाद थाई रहे छे, ये मोट्टा होद्धा उपर छे, वड़ा प्रदान, राष्टपती, ये राज्य पाल ए बदानी वाद थाई रहे छे, हवे समझीलों येमना उपर केटलों कारिय बार होए, आपड़ा महत वनों नथी, ये जे काम करी रहा चे देश माटे, येमनों एक एक टाइम छे, येनी कई किम्मत छे, तो आवा कंडिशन नी अंदर मैजिस्टेट सू नीर्ण इले चे, तो बेय वस्तु करी शेके, कातो अमुग केस नी अंदर एऊ लागे, कि बाई आ जे वस्तु छे, म महत वनों छे, पन कोटने मैजिस्टेट ने एऊ लागे, कि एकलो बुदु खास जरूर ना थी, तो येमने हाजरी माधिब मुक्ति आपपामा होई चे, हवे कोटने एऊ लागे, कि एमनी जे वस्तु बोले चे, जे निविदन आपपाना चे, ये आ केस माटे बहु महत वन आचे, आ केस नो फेसलो आवी सके छे, बदब कि समझीलों वड़ा प्रदान, कि अमित्सा आचे, आपड़ा रामनात कोविन छे, कि कोई पन वेक्ति, कईक एऊ केस से, जेना थी आजे केस चाले चे, येनों नेना आवी सके, आ केस सोल थाई जाए एऊ लागे छे, तो आव कंडीशन नी अंदर कोट छे, एक कमिशन कार से, कमिशन नो मतलब सु, के एमने कोट मा नहीं बुला हमाँ आवे, पन कोट मा थे एक व्यक्ति, एमना त्या जासे, वड़ा प्रदान जोडे, अमिसा होत अमिसा, आपड़ा राष्टरपती होत राष्टरपती, राज्येपा एक तो वीलम थयो कारगे याती दिल्ली जवानों दिल्ली थी पाछा आवानों करचो पण थाए त्या जवानों आवानों अुण सुविधा पण थाए तो आप अप धानी जे बर पाई चैने फरियादी ने करवी पड़ से कांके, फर्यादी च कहा छे हिए, एने बोलाओ, यमने साक्सी तरीके बोलाओ, यमने साक्सी तरीके बोलाओ. तो, आनी जे जिटली पर बरपाई चे कौंड करसे, फरियादी ने करवी पर से तो, कालम नंबर 284, ध्यांती समझ cancer सुख सुख points मा अगे खे कि, साखसी ने हाजरी माँधी मुक्ति आपी सकाय अथवा तो आमना कमिशन कड़वा, कातो आमने मुक्ति आपी दो के चालचे नहीं आवो तो एकलो कोई महतवनू न थी, कातो महतवनू लागे छे के बहा यहाँ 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 जरूरत चे यह निविदेन यहां महतवरा ओ कहे आ केस ने सोल करवा माटे, तो यहमना कमिशन काड़, कमिशन काड़ वेले कि त्या व्यक्ति ने मोकलो, त्या थी लखी निविदेन, अने पचे आगर कोट नो केस चाल चे, तो यह एक वखे तुम फरिती आ वालची लोव, वस्तु एले तमें उधारन प्रमाणे समझी शको, कोई गुणाने इंसाफी कार्यवाही दर्म्यान, मेजिस्टेटने एम जणाए, कि न्याएना हेतु माटे कोई मोट्टा होद्दा उपर रहेला व्यक्ति नी तपास जरूरी छे, तो यहमने बुलावा माटेना कमिशन काड़ी शकाए छे, अमुक केसो ना संजोगों ने ज मुक्ति आपपा माँ से, कि नहीं आओ तो अपन चाल से, जहमके राष्टापदी, उपराष्टापदी, वडाप्रदा, राज्यपाल, केंद्र सासित प्रदेश ना गवणन, कोई पन होई सके छे, जो आवा साक्सी ने बुलावा माटेना कमिशन निकड़े, कि बाई आरोपी नी हाजरी माज रजू करवा मा आवे छे, आरोपी हाजर वगर रजू थाहला जे पुरावा छे एन्ने योग्य गणवा मा आव से, ने, एक्जांपल तरीके बाद करे या, आपने छोक्रों ने, समझीलों याथ छोक्री नती, छोक्रों छे, बीडे छे आपना, जेठा लाल छे, समझीलो के जामीन उपर छे है जामीन उपर छुठेला छे, कोई कारण सर एक खुटनी अंदर हाजर शकता नाथे, ज्यमके समझीलो कोवीड छे, एबने कोरोणा थै क्यो छे, अन्याजर पुटेला चे, एक केस झाले चे, एमान जामीन उपर छुटे ला, अवे आवा दर्म्यान फर्यादी चे एक कोईक पूरावा रजू करे तो एने योग्या नहीं गणवा एउ कलम नंबर 299 के चे के पूरावा चे ने हम्मेशा फर्यादी और आरोपी नी हाजरी माज रजू करवा केम आवँ कारणके कईक पूरावा फर्यादी रजू करे तो सामे आरोपी होई तो एने खबर पड़े के पूरावा चे एक्चुली मैं आवँ कई करियू तू एवा पूरावा चे के फर्यादी चे एम नेम फोकम ठोक करे चे ना तो आ वस्तू सामे डिफेंस थाई शके के आरोपी कई सके के आउ तो मैं कई करियू न तू आ पूरावा आवा क्या थी ओके मैं तो आ कलन नू प्यारी दू मैं आ आ ना थी करिदू तो आया तमी समझे लो के फर्यादी ये वधारे पड़ता पूरावा एम नेम खोटा-ख आजन न थी एवी कंडिशन न अंदर रजूत हैला जे पूरावा छे एनने योग्य गणवा मां आऊ से नई सीवा है के बई आरोपी छे मृत्यू पामे चे आवे आरोपी मृत्यू पामे हो है तो आव्याजली ये तो क्यारे पाछो आवानो न न थी तो एवा कंडिशन न पाछो आवे कोई संबावना न थी दूर दूर से देऊ लागे चे कि हवे भागी गएलो जे आरोपी चे पाछो नहीं आवे तो आवा कंडिशन न यंदर पछी ए फरिया दी चे पोताना पूरावा रजू करे आरोपी नी गेर हाजली मां तो पछी चाले पंड आरोपी गर पड़े आठले सुधी राखिया चे भाग नंबर 24 प्रक्रान नंबर 24 जे चे तपास के इंसाफिक कार्यवाही सबंदी सामान्य जोगवाई जे कलम नंबर 300 थी लईने 300 सत्यावी सुधी बात करवाम आवी चे सरुवात करे ए पेला कहिदो के मारा द्वारा बे ई-बुक ब तमने ओन्लाइन आ बुक इमेल्णा माध्यमती मढ़ी जासे इननी तमें अप्रेंट कणर शकोचो आब बढ़यना डेमो पीजे तमने डिस critsב शकोःचे अ बन्ने ने पंडहे पढ़्या करोवाने लिएम जुले देमो पेज घंवे तो पछिठ परffe बाकी आपनी चैनल मा आ बन्ने ना फ्री लेक्चर अवेलेबल छे एनने तम्हें जोशो एंजोई करी शको छो हवे सउथी पेलीज आज एफ्टर नी कलम जोए कलम नंबर 300 वेक्टी ने निर्दोस जाहेर करवामा आवे सूचे पेला वांची ले एना पची समझाओ पुरावाना आदारे कोट द्वारा निर्दोस छोडी देवामा आवे जेना पर फरी कारेवाही थती न थी जो कोई माटे फरी थी कारेवाही करी शकाए ने अवे आगड पन आ टाइप ने एक कलम जोई आती पेला हूं एक कलम चलाओ फरी थी आने एना पचे आ कलम चलाओ जेती तमें बनने माँ डिफरंस समझी शको अवे आगड एक कलम जोई आती कलम नंबर 169 एनी अंदर एउँ लखी पूरावा ना मड़े तो व्यक्ति ने छोड़ी मुखो एक्जाम्पल दरीके वाद करेक बाई बीडे ये छे ए बीडे ये जेठा लाल उपर केस करेओ के बाई जेठा लाले अईयरनों खुन करेओ छे पोलिस बारा जेठा लाले पकड़ी लेवा माँ आवे ए जेठा लाल प्रक्रिया ने अंदर तो कईक एबा सब्बूत जोए जेना थे एकलो तो साबित थाएक बाई जेठा लाल ए जग्याए हाजर अतो एने खुन करेओ छे येवी संबावना छे पर समझी लो कोई पूरावा मरताद ना थी तो आवा कंडिसन ने अंदर व्यक्तिव पर केस न पचिन जे चार्ज सिट बनावानी चै एटला डेटाद नती पूलिस जोडे तो एने छोड़ी मुक्वामा आवे चै जेने फरियाद करी चै उके बीडे लो भीडे जेठा लाल ना विरुद माद 披रियाद करी अवे बीडे मरी जाये तो पचिन ये छोड़ी मुक्वामा कलम नंबर 169 पण आनी अंदर एक कंडिशन एवी छे के जो कोई पूराव मड़े काल उठी ने कोई पूराव मड़े छे तो फरीथी एने धड़ पकड करी ने न्याईक प्रक्रिया एनी करी शकाए छे कलम नंबर 169 अबिक कलम नंबर 301 के चे के एने नै न्याईक प्रक्रिया एनी सरूथ थै बंडे पक्स द्वारा सबूतों मुकवा म mogą आवे पूरावा मुकवा मा आवे अने ए पूरावा ना आधार उपर ए व्यक्ती ने बाई जत बली करवा में आवे एलेके समझीलों के भीडेद वारा केस करवा मा आवे अतो जेठा लाल ना विरूद मा पैक एवा सबूतों मड़या जेती एनी नाइक नियाइक प्रक्रिया चे इंसापी कार्यवाई चे ए अदालत नी अंदर चालू थाई गई अदालत नी अंदर चालू थाया पची बंडे पक्स आरोपी पक्स अने फरियादी पक्स बंडे ना वकिलो ए दलीलो पेस करी पुरावा पेस करया अने ए पुरावाना आधार उपर यउ साबित था जय चे के जेठाल आल चे ए बेगुणा चे तो एने बाई जट बली कर्वा आवे आवे छë तो कलम नमबर 300 एव कैचे के एने कोट द्वारा निर्धोस जाहर करी देवा माँ आवे पुरावाना आधार उपर तो कलम नंबर 300U कैचे के जो एक वखत आने निर्दोस जाहर करी दिदो तो एज कोट नी अंदर एज गुना माटे एने फरी थी बोलावी शकाए नई समझी लो के आप प्रथम वर्गना मेजिस्टेट से आप प्रथम वर्गना मेजिस्टेट द्वारा आज जेठा लाल ने बाही जत बली करी दिदो तो आज कोट नी अंदर ए लेके प्रथम वर्गना मेजिस्टेट नी समक्स एज गुना माटे एमने फरी थी बोलावी शकाए पूरावाना आधारे कोट द्वारा निर्दोस छोड़ी देवा मा आवे एना पर फरीथी कारेवाई थती न थी कोई गुणा माटे सजा पामेले वेक्ती पर एज गुणा माटे फरीथी कारेवाई करी शकाए नए भीढे छे ए उपर नी अदालत मा अपिल करी सक्षे समझलो के कोई हाइकोट छे एहाईकोटनी अदर अपिल करे पर जेठा लाल चे एनने निचली अदालत मा बाहाईजत बली करी द्यवामा आवेaz तो ए उपली अदालत मा एलेके बीजी अदालत नी अंदर ए समझीलों अप्पिल करे तो फरीती बोलावाई मा आवे आरोपी ने छोड़ी देवामा आवे छे पन फरक्सू छे ए तम्या आई होपसो समझी गया छो आगर वदिये कलम नंबर 304 क्या छे कि केटला केस माटे राज्यना खर्चे आरोपी ने कानो निशा है पहला वांची लेए एना पचे आपड़े समझावे जारे सेसन कोट मा इंसाफिक कार्यवाही करवा माटे आरोपी नू प्रती निदित्व करवा माटे कोई वकिल ना होए अने आरोपी वकिल रोखवा माटे एना जोडे पईसा पड़ न थी तो आवा संजोगो मा राज्य सरकार ना खडचे ते आरोपी नू प्रती निदित्व करवा माटे वकिल रोखवा मा आवे छे जे वकिल ने एनो लिगल एडवाईजर केवा मा आवे छे सिंपल वस्तू छे के अमुक केस नी अंदर बध्धा केस नी अंदर ने, अमुक एवा केस आवे जेनी अंदर मैजिस्टेट ने यहू लागे क्या वेक्ति ए गुनो करे यो छे क्या वाई के वाँ संजोगों व्रसाथ एना थी थाई गयो छे अस्वाँ तो कईक मजबूरी माँ एने गुणों करयो छे अने ए व्यक्ति जोड़े एटला पैसा ना थी के पोताना माटे वकिल रोकी सके तो आवा कंडिसनी अंदर राज्ये सरकार छे ए पोताना खर्चे एन अना माटे वकिल रोक से जेने खर्चो मतलब गए पड़ वकिल नो खर्चो थाए ए राज्ये सरकाराब से तो आया सु किदू छे ध्यानती समझो कि समझे लो आपना भिडे बाई छे एमने जेठा लाल ओपर सु करयो केस करयो हवे समझे लो के जेठा लाले जे गुनो करयो छे एम मजबूरी मा करयो छे एउ ऐया जड़ाय छे मैजिस्टेट ने अवे जेठा लाल चे समझीलो कंगाल चे एमना जोड़े एक रूपियो पन ना थी पण अमुक कंडिसन यंदर एमने जे गुनो करयो चे एक केवाई के कोई मजबूरी मा करयो हो हो है अथो केवाई के एमनो जे बुद्कार चे ए सारू हो है लेके यमनों जे इतियाज चे, यमा यमने सारा सारा कारियों करे हुए, पण अत्यार यमना जुड़े पईसा नथी वकिल रोकवा माठे, तो कलम नंबर 304 एउ कहे छे, कि अमुक केस मां राज्य छे ए पोताना खड़ चे, राज्य सरकार पोताना खड़ चे आरोपी ने निशाहाय कर से, जेने ए वकिल ने सू के वामा आवे छे, ए आरोपी नो लीगल एडवाईजर के वामा आवे छे, तो आपन इंपोर्टन छे, आपने याद राखी से, कलम नंबर 306 समझ वाजे भी छे, ताजनो साक्सी, हवे साक्सी एतले तो आपनने खबर चे, आ ताजन संकडायलो व्यक्ति, ते देज गुना नो साक्सी बने त्यारे एने ताजनो साक्सी के वामा आवे छे, ताजनो साक्सी पोते गुनो कबूल करे, अने एना साथी गुनेगारोंनी विगत आपे, तो एने सजा ओछी थाए, कि कोई-कोई कंडिसन येंदर मापण करी देवाम आवे, ताजना साक्सी ने ज्या सुधी एक गुनानी इंसाफिक कार्यवाही चाले छे, त्या सुधी कश्टडी मा राखवा मा आवसे, अने जो जामिन मडेली होए तो पछे बार रही सके छे, जामिन न मडेली होए तो कश्टडी मा रही से, जामिन मडेले छे तो एने बा आपड़ा चंपक चाचा आपड़ा जेठा बाई नटू काका आने बागो ये बेंक नी अंदर चोरी करवानों प्लान बनावेशे अन्ने चोरी करवा माटे त्रण बेक्तियो जाएछे कौन-कौन जे मास्टर माइंड होईचे आपड़ा चंपक चाचा होईचे जेमने आखो प्लान बनावेलो हईचे एक चोरी कही रितना करवी प्यासी कही रितना बागों बागी ने जाओ तो आखो मास्टर माइंड कौन होईचे आपड़ा चंपक चाचा होईचे चोरी करवा माई त्रॉन वेक्तियो जाये छे ठालाल, नटू अने बागो आ त्रॉन वेक्तियो चोरी करवा माटे जाये छे ज़ए चम्पकنا चासी चोरी करवा नती जदा चम्पक चाचाने अंदर थी के वयाँ के रदै परीवर्थं थाई चे कि आपडे जे करी कोट भर्यों चम्पक चाचाने अंदर थी आऊँ थाहे छे कि आपड़े चोरी karate करी चे चेगए खोटी करी चे बेंक नी अदर जे हमड़ा चोरी थाई ए में अने मारा त्रोण साथियो छे एना द्वारा चोरी करवामा आवी तो आ गुणा नी अंदर जे चंपक चाचा जे गुणा साथे संकड़ायला छे एम ने पड़ गुणो करेलो छे अया जो सजात हसे तो बद्दाने सरखी सजात ह तो आमा थी समझेलो च्यार मा थी कोई एक व्यक्ती साक्सी बनी जाये छे अने साक्सी बनी ने कई दे छे कि आ गुणो अमे करेलो छे अने अत्यारे मारा जे साथी गुणेगारों छे जे बागी गया छे ए आ आ आ जग्याया चुपायला छे तो आओ ज्यारे गुणेगार साक्सी बनी जाए छे अने एना जे साथी गुनेगारों चे एनी इंपोर्मेशन आपी दे तो एने ताजनों साक्सी केवामा आवे तो सिंपल वस्तुल छे हवे फरीती समझाओ मतलब के वाची लोओ यहले तम्हें उदारण जोड़े तम्हें लिंक करी सक्सो जारे कोई गुना मा प्रत्यक्स के परोक्स रिते संक्डायलों व्यक्ती तेज गुनानों साक्सी बने तो एने ताजनों साक्सी केवामा आवे जेमके आ गुणा थी शाते संक्ड़ा आएला चे चंपक चाचा अने पोते गुणों करेलो च्छे पोते पण गुणों आनें अंदर सामीलत चे पर च्यार माते समझेलो एक वेक्ती चे शाक्सी बनी गयो के आ बाकी ना तरण और चारे जणा भेगा थैं ने आ अपरात करे च और बाकी ना त्रण जडा ऐया चुपाएला छे, तो एनसु केवामा आवे ताजनो साकसी पोते गुणों कबूल करेशे, और साथी गुणेगारों नी विगत आपेचिक भई आ त्रण जणा आ जग्या चुपाएला छे, तो आना दी फाइदोसु धसे, सजा ओछी थाय अथ तो मापण थे सके जे चंपक चाचा छे एमने सजा आ बाकी ना त्रण करता ओची धसे औने कदाच अमू कंडिशन यंदर मापण करी देवा महावे छे ताजना साकसी ने ज्या सुधी गुणानी इंसाफी कारेवाई चाले यलेकि समझी लोग के आमने जे विगतो आपी जे इंफोर्मेशन आपी एना आदार उपर त्रणे जड़ाने पकड़ी लेवा महावे अवे केस चाल से कोटनी अंदर गवाई आ चार जड़ा ये बेगा थाई ने बेंक नी अंदर चोरी करी अती एमाथी चंपक चाचा छे ए ताजना साकसी बनी गया तो आमनी जे इंसाफी कार्यवाई ज्या सुधी चाले छे जेटला पन दिवस जेटला पन महेना सुधी चाले छे त्या सुधी चंपक चाचाने कश्टडी माज राखवा मा आवसे एउन एक बई एमने ताजना साकसी बनी गया तो आमने इंफोर्मेशन लही ने छोड़ी देओ ना ज्या सुधी क इसने इंसा भी कारेवाई पूरी ना थाए, बद्दाने सजा ना मड़ी जाए, त्या सुधी ए चंपक चाचाने कष्टडी माज राखवा मा आवसे। पर जामिन मड़ेली होए, तो एस छोडी मुकी सकाई छे। मतलब के चंपक चाचाने जामिन लईली दी छे। तो पचे यहमने चोडी मुक्वा मा आवसे, तो पचे यहने कष्टडी मा राखवानी जरूर न थी, पर जारे बोलावेचे त्यारे हाजर थाओ, जोई है। तो कलम नंबर 306 ताजना साक्से नी बार्त थाई छे। कलम नंबर 355, आरोपी पोतेज पोतानो साक्सी बने। बहु, मोटी वाच छे। आरोपी पोतेज पोतानो साक्सी बने। सूचे द्यानती समझ्जो। ज्यारे कोई आरोपी पोता अना ज केस मां के पोता ना साथी गुनेगार नी इंसाफी कार्यवाही मां पोते ज पोता नो साक्सी बनी सके छे तेनी लेखित मिन्ती सिवाए तेने साक्सी तरीके बुलावी शकाई नहीं गुणे गारत साक्सी बने तो पक्सकार अजवातो अदालत चे एने चर्चानों मुद्धो बनाव से ने एक्जाम्पल तरीकी आपड़े वाद करिया छे आगणना उदारण नी अंदर चोरी करवा माटे कौण-कौण जाय छे तो चोरी करवा माटे बागो, नटुकाका अने जेठालाल, तरण ब्यक्ती जाय छे पोलीस आवी जाय छे तो आपड़ा नटुकाका छे अने बागो छे बनने भागी जाय छे अने जेठा लाल चे पकड़ाई चाहिए जेठा लाल पकड़ाई गया अने बागो ने नटु काका चे ये त्या थी भागी गया हवे जेठा लाल ने पोलिस टेशन मतलब के जेल नी अंदर राखवा मा आवे आने इनसाफी कारेवाई चालो दे हवे खबर पड़िक भई आजे येंने सोधवा मा आवे जे बागो चे नटु काका ने ये येंने सोधवा मा आवे पड़े क्या ये नहीं हवे सिम्पल वस्तु चे ये तो कदाच नापण मड़े तो स्तिया सुधी शू जेठा लाल जेल मा रेशन ना तो यह जेठा लानने समझीलो M नी इन्साफी कार्यवाई करी दिदी। बले बाकी ना बे जणा ना मड़या पर जे मड़या चे जे व्यक्ती पकड़ाई गयो छे तो एनी तो इन्साफी कार्यवाई थवी जुए ने। तो समझी लो के जेठा लालने इनसाफी कार्यवाई थाई गई, और बैंक चोरीना गुना मा एन्ये समझी लो पांच वरस नी सजा थाई गई, कितली पांच वरस नी सजा थाई गई, हवे ये जलनी अंदर छे। हवे समझी लोग के छो महिना पचे समझी लोग बागो पकड़ाए गयो, छो महिना पची जू थाय छे जे बागो छे ए पकड़ाए गयो, हवे बागा नी इंसाफी कार्यवाई चाल से कोटनी अंदर, जेठा लागनी तो थाई के यहमने सजा मड़ी कई, हवे बागो पकड़ गयो छे तो बागानी इंसाफी कार्यवाई थसे। करते ने सबागानी इंसाफी कार्यवाई थसे ने सब कर दो जेठा लाल भले गुनेगारचे पड जया रे एना साथी गुनेगारणों कोई केस चालतो हुआ अचा पोतानोंच कई केस चालतो हुआ एमा कई information आपडि जे जानतो हुआ ए वेक्ती जे गुनेगार चे एज वेक्ति जानतो है तो आवा कंडिशन नी अंदर पन एने जेल माती बुलावी ने एने साक्सी तरीके केवाई के जे जुबा नी छे जे निविदन छे इलाई सकाई जे बिजी वस्तू एना माते आजे जे जेठा लाल चे एने लेखित विन्ती करवी पड़ से आपन या द्राब जो के तैने लेखित विन्ती सिवाई एने साक्सी तरीके बोलावी शकाई ने बिजी वस्तू के गुनेगार साक्सी बने चे आवा कंडिशन मा सूथ है चे या केस न आए तो गुनेगार छे, आनी साक्सी ने सू मान्य काणुब रख़ी अज़ा तो अदाल़त पढ़ कि संकशी मेरा राकें राखी। तो आने चर्चा नो मुद्धों नी बनावानू साक्सी तरीके बले उक गुनेगार कोई सामान्य वर्यक्ति !, यह साक्सी तरीके आवे तो एने साक्सी तरीके लेव। एवने एक बाई गुनेगार चे आवे तो एना उपर चर्चा करिये के एक केछे एने मानू ना मानू चर्चा नो मुद्धो बनावानी जरूर नथी। आउ त्रणसो ने पंदर नी अंदर पन लखेलो चे। तो इन जो आतो कैफी एतना सोदा, संक्सित इंशापी कारियवाईने अंदर जे फरियादी छे एक कवोटने अपिल करे, कि मारे आज कारियवाई छे पताहित थे। आ अगप पर्चै. चे एब 2 वरस्ती ओछो अधवादो जे चोरी नो माल चे एब 2,000 ती ओछो हो जे एना पची आपड़े कैफियत ना सोधा जो है ता कैफियत मां सू अतू कंडिशन 7 वरस्ती ओची सजाने पात्र होय तोज कैफियत ना सोधा थेई सके चे एना जेवी थोड़ी गणी गुणानी मांडवार आ कलम इंपोर्टन चे 320 गुणानी मांडवार गुणानी मांडवार मां सू कहे चे पेला वार्ची लेए पचि उदारंद वारा तमने समझाओ चुँ सामाने रिते बन्ने पक्स नी सम्मती थी आ प्रकारे गुणानी मांडवार नी अर्जी कोटनी अंदर करी शकाए चे आमा कोई फरियाद के कोई आरोपी एवी कोई बात नदी गरी या बन्ने पक्स ना सम्मती थी बन्ने पक्स करी शके चे जारे 10 वरस्ती वदू केद आज आजिवन के मोतने सजाने पात्र गुनों होई त्यारे अर्जी करता पहला कोटनी पुरुव मंजुरी लही जोई है। आजिवन के मोतने सजाने पात्र गुनों होई तो एक वकत कोट पात्र पुरुव मंजुरी लही पड़े कि आपने या गुना नी माणडवार कर भीशे। आरे जे वस्तु के व्यक्ति माटे केस थयो होए हवे ते रहीज न थी तो केस आगणवदारवानों कोई मतलब न थी तो आवा केस मांडवार यलेके समाधन करवा मां आपेशे। जे वस्तु के व्यक्ति उपर केस थयो होँचे। हवे ये वस्तु के व्यक्ति रहीज न थी तो आई या केस नो कोई मतलब बनतो न थी पचे यहने आगणवदारवानों। तो आवा कंडिशन ये अंदर गुनानी मांडवार थाएचे। एग्जाम्पल तरीके वाद करिया। समझी लो के यहा एक छे चगन बाई। आ चगन बाई ना बे दिकरा चे। एक नू नाम चे मगन और एक नू नाम चे चगन। मगन और चगन। तो ये चगन बाई ना मगन और चगन। हवे चगन बाई चे ने पूता नी विल वस्यत नामू बनाईने जाएचे अने वस्यत नामा ना आधार उपर अईया वस्यत नामू चे एक वोने आपी जाएचे? मगन ने आपीने जाएचे मगन वसियत नामु छे जेनी अंदर प्रोपतीमा यू लखेलो अब आईच्ये करियो बाई पप्पा द्वारा जे वस्यत नामू लखवा मावी चे मने आप तो यह मगन एउ किया छे के पप्पा छे ए आ घर चे आपणो बंगलो छे ए बंगलो मारा नामे करीने गया चे ओके एउ कौन कैचे मगन कैचे अवे चसे इसनी करिये चे क्वाटणी अंदर केस करीना कैचे कै बाई माम नामे करीने अदर केस चे चाले-े 2 महिना 3 महिना 4 महिना और केस चाले अवे थाई छे हो कि आ जे वस्तु माटे लड़ी रहा छे चगन भाई छे ए लईने किदू छे कि बाई आ जे मकान छे ए 50-50 टका 50 टका मगन रहे से और 50 टका चगन रहे से एवो वस्यत नी अंदर लखी ने गया छे अवे आ घर माटेत बनने लड़े छे चगन अने मगन छे ए आण गर माटेत लड़ेत लड़ेत जे आखिछे कि आण गर कौन हो अवे समझीलो भुकं पावे छे आणे भुकं नी अंदर आ गर पड़ी जाए छे पाई थांतर ए वस्तु झाले भाई से आण जे वस्तु गपण जाये शे अवे ये वस्तु रहियत नथी, अवे वस्तु ज नहीं रही, तो आ गुणाने केस ने आगण बदवानी कोई जरून नथी, तो आवा कंडीशन नी अंदर गुणानी मांडवार करी देवामा आवे, तो आने जे पन होए, एने तमें पत्ता होवे, तो एने कलम नंबर 320 33 मां सु फरक्षे, याद राग्जो, 33 नी अंदर जे नियाईक प्रक्रिया चे, एने जल्ली थी पत्तावा माटेनुच काम करवामा आवे चे, पन गुणानी मांडवार एक वाईक बहु मोटू स्वरूप कई सकाई, जे नी अंदर कोई पन सजारे पात्र गुनों होए, ब आमा किटली आ त्रोणी त्रोण मां सु फरक्षे, आई होप सो तम्हें समझी गया आशो, ओके, यू अंडरस्टेंड, चर्ट, तो आई होप सो तम्हें प्रक्रार नंबर 24 समझी गया आशो, अवे आगण वद्ये छे बाग नंबर 25, प्रक्रार नंबर 25, जे छे अस्तीर म मगजना आरोपी सबंदी जोगवाई, जे कलम नंबर 358 लईने, 349 मा एमनी बात करिये छे, आनी अंदर एककज कलम महत्वानी छे, कही छे, तो ए नेक्स्ट कलम जे आपने जोईसु आ प्रक्रार नंबर 34, बाकी कही आमा याद राखवा जे भी बाबत न थी, ओके, चलो सम आरोपी ने छोड़ी मुकवाणी जवार थाए छे, पन मगजनी अस्तिर ताना काराणे, चलो वांचे एना पचे समझाओ, कोई आरोपी ये, जे समय कोई गुणो करे होए, एवु कहवामा आवतु होए, ते समय ते अस्तिर मगजनों हवा थी, ते कृत्य के गुणों बनत होए, ते समझवा मा समर्थ होए, तो तेवा काराणे एने निर्दो स्थरावी ने छोड़ी मुकवा मा आवे छे, जेमके तमे अ परीचीत पिच्चर कदा जोई होए, साउत नू मोवी छे कदा जोई होए, नापन जोई होए, एनि अन्धर तमे जोवापके ए व्यक्ती न ए खबन नथी होती, कि ए गुणो करी रहे छे, जे व्यक्ती ओरीजनल छे, एने खबरत नथी होती, कि एनि अंदर भूत आवी जाये छे, कि ए गांडो थाई जाये छे, को कोगत अने बदानू खून करतो आई छे, तो तमे लाश्ट मा जोवाचों के एने कोई सजा मर्ती मुवी नि अंदर पन बता विलू छे, कि ए व्यक्ती ने कोई सजा नती मर्ती, कारें कि ए व्यक्ती ओ कोई गुणा नती करया, जैरे ए पागल होई छे, जैरे अस्तिर मगजनो थाई जाये छे, त्यारे ए कई गुणो करे छे, तो एना मांटे जे व्यक्ती छे, एने सजा आपपानू कोई थतू न थी, हाँ, पण एने कईक मेडिकल इलाज माटेक मुखली देवामा आवजेक भई एने मेडिकल इलाज करो, ज्या सुधी ए सर्खो ना था है, कारे कि ज्या सुधी ए बार रहे से, आरी इतना खुन करता रहे शे, ओके, कलम नंबर 3034 के यहाँ मागे चे द्यानती समझ्जो, कि समझीलो के कोई एवो वेक्ती, जेने गुनो करे हो छे, हवे ज्यारे ए गुनो करे चे, ए समझीलो ए पागल छे, जे समझीलो ए गुनो करे चे, ए टाइम नी बार थाय चे, कि समझीलो एवो नक्की थाय चे, कि ज्यारे एने गुनो करे हो तो, त सजा आपपी योग्य गणाती न थी, तो कलम नंबर 334 सेगु कहा छे कि जे समय गुनो थयो अतो, ए समय व्यक्ति पागल होए, ए सु साचू, सु खोटू, कईू कृत्य गुनो बन से, कईू नहीं बने, एने समझवा माटे केवाईं कि ए समझवा माटे एटलो प्रहियाप छ बिजी वस्तू, तो सु एने छोड़ी मुको, तो हाँ, ए गुना माती आया चे छोड़ी मुकवानी वाद थाई छे ने, ए गुना माती छोड़ी मुकवानी वाद थाई छे ने, ए गुना माती छोड़ी मुकवानी वाद थाई छे, नेक्स्ट कलम चे 335, जे एकली को इंप मेडिकल इलाज माटे मुखली देवा माहाँशे. कारगे जो एने बार राखो, एपड केवाई, के सारू ना केवाई. कोई पागल होई, जैरे अदालत मा उभो करवा माँवे, एना उपर कई गुणो नोधायल होई, तो यहने मेडिकल सारवार माटे मुखली आपपामा आवेचे, एउँ कोट द्वारा नियर्णे लेवामा आवेचे तो आयोग सो कलम नंबर 334 तमे समझी गया आचो बीजी वस्तु आया एकपण की दूछे, कि ज्यारे गुणो करे होए त्यारे अस्तिर मगजनो है पचि इलाज ठै गेओ, पचि इलाज ठै गेओ और एलाज ठै गया, पचि एने ःडालतमा वभो करेओ फरीत रिपीट करोväउचे, ज्यारे ते पागल हतो, त्यारे गुणो करेओ पच हीनी सारवार थैए, यह साजो थैगियो, नोर्मल मानस थैगियो, हवे एने अदालत मांवाहिक दुलस यहां, गुणोब करेए तो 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 कलम नंबर 304 नाहें, यहां गुणों करे उतो है, उछके, यहां गुणों करें तो यहां तो यहां पागल दूब 7万 कलम नंबर 300 चोत्रिस्प्रमाण। नेक्स्ट बद्य चे कलम नंबर 27 प्रक्रन नंबर 27 फेसला के चुकादा अंगे। कलम नंबर 300 प्रक्रन फेसला के चुकादा अंगे। चेत्तावणी आपी ने पे रोल उपर छोड़ी मुखू। 21 वरस्ती वदू उम्मनों व्यक्ति जेने 7 वरस्ती वदू नई एवी कोई गुनों कर्यों छे। अथवा तो 21 वरस्ती नानी कोई व्यक्ति होए अथवा तो कोई महिला होए जेने मध के आजीवन केदने पात्र सीवाईनों कोई गुनों कर्यों छे। तो आवा गुने गार्णमा अगावमा एने कोई गुनों कर्यों न थी। एनों सारू वर्तन छे, एनों पूरुव इत्यास सारों छे, चरीत्र सारू छे, अने गुनों कर्वानों जे संजोगों छे। एने द्यानमा राखी ने त्रण वरस्ती वदारे नई, एवी मुद्धत दर्म्यान एने बोलावे त्यारे हाजर रहे हूँ, एवा बोंड करी ने एने मुख्त करवामा आउसे। एक्जाम्बल तरीके समझाओ छू के या वस्तू सू छे एक्चुली, पेरू रूपर छोड़ी मुख्यू सू के आउमा गेछे। एक्जाम्बल तरीके वाद करे के यह आपड़ा बिडे बाई छे। सू छे बिडे बाई। अब बिडे बाई नी वाई छे, जेनू नाम छे, तमने ख़बल छे माधवी. सू छे, माधवी. तो बिडे बाई नी वाई छे माधवी एने एक मोटो रोग थाई जाये भीडे भाई जोडे कोई पैसा होता नाथी, बित्रो जोडे मागे छे, बैबंदो जोडे पूछे छे, पन कोई ना जोडे 10 लाक रुपे होता नाथी तो भीडे भाई छे ने आ संजोगो माँ पोतानी वाईप ने बचावा माटे समझीलो चोरी नो रस्तों अपनावे छे कि कई वादोने मारा जोडे पैसा नाती पन गम्मेते करीने हुँ मारी माधवी ने बचावी तो इसु करे छे चोर बनी जाए छे अने चोरी करे छे चोरी करिजए चोरी करता करता पकड़ाई जाए छे उधालत मां उभो करी दिज़ा पकची जे मैजिस्टेट चे ए संजोगो ने जोवे चे संथी पेलासु जोवे चे के बाई बिडे एक कौन चे तो बिडे एक सिख्षक चे जे सिख्षक नूँ काम करी रहे चे एलेके एनू चरीत्र सारो चे एनू पूर्वा इतिया सारो चे एने बुद्कार मा कोई गुणो करेलो ना थी 30 वस्तु संजोगो जोवे चेक बाई केम आने चूरी नो रस्तो अपनावे तो पोतानी वाइप ए मेडिकल केवाई कंडिशन खड़ा बती 10 लाक नी जरूर अथी तो मेडिश्टेट ने आ बदू जोवे चेका जे मेडिकल जे 10 लाक रुपिया बरवान आता एनने रिसिप जोवे चेक बाई हाँ रियल इमाँ 10 लाक नी जरूर अथी अने एना काराने जे बिढे चे एक आओ कई गुणो करी मेसे चे तो आवा कंडिशन नी अंदर मेडिश्टेट समझी सके चे कि आ वेक्ति ए कई हालत मा गुणो करे चे एनो पुर्वा इतियास सारो चे एने भुदकाण मा कोई गुणो करे नथी एनो चरित्र सारो चे सारू काम करी रहो चे पुर्ण आवा कईक संजो को बनेया जेना काराणे एने गुणेगार बनवो पड़िव तो आवा कंडिशन नी अंदर जे मेडिश्टेट चे एने सजा आपे एन योग्या नथी तो आवा कंडिशन नी अंदर मेडिश्टेट एने खाली धमकावी मेडिश्टेट अने जे अपरादी छे जे बिड़े चे ना वचे एक बौण्ड साइड थाए बौण्डली अंदर एहु केवामा आगे कि बाई त्रोण वरस सुदी ज्यारे पन जरूर पड़े त्यारे क्वाटनी अंदर हाजर रहो पड़ से त्रोण वरस ना पे रोल उपर छोडवामा आवेक बाई तारू सारू चाल चाड़न छे तो त्रोण वरस मा जोवामा आवसेक बाई तू कोई ओ गुनो नहीं करे तो आगणन जे गुनो करे उतों जहेनमा एनने पे रोलू पर छोड़ी मुकवामा आवे तो एनी पर सचागगओ तासे और नभ गुणाण पर सचागओ आवसे कारण कि आने क्यम छोड़वामा आवे चे हैना सारा 사를 चाल चरीत्रना कारणे छोड़वामा आवेचे आवे यहने छोड़े यापछी कोई गुनो करें, तो यहनो मत्लब सो थायो, पिलू जे छोड़ु अथो यह तो नकामु गए हो, सारा चाल चलना कारणे छोड़ु अथो तो यह एक बॉंड सायां करवा मामा आवचे, त्रण बरस मां जो कोई विजो गुनो करें, तो आगण पन्नों होए और शाथ वरस्ती ओची सजाने पत्रपोई गुनों करें। यहुण एक भाई खुन करी दिदू होए बलातकार करें। तो यहां पेरोल ना मडें। यहां पहली वकत करो कि बले सारु चाल चलन होए। खुन करें। कछी कोई बलातकार करें। यहां पेरोल ना पर चुड़ाया थी। काया कि यह पहली वकत करो शारु चलन होए। गमेटले गमेटलू दान करें। यहने पची कोई ध्यानमा ना खाले। अदालत पंद ध्यानमा नाले, तो सात वरस्ती ओची सजाने पत्र गुनो होईने, तोज पई पेरोलुपर मडे, एना थी वदारे सजानो होई तो गमेटलों महात्मा जनाव, एने छोडवामा आवसे, नै, 21 वरस्ती नानी वईनी व्यक्ति होई, अवे 21 वरस्ती नानी व्यक करीदेवा मा आवे, पेरोलुपर छोड़ी मुकवा मा आवे, कोई महिला आच, कोई स्त्री छे, एने कोई अपरात करेओ छे, और यहुँ लागे एवा संजोगों कई वसात, एने कई गुनों करेओ, यहुँ मेजिस्ट्रेट ने लागे, तो पन आरितना छोड़ी मुकवा मा आवे, पड़े लखे लुँ छे, कि मुध के आजिवन केतने पात्रक गुनों करेओ, न हो जोए, ए महिला अपन नहीं, और यह बाड़क ने, कि महिला ने पेरोलुपर छोड़ूआ मा आवे, पड़े एने गुनों دर पड़े, कोई लागे अन्य बाड़क के धन कई येने पर मुहत के आजिवन के अधनी सजाने पात्रों कोई गुनों करियो ऐसे, कोई खुन करियो ऐसे चोरी महिलाए, तो पचे एने पेरोल मढसे, नहीं, छोडवा मावसे, नहीं, तो अहीं हो कलम नंबर 300 साइट, तमें समझी गए आशो, येना पची वात करे, भाग नंब येना पर आग जो, बिजा बदा मां पढ़ता नहीं, गांडा थे जेसो, 484 कलम होचे CRPC ने, 511 IPC ने, बद्धी कर सो, गांडा थे जेसो, वकिल नथी बनवानू फरीथिक होच्यू, कॉंश्टेबल के PSI बनवानू छे, आटली जेखली कलम चलाओ चू, एज कलम करवाने आपी लिए जो, जो इले जो, एक वकिल नजन मार जो, एक कोई इंपोर्टन ना थी, कदी पुछाएली पन ना थी, आने पुछावानी सक्याता चे, एउ पन लागतो ना थी, कि पुछा से पन नहीं, ओके, तो जे कलम मों जे करा होचू, एज कलम कर जो, गांडा ना नक थ कलम नमबर 28, मतनिय सजाना हुकमोनी सादर बहाली करवा माटे, जे कलम नमबर 366 थी, 301 अंदर बात करवा मावी चे, शू कहा चे, त्यांती समझ जो, आनी अंदर पड एककज कलम महत्वानी चे, 366, शू छे, फरिती रिपीट करूचू जो, प्रक्रनुना मतनी सजाना हु को तिर माँ बात करवा मावे चे, एमाथी 21 इंपोर्टन चे, मोस्ट आई एमपी, 306, शू कहा चे, सेशन कोट द्वारा मतनी सजा माँ हाई कोट नी मनजूरी, हवी याद करो चेप्टर नमबर 2, चेप्टर नमबर 2 नी अंदर, स्वरी, चेप्टर नमबर 2 नहीं, 3, रथम वर्गना मेजिस्टेट चे, एक क्या सुधी सजा करी सके, विजा वर्गना क्या सुधी करी सके, एक्जिकुटिम मेजिस्टेट ने एक पोता ना कार्यों कया करी सके, पचे सेशन कोट ना जज चे ए सू करी सके, तो त्या वाद करियाती आपने सेशन कोट नी, और से मुतनी सजा फर्मावी होए, तो हाई कोट पासेदी सु करवी पड़ए, पूर्वा मंजूरी लेवी पड़ए, कि हाई कोट नी पासेदी मंजूरी लेवी पड़ए, कि भै आ केस आवे छे, आ केसने अंदर एवा साबित था गईू छे, कि आ व्यक्तियेच खून कर्यू छे, तो हूं मुतनी सजा आपू, हाई कोट आ केस ने समझ से, हाई कोट परमिशन आपे, तो मुतनी सजा आपी सके छे, सैसन कोट, हाई कोट परमिशन नहीं आपे, तो मुतनी सजा आपी सके नहीं, एकेस नहीं हाई कोट जोड़े लई जग उपर से, 367 पेला वाची लेए क्या सेशन कोट IPC मा आपेल तमाम सजा आपी सके परंतु मुतनी सजा आपी शके नए जो सेशन कोट ने मुतनी सजा आपी होई तो आ कलम मुझब सेशन कोट हाइकोट पासेती बहाली बहाली नो मतलब थाए अनुसमर्थन के मंझूरी चुथाए अनुसमर्थन के मंजूली लेवी पड़े जो हाई कोट मंजूरी ना आपे तो सेशन कोट सजा आपी सके नहीं अरे सजा करती अदालत तेने वरंट हेटर जेलनिक कष्टडी नी अंदर राख से तो सजा ना आपी सके तो पाछा एने जेलनिक जेल मा मुकी देव मा पाछी उपली अदालत मा एलेके हाई कोट नी अंदर एमने लई जवा मा आउसे एनोक त्या केस चाल से जो एनी अंदर मंजू था जाए तो हाई कोट छे ए मुआतनी सजा लगती होए तो मुआतनी सजा आपी शागे शूँ सिंपल वस्तु क्या आपणा जेठालाल बाई छे ए जेठालाल बाई ये ओए यन्यणू खून कर्यु जेठालाल बाई पकडाय गया एने क्या लेजवा मावय से शान खौक नी अंदर लेजवा मा वे से शान कोट नी अंदर जेठालाल वह शे おख्यों जेठा लाले ज करे ओशे औवे सेसनकोढडने आए व्यक्ति नेे जेठा लाले म piş्टी दोग जो आपढ़े लिए जो हाइकोढड़ धूher? покो Safe Hila & Todd केस चला आमाटे बुलावे त्यारे हाई कोट नी अंदर यहने लई जो उपड़ से अने हाई कोट यहनी चकाश नी करी ने पजे जो मुतनी सजा ने पात्र गुनों हो है अने मुतनी सजा आपसे आउकलम नंबर 367 तो चैप्टर नंबर 3 नी अंदर सु जोई हो तो कि जे सत् पण जेनी वात सुचे कि सेसन कोट कई कलम मुझब हाई कोट ने मंजूरी ले से यहनी तो कलम होई ने कि सेसन कोट कई कलम मुझब हाई कोट पासे ती मुतनी सजा आप्पा माटे नी मंजूरी ले से तो कलम नंबर 367 तो आई याद रग जो बाग नंबर 29 प्रक्रन नंबर ਹ৤ੇ ਹ્લ્વે ਹોક। आरोपी ना पक्समा पण होई शक्ये छे, सिंपल वस्तो छे कातो आरोपी ने निर्दो साबित करवा मा आव से, कातो आरोपी ने एना गुना माटे नी सजा था से, तो एना पची कातो आरोपी, कातो फर्यार, जेना विरुद मा एक केस नी सुनवाई थाई होई, ए उपपर अपिल करी शके छे, ये तमने प्रक्रन नंबर 29 नी अंदर आपेलो छे, जे कलम नंबर 32 थी लईने 304 सुधी बात करे छे, आनी अंदर बे महत्वनी कलम हो छे, ए आपने जोई सो, एना पेला हुँ तमने कहे दो के मारा द्वारा IPC अने CRPC ने e-book बार पाड़ी देवाम आव छे, जे तमारे रिविजन माटे ने बेस्ट बुक होई सके छे, जे e-book IPC ने चे एनी discounted price अत्यारे 65 रुपीज छे, जे CRPC ने चे एनी 29 रुपीज राखे छे, आप बनने e-book छे तमने फिजीकली नहीं मड़े, पन पेमेंट करे आपची email ना माध्यम थी आ बुक मड़ी जेनी तमें प्रिंट कटा भी शको चो, आप बनने नी लिंक तमने description माँ मड़ी चो, बनने ना demo page पर तमने description माँ मड़ी चो, डेमो पेज जो, डेमो पेज गमें, तो तमें book purchase करी शको चो, बाकी आपड़ा free वीडियो चे, यूटूब नी अंदर अवेलेबल छे, एने जो कोटना नेन थी असंतोस थाए, तो तमें उपली अदालत माँ अपिल करी शको चो, हाई कोटना नेन थी असंतोस थाए, तो तमें हाई कोट माँ अपिल करी शको चो, जुडिस्यल मेजिस्टेट अदालत ना मेजिस्टेट, अथ बातो, मेट्रोपोलिटन मेजिस्टेट ना कोट ना मैजिस्टेट द्वारा आपा अएला निर्णाय थी अस अंतोस था आए तो तमें सेसन कोट नी अंदर अपिल करी शगो चो सिंपल वस्तू छे कि तमने तमें फरियादी हो कि तमें अपरादी हो चेले कोट द्वारा का एक निर्णाय आपामा आवे छे अबे ए निर्णाय थी तमें अस अंतोस था हो न attachments था हो मतलब के तमें कोई गुणो करे कि ये आरोप करेलो चे एने गुनो करेलो चे एने निचली अदालत वाड़ाये छोड़ी दितो तमे यानी कारेवाई अईया चलाओ कदा चे एने सजा मड़ी सके तो कलम नंबर 374 एक हो खेशे कि समझेलो निचली साउथी निचली अदालत कई होए जुडिसेल मेजिस्टेट अफ़क are metropolitNισistrate court होए एना अदबरा कई निचली अपमा आवे छे ऑपर कही आवसे सेशन कोट आवसे तो सेशन कोट निचली अन्दर अपिल करि शको जो हवे हाई कोट ना निर्णाई थी पर तमें अस अंतुस थाया तो तमने सुप्रीम कोट नो एक अप्शन मढ़े छे तो तमें सुप्रीम कोट नी अंदर सु करी सकोचो अपील करी सकोचो अन्ने छेल्ले सुप्रीम कोट जे निर्णाई आपसे ये तमारे मानी लेव पर से वलेगे समझ लो सेन कोट द्वरा कोई नेन है आप मावे छे औरने तमने अस अंतुष्त है और तो तमने हाइए कोट माज आप française अपील करे सको, टामारे स्परा नीचे ते ना नीचे थे स्टेत the equitable system appeal appeal in case union. एक defence अ दालत ने ने पालत माज आपे Democrats and highlights तो कलम नंबर 374 वेरी इंपोर्टन छे, तमें कया कलम मुझब, उपली अदालत नी अंदर अपिल करी शको छो, तो कलम नंबर 374 ब्रमाणे, कलम नंबर 376 नजीवा केस माटे अपिल न थाई सके, कोई नानो यो केस हो है, जे मां समझील हो के हाइकोट नी अंदर कोई केस चा कोई एवो केस चे, जे मां मैक्सीमम तमने 6 महिना नी सजा मली सके, अथवा तो कोई एवो क्वेस चे, जे नी अंदर 1000 रुपिया सुधी नो डंड चे, तो आवा केस द्वारा, आवा केस नी अंदर हाइकोट का एक निर्णाय आपे चे, तो आवो केस लईने तमें सुप्र कोट सुधी जवा मांड जया, तो सुप्रिम कोट सुखर से, जे मैन केस असे एरैज असे, तो आया एक नियम बनावी द्वा मा आवे चे, कहाहँ एवो केस चे, हाई कोट नी अंदर 6 महिना सुधी नो eteैस, और 1000 रुपिया सुधी नो क्यी च yapıyorsun चे, तो आमा हाई ककोट जे आपसे तमारे मानी लेवा पड़ से आ नीर्णाई ने तम्हें सुप्रीम कोट नी अंदर न लई जखाओ। सिम्पल वस्तुचे कारें कि आए कि न जी वो केस छे। यह जह जह दीचे लखेलुचे कि वह सेसन कोट माटे। आपसे ने अपसे देवा माव से एनने तमारे मानी लेवा पड़ से। करें कि न जी वो केस छे। आवे आओ केस लईने तमी हाई कोट नी अंदर पर ना जही शबों कागे केस नी अंदर तमी जो कि मैक्सिमम त्रण महीना सुधीनी सजा मड़ी से। कि समझैं लोगों कॉई भक्येन हो हाई, कईकने लाफ मारे हो होई, मान हानी न रही लँए, तो आपयी 9 na náω case है त्रण महीना सुधीनी सजा हो माई 200 रूपया सुधीनunta हो grammar अवे कोई और 3 महीना सुधीनी सजा थे तो आरो पी पची उपपर हाई कोट माना आई जेखे करांगे एक नजीवी सजा शे ओके तो एने मानी लेवी पर से करांगे आवा-वा केस जो बध्धा जवा मंडे हाई कोट मा तो जे महत्वना केस चे रही जासे तो एना माटे एक नियम बनाई देवामा आवे छे के अमूक एक लिमिट दिसाइट करी देवामा आवे छे के भाई हाई कोट नी अंदर छो महिना सुधीनों कोई केस आवे छे हजार रुपया सुधीनों कोई डंड़ वाड़ों केस आवे छे तो एमा जे हाई कोट नेना प्रथम भर्गना मेजिस्टेट एनी अंदर 100 रुपया सुधीना कोई डंड़ वाड़ो कोई केस आवे तो एने प्रथम भर्गना मेजिस्टेट का एक नेड़ आपे चे तो एने मानी लेव पर से पचे एक एने लाईने तम्हें सेशन कोट में अंदर नई जी सको तो एक कारेके समझे लो के मुँँ के गुणो करू छो समझे लो के ट्राफिक सिगनल तोड़ियो ट्राफिक सिगनल माटे 100 रुपया नो डंड थयो मैं डंड भर्यो नहीं तो मारो केस चे एक प्रथम भर्गना मेजिस्टेट पासे लई जवा मावे क्या भाईने 100 रुपया अवे आवा कंडिशन नि अंदर प्रथम भर्गना मेजिस्टेट समझे लो के 100 रुपया नो डंड नहीं बढ़ता तो आवा केस न अंदर समझे लो के एक सजा आपी देवामा आवे 100 रुपया नो डंड ना बर तो तमने 20 दिवस के 25 दिवस के एक महिना माटे तमने जयल मा प्रत्थम बर्ग्ना मेजिस्टेट द्वारा एक महिना नी सजा मली तो आओ केस लाइने तमें पर आपील ना करी शको पड़े नजीवा केस माड़े पची तमें उपपर अपील करी शको नई आओ कलम नंबर 376 कहें छो नियाई प्रक्रिया आगण 9 चेप्टर जो यह प्रक्रा नंबर 30 भाग नंबर 30 एन यंद शू किदू छे कोट कार्यवाहिना अंते एक नेणय सामें उपली कोट तरब थी फेर तपास नी जोगवाए शू छे यह फेर तपास नी वाद थे शे आगणाल चेप्टर आगण 9 चेप्टर जो यह फेर तपास नी जोगवाए शे कोट नी कार्यवाहिना अंते एक नेणय आपपा मावे अने ए नेणय साथे उपली अदालत मा ए नेणय नी फेर तपास नी जोगवाए जे कलम नंबर 305 ती 405 नी अंदर वाद करी छे आज सू छे यह उँ तमने स उच्च अदालत ने रेफ्रेंस एले के रेफ्रेंस टू हाइकोट जयारे निचली फोसदारी अदालत मा कोई केस नी इंसाफिक कार्यवाहि समये एउ लागे कि आ प्रश्ण अत्यारना हालना काईदा हुकम के राजी नामाने सबंदित छे तो अदालत ते फेसलाने चेक कर माते हाई कोट मा रेफ्रेंस तरीके मूखली सके छे एक्जांबल तरीके बात करिये कि अत्यार है कोरोणा चाली रहुँचेँ सुु चाली रहुँचे कोरोणा चाली रहुँचे अवे एक को बॉक डाउन छे, कोई ये बार निकरूं नहीं, आ वेक्ति एनो बंग करी रहे हो तो इटला माटे एने लाइने आवे आवे आछे, मेजिस्टेट एक केस चलाव से वेक्ति उपर हवे ए वेक्ति उपके छे, कि आपडा बंधारन नी अंदर मुणुभूत अधिकार छे, कि को खरी सको छो, तो एरो काई का आओ SQ जापे छे, हवे आईया सेसन कोट, समझे लो कि आ सेसन कोट छे, सेसन कोट नी अंदर केस चलावे छे, हवे आ जे जज छे, मेजिस्टेट छे, ए नेनय आपता मतलब के थोड़ा अचबा आएला छे, कि आ वस्तु सू कयाने योग्या ग कि आईया सरकाट द्वारा काईक राजी नामू बार पड़ियो छे, एनू अईया उलंदन धायू छे, एनय योग्या गणूए, तो आईया चे ने, एक फेसलो तो आपी देशे, मतलब के आईया चे एक कई देशे, बै, हाँ, जाहे नामू बार पड़ियो अतू, तो जाहे नामानू उलंदन करूँ छे, एना माटे ताने बे वरस नी सजा, पर्ण हजू मैजिस्टेट ना माइन नी अंदर एऊ थाए छे, कि मैजिस्टेट आपे छे, एनी अंदर मने माराथी कई चूप थाई गए होए, एऊ मने लागे छे, अजबा तो मारे सू फेसलो आपो जो हाई कोट माँ आ केस ने मोकली अपसेक भई आव एक्ती हतो, एने काईक आउए स्कू जापियो हतो, अने ए टमें काईक आउए आ टाइप नू जाहे नामू बार पड़ियो हतो, तो जाहे नामाने साचू गणू होगों के भई एने मुडबूत अधिकारों नी बात करी, ए निचली अधालत माँ थे कोई एवो केस आवी जाहे, जेनी अंदर ए जज छे ए पोता नो नेणय आपी देशे, पड़ ए नेणय माँ एमने एवो लाग से के काईक चूप थे एवो लागे छे, ए नेणय मारे आम आपपो जोए के आम आपपो जोए, एमना कन्फूजन निचली अधालत में के आओ तमें जे निचली अधालत में आपवे एनी अंदर आ टाइब ना कहीं चेंजीस करी नापो, आ योग्या छे, आ योग्या छे, आ टाइब नो जे रेफरेंस चे पछे रीटन मा एमनो जवाब आपवे, तो एनेसु के आवम आवे कलम नंबर 395 उच्च अधालत ने रेफरेंस एले के रेफरेंस तो हाइब कोट, चलो, ना खवर पड़ी बिजू एक उधारन आपो, जश्ट उधारन आपोछो तो उधारन तरीके दिल्या जो आने, एक्जांबल तरीके वाज करो के आपड़ा गुजरात नी अंदर दारू बंदे शे, दारू, पीवो, एक गुणो भुणो चे, बदा ने खवर चे के दारू, पीवो, एक गुजरात नी अंदर गुणो चे, फॉर्ण समझी लोके पहली में, ऑगणी सो सांइट आपड़ा गुजरात नो जन्म दिवस हावेशे, इवर से समझी लोके आपड़ा गुजरात नी टो इस दिवस है आखा गुजरात मा जेने दारू पीव हो है एक दिवस माटे इपी सक्याएशे हवे समझी लोग के कोई पोलीस वाड़ो छे ये पोलीस वाड़ो ए व्यक्ति कोई दारू पीतो हो आज़ना दिवस है एने समझेलों कि बीजी तारीके रजू करवा मावेचे कोटनी अन्दा अने ए रितना SQ जापेचिक पहली में ओगनी सो साइटे जाहे नामों पाड़ी होतों एना अंतर्गत में आँ दारू पीदो छे तो यहां कोट छे हलवाएचे कि भाई सु करूँ हो क्याप hardest के था चुका दो आपों चूँ एक्चूली साच leche के ने? तो यहां माटे उच्चय अधने आदलत नी oparte केस थे यहfikी इसाचो नीनाई आपीयों चेक होड़ी नि अन्दर एमां सुी आप पूजो यह ने रिप्रेंस तरीके मोखली शके चे जे एक कलम नमब 395 मा गिदो छे रेफरंस टू हाई कोट अई होप सो तमें समझी गया आसे हजू ना खबर पड़ी हो तो तमें नीचे कॉमेंट करी शको छो कलम नमब 405 जे आगड हुआ तू एना थी एनोज केवाईं के एनोग एक पाड छे 405 उच्च अदालत द्वारा हुकम नो फेर तपास पाचो निचली अदालत मा मोकल हो यलेके समझी लो के अया थी फेर तपास माटे निचली अदालत मा थी हाई कोट मा मोकल हो तो तो हाई कोट पर पोता नोजे नेनल छे एन निचली अदालत मा पाचो मोकल से तो एक कई कलम मुझब कलम नंबर 405 मुझब कि उच्च अदालत द्वारा हुकम नो फेर तपास करी पाचो निचली अदालत नी अंदर मोकलो निचली अदालत माथी आवेला फेर तपास माटेना केस माँ ज्यारे हाई कोट हुकम करे छे एर इतना निचली अदालते हुकम अनुसार रेकोर्ड ने सुधारों जो ये समझी लो हाइकोट द्वारा जे फेर तपास माटे जे केस आवे होतो एनी जे सुनवाई छे एक करी दिदी तो आया जेर इतना हाइकोट सुनवाई करे चेक बाई तमें जे हुकम करे चे अथवा तो तमें जे नेड़ने आपे चे एनी अंदर आवा के एक चेंजीस करवाना जरूर छे जे तमें समझी लो के बेवरस नी सजा आपी छे एक दाच नीरदोस चे एने तमें छोड़ी मुको तो एर इतना जेर इतना हाइकोट के एसे एर इतना जे निचली अदालत चे जे माती फेर तपास नो एक केस आवे छे एने रेकोड ने सुधारी जे से ओके कलम 475 प्रमाल ने पायोब सो त Probably समझी गयां से आगर बात करें 20 प्रक्रिया जे भाग नमबर 31 नी बात करें प्रक्रावण नमबर 31 नी बात करें केस अन्यंत्र मोकलवा बाबत सुधे भाई केस अन्यंत्र मोकलवा बाबत जे कलम नंबर 406 लईने 412 सुधी बात करवा मावी छे 406, 7 अने 8, 3 ने 3 एक बिजाना केवा इनके अनुरूपच छे ध्यानती समझ जो सिम्पल वस्तो छे कलम नंबर 406 एवु केह छे एक हाई कोट माथी बिजी हाई कोट माँ केस मोकलवानी सत्ता मात्रने मात्राओ सुप्रिम कोट ने छे एक्जाम्बल तरीके बात करूँ छो समझी लो के गुजरात नी अंदर एक गुणो थायो छे गुजरात नी अंदर एक गुणो थायो छे हवे जे गुणो करयो छे जेने गुणो करयो छे एसं मझे लो तमिलं नाड़ू नो जे जने गुने कर्यों ज़े इट अन कला शाक्सी ओ नंदर शंक्राय ना चे जोते लाडू ना छे एनी साथे जे पोलीस तपास करी रही छे ए पर समझीलो के तमिल नाडू नी छे गुणो गुजरात मा थायो एटला माटे तमने खबर छे के आगर आपने जोई गया के जे जग्या गुणो थाये त्याज एनी इंसाफी कार्यवाई श्टार्ट थाये तो गु पोलीस तपास अडिकारी तपास करे छे ए पर तमिब नाडिनों छे तो आवा कंडिशन ने अंदर एक नेनला यहामा आवे छे के, गुजरात ने हाइगोड थी आ केस ले तमिल नाडू ने हाइगोड ने अंदर ट्रांस्पर करवे तो आवा कंडिशन ने अंदर सत्ता कौने मड़ेली छें कि एक हाई कोट मांथी बिजी हाई कोट मां केस ने लाई जयी सकाए। तो एक खाली ने खाली सुप्रीम कोट ने मड़ेली छें। मुकलवानी बार्थ थाएचे तो हाइकोट माथी हाइकोट माज ज्यारे मुकलवानी सत्ता मात्राने मात्रा हाइकोट ने सिंपल वसतो छे के जे रितना आपने जोई के हाइकोट माथी हाइकोट मा मुकल होई तो सुप्रिम कोट एने सत्ता मुकल होई तो एज रितना सेसन कोट माथी सेसन कोट मा कोई केस मुकल होई तो एने सत्ता कोणी मुकल होई तो हाइकोट ने सत्ता मुकल होई तो हाइकोट एक सेसन कोट माथी आपसे तो तरमने खबर चुने का जुडिस्यल मेजिश्टेट कोर्ड मेटरोपॉलिटन मेजिश्टेट अबदी ताबानी अदालत के वाई तो एनी उपली अदालत चे इज नीड़े लई सके, ओके, आवस्तु 6, 7, 8 मा लखे लिजे, सिंपल चे, तमें समझी सको चो, आगर बात करें, न्याईक प्रक्रिया, प्रक्रा नंबर 32, सजा ना अमल मौकूप राको, माफी आपी के गटाड़ानी जोगवाई, जे सजा थाई गई छे, अपरा दिन, तो एने मुल्तवी राक्वी एलेके मौकूप राक्वी, अथवा तो एनी सजा ने माप करी देवी, अथवा तो एनी सजा गटाड़वानी, ये बदी जोगवाई, तमने प्रक्रा नंबर 32 माँ आपे लिए छे, जे कलम नंबर 413 लहीने, 435 माँ एनी बात करवा माँ आभी छे, अवे आ चेप्टर नी च्यार कलमों छे, ए च्यार कलमों मों मों मोस्ट आईंपी छे, बिजी क जोई गया थाक, बई सेसन कोटने किली सत्ता मड़े लिए छे, ए बद्दी सजा आपी सके, खाली मोतनी सजा ना आपी सके, मोतनी सजा माटे हाई कोट जोडे थी परमिसल लेवी पड़े, तो एज रितना या हाई कोट मोतनी सजा आपी सके, आ सत्ता कया कलम मा लखे लिए कलम नंबर 444, याद राग जो, हाई कोड छे ए आई पीसी नी बद्धीज सजाओ आपी सके, मौतिनी सजापन आपी सके, तो हाई कोड नी सत्ता केटलो पावर छे, ए कई कलम मा लखेलों छे कलम नंबर 444, के भई हाई कोड छे ए मौतिनी सजापन आपी सके जे, कलम नंबर 444 समझभा जेवी छे, गर्ब वती स्त्री ने थयली मुतनी सजा मुल्तवी राकवी, मुल्तवी नो मतलब सु थाए, मौकूप राकवी, बंद राकवी, जो, सु केछे पहला वांची ले, पछी उधारंद बारा समझाओ, कोई स्त्री ने मुतनी सजा आपपामा आभी होई, और पाचरती खबर पड़े कि एतों गर्ब वती छे, तो आवा कंडिसन नी अंदर एसे सजा मडेली छे मुतनी सजा, एने मुल्तवी राकवा माव से, और योग्य जणाए, तो एने आजीवन केदिनी अंदर फेरवा माव से, एक्जांपल तरीकी बात करू, कोई महिला चे, ए महिला ये समझीलों कोईकनों खून करूँ छे, एक महिला जैने कोईकनों खून करूँ छे, एने अदालत नी अंदर लईजवा मावी, अदालत नी अंदर एनी इंसाफी कार्यवाई थाई, और अदालत द्वारा एने मुतनी सजा फटकारवा मावी, आ लेडी ये खून काल उठी ने 1-2 महिना पची खबर पड़े के इस्त्री तो घर्बवती छे जेने मुतनी सजा मड़े ले छे तो आवा कंडिशन नी अंदर कौट चे एनी जे मुतनी सजा मड़े ले छे एने मुल्तवी राखी सके क्या सुधी ज्या सुधी यहनू बाड़क जन्मन न ले ले फांसी है चड़े काल के मामरी जासे तो बाड़क पन मरी जासे यहना गर्भमा रहे लू तो आवा कंडिशन यहन्द सुधी बाड़क जन्मन न थे जाए त्या सुधी इस जिस्त्री छे इसत्री ने फांसी उपर चड़ावा मा आवती ना थी अन्शे और कोट ने जो नहीं पांदी नाथी, कोई मम्मी पप्पा नाथी, मतलब कि यह बढ़ात ने जन्म तो आपी तेसे, पन जन्मा आपया पाछी एक कोई व्यक्ति जुड़े रह है, यहनो कोई सगासबंधि नहीं, यहना जुड़े रह है, मतलब कि कोई व्यक्ति चीज ने, तो कणुन यंद कौलम नम्बर 414 ुपोटन छे घर्भवति ष्त्री ने थायली मुगवतिय राहे बूलतवी मतलब मौकूप राहे अने कदाच एउँ कंडिशन उभी थाए जो योग्य लागे तो ए सजा ने आजीवन कैदी नी अंदर पड फेरवा मा आवे छे कलम नंबर 460 प्रमाणे कलम नंबर 470 कैदनू स्थर्ण राज्य शरकार नपकी खड़ से अधालत चे, अधालतनू कामसु के जे कैदी चे ऎने सजा फटकारवानॉ सजा फटकार्या पची एक कैदीने कई जग्याई राख़ो ओ एह मात्रने मात्रन राज्य शरकारज करसे तो कोई व ethicalी न één कहास थडे अठकायाच मा राखी ते राज्य शरकारज नीन नीन करसे गांधी नगर नी पॉलिस कश्टड़ी सूरत नी पॉलिस कश्टड़ी तो आब दर नेर्ड़ कश्टड़ी कैसे अदलत कश्टड़ी मा Turnsको राज्जेसरकाव कार्व संजल ओक सनी एशना औनि कारिये पूरी पु राथ ओक टैंग कार क्ये तो offsंट्र मानें और से ಆंड़ आजीवन कैदी सजा के मौत नी सजा तो एक सजा क्या एने कैदी तरी के कई जगे राखो एपंड इन्डे कौन कर से राज्य सरकाराज कर से कलम नंबर 470 प्रमाने तो याद राख जो 470 प्रमाने तो याद राखो एक सजा के मौकूप राखवाने सत्ता जे अदालत द्वारा तेने सजा मडी होये एनना मुख्य नियायां दिस न जरसे तो आयाद राख जो जे वेक्ति ने जे अदालत द्वारा सजा पटकार भं माया आवीIGHT तो एज अदालत द्वारा ना न्यायाय दिसने सत्ता रह से कि यहिए जे सजा चे एने मौकूप राख वी ओकै? आ याद राख जो बेरी-वेरी इंपोर्टान्स है राश्टरपति मोतनी सजा ने आजीवन केदनी अंदर फिर भी सके छे अथवा तो आजीवन कैदनी जीने सजा मड़ेली जे एने 14 वरस नी कैद मा फेरूई सके छे अथवा तो कोई सजा छे एना बदले कैद पण करी सके छे सू छे ध्यानती समझे सू क्या मागे छे राष्ट्रपती जे आपड़ा केवाई छे प्रेसिडंट यहां जे एवा वह तो कोई सजा चे एने ओची करावी शके छे अत्वादों मापण करावी शके छे आनि अंदर यहां लखेलू छे कि बाई कोई व्यक्ति ने मोतनी सजा मड़ेली हो तो यह मोतनी सजा ने पण आजीवन कैद नी अंदर फिर भी सके छे याद राग जो राष्टपति मिया कि अधालत बार कोई व्यक्ति ने मोत नी सजा आपटे लिवो तो необходимо कैद महँ फिर भी सके छे कोई यह वो ब्यक्ति जेने आजीवन कैद मड़ेल हो है, आजीवन कैद न मतलब छू, जहा सुधी जीवे त्या सुधी कैद नी अंदर नहीं हो, एने आजीवन कैद के वामावे, तो यहा प्रेसिडंट ने पावर मड़ेल हो छे, कि आजीवन कैद नी सजा ने चाओध वरस आजीवन कैद नी सजा ने अंदर फिर वी सके, काहांकि आपने एक नियम जोई हो तो आई पीसी नी अंदर, कि आजीवन कैद नी सजा छे, यह ओछा मा ओची चाओध वरस नी थे सके, एना थी ओछी प्रेसिडंट पर न करी शके, याद राग जो, आजीवन कैद नी सजा जो ओछी कर भी होये, तो मात्राने मात्रा, ओछा मा ओची 14 वरस नी शके, प्रेसिडंट बाकि एना थी ओची तो प्रेसिडंट ने पर सकता न थी, तो याद राग जो, जो कोई वेक्तिने आजीवन कैद नी सजा मड़ी होये, तो आज आदो कोई चक्या दिचा Cup मडियलें के 6 कलेकर सम्जलू करेखे 10 सज़ा मडिया टो एंने शरू सम्जिलुह पांच ब्रस निढेकर प्रस घ्रहोर स्चेब्य प्ञेखे ्मिय फ्रस ऩ। पहला राज्य सरकार और केंद्र सरकार नी परवांगी पड़े पड़े यह एक नियम पड़े अमुक गुना नी जे सेजम्केश समझेलों के बलातकांवनों हो शे पसी समझेलों कोई खुनी छे जे जिने घणा बदा खून करया छे अवे आवा कंडीशन नी अंदर समझेलों जो घवननर छे एक गवननर जयारे माप करावता हो है ते आने एक वहाँ ते राज्य सरकार के कैध्र सरकार ने पुछुँआ पड़े कि आ कह दी छे ओके इन्हे घणा बदा खून करेा छे और आ कारणते इनी सजा ओची कराओ छो जो राज्य सरकार औने केंद्र सरकार छे प्यासयाक को नीची है प्रेसिडन नों पावर साउथी बदारे जो तो आयोब सो आज नों लेक्चर आपने या पूरो करें तो बाद करें प्रक्रन नंबर 33 जामिन अने मुसर का सबंदी जोगवाई जे कलन नंबर 436 ती लही ने 450 सुधी बाद करवा मावी जे स्टार्ट करें ये पेला कईदो के मारी 2 e-book बार पाड़ी दी छे IPC अने CRPC नी बनने ना तमने डेमो पेज डिस्क्रिप्सन नी अंदर मली जासे डेमो पे जो इच्छा थाए गमे लेवानी तो तमने लाई शको चो पर्चेस लिंक पर एनी बाजू मा तमने मली जासे IPC नी जे बूक चे ए 65 रूपीज राकी चे CRPC नी जे एनी 29 रूपीज राकी चे बनने इबूक चे तमने मोबाईल नी अंदर मड़ी जासे फीजिकली आ बूक नई मड़े बनने पेमेंट करिया पची इमेल ना माध्यक्ति तमने मड़ी जासे जने तमने डाउन्डोड करीने एनुद प्रिंट कड़ा विशक हो चो सरुआत करे ए पेला थोड़ू कई दो कि एक्चुली जामिन छे सो अल्रेडी आ वस्तु में आगर डिसकस करे ली छे पड़ आ जामिन ने लईने आखु चेप्टर छे तो एक उकत फरी थी जामिन सू छे किटला टाइप नी जामिन होए कौन जामिन आपी सके जामिन नी अ एक जामिन पात्र गुणा नी अंदर जामिन जे यह लखेलो छे कि एवा गुणा जे नी अंदर जामिन मड़े और एज गुणा मा जामिन आपामा आवे तो एवा गुणा इले कि जामिन पात्र गुणा नी अंदर जामिन आपी जे मेजिस्टेट पड़ आपी सके औने लिएडाए, जामिना ना को है, और मैं रहा लिए मसमझस वहीं के आई चाहते यहार लगे मिज़ाएं तो याद राग जो, बीन जा्मिन पात्रग गुणानी अंदर पन जामिन मड़से, पण आ जामिन आपपानी सत्ता मात्रने मात्रा high court और supreme court ने छे नीचली अधालतो सेशन, court के एनी निचली अधालतो ने न थी याद राग जो कोन आपी सके हाई कोट अने सुप्रीम कोट अज बीन जामीन-पात्र गुना नी अंदर जामीन आपी सके हवे आँ कiennent आकपाम आवे छे। कानाकी एक तो जामीन पात्र गुनों न थे, बीन जामीन पात्र गुनों छे, तो एने अंदर जामीन केम आपत्र गुनों छे, तो कई एवी कंडिशन जेनी अंदर एउ प्रतित था है कि बैस्ट 裝ट शें जें धड़पकर थाई τους, एना विर एने गुणों करें छे के नथी करें एह अजु साबित नथी पर्यू। परन्तु एनी जे निर्परता से समझेलों के एनो कोई दुकान होए अश्वा तो कोई लारी होए अन्ने एना उपरज एनू जे कुटूम छे ए चालतू होए तो आवा कंडिशन अंदर जो एवा वेक् कंडिशन जो से बद्दू जो या पची हाई कोट के सुपरीम कोटा जे मेजिस्टेट छे ए अपवा जेवी लागे तो आपसे बाकी ना पाड़ी देशे त्री जू अगरीम अत्वा तो एंटी सीपित्री अत्वा तो अगोत्रा जामें या अगोत्रा सब्दपन तमने जो तो मारी दढ़ पकड थाई सके चे एवु मने लागे चे तो मारी दढ़ पकड थाए एना पेला जू जामिन लई आओ मेजिस्टेट पासे दी तो हैन्ने सु कोट्रा जामीन कोट्रा में या अगरीम या गिरब तार पहलाई जमानत कया आदार उपर जामीन मड़े लेकि जामीन आपानी वाद थे जामीन नो मतलब सो कि व्यक्ति ने छोड़ी गया चालतो होए यहां सुधी ने बार राख्वामा owें सिम्पल जामिन के वामा आवे, हवे जामिन नी अंदर सू होई छे, कई रितना बहुंट थाए छे, तो जामिन छे ने ए बे वस्तु थी मड़े, पेली वस्तु, कातो कोई इजदार व्यक्तिर तमारी जामिन करावे, लेके समझी लो के जेठा लाल चे ए जेठा लालने कुटूम होए, कुटूम नो कोई व्यक्ति, अथवा तो कोई मित्र छे, अथवा तो एनो कोई सेट छे के कोई पड व्यक्ति, कोई इजदार व्यक्ति छे ए आवे, और ए व्यक्ति नी पोता ना भरो से, सू करी लाखे, जामिन करी लाखे, लेके लेके पोता ना, वेक्ति नी जामिन तो आपूछू, पन एक एग्रिमेंट थासे तारग बाई अने मेजिस्टेट वच्चे के जेठा लाल नी जामिन आपूछू, परन्तु काल उठी ने जो जेठा लाल भागी गयो, तो तमारे पकडी ने एने पोली स्टिसन मा हाजर करो बढ़ चे, कातो ए एक रासी नक्की करवा मा आवसे, जारे पन बॉंड थाए चे, जामिन एग्रिमेंट थाए चे, बेल बॉंड थाए चे, त्यारे एक रासी नक्की करवा मा आवे चे, एक रकम नक्की करवा मा आवे चे, के काल उठी ने ए वेक्ति भागी जाए चे, कारे के एने जामिन कोई सगा सबंदी नथि. कोई वह वेक्ति चेज नहीं कि जामीन करा भी शके तो आवा कंडिशन नी अदर ए वेक्ति आरोपी पोते ऐनी जे धढ़ पकड़ाईचे वेक्ति पोते पोता नी प्रोपर भीट्विशमानत लेई शके जमके जेठालाल चे अवा जेठालाल नो कोई वो मित्र न थी कोई सगासबंदी न थी के एनी जामिन करावी सके एने जे गुणों करे चे ए जामिन पात्र गुणों चे तो आवा कंडिशनी अंदर जेठालाल ने समझीलों दुकान हो है कोई मकान हो है के कोई जमीन हो है तो प्रोपटी उपर सु करी सके जमानत करावी शके जेती काल उठीने ये भागी जाए तो जे सरकार चे एनी प्रोपटी हड़ पी लेशे ओके तो एना आधार उपर पर बेल बॉर्ण के जामिन एग्रिमेंट थाई सके छे जामिन केम बढ़े पहली वस्तु क्रिमिनल रेकोड सिंपल वस्तु के जो कोई व्यक्ति पकड़ाई जाया अने जेल मा राखमान हो थाए तो एनो क्रिमिनल रेकोड मा नाम नो थाए तो एनो क्रिमिनल रेकोड ना बने एना आधार उपर मतलब के एक कारण होई सके छे नेउ दिवस नी अंदर चार्ज शीट न बने तो बनावी शक्या नई चार्ज शीट सू छे एमें ओल्रेडी चला वेलू छे तो आवा कंडिशन नी अंदर पण एनने जामिन उपर छोड़ी देवामा आवे छे काल उठीने चार्ज शीट बने तो एने पाछा बुलाई लेवामा आव से कुटूम ने निर्भरता जेमें आ एनना विरुद जेने फरियाद नदाई छे एने पेला तो हैरान नहीं करे पुरावानो नास नहीं करे साक्सियों निवेदन नहीं बदले बाहर जयने जे पुरावा चे एनना विरुद तो एने बदलवानों ट्राई नहीं करे एनने नास करवानों ट्राई नहीं करे साक्स निवेदन लेके जे एना विरुद मा जे साक्सी तरीके रहवाना आजे तो एमना निवेदन चेंज करवानों ट्राए ने गरे विदेश मा नहीं जई सके कोट द्वारा नक्की करेला एरिया माझ रहवू बढ़से पोली स्टेशन मा अमुक कंडिशन मा धर्रोज जईने हाजरी आपी बढ़से लेगे साइन करिया भी पड़से तो आप अधी कंडिशन होई छे जामिन ने तो आने लगती जेकली पढ कलम होचे महत वनी ये हवे आपड़े जोई लेगे जामिन मां सौथी पहली कलम छे कलम नंबर 404 जे हमड़ाज में तमने समझावी जामिन पात्रव गुणा मां बिजी वेक्ति द्वारा जामिन में तमने किदू कबाई जेठा लाल चे ए जेठा लाल ले जामिन कौन आपसे तो आपड़ा तारक बाई मेता छे ए आपी सके तो इज वस्तू 466 की दुछे वांची लेए तमने ओटोमेटिक ख्यालावी जासे गुनेगार ना कुटूम ना कोई वेक्ति मित्र के कोई पड़ इज्जदार वेक्ति गुनेगार नी पोतानी जवाबदारी उपर जमानत करावे जे जो गुनेगार भागी जाए तो जाम जामिन आपनार वेक्ति गुनेगार ने पकड़ी ने पोलीस ना हवाले कर से औने ना करे तो जामिन नी रकम भरवी पड़ से सिंपल वस्तू छे के समझीलो के तारक भाई मेता छे ए जेठालान ले छोड़ावे छे अवे जेठालाल भागी जाए तो तारक मेता नी जवाबदारी रह से के जेठालान ने पकड़ी ने पोलीस ना हवाले करे जो आउ करवा मा समर्थ नती तारक भाई मेता तो जे नक्क दाई चे ए रकम तारगबाई मेताने कोटनी अंदर भरवी पड़ चे ओके आ कलम नंबर 436 कहे चे च्यार सोन एक तालीस जामिननी रकमनो मुसर को मुसर को यहनों मतलब चो थाए रकम थाए जो कोई गुनेगार ने जामिन मढवा पात्रच छे पण कोई वेक्ती जामिन करावा माटे तैयार न थी तो गुनेगार पोते पोतानी मिलकत ना आधार उपर जामिन मेढवी शके छे जो जामिन पची गुनेगार भागी जाए छे तो कोट एनी मिलकत जब्त करी नाख से अवे मिलकत छे कोई पर होई सके जंगम मिलकत पर होई सके स्थावर मिलकत पर होई सके जैने मुसर को केवा मावे छे कि जामिन आपा मा सामे एक एक प्रोपर्टी गिर्वी राखें तो कलम नमबर फॉर फॉर वन पर तमने क्लियर थाई गई असे जी वस्तु में आईया चलावी के बेर इतना जामिन मड़े इस वस्तु 436 अने 441 मल अखे लेशे हजू बीजी भी कलम होचे समझे कलम नमबर 436 SC अने HC यहनों मतलब थाई सुप्रीम कोट अने हाई कोट सुप्रीम कोट अने हाई कोट अज बीन जामिन पात्र गुना मा जामिन आपी सके जे मैं हमड़ा बात करी कोई जामिन पात्र गुनो नती बीन जामिन पात्र गुनों जेने अंद जामिन न मड़े एवा मोटा गुना नी अंदर हाइकोट अने सुप्रिम कोट ने सत्ता मड़ेली छे के ए जामिन आपी सके जो कोई बीन जामिन पात्र गुनों होए अने एमा जामिन मागे तो हाइकोट अने सुप्रिम कोट ने सत्ता चे केस नी गंबीर था गुनेगार विरुद मडेला पूरावाने ध्यानमा राखी ने जामिन आपी सके छे कलम नंबर 438 सू के छे SSC, SSC नो मतलब थाए छे सेसन कोट, सेसन कोट अने हाई कोट द्वारा अगोत्रा जामिन आपपा मा आवे छे अगोत्रा नो मतलब सू यह मैं तपने कीदू तुमके त्रण टाइप नी जामिन होए यह मजे छेली जामिन छे जने केवां मा आवे छे अगरिम अथवा तो एंटिसिपेटरी अथवा तो अगोत्रा जामिन यहले के गिरबतार पहला जामिन आपी सके तो इह जामिन कोण हाइकोट ने सत्ता चे ओके यहाद राग जो शेशन कोट अने हाइकोट द्वाराज अगोट Ihrer जामिन आपी सकाये छे हवे कोई व्यक्ती ने यहू लागे के आ केसमाँ पोता ने पोलिस पकड़ी सके छे तो ए व्यक्ति धड़ पकर पहलाज हाई कोट अने सेसन कोट पासे थी जामिन लई लेशे, जैने अगोत्रा ये लेगे एंटी सिपेटरी बेल के वामा आवे, छे लेगे धड़ पकर पहलाज जामिन लई आवे सेसन कोट के हाई कोट माँ थी पहनेसु के वामा आवे एंटी स पेट्री बेल अथ्वा तो अगोत्रा जामिन के वहामा आवे छें तो आई थिंग जामिन ने लगती जे च्यार कलम हो छे तमारे खास याद राखवाने छे 436, 436, 438 अने 400 ने 41 ओके या च्यारे च्यार कलम हो खास याद राखजो नेक्स चेप्टर रुपा जी यह चेप्ट नंबर 34, मिलकत नो योग्यन निकाल करवा बाबत, जे कलम नंबर 451, 419 साइट मा बात करी छे पड़ा चेप्टर मा एककज कलम महत्वानी छे जेमाथी क्विश्चन पुछाए छे अने बाकी नी कलम चे एटली वदी कई खास इंपोर्टन नती, अत्यास उधी पाप पंखी वगेरे, जो कोई गुनेगार फराण होई छे, तो CRPC नी कलम 83 प्रमाणे एनी मिलकत जब्त करवा मा आव से, एनी अमुक मिलकत बगडी जाए एवी होई, तो जेमके पसू, तो एने तरत जवेची ने निकाल करवा मा आव से, हवे आपने याद करो चेप्टर नंब चेप्टर नंबर फरार छे, तो गुनेगार फरार होई, तो चेप्टर नंबर फरार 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 होई, तो चेप्टर नंबर फरार फरार होई, तो एना पचिसु करवा मा आउसे एनी मिलकत जब्त करवा मा आउसे कलम नंबर 83 परमाणे जे आपने चेप्टर नंबर 6 मा जोए गया था CRPC नी कलम नंबर 83 एउ कैचे के गुने गार जेने गुनो करी ने एक फरार थाई गयो छे फरारी नो जाहे नामो 30 दिवस नो पाड़ियो तो अपन ए हाजर न थोयो तो हवे एनी 83 परमाणे एनी मिलकत जब्त थाशे हवे मिलकत जब्त करी ली थी पड़ एनी जे मिलकत चे एमाथी अमुक मिलकत एवी छे जे बगडी जाए वी छे जेमके पसू, पंखी ओवेजली सरकार चे एम मिलकत जब्त करी ली थी पड़ अमुक एवी वस्तु हसे जे बगडी जाए वी वह समकिलो के कोई गाई बेस के हूँ है एपण मिलकत जब्त करी ली थी तो तरत आने वेची सके छे सरकार एने राखसे ने, तरत दर सु कर से एनो निकाज गर से कलम नमबर 400 ने ओगर साइन प्रमाणे बिजु उधैरन आपको समझीलो के एनु वेफर बनावानू कार खाना occup जे ओ Capitol समझीलो के एक वेफर Mexican गडावानू चे एना गोडावननी एंडर समझीलो के घणिबदी वेफर बढ़े लिए समझेलो के लाक रूपया ने एक लाक रूपया नी वेफर हो एना गोडाउन नी अंदर बरेली जे तो ओवियसली वेफर नी पड़ कईक एकस्पाइड डेट होई जो एकस्पाइड डेट थी उपपर जती रे तारीक तो एक वेफर चे न काम है छे तो जे बगडी जाएवी होई कोई पड़ एनू प्रोड़क्शन होई शके के जे बगडी जाएड एकस्पाइड डेट होई तो एनू निकाल कर से तरतना तरत सरकार्चु करदे से निकाल कर से कलम नंबर 459 प्रमाणे तो आपने याद रग जो कलम नंबर 459 जब था येली मिल कद बगडी जाए एवी होई तो आईने जल्ली थी निकाल करवानी सत्ता कोट पासे रह से बाग नंबर 36 अमुक गुनानी न्याईक कार्यवाई सरू करवा बाबत कलम नंबर 400 सर्सर्थी लाईने 407 सुधी बात करवा मावी शे जेनी अंदर 2 कलमों महत बने शे अनी वन आ छेल्ली कलम हो छे आना बचे 37 नंबर नू चेप्टर छे अपवाज तो एमा कई जी याद राखवानी जरू न थी एमा धी कई पुछातू पड़ न थी अने टली मतली कोई खास एवी कोई इंपोर्टन कलम हो पड़ न थी तो आपड़ा CRPC नी आ छेल्ली स्लाइड छे कलम नंबर 467 बाध्यानी मुद्दत नी व्याख्या सू कहाचे कि अमुक केस जेनों उकेल अमुक समय माँ फर्जियात पड़े लावोज पड़े जेने ते केस नी बाध्या मुद्दत कहाचे तो बाध्या मुद्दत नी व्याख्या चे एक कलम नंबर 467 माँ पड़े छे अवे 468 नी अंदर यू गिदू छे कि गुणो अने गुणा माटे नी बाध्यमुद्ध जेनी अंदर सू कियाव माँ आवगी छे एक कोश्टर कापिलू छे एने तमें समझ्जो समझी लो कि कोई डंडनों गुणो छे जेठा लाल्चे जेठा लाल जे समझी लो कि 500 रुपयानों डंड थ यूच ciao अवे जेठा लाल चे 500 रूपया नो डंड बढ़ता न थी, तो आज एक केस चे क्या जाई छे, मेजिस्टेट पासे जाई छे, तो डंड नो गुनो होए, तो एनो जे निकाल चे एक केस नो जे जवाब लाई देवानों चे, एनी जे इंसाफी कार्यवाई चे, ए छो महिना न चे जो मेजिस्टेट चे, जे जे जाई जे एक केस चे, एनी इनसाफी कार्यवाई एक करीद देवे जो ए, अवे सिंपल वस्तों, जे केस नि अंदर मैक्सिमम सजा एक वरस ने चे, अवे एक केस ने तमें 22 वरस त्रन त्रन वरस खेचाओ, तो इस उग्या ना थी, सिंपल एक वरस ती लईने त्रण वरस सुधी नी सजाने पात्र कोई गुणों होई तो एनी जे इंस्याफी कारियवाई चे ए मैक्सिमम त्रण वरस नी अंदर पूरी करीद देवी जोए आ कलम नंबर 468 काये चे जेने एनी बाध्यमुद्यत के वाई आना उपन नी कोईपन सजा होई तो एना माटे कोई बाध्यमुद्धत न थे लेके 4 वरस नी 5 वरस नी 7 वरस नी आजीवन क्याद मुथनी सजाने पात्र कोणों तो एना माटे कोई बाध्यमुद्धत न थे एने गम्मेटलों लंबा होई एलों लंबा भी सकाए मुद्धत पाड़ी सकाए, पण आजे ना ना गुनाओ छे, त्रण वरसु दिना, तो एना माटे एक बाध्य मुद्धत फिक्सक छे, के एवा जे केस हो छे, एने अटला समय नी अंदर तो पूरई करीद देवाना छे, तो एने सुके हम आवे, बाध्य मुद्धत केवामा आवे, तो आ इंश्यूरीट नी अंदर जतारो, कोई पण कोर्स परचेस करलो, कोई पण तमें पैसा बरीने ओफ्लाइं क्लासिश नी अंदर जाओ, महत्वनी कलम हो छे, आज छे, एनी अंदर पण आज कलम हो तमने चलावा मावे, तमने आना ती कई नव विशेस नई चलावा मावे, आज जे में चलावे लूँ छे, एज बस्तू तमने तिया चलावा माव से, विजी बस्तू के आ लेक्चर तमारा माटे मदलब के ये यूटूब नी अंदर हो अप्लोड करूँ छो, तो आज तमारू काम एज छे के हूँ फ्रीमा लेक्चर आपूचु तो लेक्चर ने ल वीडियो पोचे, अने कदाच आ वीडियो माथी कईक यूट नियान मेडवी ने कदाच ए एकजाम पास करी शके, तो तमारी फरज आवेचे के आने सेर करो, मैक्सिममम सेर करो, लाइक करता रो, चलो, विजी बस्तू के ठेंक्यू, टॉलो अफ्यू, मारी साथे अटले सु बनी रेवा माटे, जितला पन लेक्चर मुग्या, एने तम्हें प्रेम आप्यों, लाइक करी, शेर करी, एना माटे, ओके, एडवांस माउं तमने ठेंक्यू करी दोचो, के